Hello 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 hello. नहीं भाई नहीं सर, नहीं गए कहीं, तुम्हारे कमेंट पढ़ रहे थे सर यहीं पे खड़े होके कि तुम क्या क्या लिखते हो। एक भी मिनट लेट हो जाए तो तुम ये लिखते हो कि सर चले गए वैलेंटाइन डे मनाने। बेटा तुम्हारे बीच आए हम, तुम ही हो <laughs> वैलेंटाइन हमारे। ये पीछे हमारा जो काम है वैलेंटाइन है, ये वैलेंटाइन है हमारा, ये बोर्ड <laughs> ठीक है ना, ये वैलेंटाइन है और ये हमारा वैलेंटाइन डे है आप सभी के बीच में। तो भाई हाँ, ब्लैक डे है, बिल्कुल है, है ना। आज के दिन हम लोग Pulwama day, Pulwama martyrs day के नाम से मनाते हैं इसको, है ना। पता ही होगा आपको पुलवामा में क्या हुआ था, चवालीस जवान हमारे शहीद हुए थे, है ना। तो वो एक ब्लैक डे के रूप में हम इसको याद करते हैं और करते रहेंगे आगे भी, ठीक है। तो आज इस लेक्चर के अंदर हम लोग लाइट, जिसके लिए आपको बहुत लंबे समय से इंतजार था कि सर लाइट नहीं आ रही है हमारे घर में, तो आज लाइट लेके आइए, तो आज लाइट लेके आ गए आपके घर। और आज हम वन शॉट रिवीजन करने वाले हैं लाइट चैप्टर का। देखिए ऑलरेडी मैं मानता हूं कि इस चैप्टर को आप कई बार पढ़ चुके होंगे साल के दौरान, क्योंकि साल की स्टार्टिंग ही लाइट से हुई थी, है ना। मतलब चाहे हम पढ़ा रहे हो, चाहे आप स्कूल में पढ़ रहे हो, चाहे आप कहीं और पढ़ रहे हो, किसी तीसरी जगह पर पढ़ रहे हो आप, है ना, तो वहां पर सब जगह पर लाइट से ही स्टार्टिंग करी गई थी, है ना। तो कई बार आप पढ़ चुके होंगे इस चीज को, तो मैं ये मानता हूं कि ये कॉन्सेप्ट्स आपके लिए नए नहीं हैं, लेकिन हाँ एक रिवीजन पर्पस से हम इस लेक्चर को लेकर के आए हैं। जैसा कि आपसे प्रॉमिस किया गया था कि वॉरियर सीरीज के अंदर लाइट बचा हुआ है, तो इस लाइट को भी हमने करवा दिया। बाकी तीन लेक्चर ऑलरेडी अपलोडेड हैं पहले से ही। इलेक्ट्रिसिटी अपलोडेड है, human eye and the colourful world sir ने करा दिया था, मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट भी सर करा चुके हैं, ठीक है। तो लाइट की जिम्मेदारी मुझे दी है, तो शुरू करते हैं हम लोग बिना टाइम वेस्ट किए। स्टार्ट करें फिर फटाफट जल्दी से बता दीजिए, अगर अगर स्टार्ट करें तो, अगर तैयार हो तो। बोर्ड्स के लिए डर लग रहा है, डर लगना वाजिब है, लेकिन बहुत ज्यादा डर ना लगे, है ना। एक पॉजिटिव डर होना चाहिए, है ना। एक एक पॉजिटिव एक पॉजिटिव प्रेशर आपको मन में रखना चाहिए, है ना, कि मन यहां वहां भटके ना, बार बार पढ़ाई में लगता रहे, है ना। बस उतना ही डर रखना, बहुत ज्यादा डरना नहीं, ठीक है। कितने टाइम तक चलेगा भाई, क्या कह सकते हैं, हम तो क्वालिटी में बिलीव करने वाले हैं, क्वांटिटी में नहीं, है ना। और मैं ये मानता हूं कि लाइफ के अंदर क्वांटिटी बड़ी मैटर नहीं करती, क्वालिटी मैटर करती है, ठीक है। तो ये लेक्चर पता नहीं कितने घंटे का होगा, लेकिन जितने भी घंटे का होगा, मुझे लगता है, मुझे उम्मीद है कि आप लोग साथ बनाए रखेंगे, ठीक है ना। और मेरी एनर्जी का सोर्स तो आप ही लोग हो, आप लोगों के कमेंट्स ही हैं, आप लोगों के रिस्पॉन्सेज ही हैं, तो तुम ही डिसाइड करोगे कि लेक्चर कितने घंटे का होगा, ठीक है ना। आपके कमेंट जैसे आएंगे, आपके रिस्पॉन्सेज जैसे आएंगे, बस वैसे डिसाइड होगा, ठीक है। स्टार्ट करें फिर।
बोर्ड्स के लिए डर नहीं लग रहा है, चलो अच्छी बात है। पेपर इजी इजी ही आएगा, पेपर इजी ही आएगा, चिंता मत करो, ठीक है ना। Easy to moderate level level का होगा पेपर, हार्ड लेवल नहीं होगा। प्रैक्टिस पेपर दिया उन्होंने हार्ड, सैंपल पेपर भी ठीक ठाक मॉडरेट लेवल का बनाया, ठीक है। एक सूच, एक एक संकेत हो सकता है ये, है ना, एक साइन हो सकता है ये कि भाई इस बार जो क्वेश्चन आने वाले हैं वो एनालिटिकल क्वेश्चंस आएंगे, है ना। एनालिसिस आपका स्ट्रांग होना चाहिए क्वेश्चंस को तोड़ने का, तभी आप क्वेश्चन को क्रैक कर पाओगे। यह संकेत हो सकता है, लेकिन पेपर मुश्किल हो जाए ऐसा नहीं होगा, ठीक है ना। मीडियम पेपर ही आएगा, मीडियम और इजी के बीच में ही आएगा, चिंता मत करना, इजी टू मॉडरेट ही आएगा पेपर, ठीक है। हाँ बिल्कुल, न्यूमेरिकल भी है, न्यूमेरिकल भी सॉल्व होंगे, है ना, और हर टॉपिक के बाद न्यूमेरिकल है, फिर अगला टॉपिक, फिर न्यूमेरिकल, इस तरीके से हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। हाँ आप हैं तो हमें डरने की जरूरत नहीं है, हाँ डरने वाली कोई बात नहीं है। यूपी बोर्ड वाले भी, कोई भी बोर्ड वाले देख सकते हैं भाई, सभी के काम का है, ठीक है, सबके ही काम का है। वैसे तो हम एनसीईआरटी कवर करेंगे और पूरी एनसीईआरटी कवर करेंगे। अगर आपका स्कूल एनसीईआरटी फॉलो करता है, अगर आपका आपका बोर्ड एनसीईआरटी फॉलो करता है या एनसीईआरटी के आसपास का भी सिलेबस फॉलो करता है, तो आप इसको पढ़ सकते हो, चाहे आप किसी भी बोर्ड के हो, ठीक है। चलो चलो बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने chapter light reflection and refraction के साथ, ठीक है। बड़े ओके, तो भाई क्या क्या पढ़ने वाले हैं, थोड़ा सा बात करेंगे डुअल नेचर ऑफ लाइट की फटाफट से, पांच मिनट के अंदर अंदर। पेपर में पूछा जाता नहीं है ये, है ना, पेपर पेपर स्पेसिफिक बात तो करेंगे ही हम, नो डाउट, लेकिन डुअल नेचर से स्टार्ट हम लोग कर लेंगे, ठीक है। थोड़ी सी पांच मिनट चर्चा कर लेंगे। उसके बाद रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, यहां से आपका चैप्टर स्टार्ट हो जाता है, पहला कॉन्सेप्ट यही है। उसके बाद reflection through spherical mirror, spherical mirror के रे डायग्राम्स पढ़ने हैं आपने, उस पर बेस्ड न्यूमेरिकल सीखने हैं आपने करने, ठीक है ना। फिर हाँ ये रे न्यूमेरिकल है ना। फिर रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, ये दूसरा पार्ट है इस चैप्टर का जिसमें लाइट बेंड होती है। जब एक ट्रांसपेरेंट मीडियम से दूसरे ट्रांसपेरेंट मीडियम में जाती है तो बेंड होती है, उसकी वो वाला कॉन्सेप्ट है रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। इसके बाद रिफ्रैक्शन थ्रू ग्लास स्लैब काफी इंपॉर्टेंट है, एक्सपेरिमेंट भी है ये, एक्टिविटी भी है ये। नीले डब्बे के अंदर एक्टिविटी दी हुई है। बच्चा कहता सर एक्टिविटी करा दो, एक्टिविटी करा दो, अरे चैप्टर के अंदर ही करवाई जाती है एक्टिविटी, उसको अलग से बोल के नहीं करवाते, है ना। तो ये एक्टिविटी है चैप्टर के अंदर ही है, ठीक है। हम सारा कुछ जो पढ़ाते हैं पूरे, जब पूरा चैप्टर बनाते हैं तो एक्टिविटी इंक्लूड करते ही है उसके अंदर, उसको एज अ टॉपिक करते हैं। ऐसे मुंह से बोलते नहीं कि एक्टिविटी करा दें हम, ऐसा बोलते नहीं है ना। तो समझ जाया करो कि सब कुछ ही पढ़ाया गया, छोड़ा कुछ नहीं गया। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, बहुत सारे बच्चों को इस टॉपिक को पढ़ने में डाउट आता है, इसके न्यूमेरिकल नहीं बनते। वैसे इसके न्यूमेरिकल बहुत सिंपल होते हैं, तीन वेरिएबल होते हैं, उसमें से दो दिए होते हैं, तीसरा ढूंढना होता है, है तो ऐसा ही है, लेकिन इस कॉन्सेप्ट को समझने में दिक्कत आती है बच्चे को, ठीक है ना। तो जब इस पर आएंगे इत्मीनान से बात करेंगे, डिटेल में बात करेंगे, एलैबोरेटेड तरीके से बात करेंगे, प्यार से बात करेंगे, चिंता वाली कोई बात नहीं है, आप बस बने रहिएगा, ठीक है। फिर स्फेरिकल लेंसेज की चर्चा आती है, फिर उस पर न्यूमेरिकल आते हैं, और एंड में पावर ऑफ द लेंस का टॉपिक आता है, कॉम्बिनेशन ऑफ पावर तक, ठीक है। तो आपका ये चैप्टर इस तरीके से पूरा हो जाएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग और बात करते हैं कि डुअल नेचर ऑफ लाइट क्या होता है, व्हाट इज लाइट का दोगलापन, ठीक है, लाइट का दोगलापन क्या चीज है। उड़ानियंस OP, yes, pigeons OP, my dear pigeons and पिजनियाज and my dear warriors. अब चैप्टर स्टार्ट होने जा रहा है, तो कुर्सी की पेटी बांध लीजिए क्योंकि एक लंबी उड़ान होने वाली है। खाने पीने की आइटम रख लेना अगल बगल में, पानी खासकर, है ना। देखो मैंने भी रखा हुआ है, आधा पी चुका हूं, आधा बाकी है, <laughs> ठीक है, तो पीते रहेंगे और पढ़ाते रहेंगे। ओके, स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को। सबसे पहले बात करते हैं लाइट का डुअल नेचर क्या है, लाइट का दोगलापन क्या है। देखो भाई ऐसा है, लाइट को लेकर के चर्चा साढ़े तीन सौ साल पुरानी है लगभग, उससे भी थोड़ी ज्यादा की होगी। तो सबसे पहले न्यूटन साहब आए। न्यूटन साहब ने लाइट के बारे में जो कहा, जैस, जैसा कि इतिहास बताता है हमको, ट्वेल्थ क्लास के अंदर ये सब बातें लिखी हुई है। तो न्यूटन ने अपनी एक कॉर्पस्कुलर थ्योरी दी थी और यह कहा था कि लाइट कॉर्पस्कल्स के फॉर्म में होती है, मतलब पार्टिकल्स के फॉर्म में होती है। यानी उन्होंने पार्टिकल नेचर ऑफ लाइट को समझाया। उन्होंने कहा कि भाई अगर, अगर ये बल्ब है, अगर ये बल्ब है, इसमें से लाइट निकल रही है ना, ये कॉर्पस्कल्स के फॉर्म में निकल रही है, इस तरीके से पार्टिकल पार्टिकल, ये सब दिशाओं में पार्टिकल निकल रहे हैं, पार्टिकल पार्टिकल पार्टिकल, यहां भी पार्टिकल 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 पार्टिकल, यहां भी पार्टिकल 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 पार्टिकल, यहां भी पार्टिकल पार्टिकल पार्टिकल, इस तरीके से पार्टिकल निकल रहे हैं। नाम क्या दिया गया इनको? कॉर्पस्कल्स नाम दिया गया, ठीक है। फटाफट से बता रहा हूं, काम की बातें नहीं है, ये पेपर में नहीं आती, इसलिए जल्दी जल्दी बता के आगे बढ़ रहा हूं, ठीक है। तो इसको, इस थ्योरी को कुछ सालों के बाद हाइगन्स साहब ने गिरा दिया। हाइगन्स साहब ये बोलते कि भाई ना पार्टिकल वार्टिकल कुछ नहीं होती लाइट, लाइट तो वेव होती है, लाइट तो एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। क्योंकि उन्होंने कुछ ऐसे फिनोमेना बताए जैसे इंटरफेरेंस, जैसे डिफ्रैक्शन, जैसे पोलराइजेशन। अब ये आपने सुने तो नहीं है, ट्वेल्थ क्लास के टॉपिक है, इसलिए छोटा सा बता रहा हूं, सिर्फ एक कहानी के तरीके से इसको बता रहा हूं पांच मिनट के अंदर। तो उन्होंने कुछ ऐसे फिनोमेना किए जिनसे पार्टिकल नेचर डिस्प्रूव हो गया और वेव नेचर अप्रूव हो गया। तो ऐसा समझ में आया कि यार लाइट तो वेव है, लाइट पार्टिकल नहीं हो सकती, यानी पार्टिकल के फॉर्म में जो आगे बढ़ती है ऐसी चीज नहीं है वो, बस वो तो एक एनर्जी है, है ना। और जैसे साउंड आगे बढ़ती है, मेरे गले से साउंड की वेव निकल रही है, ऐसे ही लाइट की भी वेव होती होगी। तो लगभग 300 सालों तक, 250-300 सालों तक यही मानते रहे लोग कि लाइट एक वेव है, वेव है, वेव है, वेव है, वेव है, वेव है। पीढ़ियां निकल गई, है ना। 300 सालों के अंदर भाई कितनी पीढ़ियां निकल जाती हैं, एक ही ए, एक 100 के अंदर 6 पीढ़ियां निकल जाती हैं, है ना। अब आप सोच लो कितनी पीढ़ियां पास हो चुकी है जो वेव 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 मानती हुई आ रही है लाइट को। और उसके बाद आइंस्टीन साहब और मैक्स प्लैंक नाम के एक भाई साहब ने एक्सपेरिमेंट किए और उन एक्सपेरिमेंट से निकल के आया कि भाई लाइट पार्टिकल है। फिर से इस पार्टिकल थ्योरी को स्थापित कर दिया गया, है ना। और उस एक्सपेरिमेंट का नाम था फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। ये सब आपकी एनसीईआरटी में नहीं लिखा हुआ, मुझे पता है, लेकिन स्टार्टिंग यहीं से होती है ताकि आपको पता तो चले लाइट है क्या, है ना। अल्टीमेटली लाइट को क्या माना जाता है, आज के परिप्रेक्ष्य में लाइट को क्या कहते हैं, ये तो आपको समझ में आना चाहिए। तो आइंस्टीन साहब ने जो एक्सपेरिमेंट किया फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, उससे यह प्रूव हो गया कि लाइट एक पार्टिकल है और उस पार्टिकल का नाम रखा गया फोटोन। उस पार्टिकल का नाम रखा गया फोटोन। मतलब न्यूटन ने उसको कॉर्पस्कल, कॉर्पस्कल्स कहा था, इन्होंने इसको फोटोन कहा। फोटो का मतलब होता है लाइट और लाइट के पार्टिकल को फोटोन कहते हैं। तो उन्होंने बोला कि जो फोटोन है ना, ये क्वांटा है। क्वांटा का मतलब होता है energy packet. Photon is a quanta, quanta of energy, यानी ये क्या है, ये एक पैकेट है। ये एक पैकेट है किसका, एनर्जी का, पैकेट ऑफ एनर्जी, ठीक है, पैकेट ऑफ एनर्जी। और एक पैकेट जाता है, फिर दूसरा जाता है, फिर तीसरा जाता है। तो पार्टिकल नेचर को ही प्रूव कर रहे थे कौन, आइंस्टीन साहब, अपने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट एक्सपेरिमेंट के थ्रू, जो कि वेव से पॉसिबल नहीं था। तो जब तक वेव थ्योरी चल रही थी वो गिर गई। क्यों? क्योंकि ये वाला फिनोमिना जो अब हुआ था फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट वाला, वेव नेचर उसको नहीं कर सकता था। वेव नेचर वहां पर वायलेट हो रहा था, प्रूव नहीं कर पा रहे थे। तो अगेन मानना पड़ा कि लाइट तो पार्टिकल है। तो दो गुटों में बट गया। साइंटिस्टों का समूह जो लाइट के ऊपर स्टडी कर रहा था वो दो ग्रुप्स के अंदर बट गया। एक ग्रुप कहता है कि लाइट पार्टिकल है, एक ग्रुप कहता है कि लाइट वेव है। इसीलिए इस चीज को सुलझाने के लिए कॉन्सेप्ट आया डुअल नेचर, कि भाई लाइट पार्टिकल भी है और लाइट वेव भी है, वो दोनों नेचर शो करती है, यानी डुअल नेचर शो करती है। कुछ जगह पर वो वेव के तरीके से बिहेव करती है और कुछ जगह पर वो पार्टिकल के तरीके से बिहेव करती है। यानी लाइट ना शायद, शायद कोई तीसरी ही चीज है, लाइट शायद कोई तीसरी ही चीज है जो ना तो पार्टिकल है और ना तो वेव है, ये दोनों का कुछ मिला जुला सा हिसाब है। तो इस चीज को आज तक मानते आए हैं लाइट के बारे में कि लाइट का डुअल नेचर होता है, यानी इसका पार्टिकल नेचर भी पढ़ाया जाता है और इसका वेव नेचर भी पढ़ाया जाता है बारहवीं कक्षा के अंदर। ट्वेल्थ क्लास के अंदर दो चैप्टर हैं, अगर आपके बड़े भाई बहन भैया दीदी पढ़ रहे हो तो पूछ लेना उनसे। दो चैप्टर पढ़ाए जाते हैं, एक रे ऑप्टिक्स और एक wave optics. Ray optics particle nature की स्टडी करता है और वेव ऑप्टिक्स वेव नेचर की स्टडी करता है। रे ऑप्टिक्स ही हम लोग क्लास टेंथ के अंदर पढ़ते हैं, यानी टेंथ के अंदर जो रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन, ये नाम का चैप्टर है ना आपका, लाइट रिफ्लेक्शन, यही है ना आपका चैप्टर का नाम, लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन। इसके अंदर हम लोग पार्टिकल नेचर को ही पढ़ रहे होते हैं, हम रे नेचर की ही स्टडी कर रहे होते हैं, ठीक है जी। लेकिन लाइट वेव भी है और लाइट रे, रे की तरह भी, यानी पार्टिकल के तरीके से भी बिहेव करती है, ठीक है। तो ये छोटा सा कॉन्सेप्ट था डुअल नेचर का।
इसको छोटा सा समझा के बता दिया मैंने, वैसे बहुत डिटेल्ड कॉन्सेप्ट है ये। तीन चैप्टर बने हुए हैं इसके पीछे भाई, तीन चैप्टर है, तीन chapter, ray optics, wave optics, dual nature of matter and radiation. ये ट्वेल्थ क्लास के अंदर पढ़ाए जाते हैं। तो कभी तुम साइंस लोगे आगे जाके, है ना, मन करता है, इंटरेस्टिंग लगता है, है ना, अगर आपको क्यूरियोसिटी जगती है, जो कि होनी भी चाहिए, क्यूरियोसिटी होना बहुत जरूरी है भाई, है ना। अगर तुम क्यूरियस हो, अगर तुम आगे के लिए पढ़ना चाहते हो कि physics क्या चीज है, लाइट क्या चीज है, तो ये तीन चैप्टर आपको पढ़ने पड़ेंगे बारहवीं में जाकर के। इसके बाद फिर फील्ड थ्योरी की बातें आती है बीएससी के अंदर। वो मेरे फ्रेंड्स ने बीएससी करी थी तो उनसे मैंने पूछ लिया था, मैंने खुद नहीं कर रखी बीएससी तो, ठीक है, तो उतना ही जानता हूं, बारहवीं क्लास तक की ही physics को मैं जानता हूं अच्छे से, ठीक है। चलो आगे बढ़ा जाए तो देखो भाई, लाइट के बारे में एनसीईआरटी क्या कहती है या स्कूल की किताबें अप टू टेंथ लेवल क्या कहती हैं वो भी सुन लो। वो कहती है कि it is a form of energy, सही बात है, एनर्जी की एक फॉर्म है, that enable us to see around us, जो हमको अपने आसपास की चीजों को देखने में सक्षम बनाती है, अपने आसपास की चीजों को देखने में सक्षम बनाती है लाइट, वो एनर्जी है। अब वो कैसे सक्षम बनाती है आगे पढ़ेंगे इस बात को हम, ठीक है, आगे पढ़ेंगे। अच्छा, यहां तक सारी बातें समझ में आ गई क्या? फटाफट से बता दो एक बार, कैसे बताना होता है वो आपको पता है, यस सर बोल के नहीं बताना होता, कैसे बताना होता है वो आपको पता है। अगर यहां तक सारी बात समझ में आ गई तो एक बार बता दो जल्दी से, जल्दी जल्दी फटाफट। यहां तक सारी बात ओके है तो आगे चलते हैं। हाँ, आग लगा के बताना होता, यस यस सर नहीं लिखना होता, आग लगा के बतानी पड़ती है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, ओके, दिख गया दिख गया दिख गया दिख गया, चमक गया, आग दिख गई दिख गई। <laughs> बस बस बस, आग बंद करो, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। लाइट तो it is a form of energy जो कि हमको अपने आसपास की चीजों को देखने में सक्षम बनाती है, ये बात समझ में आती है अपने को, ठीक है। We can say that it is an electromagnetic wave. देखो साफ साफ लिखा हुआ ये क्या है, ये एक वेव है, और कैसी वेव है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, ईएम वेव बोलते हैं इसको, ठीक है, शॉर्ट में कहते हैं EM wave, that can travel through medium as well as through vacuum. मतलब ये मीडियमों में से भी निकल जाती है, ट्रांसपेरेंट मीडियम होने चाहिए, ओपेक मीडियम नहीं। हाँ, ओपेक के आर पार नहीं निकलती, कहीं तुम बोलो दीवार के आर पार लाइट निकल जाती है क्या? नहीं निकलती, मेरे आर पार भी लाइट नहीं निकलेगी क्योंकि मैं ओपेक हूं, है ना। तो ट्रांसपेरेंट मीडियमों के आर पार निकल जाती है, है ना, और वैक्यूम में भी ट्रेवल करती है। वैक्यूम यानी जहां पर कोई पार्टिकल नहीं होता वहां भी ट्रेवल करती है। सनलाइट आती तो है धरती तक, बीच में सारा वैक्यूम ही तो है, है ना, तो वैक्यूम को भी पार करती हुई आती है, उसे फर्क नहीं पड़ता वैक्यूम है या नहीं है, ठीक है ना, वो चलेगी तो चलेगी, है ना। दो प्रकार के ऑब्जेक्ट्स होते हैं, एक होते हैं लुमिनस ऑब्जेक्ट्स, एक होते हैं non luminous objects. Luminous object का मतलब होता है जो अपनी एनर्जी से लाइट देते हैं, मतलब उनकी कोई खुद की एनर्जी है, उसको कन्वर्ट लाइट में करते हैं, उसको कन्वर्ट लाइट में करते हैं। जैसे बल्ब, अब आप बल्ब ऑन करते हो तो क्या होता है, आप बिजली देते हो यानी इलेक्ट्रिक एनर्जी देते हो, उससे फिलामेंट गर्म होता है यानी electrical convert into heat, thermal वाली हीट वाली, और फिर वो ग्लो करने लगता है यानी लाइट निकल के आती है। ऐसा ही होता है ना। तो इलेक्ट्रिक कन्वर्ट हुई किसमें, हीट में, और हीट कन्वर्ट हुई किसमें, लाइट में। तो खुद ही से कन्वर्ट कर रहा है ना। तो बल्ब कैसा है, बल्ब एक लुमिनस ऑब्जेक्ट है जो खुद की एनर्जी को कन्वर्ट करके, यानी एनर्जी को कन्वर्ट किस किसमें करके देता है, लाइट में करके देता है। सन, इसके अंदर न्यूक्लियर रिएक्शन चल रहे हैं, न्यूक्लियर फिजन और फ्यूजन चल रहा है इसके अंदर, है ना। वही इसका फ्यूल है सूरज का, सन का, है ना। तो ये लाइट कैसे छोड़ रहा है, फ्यूजन वाली जो एनर्जी है वही कन्वर्ट किसमें हो रही है, लाइट में और हीट में, है ना। इसलिए यहां तक सूरज की गर्मी भी आती है और यहां तक सूरज की लाइट भी आती है। तो वो भी क्या है, वो भी एक लुमिनस ऑब्जेक्ट है। ऐसी मोमबत्ती, अब मोमबत्ती में कौन सी एनर्जी किसमें कन्वर्ट हो रही है जरा बताना कमेंट सेक्शन के अंदर, देखता हूं कि दिमाग चलता है कि नहीं, कि सोच पाते हो कि नहीं। मोमबत्ती में, कैंडल के अंदर लाइट एनर्जी जो दिख रही है वो किसके थ्रू, मतलब कौन कन्वर्ट हो रहा है लाइट में, कौन सी एनर्जी लाइट में कन्वर्ट हो रही है, जल्दी बताओ फटाफट। बहुत बढ़िया बढ़िया बढ़िया, बहुत बढ़िया। केमिकल एनर्जी है, सही बात है, कार्बन की होती है ना भाई। एल्केन एल्कीन एल्काइन सुना है, सुने ही होंगे, ऑब्वियस है, है ना, कार्बन के कंपाउंड्स हैं, ठीक है ना। तो इनका मिक्सचर होता है मोम में, ठीक है ना, वैक्स के अंदर इन्हीं लोगों का मिक्सचर होता है, एल्केन एल्कीन एल्काइन ही होते हैं, है ना, मतलब हाइड्रोकार्बन ही हैं, और वो जलेंगे तो हीट निकलेगी, है ना, और लाइट भी निकलेगी, ठीक है। तो वो जल रहा है, बर्निंग हो रही है उसकी, है ना, burning of candle, chemical to light हो रहा है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। तो जो ऑब्जेक्ट्स अपनी एनर्जी को लाइट में कन्वर्ट कर सकते हैं उन्हें लुमिनस कहते हैं, और जो ऑब्जेक्ट अपनी एनर्जी को लाइट में कन्वर्ट नहीं कर पाते उन्हें नॉन लुमिनस कहते हैं, ठीक है ना। जैसे ये टेबल चेयर वगैरह हो गए, है ना, ये टेबल है, ये चेयर है, है ना, are those which do not have their own light, अपनी लाइट नहीं होती, यानी अपनी एनर्जी को लाइट में कन्वर्ट नहीं कर पाते। और लुमिनस कौन से, जो अपनी एनर्जी को लाइट में कन्वर्ट कर पाते हैं। बहुत सिंपल बात है, ठीक है ना। फिर मेरा आपसे सवाल यह है, और यह सवाल आपका खुद से भी होना चाहिए कि सर जब इनमें से लाइट नहीं आती तो हमें यह दिखते कैसे हैं, हम इन्हें देख कैसे पाते हैं? कमेंट सेक्शन में बताना जरा। भाई सन तो आप देख लेते हो, सन में से लाइट आ रही है, बल्ब आप देख लेते हो, बल्ब में से लाइट आ रही है, मोमबत्ती देख लोगे, मोमबत्ती में से लाइट आ रही है, दिया देख लोगे, दिए में से लाइट आ रही है, है ना, एलईडी में से लाइट आ रही है, सीएफएल में से लाइट आ रही है, टेबल में से तो लाइट आ नहीं रही, चेयर में से लाइट आ नहीं रही, दीवारों में से तो लाइट आ नहीं रही, है ना, गाजर में से तो लाइट आ नहीं रही, टमाटर में से लाइट आ नहीं रही, धनिए में से लाइट आ नहीं रही, मुझ में से भी लाइट नहीं आ रही, तो हम दिख कैसे रहे हैं? बहुत बढ़िया, पता है आपको ये बात, अच्छी बात है, रिफ्लेक्शन है इसका आंसर, इसका आंसर है रिफ्लेक्शन। आगे जाके पढ़ेंगे, आ गया टॉपिक रिफ्लेक्शन, ठीक है ना।
सही है, सही है, रिफ्लेक्शन है इसका आंसर। होता क्या है कि अगर आपको कोई नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट देखना है ना, तो एक लुमिनस ऑब्जेक्ट पक्का होना चाहिए आसपास। बोलो मानते हो कि नहीं मानते इस बात को? अगर तुमको नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट देखना है भाई, अगर मेरा मुंह देखना है, है ना, ये मेरा थोबड़ा, ये अगर तुमने देखना है तो यहां लाइट जलनी चाहिए ना आसपास, तभी मेरी शक्ल दिखेगी ना। अगर मैं लाइट बंद कर दूं तो, अगर मैं सारे बल्ब बंद कर दूं तो, तो अंधेरा छा जाएगा, है कि नहीं? तो नॉन लुमिनस ऑब्जेक्ट को देखना चाहते हो तो लुमिनस होना चाहिए। लुमिनस के बिना नॉन लुमिनस नहीं दिखता। क्यों? क्योंकि लुमिनस ही है जो लाइट छोड़ रहा है, और जब वो लाइट छोड़ रहा है तो नॉन लुमिनस पर गिर रहा है, और नॉन लुमिनस उसको रिफ्लेक्ट कर रहा है। मतलब कुछ ऐसा हो रहा है, यहां देखो, यहां देखो, कहां है टेबल, कहां गई ये रही टेबल, है ना। तो भाई देखो ये बल्ब है, ये लुमिनस है ना, इसमें से लाइट चल के आ रही है, आ रही, आ रही, आ रही, सीधी आती है क्या? चलो सीधी सीधी ले आते हैं, ठीक है, सीधी ले आते हैं, है ना। सीधी आ रही है, सीधी आ रही है, सीधी आ रही है, टेबल पे गिरी और टेबल से रिफ्लेक्ट होकर किसमें गई? आंख में गई। किसकी आंख? मेरी आंख, तेरी आंख, किसी की भी आंख हो सकती है, कबूतर की आंख, है ना। समझ में आया क्या? आग लग चुकी है, पहले ही समझ में आ गया, ठीक है। तो समझ में आया ना, लुमिनस से ही रिफ्लेक्ट होके आंख में जाएगी तो टेबल दिखेगी, है ना। और मैं इसी को बंद कर दूं तो, इसी को बंद कर दूं तो, तो ये लाइट बंद हो जाएगी, और लाइट बंद तो फिर कुछ भी रिफ्लेक्ट होके नहीं आएगा, टेबल नहीं दिखेगी। अंधेरे में कुछ दिखता है क्या? एकदम घुप अंधेरा हो जाए, अगर पर्दे वर्दे भी कर दिए जाए एकदम, है ना, तो कुछ भी दिखाई नहीं देगा, ना टेबल, ना चेयर, ना टीवी, ना ना बेड, कुछ नहीं दिखेगा आपको, है ना। तो आपको लाइट चाहिए नॉन लुमिनस चीजों को देखने के लिए। बढ़िया बात है, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। क्या साउंड प्रॉब्लम आ रही है? वॉइस क्रैक हो रही है क्या? रुक जाओ, रुकिए रुकिए रुकिए, ठीक है, बोल दिया भाई, देख रहे हैं, कोई बात नहीं, देख रहे हैं, देख रहे हैं, देख रहे हैं। बात क्लियर है ना? लुमिनस होना चाहिए नॉन लुमिनस को देखने के लिए, है ना, तभी उसके ऊपर लाइट गिरेगी और रिफ्लेक्ट होकर आंख में जाएगी और वो चीज पर्टिकुलरली दिखाई देगी, नहीं तो दिखाई नहीं देगी, सीधी सी बात है। ठीक जी। चांद क्या है? आप ही बताओ भाई, चांद क्या है? आप ही बताओ चांद क्या है? आपको क्या लगता है चांद क्या है? चांद की अपनी लाइट है या चांद ने कहीं से उधार ले रखी है लाइट? है जी, है जी, चांद की अपनी लाइट है या चांद ने कहीं से उधार ले रखी है लाइट? बताओ, लुमिनस या नॉन लुमिनस? <laughs> उधार लिए है, उधारी पे जी रहा है, सही बात है, सही बात है भाई, मून उधारी पे ही जी रहा है, नॉन लुमिनस ही है वो, है ना, सैटेलाइट ही तो है, एक सैटेलाइट ही तो है, उसकी अपनी रोशनी थोड़ी ना है। धरती की भी अपनी रोशनी नहीं है, प्लैनेट्स की अपनी रोशनी नहीं होती, स्टार्स की अपनी रोशनी होती है, और सन इज अ स्टार, ठीक है ना, तो उनकी अपनी रोशनी है, वो अपनी एनर्जी को लाइट में कन्वर्ट करके फेंक रहे हैं, लेकिन मून और नहीं फेंक सकते, ठीक है ना। मून, अर्थ वर्थ, मार्स वार्स ये सब नहीं फेंक सकते, है ना, ये सबको दूसरे की उधार लेनी पड़ेगी, है ना। तो सन की लाइट है जो उधार लेकर के अपने ऊपर पड़ के फिर वो रिफ्लेक्ट होकर हमारी आंख में आ रही है, इसलिए मून हमको दिखता है चमकता हुआ व्हाइट कलर का। आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए। चलो जी, टेक्निकल बातों पर आते हैं, टेक्निकल बातों पर आते हैं। कैसी आ रही है आवाज? आवाज कैसी है भैया बताओ जल्दी, आवाज बता दो फटाफट से कैसी है, आवाज बता दो फटाफट, फिर टेक्निकल बातों पे चलेंगे जल्दी से। हाँ क्वेश्चनों पे आएंगे बेटा, आएंगे। ओपी है, ओपी आवाज है पक्का। सर आप बहुत हैंडसम हो। <laughs> हैंडसम नहीं भाई, हम हैंड मोर हैं, हम्म, ज्यादा हाथ हैं, हैंड मोर। हैंड सम तो सम हो गया ना, सम मीन्स कम, सम, हम हैंड कम नहीं, हम hand more, hand, hand more, sir you are hand more, ऐसे कहा करो। ठीक है, ठीक है, क्लियर है, ओके, ओपी है, चलते हैं, बढ़ते हैं आगे। हाँ, तो रिफ्लेक्शन की बात हम कर रहे थे कि लाइट जब किसी सरफेस पर गिरती है तो रिफ्लेक्ट होती है, है ना, और वो सरफेस कैसा होना चाहिए वो आगे जाके जानेंगे किस तरीके का सरफेस होता है, है ना। आओ देखो, आओ देखो, रिफ्लेक्शन का मतलब होता है is the bouncing back of light striking on the surface. किसी सरफेस पर पड़ के क्या करती है, रिफ्लेक्ट बैक करती है। जैसे मान लो ये कोई सरफेस है, है ना, ये कोई सरफेस है, इसके ऊपर लाइट गिरेगी, इसके ऊपर लाइट गिरेगी, है ना, और गिर के क्या करेगी, रिफ्लेक्ट बैक करेगी, ठीक है, इसी को रिफ्लेक्शन कहते हैं। बहुत सिंपल है। आगे चला जाए फटाफट से। कितने तरीके के सरफेस होते हैं जरा सुन लो। एक सरफेस होता है ट्रांसपेरेंट, जिसके आर पार लाइट निकल जाती है। एक सरफेस होता है ट्रांसलूसेंट, जिसके आर पार पार्शियली लाइट निकल जाती है, पार्शियली वापस आ जाती है। Sir you are hand more. <laughs> ठीक है, धन्यवाद, ये अच्छा लगा मुझे सुन के। सीख जाते हो तुम बड़ी जल्दी जल्दी सीख जाते हो तुम, है ना। Quick learners, my dear pigeons and pigeonias are quick learners. हाँ भाई, ट्रांसपेरेंट का मतलब लाइट आर पार निकल जाना, ठीक है। ट्रांसलूसेंट का मतलब लाइट पूरे तरीके से पार ना निकल पाए, कुछ हद तक रिफ्लेक्ट हो जाए और बाकी पार निकल जाए। तो यहां पर पार्शियल ही रिफ्लेक्टेंस होती है और पार्शियली लाइट पास हो जाती है, है ना। और फिर होता है ओपेक, जैसे मैं ओपेक हूं, मुझ पर अगर लाइट गिरेगी, है ना, इस हाथ पर अगर लाइट, यह हाथ भी ओपेक है, इस पर अगर लाइट गिरेगी तो क्या होगा, इससे टकरा के सारी की सारी लाइट क्या करेगी, बाउंस बैक हो जाएगी, इसके आर पार नहीं आ सकती, है ना। आर पार होने के लिए कुछ ना कुछ ट्रांसपेरेंसी चाहिए, कुछ ना कुछ ट्रांसपेरेंसी चाहिए। तो यहां पर ट्रांसपेरेंसी होती नहीं, तो यहां पर रिफ्लेक्शन क्या होगी, प्रॉपर होगी, ठीक है ना। तो यहां पर ऐसा बोलना चाहिए कि रिफ्लेक्शन होती है, रिफ्लेक्टेंस इसकी क्या है, सबसे ज्यादा है, है ना। यहां पर क्या है, पार्शियल रिफ्लेक्टेंस है, पार्शियल रिफ्लेक्टेंस है ना, और पार्शियल क्या बोलते हैं इसको, आर पार होने को एमिटेंस, एमिट कर जाना यानी आर पार हो जाना। और यहां पर क्या है, यहां पर एमिटेंस ज्यादा होती है, ठीक है ना, लाइट एमिट जो है वो ज्यादा करती है, ठीक है, एमिटेंस ज्यादा होगी, आर पार ज्यादा निकलेगी, है ना। यहां पर पार्शियली आर पार निकलती है और पार्शियली वापस आ जाती है, और यहां पर सारी ही लाइट क्या करेगी, रिफ्लेक्ट कर जाएगी, सारी लाइट टकरा के वापस आ जाएगी। इस तरीके के सरफेसेस होते हैं, ठीक है। तो एक अच्छे रिफ्लेक्टर की बात हम लोगों ने करनी है, मतलब ना तो हम लोगों ने फिलहाल के लिए ट्रांसपेरेंट पढ़ना है और ना ही ट्रांसलूसेंट पढ़ना है। ट्रांसलूसेंट तो आगे भी नहीं पढ़ना, ट्रांसलूसेंट तो बारहवीं में भी नहीं है, ठीक है ना, ट्रांसलूसेंट वाला शीशा तो बारहवीं में भी नहीं है, है ना। अभी हम लोगों ने ओपेक सरफेस की बात करनी है जो कि एक अच्छा रिफ्लेक्टर बनेगा। तो पूछता है कि बेस्ट रिफ्लेक्टर क्या हो सकता है, नंबर एक का रिफ्लेक्टर क्या हो सकता है? तो नंबर एक का रिफ्लेक्टर वो होगा जिसका सरफेस कैसा होगा, शाइनी, पॉलिश्ड सरफेस होना चाहिए। पॉलिश सरफेस होगा तो लाइट प्रॉपर रिफ्लेक्ट करेगी, यानी हर फोटोन आके वापस रिफ्लेक्ट करके जाएगा, ठीक है ना, कुछ भी एब्जॉर्ब नहीं होगा। अगर उबड़ खाबड़ हुआ, अगर उबड़ खाबड़ हुआ तो प्रॉपर रिफ्लेक्शन नहीं होती, डिस्टॉर्टेड सी रिफ्लेक्शन होती है, ठीक है ना, डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन नाम देते हैं उसको। रिफ्लेक्शन तो होती है लेकिन एक प्रॉपर रिफ्लेक्शन नहीं होती। रिफ्लेक्शन तो होती है लेकिन डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन होती है। अगर शाइनी है ना और पॉलिश्ड ना हुआ तो शाइनी होना चाहिए, पॉलिश होना चाहिए, स्मूथ होना चाहिए, है ना। क्लियर है बात? तो ऐसा सरफेस बेस्ट रिफ्लेक्टर माना जाता है, अच्छा रिफ्लेक्शन दिखाएगा, है ना। तो हम लोग अब जब रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट पढ़ने वाले हैं तो हमको यह बात समझनी पड़ेगी कि यहां पर हम दो लॉज की चर्चा करते हैं, ठीक है। तो आइए उन लॉज पर चलते हैं सीधा। लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन कहते हैं जिनको। दो लॉज हैं रिफ्लेक्शन के, दो लॉज हैं। लॉ नंबर वन कहता है कि इंसिडेंट रे, इंसिडेंट रे यानी आईआर, रिफ्लेक्टेड रे यानी आरआर, और नॉर्मल, ये रे नहीं होती, नॉर्मल यानी N, all lie on the same plane. ये सब एक ही प्लेन पर लाई करते हैं, ये सब एक ही प्लेन पर लाई करते हैं। मैं इसको समझाता हूं, आराम से समझाता हूं, अभी रीड कर रहा हूं खाली, फिर समझाता हूं, ठीक है। दूसरा, angle of incidence is always equal to angle of reflection, ठीक है ना। तो बहुत बहुत सिंपल से लॉ है ये, एंगल आई होता है angle of incidence, angle R होता है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। आइए एक बार डायग्राम से समझ लेते हैं कि क्या कहना चाह रहा है ये। I R कौन है, आर आर कौन है, एन कौन है, एंगल आई कौन है और एंगल आर कौन है। एक बार आराम से समझते हैं इस चीज को, ठीक है ना। मान लो इसी डायग्राम पर चलता हूं वापस, यहां पर मान लेते हैं कि हमारे पास एक ओपेक सरफेस है, ठीक है, एक ओपेक स्मूथ शाइनी सरफेस है, है ना? तो एक बहुत अच्छा रिफ्लेक्टर होगा यार ये, है ना, ये एक बहुत अच्छे रिफ्लेक्टर का काम करेगा, सही बात है सर। ये पीछे से पॉलिश भी कर दिया इसको। अब देखो क्या होगा, जब इसके ऊपर लाइट गिरेगी तो इस आने वाली लाइट का नाम हम रखते हैं इंसिडेंट रे, ठीक है। जो लाइट गिरती है ना, ठीक है ना, जो लाइट गिरती है ना सरफेस पर, उसका नाम क्या रखेंगे? उसका नाम रखेंगे इंसिडेंट रे, ठीक है, इंसिडेंट रे। अब वो इस पॉइंट पर गिरी है, इस पॉइंट पर गिरी है, ठीक है। साउंड प्रॉपर नहीं आ रही अभी भी यार, रुक जाओ यार। कैसी आवाज है भाई, जल्दी से बता दीजिए फटाफट। वॉइस कैसी है, क्लियर है या नहीं? क्रैक हो रही, फट रही आवाज क्या? थोड़ी है,
गेन कम कर दो, गेन गेन कम कर दो।
लिख रहे हैं क्रैकिंग है यार, है क्रैकिंग, ठीक है ठीक है, लेता हूं, ठीक है, ओके ओके, डन है डन है डन है, ठीक है। देखो भाई, ठीक है ठीक है ठीक है, क्लियर है, बढ़िया बढ़िया बढ़िया, चलो स्टार्ट कर रहे हैं, स्टार्ट कर रहे हैं बिल्कुल, ठीक है। देखो भाई ये मिरर है, है ना। अब मिरर के ऊपर जब लाइट आके गिरी है, उस लाइट रे का नाम रखेंगे इंसिडेंट रे, है ना, जो लाइट आई है उसका नाम रखेंगे इंसिडेंट रे। जिस भी जगह पर गिरेगी वहां पर हम सरफेस से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, नाम रखेंगे इसका नॉर्मल, ठीक है जी, एन, एन से नाम देंगे इसको, एन स्टैंड्स फॉर नॉर्मल, ठीक है। और इस एंगल का नाम रखेंगे incident angle, angle of incidence भी कहते हैं इसको, ठीक है ना। अब लॉ नंबर टू जो था, लॉ नंबर वन की चर्चा भी कर लेंगे, प्लेन व्लेन की बातें। लॉ नंबर टू कहता है कि जितना एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा उतना ही एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन होगा, यानी जितने एंगल पर लाइट आगे गिरेगी ना उतने ही एंगल से उठेगी, है ना। तो जितना एंगल आई है, जितना एंगल आई है उतना ही एंगल आर होगा। कुछ इस तरीके से बात हो रही है यहां पे, ठीक है जी। और इस जाने वाली रे को कहते हैं refracted ray, reflected ray, R R. यहां लिख देता हूं सबका नाम, पहले I R incident ray, incident ray, ठीक है, आर आर यानी रिफ्लेक्टेड रे, रिफ्लेक्ट हुई है, ठीक है जी, रिफ्लेक्टेड रे। ये जो लाइन बनी है बीच में डॉटेड एन, इसे कहते हैं नॉर्मल रे, ना लगाना भाई इसके आगे, है ना। इमेजिनरी लाइन है, कोई लाइट तो है नहीं है, है ना, कोई लाइट तो है नहीं है, इमेजिनरी लाइन है तो इसलिए इसको नॉर्मल कहते हैं, ठीक है। फिर आता है angle I which is angle of incidence, है ना, और फिर आता है angle R which is angle of reflection, ठीक है ना। ये पांच ही एलिमेंट है बस जो आपने रिफ्लेक्शन के ऊपर पढ़ने हैं, ठीक है, बहुत सिंपल से हैं। ये ध्यान रखना भाई कि ये एंगल और ये एंगल दोनों क्या है, इक्वल है, यानी एंगल आई बराबर क्या होता है, एंगल आर के होता है, ठीक है। तो एक तो था ये, एक तो था ये लॉ, देख लो यहां लॉ दिए भी हुए हैं, ये वाला है ना, angle of incidence is always equal to angle of reflection. Incident का एंगल और रिफ्लेक्शन का एंगल हमेशा इक्वल होता है, एक तो हो गई ये बात। दूसरी चर्चा जो यहां पर दी हुई है ना, incident ray, reflected ray, normal lie on the same plane. इस प्लेन का क्या मतलब होता है, इसको जरा इस वाले डायग्राम से समझते हैं, ज्यादा अच्छा समझ में आएगा, ठीक है। देखो क्या है यहां पर, हम क्या कर रहे हैं, हम एक लाइट रे को, हम एक लाइट रे को इस प्लेन के अलोंग डाल रहे हैं, इस प्लेन के अलोंग डालेंगे, मतलब ऐसे डालेंगे यहां, ऐसे ऐसे, ठीक है। और ये जो गिर रही है ना, ये नीचे मिरर है, ठीक है, ऐसा सोचिएगा कि नीचे जो है मिरर है, यहां मिरर है नीचे, ये नीचे मिरर है, ठीक है। तो मिरर ऐसे रखा हुआ है ऐसे, ठीक है ना, और इसके ऊपर आके लाइट ऐसे गिर रही है, है ना, ऐसे लाइट आके गिर रही है, तो ये प्लेन है, ये वाला प्लेन है, ये प्लेन है, ठीक है। तो इस प्लेन के अलोंग, अलोंग मतलब इसके साथ लगती हुई, इसके साथ टच करती हुई एक इंसिडेंट रे आकर के इस मिरर पे गिरी, ठीक है। तो ये मिरर पे गिरी है, इसका नाम रखेंगे इंसिडेंट रे, ठीक। अब ये गिरी इस पॉइंट पर है, है ना, ये इस पॉइंट पर गिरी है, तो इस पॉइंट के अलोंग सरफेस से एक नब्बे डिग्री का लाइन बनता है, नाम क्या है उसका, नॉर्मल, तो नॉर्मल बना देते हैं भाई, एक नॉर्मल बना देते हैं यहां पर, ये रहा, है ना। ये वाला एंगल क्या होगा भाई? एंगल आई, क्योंकि नॉर्मल के साथ वाला जो एंगल होता है उसी को एंगल ऑफ इंसिडेंस कहते हैं, है ना। और ये जितना होता है उतना ही रिफ्लेक्टेड एंगल होता है, सही बात है। यानी लाइट ऐसे चली जाएगी, कलर चेंज करते हैं भाई इसका, येलो करते हैं, है ना, लाइट ऐसे चली जाएगी इस तरीके से, ठीक है जी। और ये वाला जो एंगल होगा ये होगा एंगल आर, इस रे को बोलेंगे रिफ्लेक्टेड रे। यही सीन है ना भाई, angle of incidence, angle of reflection, incident ray, reflected ray और नॉर्मल, ये पांच चीजें थी। अब इसके अंदर जो ये फर्स्ट वाला लॉ है ना, ये क्या कह रहा है जरा समझना। ये कह रहा है कि जो इंसिडेंट रे होती है I R, जो रिफ्लेक्टेड रे होती है आर आर, और जो नॉर्मल होता है एन, ये सब एक ही प्लेन में लाई करते हैं। इस प्लेन का मतलब क्या है आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो क्या कि किस प्लेन की चर्चा है? क्या ये इस हॉरिजॉन्टल प्लेन की चर्चा है या फिर ये इस वर्टिकल प्लेन की चर्चा है? अगर आपको इस डायग्राम को ध्यान से ऑब्जर्व किया है आपने तो आप मुझे बताओ ये किस प्लेन की बात कर रहा है? और lie on the same plane, ये कौन से प्लेन की चर्चा कर रहा है? ये इस वर्टिकल प्लेन की बात कर रहा है या फिर इस लेटे हुए मिरर वाले हॉरिजॉन्टल प्लेन की बात कर रहा है? क्या मानते हो, किसकी बात कर रहा है भाई, वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल? आंसर है वर्टिकल। और यहां पे बहुत सारे बच्चे हॉरिजॉन्टल भी लिख रहे हैं और बहुत सारे बच्चे वर्टिकल भी लिख रहे हैं, मतलब आधा आधा दिख रहा है मुझे दोनों, वर्टिकल भी दिख रहा है हॉरिजॉन्टल भी दिख रहा है। ठीक है बेटा, जरा बात को समझो। इंसिडेंट रे मतलब ये वाली लाइट, रिफ्लेक्टेड रे मतलब ये वाली लाइट, और नॉर्मल मतलब ये वाली लाइन, है ना। ये तीनों एक प्लेन में लाए करते हैं का मतलब समझते हो आप? ये तीनों एक प्लेन में पड़े हुए हैं। लाए मतलब होता है लेटे होना, है ना। लाई करने का क्या मतलब होता है? झूठ बोल रहे हैं क्या? लाई करने का मतलब है लेटे हुए हैं, वो उस प्लेन में रहते हैं, वो उस प्लेन में लेटे हुए हैं, है ना। तो ये जो प्लेन है ये वाला, इसी के अलोंग ही तो है तीनों, इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल, ये इसी प्लेन पर ही तो है। समझे बात को? तो जिस प्लेन पर अगर ये होंगे I R, R R और नॉर्मल, बस उसी प्लेन की यहां पर चर्चा है। तो इसका आंसर है वर्टिकल प्लेन है भाई, ये इस प्लेन की बात हो रही है, ठीक है, हॉरिजॉन्टल प्लेन की बात नहीं हो रही। हॉरिजॉन्टल पर तो आके टच कर रहा है, हॉरिजॉन्टल तो खाली पॉइंट ऑफ इंसिडेंस वाला है। जब पॉइंट, जा ये इस पॉइंट को कहते हैं पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, ठीक है। बात समझ में आई या नहीं आई? बात समझ में आई या नहीं आई? हॉरिजॉन्टल लिखने वालों चर्चा समझ में आई कि नहीं आई? ये तीनों यानी I R, R R normal इसी वाले प्लेन में लाई करते हैं, और ये वर्टिकल प्लेन है बेटा जिसपे खड़े हैं। हॉरिजॉन्टल तो लेटा हुआ है ऐसे, है ना, ये वर्टिकल प्लेन है जिसकी चर्चा चल रही है। तो इसका आंसर क्या है? वर्टिकल प्लेन, ठीक है, हम्म, वर्टिकल आंसर है इसका। चलो आगे बढ़ा जाए।
दो तरह के मिरर होते हैं, है ना? कौन कौन से? एक प्लेन मिरर और एक स्फेरिकल मिरर। ये बना भी हुआ है सुंदर सा, ये कौन सा है? ये प्लेन है, है ना, वो वाला है, ये खूबसूरती देखने वाला मिरर है, है ना। तो ये कौन सा मिरर है? प्लेन मिरर है, है ना। स्फेरिकल भी होते हैं, स्फेरिकल भी होते हैं। आगे देखते हैं स्फेरिकल कैसे हैं, ऐसे होते हैं स्फेरिकल। इस तरीके के मिरर देखे होंगे आपने, है ना। आपने इनको रेलवे स्टेशन पर देखा होगा, मेट्रो स्टेशन पर देखा होगा, तीव्र मोड़ों पर देखा होगा, है ना। गाड़ी के जो साइड व्यू मिरर होते हैं वो भी, है ना। मेकअप मिरर, डेंटिस्ट के पास जो वो दांत देखने का छोटा सा मिरर होता है वो भी, है ना। शेविंग करने के लिए जो मिरर होता है सलून के अंदर वो भी, है ना। कहीं ना कहीं आपने ऐसा मिरर देखे होंगे। तो दो तरह के मिरर होते हैं, कॉन्वेक्स मिरर और कॉन्केव मिरर। कॉन्केव मिरर होता है जिसका इनर सरफेस यानी धसा हुआ पार्ट रिफ्लेक्शन करता है, ऐसा लिखा हुआ है यहां पर। यह मिरर है ऐसा स्फेरिकल गोल मिरर होता है ऐसा, है ना। इसका धसा हुआ पार्ट यानी ये वाला पार्ट, अंदर जो गड़ा हुआ पार्ट है, अंदर जो धसा हुआ पार्ट है वो करेगा रिफ्लेक्शन, ठीक है ना, वो शो करेगा रिफ्लेक्शन। और कॉन्वेक्स कौन सा होता है? जिसका बाहर निकला हुआ पार्ट, ये वाला पार्ट करता है रिफ्लेक्शन, ठीक है। इसका अंदर धसा हुआ रिफ्लेक्शन करेगा और इसका बाहर निकला हुआ ये वाला उभरा हुआ जो है वो रिफ्लेक्शन करेगा। Is that in which reflection occurs through outer surface of the mirror. Mirror के बाहर बल्ज्ड आउट जो सरफेस है वहां से रिफ्लेक्शन होगी, उसे एक बोलेंगे कॉन्वेक्स, ठीक है ना। मैं इसको एक ट्रिक से याद करवाता हूं कि भाई तुम केव को याद रखो। केव क्या होता है? गुफा, है ना। अब गुफा में शेर घुसेगा तो गुफा का मुंह ऐसा होना चाहिए ना, तभी तो उसमें शेर घुसेगा। तो लाइट यहां से आएगी, लाइट जो है वो शेर है, है ना, लाइट जो है वो शेर है। और जब वो केव में घुसेगी तो जिस जगह पे घुस रही, अंदर धसे में घुस रही है, यही कॉनकेव है। केव से कॉनकेव याद रखना, है ना। केव का मुंह ऐसा होता है ना, ऐसा मुंह हुआ तो केव का घुस पाएगा शेर क्या? नहीं घुस पाएगा, है ना। ऐसे नहीं घुसता शेर, शेर ऐसे घुसेगा गुफा में, गुफा का मुंह ऐसा होता है आगे से, है ना। तो बस ऐसे याद रखना, केव से कॉनकेव याद रखना, ठीक है। जिसका ये वाला इनर पार्ट जो है वो रिफ्लेक्टिंग है, ठीक है, और इसका आउटर पार्ट जो है वो रिफ्लेक्टिंग है। इस तरीके से पकड़ में आते हैं दोनों मिरर, ठीक है जी। अब जब भी कभी इमेज बनती है, मतलब आप मिरर के सामने जाके खड़े हुए, है ना, और आपको आपका एक प्रतिबिंब दिखता है अंदर, आपको आपकी रिफ्लेक्शन दिखती है अंदर, है ना। आप पानी में देखोगे तो भी दिखेगी, मिरर के आगे खड़े हो जाओगे तो भी दिखेगी, है ना। कहीं कोई अगर मान लो एक आ, एक नया नया पेंट हुआ हुआ या पॉलिश हुआ हुआ कोई गेट है, कोई दरवाजा है, है ना, या कोई आ, ऐसे ऐसा ऐ, ऐसी दीवार है जिस पर सनमाइका चढ़ा हुआ है, नया नया सनमाइका एकदम पॉलिश हुआ हुआ चढ़ा अभी, है ना, उसमें भी आप रिफ्लेक्शन देख पाते हो, है ना। और कभी कभी कोई गाड़ी आई है एकदम अभी अभी निकल करके बढ़िया धुल के एकदम गाड़ी आई है, उस गाड़ी के भी मेटल में आप अपनी रिफ्लेक्शन देख लेते हो। आप बर्तनों में भी अपनी रिफ्लेक्शन देख सकते हो। अगर एकदम चमक के बर्तन आए नए नए बिल्कुल, है ना, जैसे शादी के टाइम पे, दिवाली के टाइम पर आते हैं बर्तन, है ना, एकदम चमके बर्तन आते हैं, उसके अंदर भी आप अपना मुंह देख पाते हो, है ना। तो आपकी जो भी इमेज बनेगी उस इमेज को दो तरीके से बनाया जाता है, दो तरीके से समझाया जाता है, ठीक है ना। यानी इमेज होती है दो प्रकार की, पहली रियल इमेज और दूसरी वर्चुअल इमेज। तो सबसे पहले कौन सी पढ़ रहे हैं हम? रियल इमेज पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब रियल इमेज कौन सी होती है जरा समझना। रियल इमेज वो इमेज होती है जिसको स्क्रीन पर उतारना पड़ता है, जो बिना स्क्रीन की हेल्प के नहीं बन सकती, ठीक है। जैसे आप मूवी देखने गए हो तो सिनेमा हॉल में गए होगे, है ना। अब सिनेमा हॉल के सामने पर्दा लगा रहता है, उस पर्दे पे आकर के आपको दिखता है, है ना, हीरो दिखता है उस पर, हीरोइन दिखते है, विलन भी दिखता है उस पर, सब कुछ उसी पे दिखता है, है ना भाई। तो आप जाकर के सामने ऐसे बैठ जाते हो, पीछे से प्रोजेक्टर जो होता है वो प्रोजेक्ट कर रहा होता है, लेंस लगा होता है, प्रोजेक्ट कर रहा होता है और सामने स्क्रीन के ऊपर आ रहा होता है, है ना। तो सोचो स्क्रीन ही ना हो तो, सोचो स्क्रीन ही ना हो तो कुछ दिखेगा क्या, है ना। मान लो जो सामने हॉल था उसकी दीवार तोड़ दी हमने, दीवार तोड़ दी, खुला है एकदम, सामने जंगल दिख रहा है, <laughs> तो क्या आपको इमेज दिखेगी क्या? क्या आपको हीरो हीरोइन दिखेंगे क्या? जमीन पे दिखेंगे शायद आपको, है ना, क्योंकि जमीन तब रियल इमेज बनाएगी, तब जमीन के ऊपर रियल इमेज बनेगी, समझ पा रहे हो ना। तो रियल इमेज बनाने के लिए आपको क्या चाहिए? रियल इमेज बनाने, बनाने के लिए आपको चाहिए स्क्रीन। जब तक स्क्रीन नहीं होगी तब तक आप रियल इमेज देख नहीं सकते, पहली बात। वो हमेशा इन्वर्टेड होती है, रियल के साथ इन्वर्टेड हमेशा मिलेगा आपको, एक्सपीरियंस कर लोगे इस बात को आगे जैसे जैसे हम चलेंगे, ठीक है ना। रियल के साथ हमेशा इन्वर्टेड मिलेगा। इन्वर्टेड का मतलब होता है उल्टी मिलेगी इमेज, यानी मान लो अगर इस तरीके से ऑब्जेक्ट खड़ा है तो इमेज ऐसी होगी, है ना, ऐसी ऐसी इमेज आएगी, इसको बोलते हैं इन्वर्टेड। अगर ये ऑब्जेक्ट है तो ऐसी इमेज आएगी, ठीक है, समझ गए ना, उल्टी, बिल्कुल इन्वर्टेड, ठीक है। तो रियल के साथ इन्वर्टेड मिलता ही मिलता है, ऐसा देखने को मिलता है। अब आप सोचोगे भाई हम स्क्रीन पर जाकर के देखते हैं तो हमको तो सीधा दिखता जॉन अब्राहम, है ना, सीधा दिखता हमको तो टाइगर श्रॉफ, है ना भाई, दिशा पटानी <laughs> सीधी दिखती हमको तो। ऐसा क्यों होता है? तो भाई वहां पर दो लेंस काम कर रहे होते हैं, एक उल्टा कर रहा होता है, दूसरा सीधा करके दिखाता है उसको, ठीक है। प्रोजेक्टर नहीं पढ़ा रहा मैं आपको, प्रोजेक्टर की डिटेल्स नहीं बता रहा आपको, लेकिन मैं वैसे ही बता रहा हूं, मन में हो सकता है आपके सवाल है कि भैया अगर उल्टी बनती है सर तो उल्टी दिखनी भी तो चाहिए, तो उल्टा क्यों नहीं दिखती? तो उसमें दो लेंस लगे हुए हैं, एक उल्टा करता है, दूसरा उस उल्टे को उल्टा कर देता है, यानी सीधा कर देता है। भाई उल्टे का उल्टा सीधा ही तो होगा, एक बार ऐसे इन्वर्ट कर दी फिर उसको दोबारा से उल्टा कर दिया, ठीक है ना। तो स्क्रीन के ऊपर जो दिखेगा वो रियल इमेज दिखेगी आपको। फिर कह रहा है, हाँ ये देखो लिखा हुआ it can be obtained on screen, है ना, स्क्रीन के ऊपर बनती है, इन्वर्टेड बनती है। It is that which is formed when reflected is actually meet at certain point. हाँ, रियल इमेज का मतलब यही होता है भाई कि जब जो रिफ्लेक्टेड रेज हैं वो एक्चुअली में कहीं मीट करेंगी, अगर एक्चुअल मीटिंग हो रही है तभी रियल इमेज बनती है, एक्चुअल मीटिंग नहीं होगी तो रियल इमेज नहीं बनेगी, है ना। अब ये एक्चुअल मीटिंग कैसे होती है आने वाले एग्जांपल्स में हम लोग देखेंगे, ठीक है। जब एक्चुअली में लाइट जो टकराई है वही वाली लाइट आकर के मीट करेगी, हमें जबरदस्ती खींच के नहीं बनानी पड़ेगी इमेज, जबरदस्ती एक्स्ट्रापोलेट नहीं करनी पड़ेगी। एक्स्ट्रापोलेशन का मतलब होता है आगे बढ़ाना, एक्सटेंड करना। हमें लाइन को आगे एक्सटेंड नहीं करना पड़ेगा रियल इमेज बनाने के लिए, ऐसे ही बन जाएगी, ठीक है ना। लेकिन जिसको एक्सटेंड करना पड़े उसे रियल इमेज नहीं कहते, ठीक है ना। जिस इमेज को बनाने के लिए लाइंस को आगे एक्सटेंड करना पड़े, डॉटेड लाइन बनानी पड़े, उसको रियल नहीं कहते, उसे कहते हैं वर्चुअल, उसे कहते हैं वर्चुअल इमेज। तो वर्चुअल इमेजेस वो इमेजेस होती हैं जिनके अंदर रिफ्लेक्टेड रेज को जबरदस्ती मीट करवाया जाता है, पीछे मिरर के पीछे या लेंस के आगे, वो डिपेंड करता है किस तरीके से उसका इक्वेशन बैठेगा, लेकिन हम उसको जबरदस्ती खींच के बनाते हैं, डॉटेड लाइंस के थ्रू बनाते हैं। तो वहां पर ऐसा लगता है कि ये अपीयर टू मीट है, शब्द एक्चुअली मीट नहीं लिखा जाता, अपीयर टू बी मीटिंग ऐसे लिखा जाता है, ठीक है ना। ऐसा लग रहा है कि वहां मिल रहे हैं। डायग्राम बनाओगे तो आपको डॉटेड लाइंस को वहां पर मिलाना पड़ेगा। पढ़ लेते हैं एक बार क्या परिभाषा है। वर्चुअल इमेज की परिभाषा है कि is that which is formed when reflected rays do not meet actually में, लेकिन अपीयर टू मीट ऐसा लिखा होगा, है ना, यही तो लिखा हुआ है ना, reflected do not meet actually, actually में नहीं मिलती है ना, लेकिन appear to meet at a certain point, किसी पॉइंट पर उसको खींच के मिलाना पड़ता है, किसी पॉइंट पर उनको एक्सटेंड करके डॉटेड लाइंस के थ्रू मिलवाना पड़ता है, वहां इमेज बनती है। डायग्राम में ऐसा ही कर-, करते हैं, ठीक है। इट इज ऑलवेज इरेक्ट, यानी सीधा है तो सीधा ही बनेगा, जैसे आपको मिरर में दिखता है, अगर आप अपने को मिरर में देखो, अच्छा स्माइल कहां से आ गई, ये स्माइल है ना, ठीक है ना। अगर आप अपने को मिरर में देखो तो सीधा ही दिखता है ना, सर के सामने सर दिखता है, टांगों के सामने टांगे दिखती हैं, पेट के सामने पेट दिखता है, कंधों के सामने कंधे दिखते हैं। इसे कहते हैं इरेक्ट, इसे बोलते हैं इरेक्ट, E R E C T, यानी सीधा खड़ा हुआ, ठीक है ना। और ये क्या था, ये था उल्टा लेटा हुआ, है ना, इन्वर्टेड, ये उल्टा लेटा हुआ बनता है और ये सीधा खड़ा हुआ बनता है, यानी इरेक्टेड इमेज बनती है, ठीक है ना। और फिर तीसरा आता है it can be obtained on screen, it can't भी आएगा यहां, can't, it can not be obtained on screen, इसको स्क्रीन पर ऑब्टेन किया नहीं जा सकता, ठीक है। ये आपको पीछे बनती दिखती है, मिरर के अंदर या लेंस के थ्रू देखना पड़ता है, मिरर के थ्रू देखना पड़ता है इसको, वर्चुअल इमेज को ना मिरर के थ्रू देखना पड़ता है या लेंस के थ्रू देखना पड़ता है। इसके लिए स्क्रीन रखने की जरूरत नहीं होती, इसको स्क्रीन नहीं चाहिए, स्क्रीन पर नहीं उतरती है, ठीक है। तो वर्चुअल रेज जो है वो स्क्रीन पर नहीं उतरती, जबरदस्ती मिलानी पड़ती है, ठीक है। आगे जाके सीखेंगे और पढ़ेंगे इसको, ठीक है। हम लोग पॉइंट पर आते हैं, काम की बात पर आते हैं जो पेपर में पूछा जाता है, ठीक है। प्लेन मिरर का इमेज फॉर्मेशन डायग्रामेटिकली भी इंपॉर्टेंट है और उसका नेचर भी बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी आपको नेचर भी याद करना है उसका, ठीक है। समझ लेना इस बात को। देखो हमने एक मिरर लिया भैया, है ना, और मिरर के पीछे हमने पॉलिशिंग कर दी, यानी इसको ओपेक बना दिया, स्मूथ बना दिया, शाइनी बना दिया, जो मर्जी कह लो आप, ओपेक स्मूथ शाइनी, मतलब एक, अ, बढ़िया सा रिफ्लेक्टर बना दिया इसको, है ना, वाह भाई वाह, प्यारा सा रिफ्लेक्टर बना दिया इसको। और इसके सामने हम, इसके सामने हम एक ऑब्जेक्ट लाके खड़ा कर दिया, ठीक है जी।
छोटा कर देते हैं इसको, ठीक है, है ना। इसके सामने एक ऑब्जेक्ट को लेकर के आए और खड़ा कर दिया। ये ऑब्जेक्ट का सर है, ये पैर है, ठीक है ना, ये हेड है और ये फुट है, फीट है मान लो, ठीक है। तो इसके सर से क्या करेंगे हम, दो रे निकालेंगे। ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा, इसके हेड से दो रेज निकाली जाएँगी। अब आपके मन में सवाल आएगा, सर दो ही क्यों, तीन क्यों नहीं, चार क्यों नहीं? तो भैया ऐसा है कि तुम तीन निकालो, तुम चार निकालो, तुम दस निकालो, लेकिन काम दो से हो जाता है। दो से काम बन जाएगा, दो से ज्यादा भी निकाल सकते हो, लेकिन नीड क्या है? जब दो से काम बन रहा है, दो रेज को यूज करके हमको इमेज मिल रही है, तो दो से ज्यादा निकालने का क्या फायदा है, है ना। अच्छा, एक निकालने से क्या होगा भाई? अगर आप तुम दो से भी कम निकालोगे ना, यानी तुम एक अगर निकालोगे ना, तो वो दूसरे से इंटरसेक्ट नहीं कर पाएगी, और जहाँ पर इंटरसेक्शन नहीं होगा वहाँ इमेज नहीं मिलेगी। बात यह है। तो सिंगल रे निकालने में कोई बुराई नहीं है, सिंगल रे निकालने में कोई बुराई नहीं है। आइडिया तो लग जाता है कि इमेज कहां बनने वाली है, लेकिन एग्जैक्ट पॉइंट नहीं मिलेगा, एग्जैक्ट लोकेशन इमेज की नहीं मिलेगी अगर एक लाइन निकाली जाती है तो। तो यहाँ से हम दो रेज को निकालेंगे, दो लाइट रेज निकालेंगे। कैसे निकालेंगे जरा देखो। सबसे पहली रे सीधी निकालेंगे हम, ठीक है, एकदम सीधी। और जो मिरर पर यह सीधी रे पड़ी है, इसका नाम इंसिडेंट रे होगा ना, सही बात है सर। इसे क्या बोलेंगे? इसे इंसिडेंट रे बोलेंगे। और ये इस पॉइंट पर जब गिरी है, ध्यान से देखना भाई, ध्यान से देखना भैया, जब इस पॉइंट पर गिरी है तो इसी पॉइंट पर हम लोग नॉर्मल भी ड्रॉ कर देंगे। कर दिया है ना, नॉर्मल भी ड्रॉ कर दिया। मुझे एक बात बताओ, यह कितने एंगल पर गिरी है नॉर्मल से? हमेशा एंगल नॉर्मल से ही नापे जाते हैं, याद करो। इंसिडेंट एंगल कहाँ से नापा जाएगा? नॉर्मल से। भाई ये कितने एंगल पर गिरी है? इसका एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है लिखिए, इसका एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है? गलत, हाँ हाँ, जो स्पैम कर रहे हैं वो गलत लिख रहे हैं, लेकिन जो समझदारी से आंसर दे रहे हैं वो ठीक लिख रहे हैं। इसका एंगल ऑफ इंसिडेंस नब्बे नहीं है, क्योंकि एंगल नॉर्मल से नापा जाता है, यह नॉर्मल पर ही गिरी है। जीरो आंसर है इसका। यस, वेरी गुड, जो जीरो आंसर दे रहे हैं बिल्कुल ठीक दे रहे हैं। इसका एंगल ऑफ इंसिडेंस है जीरो, इसका एंगल ऑफ इंसिडेंस है जीरो डिग्री, क्योंकि ये नॉर्मल पे ही, नॉर्मल से ही तो एंगल नापते हैं यार, <laughs> नॉर्मल से ही एंगल नापा जाता है और नॉर्मल पे ही गिर गई है आकर के, है ना। तो जीरो आंसर होगा, नब्बे नहीं होगा बेटा। My dear कबूतर जीरो आंसर देगा, ठीक है। जो my dear कबूतर नहीं है वो नब्बे आंसर देगा।
ठीक है, एंगल ऑफ इंसिडेंस का क्या है? जीरो है। अच्छा, अब एंगल आई जीरो है तो एंगल आर क्या होगा? अरे बताओ, नब्बे वालों बताओ, कोई बात नहीं, सॉरी वाली वाली कोई बात नहीं, सीखने आए हैं, सीख रहे हैं यार, है ना, है अपने पास इनफ टाइम है चीजों को सीखने का, चीजों को पढ़ने का, चीजों को समझने का, अपने पास अभी भी इनफ टाइम है, है ना। घबराना नहीं कि हमको बोर्ड के लिए कुछ नहीं आता सर जी, हम तो ये भी आंसर गलत दे रहे हैं। अरे कोई बात नहीं, करते करते ही आएगा, सीखते सीखते ही आएगा, ठीक है। हाँ, तो अगर एंगल आई मेरे बच्चों जीरो है तो एंगल आर भी तो जीरो होगा, है ना। यानी लाइट अगर ऐसे गिरी है ना, अगर लाइट, अगर लाइट ऐसे गिरी है ना, तो इससे सीधा उल्टी वापस हो जाएगी, यानी ऐसे टिशुम आई और चली गई, है ना, आई और चली गई, आई और वापस, है ना, आई और वापस चली गई। तो इसको और पीछे खींचे थोड़ा सा, जा रही है, जा रही है, जा रही है, जा रही है, इंफिनिटी तक चली जाएगी ये तो, इसका क्या भरोसा है, है ना, इस पे क्या भरोसा करेंगे, तो इंफिनिटी जा रही है, है ना, आई टकराई और चली गई। ये पहली रे थी। एक रे से इमेज नहीं बनती, एक रे से इमेज नहीं बनती, कम से कम दो रे चाहिए। सर दूसरी भी बनाओ, बना रहा हूं, बना रहा हूं, सबर रख, दूसरी बना रहा हूं, ये लो, ये लो, इसके हेड से ही मैंने दूसरी रे भी निकाली, यहां डाल देता हूं बीच में, कहीं कहीं भी डाल दो, जहां मन करे वहां डाल दो। एक को तो मैंने जीरो पर डाला, अब इसको हमने किसी एंगल पर डाला, कोई भी एंगल मान लेते हैं, तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, जो मर्जी आपका मन करे वो मान लो। ये मैंने नॉर्मल बना लिया, ठीक है, ये मैंने नॉर्मल बना लिया। ये कुछ एंगल है बेटा, एंगल आई। अब तो इसका एंगल समझ में आया ना कैसे लिया जाता है। जो बच्चे नब्बे बोल रहे थे वो पता नहीं क्यों शायद यहां से एंगल नाप रहे होंगे, सरफेस से। सरफेस से एंगल नहीं नापते बेटा, नॉर्मल से एंगल नापते हैं हमेशा, है ना। मैंने हमेशा से इसको नापा है, हरे वाले से नापा है, मैंने कभी भी इससे नहीं नापा। सरफेस से नहीं नापा जाता बेटा एंगल कभी भी, ठीक है ना। कहां से नापते हैं? नॉर्मल से नापते हैं, ठीक है। तो एंगल आई कुछ भी आए वही एंगल आर भी होगा, सही बात है सर। तो आर भी बना देते हैं इसका, आर भी बना देते हैं, है ना। तो सेम ही एंगल किसका होगा? आर का होगा। चला गया, ये चली गई, है ना, अंदाजे से बना रहा हूं भाई, ये चली गई, ये एंगल आर है, ये एंगल आर है, ठीक है। अब मेरा आपसे सवाल ये है, एक रे तो ऐसे जा रही है और एक रे ऐसे जा रही है, ऐसे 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 ऐसे, क्या आपको लगता है ये दो रे कभी असली जिंदगी में मीट करेंगी? कभी मिरर वाली ही जिंदगी, ये असली जिंदगी है भाई, है ना, ये असली जिंदगी है, असली जिंदगी, असली, है ना। और ये कौन सी है? ये मेंटोस है, <laughs> ये मेंटोस जिंदगी है, है ना? तो मुझे बताओ ये असली जिंदगी में मिलेंगी क्या? क्या ये असली जिंदगी में मीट करेंगी क्या? क्या आपको लगता है इनकी हाव भाव से क्या ये मिलने वाली है असली जिंदगी में? नेवर, कभी नहीं। एक बच्चा यहां पर कॉन्फिडेंस से लिख रहा है नेवर। <laughs> सही बात है, नहीं मिलेगी, नहीं मिलेगी बेटा, क्योंकि ये फैलती जाएगी, फैलती जाएगी, फैलती जाएगी, लेकिन ये कहां मिलेगी फिर? ये कहां मिलेगी? असली जिंदगी में नहीं मिलेगी तो कहां मिलेगी? ये मेंटोस लाइफ में मिलेगी। यानी क्या करना पड़ेगा? मेंटोस जिंदगी के लिए, जिंदगी के लिए क्या करना पड़ेगा? इसको पीछे एक्सटेंड करना पड़ेगा भाई, है ना? मिलवाना चाहते हैं ना, बोला था ना जबरदस्ती मिलवानी पड़ती है, हाँ, तो बनती है वर्चुअल इमेज। अगर जबरदस्ती मिलाएंगे तो बनती है वर्चुअल इमेज, अगर जबरदस्ती नहीं मिलाएंगे तो रियल इमेज बनेगी, है ना? अब यहां पर जबरदस्ती मिलाना पड़ेगा इसको। I hope आप बात समझ रहे हो, है ना? असंभव। <laughs> ठीक है, तो देखो देखो क्या करेंगे, ये जो रिफ्लेक्टेड रेज हैं इनको हम पीछे लेके जाएंगे, पीछे की तरफ एक्सटेंड करेंगे और मिलवा देंगे। ठीक है, सबसे पहले पहली वाली को लेकर जाता हूं। चल भाई तू भी चल, चली गई, है ना? चल भाई तू भी चल, ये भी चली गई। ठीक जी, ठीक जी। तो जहां भी ये मीट कर रही है ना, आप चेक कर लो, जहां भी ये मीट कर रही है ना, वहीं पर आपको इसका हेड मिल जाएगा। हेड से निकली है ना दो रे, दो रे सर से निकाली है ना, तो सर मिल जाएगा वहां पीछे। ठीक है, सर मतलब मैं नहीं, सर जी नहीं मिलेंगे, हेड मिल जाएगा पीछे। ठीक जी, पीछे हेड मिल जाएगा इसका। ठीक है, और अगर हम ऐसी मान लेते हैं, अगर एक लाइट मैंने पैरों से भी निकाल दी ना, तो आपको इसकी हाइट भी पता चल जाएगी कितनी है। जैसे मैंने मान लो इसके पैरों से निकाली एक रे, एक पैर से निकाली, नब्बे पे डाली और नब्बे से वापस ले गया मैं, ऐसे वापस ले गया, है ना? कर सकता हूं ना, ऐसे हो जाएगी वापस उल्टी। अरे घूम जा, घूम ही नहीं रही है, भग, हम दूसरी बनाते हैं, है ना? ऐसे चली जाएगी। और फिर आप इसको भी पीछे एक्सटेंड कर दो, ठीक है, तो आपको इसका पैर मिल जाएगा, इसकी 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 लेग मिल जाएगी, आपको फीट मिल जाएगा, यानी इसका आपको हाइट भी मिल जाएगी, ठीक है, इमेज की। तो आपका जो ऑब्जेक्ट है वो ये है और आपकी जो इमेज है वो यहां है।
ठीक, तो इस तरीके से आपने डायग्राम बना के आना है। ठीक है, मैंने क्या किया ध्यान से देखना, हेड से दो रे निकाली और वहाँ हेड बना दिया, और पैर के लिए फीट यानी पूरी हाइट पता करने के लिए मैंने टांग से एक रे निकाल दी, है ना। इसको दिखाना जरूरी नहीं है, मैं आपको पहले ही बता दूँ, इसको दिखाना जरूरी नहीं है, मैं आपको पहले ही बता दूँ, दो रे से काम बन जाता है, सर मिल जाता है वहाँ पर, बस इतना ही, वो इससे ज्यादा वो पूछता भी नहीं है आपसे, ठीक है ना, इससे ज्यादा वो ध्यान भी नहीं देगा। इसका नेचर बड़ा इंपॉर्टेंट है लेकिन, ठीक है, इसका नेचर लिखना बहुत जरूरी है। आओ नेचर लिखते हैं जरा, नेचर ऑफ इमेज, ये इमेज कैसी है? हाँ भाई, जो कमेंट सेक्शन में बता सके वो कमेंट सेक्शन में बताए। पाँच पॉइंट हैं इसके, पाँच पॉइंट हैं इसके, इसके नेचर के, बता सकते हो क्या? अरे बहुत बढ़िया, पहले से ही बोलना स्टार्ट कर दिया, क्या बात है, क्या बात है, हाँ सही है। देखो सबसे पहला है, सबसे पहला है कि हमने जितने डिस्टेंस पर ऑब्जेक्ट रखा है उतने ही डिस्टेंस पर इमेज बनेगी। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को यू से डिनोट करते हैं, इमेज डिस्टेंस को वी से डिनोट करते हैं, और ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और ये इमेज डिस्टेंस मिरर से नापे जाते हैं। हाँ सर, हम तो जानते हैं ये बात, है ना, हम तो ये बात अप्रैल में जान गए थे, सही बात है, अच्छी बात है, लेकिन जो अब भी नहीं जानते हैं तो आज जान लो, मिरर से ही सारे रास्ते नापे जाते हैं। मिरर से ऑब्जेक्ट तक के डिस्टेंस को ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कहते हैं, मिरर से इमेज तक के डिस्टेंस को इमेज डिस्टेंस कहते हैं। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को यू से डिनोट किया जाता है, इमेज डिस्टेंस को वी से डिनोट किया जाता है। ठीक है, तो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा अंदाजन, मैंने देखो फ्री हैंड बनाया, कोई स्केल का इस्तेमाल नहीं किया है ना, मैंने फ्री हैंड बनाया, मुझे कैलकुलेशन भी नहीं पता इसकी क्या है, लेकिन आपको अंदाजा देखने मिल रहा होगा कि जितनी दूरी पर ऑब्जेक्ट रखा है उतनी ही दूरी पर इमेज है। यानी हम बोलेंगे कि इमेज इज, शॉर्ट में लिख देता हूँ आप समझ जाना, सेम डिस्टेंस पर है, same distance as that of object. ठीक है, जिस जितने डिस्टेंस पर ऑब्जेक्ट है उतने डिस्टेंस पर इमेज है। आप मुझे एक बार बताओ, ये तो थ्योरेटिकल बातें थी, है ना। आप जब मिरर के सामने खुद खड़े होते हो ऑब्जेक्ट बनके, और आपकी इमेज मिरर के अंदर बनती है, बनती है कि नहीं बनती, है ना। आप अपने आप को मिरर के अंदर सुबह सुबह देखते होगे, है ना, या हो सकता है कुछ पूरा दिन भी देखते रहते हो, है ना, मॉडल टाइप लोग, <laughs> है ना। <laughs> तो अगर आप अपने आप को मिरर के अंदर देखते हो तो आप ये पाओगे कि आप मिरर के जितना पास आके खड़े होते हो ना, उतना ही पास आपकी इमेज भी आ जाती है, है ना। और आप जितना मिरर से दूर खड़े होगे ना, उतनी दूर आपकी इमेज भी चली जाएगी। ऐसा होता है कि नहीं होता, है ना। तो जितने डिस्टेंस पर एक्चुअली में आप मिरर से खड़े होते हो ना, आपकी इमेज मिरर के अंदर उतने ही डिस्टेंस पर बन रही होती है, सेम डिस्टेंस पर ही बनती है। ठीक है, तो पहला पॉइंट समझ में आ गया होगा, same distance as that of the object, OBJ, object. ठीक है, दूसरा, दूसरा जितनी हाइट है इस ऑब्जेक्ट की, यानी एचओ है जितना, उतने ही हाइट की इमेज बनती है, हाइट सेम आती है दोनों की।
है ना? आप जब मिरर के सामने खड़े होते हो तो आपको आपका मुंह क्या इतना बड़ा सूजा हुआ सा लगता है क्या? फुटबॉल जितना? नहीं ना, जैसा मुंह है वैसा ही लगेगा, है ना? या बिल्कुल बहुत ही पतला चूहे जैसा लगता है क्या? नहीं, जैसा मुंह है वैसे ही लगेगा, है ना भाई? अगर तुम चौड़े हो तो तुम्हारा प्रतिबिंब भी चौड़ा होगा, अगर तुम सूखे से हो तो तुम्हारी इमेज भी कैसी आएगी? पतली सूखी सी आएगी। सही बात है कि नहीं? मतलब जैसे हम खुद होते हैं वैसा ही आईना हमको दिखाता है ना? बोलते हैं ना भाई आईना दिख गया आज तो हमको, इसका मतलब क्या है? हमको सच्चाई दिख गई, जैसे हम एक्चुअली में है वैसे ही एक प्लेन मिरर के अंदर हम दिखाई पड़ते हैं। सही बात है, है ना? तो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट जितना है उतना ही हाइट ऑफ इमेज होगा, दोनों की हाइट होगी सेम। ठीक है, तो यहां लिख रहा हूं सेम साइज बोलते हैं इसको, एज दैट ऑफ ऑब्जेक्ट। ठीक है जी, जैसा साइज ऑब्जेक्ट का है वैसे ही साइज इमेज की बनेगी। क्लियर? तीसरा, तीसरा यहां पर बच्चे लिख भी रहे हैं वर्चुअल बनती है। भाई देखो रियल दुनिया में तो मिली नहीं, मेंटोस जिंदगी में मिली है तो, है ना? असली दुनिया में तो मिली नहीं, नकली दुनिया में मिली, वर्चुअल दुनिया में मिली है, है ना? तो ऐसे में इसको क्या बोलेंगे? वर्चुअल इमेज बोलेंगे। और वर्चुअल में आपको मैंने बताया था कि वर्चुअल होती है तो इरेक्ट भी होती है। इरेक्ट का मतलब क्या होता है? सीधी खड़ी, है ना? तो देखो हेड के सामने हेड आया, पेट के सामने पेट आया, पैरों के सामने फीट आए, ऐसे ही हो रहा ना भाई, घुटनों के सामने घुटने आएंगे, ऐसे ही होता है। आप जब मिरर के सामने खड़े होते हो, सर के सामने सर आता है, नाक के सामने नाक आती है, ऐसे ही तो होता है। इसे बोलते हैं इरेक्ट इमेज बनना। ठीक है, तो ये इरेक्ट इमेज है, वर्चुअल भी है, इरेक्ट भी है। चार बातें समझ में आ गई। पांचवी, पांचवी फिफ्थ कौन सी है? फिफ्थ कौन सी है बता दो। हाँ हाँ, लेटरल इन्वर्जन, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। लेटरली इन्वर्टेड बनती है इमेज, लेटरली इन्वर्टेड बनती है इमेज। लेटरल इन्वर्टेड का मतलब क्या होता है कि राइट का लेफ्ट दिखना, है ना? अब जैसे आप अगर आपकी शर्ट पर कुछ लिखा हुआ है और आप मिरर के सामने जाते हो तो बिल्कुल उल्टा दिखता है, ऐसा होता है कि नहीं होता? अगर आप मिरर के सामने जाके राइट हैंड खड़ा करोगे तो जो आपका जुड़वा भाई होगा या जुड़वी बहन होगी अंदर, वो क्या, वो लेफ्ट हैंड खड़ा करेगी, है ना? इसके सामने वाला हाथ उसका कौन सा दिखेगा? लेफ्ट दिखेगा। तो राइट का लेफ्ट दिखता है हमेशा, ऐसा होता है कि नहीं होता, है ना? राइट का लेफ्ट। अच्छा, एम्बुलेंस देखा होगा आपने, एम्बुलेंस उल्टा लिखा रहता है एम्बुलेंस पर, उस पर क्वेश्चन भी आ, आया हुआ है और आता भी है, है ना, कि वो एम्बुलेंस पर उल्टा क्यों लिखा होता है? वो इसलिए लिखा होता है क्योंकि जो उसके आगे ड्राइवर जा रहा है, है ना, उसको शीशे में से ही दिख जाए। आवाज तो उसको पता नहीं कब सुनाई देगी सायरन की, क्या पता गाड़ी की वूफर, वूफरों की आवाज तेज करके गाने सुन रहा हो, है ना, तो उसको दिख जाएगा भैया, या तो वो घूमता हुआ लाइट घूमती दिख जाएगी, या फिर उसको एम्बुलेंस लिखा हुआ दिख जाएगा, तो वो पलट के दिख रहा होगा, है ना, वो सही दिखेगा तब, क्योंकि एम्बुलेंस पर उल्टा है तो उल्टे का उल्टा सीधा हो जाएगा। तो लेटरल इन्वर्जन का मतलब होता है राइट का लेफ्ट होना, लेफ्ट का राइट होना, है ना। जैसे मान लो मैंने यहां पर के लिखा तो मिरर में के ऐसा दिखेगा, इसे मिरर इमेज भी बोलते हैं, है ना। अगर मैंने ए लिखा तो ए ही दिखेगा, ये लेटरली इन्वर्ट नहीं होता, है ना। एच लिखा तो एच ही मिलेगा, लेटरली इन्वर्ट नहीं होता। यू लिखा तो यू ही मिलेगा, लेटरली इन्वर्ट नहीं होता, ठीक है ना। तो मेरी बात समझ में आ गई ना? बढ़िया। कौन कौन लेटरल इन्वर्ट होता है, कौन कौन नहीं होता, आप खुद भी जज कर सकते हो इस बात को, है ना। आप खुद भी इसको जज कर सकते हो। एक्स नहीं होता, वाई नहीं होता, जेड होता है, एन होता है, एम नहीं होता, ओ नहीं होता, पी होता है, आर होता है, एस होता है, टी नहीं होता। खुद भी कर सकते हो आप, ठीक है, कि कौन पलटेगा कौन नहीं पलटेगा। तो एक काफी इंपॉर्टेंट स्लाइड है बेटा, बेटा जी, ठीक है। ये ऑलरेडी लिख दिया गया है, तो ये ऐसे कैसे छोड़ दूंगा। नोट्स आपको मिल जाते हैं pw की ऐप पर। वॉरियर बैच ऑलरेडी है, उसे सब्सक्राइब किया होगा बहुत सारे बच्चों ने, है ना। बहुत सारे बच्चे ने, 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 नहीं अगर किया तो अब कर लेना भाई, कोई बात नहीं। सारे लेक्चर जितने भी अब तक वॉरियर सीरीज के हुए हैं वो सब के सब वहां पर भी अवेलेबल हैं विद practice sheet. हाँ, क्वेश्चनों की practice sheet भी साथ में दी जा, दी जाती है, ठीक है। और ये जो पीछे नोट्स है ना, ये भी वहां पर उपलब्ध रहते हैं पीडीएफ फॉर्म के अंदर। क्या करना है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, pw App पर जाकर के वॉरियर सर्च करना है और उसको एनरोल इन कर लेना है आपने, बस हो जाएगा काम, ठीक है। ये सब पहले लिखा हुआ है, वर्चुअल होती है, इरेक्ट होती है, सेम साइज, डिस्टेंस ऑब्जेक्ट का जितना इमेज का उतना, और लेटरल इन्वर्टेड, ठीक है ना। ये सारी बातें इंपॉर्टेंट है बहुत। आगे चला जाए, ये देखो भाई डोले दिखा रहा है, है भाई तुम्हारे जैसा ये कबूतर टाइप इंसान है ना, ये देखो डोले दिखा रहा है, तो ये अपना अपने लेफ्ट हैंड को ऐसे फ्लेक्स कर रहा है और यहां इसको दिख रहा है कि भाई राइट हैंड फ्लेक्स हो रहा है इसका, ऐसा ही है कि नहीं? ठीक है, ठीक है, है ना। ये मैं, मे, मेरा इतिहास नहीं है तुम लोगों ये, हाँ। It is the phenomenon when LHS becomes RHS, जब left hand side right hand side बन जाए और right hand side left hand side बन जाए, है ना, और vice versa, when an object is exposed to plane mirror is called lateral inversion, ठीक है जी, फ्लिप हो जाती है इमेज, ठीक है। ऐसी एम्बुलेंस आपको उल्टा दिखा, उल्टा दिख रहा ना यहां पर, अगर आप मिरर में से देखोगे तो ये सीधा दिखेगा आपको, है ना, ऐसा ही है। आगे चलते हैं भाई, तो एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हमारा पूरा हो गया, एक घंटा लगा उसके अंदर, है ना, और प्लेन मिरर तक की कहानी हमारी पूरी हो गई है। अब हम चलते हैं स्फेरिकल मिरर्स की तरफ, ठीक है। तो समझते हैं कि रिफ्लेक्शन कैसे होती है स्फेरिकल मिरर्स पर, है ना। सबसे पहले तो स्फेरिकल मिरर होते क्या हैं? देखो प्लेन मिरर तो आपने देखे हैं, आपके घर में भी आईना होता है, आपके घर में भी दर्पण होता है, आप उसके अंदर अपना थोबड़ा, अपना मुंह चकाचक चमका के रखते हो, है ना भाई, देखते होगे उसके अंदर अपने आप को, है ना, हम कैसा दिख रहे हैं कैसा नहीं दिख रहे, है ना। ये स्फेरिकल मिरर आपको देखने को नहीं मिलते, या अगर मिलते भी हो तो आपको पता नहीं होता कि वो स्फेरिकल मिरर है, है ना। ये कहीं कहीं टेक्निकल यूजेस के अंदर ज्यादा देखने को मिलते हैं, इनका यूज केस जो है वो ज्यादा टेक्निकल है, है ना। तो वो घरों में तो कम ही यूज होती हैं सब चीजें, है ना, लेकिन फिर भी बच्चे देख लेते हैं, वो लेंस वगैरह से खेल लेते हैं, जो कॉन्वेक्स लेंस होते हैं उससे बड़ा खेलते हैं बच्चे, मैग्नीफाइंग ग्लास, उसके खिलौने आते हैं छोटे छोटे, है ना। तो बेबी आपने देखा जरूर होगा शायद, है ना।
लेकिन कोई बात नहीं, हम उसकी फॉर्मेशन समझते हैं कि वो बनता कैसे, बनावट कैसी है उसकी, ठीक है। तो हम पढ़ रहे हैं क्या, रिफ्लेक्शन थ्रू स्फेरिकल मिरर्स, और इसको स्फेरिकल क्यों कहते हैं आइए समझते हैं। ब्रेक नहीं भाई, ब्रेक मिलेगा जब अपन थक जाएगा। <laughs> नहीं नहीं ऐसी ऐसी बात नहीं है, ब्रेक मिल जाएगा, है ना। कुछ अच्छा खासा चंक आपको पढ़ा दिया जाए उसके बाद ब्रेक देंगे, ठीक है ना। अच्छा अच्छा भला कोर्स एक बार पढ़ा दे, एक बार चैप्टर अच्छे से हो जाए, मतलब पूरा नहीं है ना, अच्छा खासा पढ़ा दे उसके बाद ब्रेक दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं है ना। ब्रेक कहां है, एक ही तो घंटा हुआ अभी यार, तुम क्या स्टेमिना है तुम्हारा ये, है क्या स्टेमिना है ये, ब्रेक ब्रेक ब्रेक। आओ देखो स्फेरिकल मिरर देखो भाई, सिस्टम ये है, सिस्टम ये है कि एक कांच का गोला होता है, बोले तो स्फेरिकल बॉल है, बॉल, स्फेरिकल बॉल कांच की, ग्लास की, हाँ ग्लास की एक स्फेरिकल बॉल है, ठीक है। उसकी ना लगभग 80% भाग जो है वो कट करके साइड कर दिया, सिर्फ 20% बचा है। तो जो 20% कांच का बॉल बचा है जो कि अंदर से खाली है, हॉलो है, हॉलो बॉल ऑफ ग्लास, ठीक है, कांच की एक गेंद है, कांच की एक बॉल है जिसका 80% भाग काट के अलग कर दिया, केवल 20% छोड़ दिया, ठीक है। अब उस 20% वाले पार्ट पर पीछे की तरफ पॉलिशिंग कर दी है, ठीक है, उसकी बैक साइड पर क्या कर दी गई है, पॉलिशिंग कर दी गई है। अगर बैक साइड पर पॉलिशिंग कर दी गई है तो रिफ्लेक्टिंग साइड हो गई अंदर वाली, है ना। और मैंने आपसे ये चीज कही थी, ओ भाई मैंने आपसे ये चीज कही थी कि मिरर का अंदर दबा हुआ जो भाग है अगर वो रिफ्लेक्शन शो कर रहा होगा तो ऐसे मिरर का नाम कॉन्केव मिरर होगा, है ना। तो ये कैसा मिरर है, ये कॉन्केव मिरर है, है ना, जिसका पीछे वाला भाग तो पॉलिश्ड है लेकिन अंदर वाला कैसा है, रिफ्लेक्टिंग है, है ना। मतलब लाइट अंदर से रिफ्लेक्ट होगी, इनर पार्ट से रिफ्लेक्ट होगी। क्लियर है बात? इनर पार्ट से अगर लाइट रिफ्लेक्ट होती है तो इसे कहते हैं कॉन्केव मिरर। नाम दे देता हूं भाई इसको concave, C O N C A V E, concave. और इसका जस्ट उल्टा, इसका एकदम उल्टा, है ना, वही वाला समझ लो, एक, एक कांच का गोला है, अंदर से खाली है, 80% भाग काट के फेंक दिया, इतना बच गया, सिर्फ 20% बच गया, है ना। इस बार अंदर वाली साइड को पॉलिश कर दिया, तो फिर लाइट कहां पड़ेगी, लाइट यहां पड़ेगी, इस भाग पर लाइट पड़ेगी, बाहर उभरे हुए पार्ट पर, बल्ज्ड आउट पार्ट जो है वहां लाइट गिरेगी, है ना। तो लाइट इस तरफ गिरने वाली है। ऐसे मेरे को कहते हैं कॉन्वेक्स मिरर, जिसका उभरा हुआ भाग, जिसका बल्ज्ड हुआ हुआ भाग लाइट को रिफ्लेक्ट करवाएगा, है ना। और ये इनर पार्ट है जो जो लाइट को रिफ्लेक्ट करवाएगा, ठीक है। ऐसे करके हम स्फेरिकल मिरर को समझते हैं कि भाई एक जरूर किसी स्फेयर का पार्ट होगा और वो बाकी सारा पार्ट काट के छोड़ दिया, जो थोड़ा सा बचा था बस उसको पॉलिशिंग कर दिया, है ना। ये सिर्फ समझाने के लिए बोल रहा हूं, एक्चुअली में ऐसा थोड़ी करते होंगे, वो तो मशीनें ही ऐसी होंगी, डाई ही ऐसी होगी, सांचा बोलते हैं जिसको, है ना, इसकी डाई ही ऐसी होगी जिसके अंदर इसको गलाया जाता होगा, मतलब रेत को, और उसके बाद उसका कांच बनता होगा। वो मैन्युफैक्चरिंग की बातें रहने देते हैं उसको, लेकिन आप समझ जाना वेस्टेज नहीं करते ऐसे 80% भाग की, ठीक है। ये दिल से मत लगाया करो चीजों का ना, बहुत ज्यादा दिल से लगा तो सर 80% का क्या होगा, उसको तो हमने काट के फेंक दिया, उस बेचारे का क्या होगा। आओ सुनो, चलो आगे बढ़ते हैं, है ना। तो देखो ये जो, ये जो स्फेयर है वो अंदर से रिफ्लेक्टिंग हो चुका है, सही बात है, है ना। यानी लाइट जब पड़ेगी, समझ लेना भाई, लाइट जब पड़ेगी तो इस साइड पड़ेगी, यहां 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 ऐसे, है ना। और यहां पर पड़ेगी तो बाहर की तरफ पड़ेगी, यहां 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 ऐसे, समझे, समझे क्या, है ना। इसके इनर साइड में लाइट पड़ रही, इसके बाहर साइड पे लाइट पड़ रही, ठीक है। तो अब क्या होगा, अब इनका बिहेवियर कैसा है जरा सुनिएगा, बिहेवियर भी पढ़ना है, इसको नेचर कहते हैं, नेचर। इस मिरर का नेचर कैसा है, तो इस मिरर का नेचर पता कैसा है, इकट्ठा करने वाला, कन्वर्ज करने वाला। इस मिरर का दूसरा नाम कन्वर्जिंग मिरर भी है बेटा, जो इसके नेचर के नाम पर दिया गया है। अब ये कन्वर्जिंग कैसे होता है मैं आपको समझाता हूं, पहले हिंदी English दोनों लिख दूं। इकट्ठा, ये लाइट को एकत्र करता है, इकट्ठा करता है, कन्वर्ज करता है, ये लाइट को फैलाता है, English में कहते हैं डाइवर्ज करता है। तो ये कैसा मिरर है, ये डाइवर्जिंग मिरर है, फैलाता है, डाइवर्ज, डाइवर्ज का मतलब फैलाना, ठीक है जी। ये लाइट को क्या करता है, फैलाता है। अब कैसे फैलाता है जरा सुन लो, है ना, सुन लो, काम की बात है बड़ी, सुन लो। देखो ये जो लाइट इसके अंदर मारी गई है, ये जो लाइट इस पर इंसिडेंट करवाई गई है, ये पैरेलल लाइट है। हाँ सर, यहां भी ये पैरेलल ही है। अरे वाह सर, सही बात है, है ना। तो जब ये पैरेलल लाइट मिरर पर गिरती है तो ये सारी लाइट ना एक पॉइंट पर इकट्ठी हो जाती है। सर उस पॉइंट का क्या नाम है? उस पॉइंट का नाम है बेटा फोकस। क्या नाम है पॉइंट का? फोकस। और उस फोकस पर आकर के सारी लाइट इकट्ठी हो जाएगी, ऐसे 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 और ऐसे, ठीक है जी। यानी रिफ्लेक्ट हुई और एक ही पॉइंट पर आके इकट्ठी हो गई। और इस पॉइंट का प्यारा सा नाम क्या दे दिया? प्रधान फोकस नाम दे दिया इसको, प्रधान फोकस, एफ। इस एफ को कहते हैं प्रिंसिपल फोकस। ये स्कूल वाला प्रिंसिपल वाली लैंग्वेज वही है भाई, स्पेलिंग है ना, प्रिंसिपल वाला प्रिंसिपल ही है, है ना, प्रिंसिपल फोकस, ठीक जी। तो लाइट आई पैरेलल, लाइट आई पैरेलल और प्रधान फोकस पर आके क्या हो गई? इकट्ठी हो गई। प्रिंसिपल फोकस पर आके क्या हो गई? इकट्ठी हो गई। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। क्या इसने लाइट को इकट्ठी किया कि नहीं किया? हाँ किया। ये क्या करेगा? फैलाएगा। अच्छा, जब ये फैलाएगा तो ये क्या अपनी मन मर्जी से फैला देगा क्या? नहीं, ये अपनी मन मर्जी से नहीं फैलाता। तो सर जी ये कैसे फैलाता है? भाई ये भी फोकस से बात करता है। फोकस कहां होगा? फोकस इसका अंदर है। मतलब आपको ऐसा अपीयर होगा वर्चुअल है ना, वर्चुअल, आपको ऐसा अपीयर होगा कि ये सारी लाइट ना आके इस पर मिल रही है, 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 लेकिन क्या मिलेगी क्या? ऐसा हो सकता है क्या कि लाइट मिरर के अंदर घुस जाए? नहीं हो सकता। ओपेक है ना यार, अंदर तो नहीं, ट्रांसपेरेंट थोड़ी है जो अंदर घुस जाएगी, <laughs> अंदर नहीं घुसेगी, है ना। तो ये क्या करती है पता है, इस फोकस से चर्चा करती है, बोलती है हाँ जी बताइए क्या करूँ, अंदर आऊँ क्या? फोकस कहता है आप आ सकते हो क्या? बोलती नहीं। तो कहता ठीक है फिर आप निकल जाओ, एक काम करो आ, आप अपना रास्ता नापो, आप निकल जाओ। तो इसी लाइन के अलोंग ये निकल जाती है ऐसे, इस लाइन के अलोंग ये निकल जाती है ऐसे, इस लाइन के अलोंग ये निकल जाती है ऐसे, और इस लाइन के अलोंग, इस लाइन के अलोंग ये निकल जाती है ऐसे, यानी फैला दिया जाता है। हाँ इमेजिन, जस्ट इमेजिन, ये आई, फोकस से बात करी, फोकस ने बोला अंदर आ पाओगी क्या? बोला नहीं, तो जाओ निकलो आउट। तो इसने इसी लाइन के अलोंग भगा दिया, इसी लाइन के अलोंग भगा दिया, इसी लाइन के अलोंग भगा दिया, इसी लाइन के अलोंग भगा दिया इसको। ठीक है जी। तो इस, इस, इस लाइट का क्या हुआ? हंसने वाली क्या बात है, इस लाइट का क्या हुआ? फैल गई, फैल गई है ना, और यहाँ इकट्ठी हो गई। तो इसका काम ही फैलाने का था, इसका काम ही इकट्ठा करने का था। I hope आपको नेचर समझ में आया है ना। कॉन्केव का मतलब इकट्ठा करना, कॉन्केव मतलब इकट्ठा करेगा, कन्वेक्स मतलब फैलाएगा। ठीक है। अब जहाँ जहाँ इस, इन्होंने इकट्ठा किया है उसका नाम मैंने आपको क्या बताया? प्रधान फोकस बताया है ना, प्रिंसिपल फोकस बताया, ठीक है ना। कुछ और पॉइंट्स भी होते हैं, उनको भी डिस्कस करेंगे इसकी ज्योमेट्री को पढ़ने के साथ ही, ठीक है। अभी नेचर पढ़ा है हमने, अभी नेचर को समझा है, है ना। आइए आइए एक बार फिर से इस डायग्राम को साफ सुथरा सा देखते हैं, है ना। मुझे एक बात बताओ, अगर मैं इसको स्फेरिकल मिरर कह रहा हूँ तो, बात को सुनना, अगर मैं इसको एक स्फेरिकल मिरर कह रहा हूँ तो स्फेयर का सेंटर नहीं होता क्या? अरे बताओ, कमेंट सेक्शन में बताओ, क्या स्फेयर का सेंटर नहीं होता क्या? होता है। तो स्फेयर का सेंटर मेरे भाई यही है, यही है। इस सी को कहते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर, इस सी को कहते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर। परिभाषाएँ मिल जाएँगी, चिंता मत करो, डेफिनेशनें मिल जाएँगी, चिंता ना करो। इस सी वाले पॉइंट को कहते हैं सेंटर, ठीक है ना। इस सेंटर से जो ये लाइन पास होगी, जो ये लाइन पास हो रही है और ये मिरर को काट रही है जिस भी पॉइंट पर, इसे बोलते हैं pole. P, P stands for pole, P stands for pole. ये मिरर का पोल है, मिरर के ऊपर ये वाला पॉइंट होता है, ठीक है। और जिस लाइन ने इन सबको मिलाया है, जिस लाइन ने इन सबको मिलाया, बेटा पोल वो पी ओ एल एल वाला पोल नहीं है ये, वोटिंग नहीं कर रहे, इलेक्शन नहीं हो रहे, वोटिंग पोल नहीं है ये, पी ओ एल ई वाला पोल है, है ना। खूटा गाड़ के जो बैठते हैं, पोल गाड़ के बैठ जाते हैं, वो दैट ये वाला पोल है वो, है ना। पी ओ एल एल लिख रहा है एक बच्चा, नहीं बेटा वो नहीं, ठीक है। इस सी और पी का जो मिड पॉइंट होता है यही है वो प्रधान फोकस, यही है वो प्रिंसिपल फोकस, इसी को कहते हैं मिड पॉइंट कोई, ठीक है जी। मिड पॉइंट का ही नाम है प्रिंसिपल फोकस। और ये जो लाइन आपको दिख रही है ना, ये पीछे भी एक्सटेंड हो सकती है इंफिनिटी तक, ये आगे भी एक्सटेंड हो सकती है इंफिनिटी तक। इस लाइन को कहते हैं प्रधान एक्सिस, प्रिंसिपल एक्सिस। पी मतलब प्रिंसिपल है, ठीक है, तो प्रिंसिपल एक्सिस है, इसी पर ये सब पॉइंट क्या करते हैं, लाई करते हैं। कौन कौन सा? कर्वेचर भी, फोकस भी, पोल भी, ठीक है। Centre of curvature, principal focus और पोल सब इसी पर लाई करते हैं, ठीक है ना। एक चीज और लग गई है जिसे बोलते हैं अपर्चर। अब बच्चा कंफ्यूज ही रहता है पूरे साल के सर अपर्चर क्या चीज है। अरे भाई इसको अपर्चर बोलते हैं, ये ये इसको अपर्चर बोलते हैं, इसको मतलब जिस जिस जगह पर लाइट पड़ सकती है ना उससे अपर्चर डिफाइन होता है, ठीक है। अब जैसे ये है देखो, अब मेरा हाथ ये बड़ा खुल गया तो ज्यादा लाइट पड़ रही है इस टाइम पर, आपको अंधेरा दिख रहा है क्या? मेरे हाथ में नहीं दिख रहा है ना। अब देखो ऐसे करूंगा अंधेरा दिख जाएगा, अब अंधेरा दिख रहा है, है ना, यहां अंधेरा हो गया, यानी अपर्चर कम कर लिया मैंने। ये अपर्चर ज्यादा है, ये अपर्चर कम है, है ना। ऐसे देखो, चलो ये अपर्चर ज्यादा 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 ज्यादा, मैक्सिमम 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 अपर्चर है ना, कम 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 कम, समझ गए? इसे अपर्चर कहते हैं, ठीक है। तो घबराना नहीं अपर्चर सुनकर के, अपर्चर नाम है इसका, स्पेलिंग में देख लो जरा भाई। अपर्चर वो पार्ट मिरर का या लेंस का जो कि एक्सपोज्ड होता है लाइट से, को अपर्चर कहा जाता है। सिंपल परिभाषा। आगे चलते हैं, इसकी बात करते हैं। अब देखो जैसे ये किसी गोले का पार्ट है, ये भी तो किसी गोले का पार्ट है। हाँ सर, तो ये गोले का पार्ट है तो फिर ये कौन होगा? अरे ये वही है सी, सी बोले तो सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है ना। इससे लाइन देके मारी मिरर पर, तो ये कौन है? ये पोल है, पी फॉर पोल। इन दोनों का मिड पॉइंट कौन है? इन दोनों का मिड पॉइंट ये प्रधान फोकस है ना, ये वही प्रिंसिपल एक्सिस है। और यहां से लेकर यहां तक ये पूरा क्या कहलाएगा? अपर्चर कहलाएगा, ठीक है जी। आई होप बातें क्लियर है, है ना। एक बार क्लियर है तो आग लगाओ फटाफट से, आगे बढ़ते हैं। हाँ नहीं कोई ब्रेक नहीं दे रहा मैं, मुझे पता है। हाँ बताओ जल्दी, आग लगाओ फटाफट जल्दी से, समझ में आया तो बताओ, फिर आगे बढ़ेंगे। जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी फटाफट। ओके ठीक है, दिख गया दिख गया। हाँ लेंथ बता रहा हूं, बता रहा हूं, लेंथ बताता हूं अभी, अभी सारी लेंथ बता रहा हूं, रुक जाओ। ठीक है, देखो देखो लेंथ भी सुन लो, लेंथ भी सुन लो भाई। देखो जब आप किसी सर्कल के सेंटर से कोने तक जाओगे, यानी सर्कल की पैराफेरी तक जाओगे, पेरीफेरी जो होती है उसका कॉर्नर होता है, उसकी बाउंड्री होती है, वहां तक जाओगे तो इस पूरी लेंथ को यानी सीपी को हम लोग कहते हैं रेडियस। अरे ये रेडियस ही तो है, है ना, सेंटर से रख के ऐसे तो घुमाई गई होगी ये, है ना, ये क्या, ये रेडियस ही तो है। इस आर को बोलते हैं रेडियस ऑफ कर्वेचर। ये एक लेंथ है बेटा, अलग कलर से दिखा रहा हूं तभी, ये लेंथ है, ये पॉइंट नहीं है। रेडियस ऑफ कर्वेचर एक पॉइंट नहीं होता, रेडियस ऑफ कर्वेचर एक दूरी होती है। प्लीज समझ लीजिएगा इस बात को, भगवान के लिए समझ लीजिएगा। रेडियस ऑफ कर्वेचर एक दूरी का नाम है, सेंटर ऑफ कर्वेचर एक पॉइंट का नाम है, पोल एक पॉइंट का नाम है, प्रिंसिपल फोकस पॉइंट का नाम है, रेडियस ऑफ कर्वेचर दूरी का नाम है, दूरी का, पॉइंट का नाम नहीं है, है ना। और ऐसे ही फोकल पॉइंट से यानी फोकस, फोकस से लेकर के पी तक का ये डिस्टेंस जो होता है इसे कहते हैं फोकल लेंथ, है ना, इसे कहते हैं फोकल लेंथ एफ, ठीक है, छोटे एफ से डिनोट करते हैं इसको। क्या नाम है इसका? फोकल लेंथ। और अगर आप थोड़ा बहुत भी ज्योमेट्री समझते हो तो यार ये रेडियस ऑफ कर्वेचर का मिड पॉइंट अगर मैं बोल रहा हूं तो यानी ये जो फोकल लेंथ है ना, ये आधी होती है रेडियस ऑफ कर्वेचर के। बोलो हां या ना भाई? अगर ये मिड पॉइंट है, है ना, तो ऐसे दो फोकल लेंथ आ सकते हैं ना। अरे बोलो, ऐसे दो फोकल लेंथ आ सकते हैं ना रेडियस ऑफ कर्वेचर में, है ना। तो हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं कि जो फोकल लेंथ होती है ना वो रेडियस ऑफ कर्वेचर का आधा होता है, है ना। तो यहां से एक फॉर्मूला आ जाता है छोटा सा, r is equal to two F. इस पर भी क्वेश्चन पूछता है भाई, बताओ, बोर्ड ने इस पर भी क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है। तो radius of curvature focal length का डबल होता है, क्लियर। अब, अब साइन कन्वेंशन नहीं बेटा, अभी अभी साइन कन्वेंशन की बारी नहीं आई, अभी तो हम लोग, अ, डायग्राम बनाएंगे, रे डायग्राम्स बनाएंगे, है ना, उसकी बारी है अभी, ठीक है। तो समझ लेना, बिल्कुल सेम चीज यहां पर भी है, ये भी रेडियस ऑफ कर्वेचर है भाई, है ना, ये भी फोकल लेंथ है भाई, इस साइड नापी जाएगी, इस साइड नापी जाएगी, रेडियस ऑफ कर्वेचर भी राइट साइड, फोकल लेंथ भी राइट साइड। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, ठीक है। इतनी बातें बहुत हैं इसके बारे में, है ना। ये देखो सारी टर्म्स लिखी हुई हैं, पढ़ो पढ़ो मजे से पढ़ो भाई। Aperture, it is the part of spherical mirror from which actually the reflection occurs, मतलब जहां जहां लाइट गिरेगी उसे अपर्चर कहेंगे, यही लिखा हुआ है। It is the part of spherical mirror from which the from which actually the reflection occurs, ठीक है। दूसरा है centre of curvature, it is the centre of the spherical mirror, पता आपको। Radius of curvature, it is the distance between C and P. Focus, it is the point where all the reflected rays meet और अपीयर टू मीट। बोल रहा है या तो एक्चुअली में मिले या फिर लगे के मिले। लगे के मिले कहां पर होता है? कॉन्वेक्स मिरर में होता है। और एक्चुअली में कहां मिल रही है?
एक्चुअली में कहां मिल रही है? कॉन्केव मिरर में मिल रही है। ये देख लो, ये देख लो, कहां गया, ये रहा, एक्चुअली में मीट हुई है। ये एक रियल इमेज है, हाँ ये एक रियल इमेज है, और ये अपीयर टू मीट है यहां पर, इस जगह पर ऐसा लग रहा है सबकी सब यहां के मिल रही है ना, यहीं से निकली है ये। ये असल में एक वर्चुअल इमेज है, है ना। इसको एक्सटेंड किया गया ना, ये एक रिफ्लेक्टेड रे है, एक्सटेंड किया, एक रिफ्लेक्टेड रे है, एक्सटेंड किया, रिफ्लेक्टेड रे है, एक्सटेंड किया, रिफ्लेक्टेड रे है, एक्सटेंड किया। रिफ्लेक्टेड रेस को एक्सटेंड करते हैं तो मेंटोस जिंदगी में आपको वर्चुअल रे मिलती, वर्चुअल इमेज मिलती है, और वो यहां पर मिल रही है, ठीक है। तो ये बोलना चाह रहा था वो कि भाई फोकस का मतलब क्या होता है, या तो एक्चुअली में मीट करे जो कि कॉन्केव मिरर में होता है, या फिर अपीयर टू मीट करे जो कि कॉन्वेक्स मिरर में होता है। तो इसने परिभाषा कॉमन बना दी, ठीक है। Pole, it is the point where P axis strikes the mirror, जहां पर प्रिंसिपल एक्सिस मिरर को जाके क्या करती है, स्ट्राइक करती है, मारती है जाके उसको, है ना। तो उसी पॉइंट को क्या बोलेंगे, पोल बोलेंगे, जहां प्रिंसिपल एक्सिस जाके घुसी है, है ना, उसी का नाम पोल है। तो ये सारे क्या थे, डेफिनेशंस थी, ठीक है। अब हम इमेज फॉर्मेशन के रूल्स पर चलते हैं। हम अब क्या करने वाले हैं पता है, हम ऑब्जेक्ट को सामने रखेंगे मिरर के और हम इमेज निकालना सीखेंगे, ठीक है। लेकिन इमेज निकालने से पहले हमें चार रूल ध्यान रखने हैं, चार रूल्स का ध्यान रखना है। कौन कौन से चार रूल्स हैं? पहला, the incident ray that come parallel to principal axis after reflection passes through focus. मैं बना के दिखाता हूं क्या है, ऐसे अंग्रेजी समझना इतना आसान नहीं है, है ना। तुम सीधा मिरर पे फोकस करो, ये कॉन्केव मिरर है कि नहीं? सर बिल्कुल है। ये कॉन्केव मिरर है कि नहीं? सर बिल्कुल है, है ना। तो ये प्रिंसिपल एक्सिस हो गई, बिल्कुल सही बात है सर, ये प्रिंसिपल एक्सिस है। थोड़ी टेढ़ी हो गई क्या? सीधी कर देते हैं, लो, ये प्रिंसिपल एक्सिस है, है ना। इसको कहते हैं पोल, इसको कहते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर, इन दोनों के मिड पॉइंट को बोलते हैं फोकस। यही कहानी है, यही कहानी है ना, ठीक है। अब कहना क्या चाह रहा है पता है? कहना वो ये चाह रहा है, कहना वो ये चाह रहा है कि अगर इंसिडेंट रे इस प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती है, यानी ऐसे आती है, ऐसे आती है, है ना जी, अगर पैरेलल आती है तो ये रिफ्लेक्ट करके ना फोकस से जाएगी। This is rule number one, this is rule number one, ठीक है। अगर रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती है तो टकरा के फोकस से जाएगी। अब मैं इसी डायग्राम पर रूल नंबर टू भी बता देता हूं, थ्री भी बता देता हूं, फोर भी बता देता हूं, ताकि समय बचे, ठीक है। तो समय बचाने के लिए करना है कुछ काम, अंतराक्ष, अंताक्षरी नहीं शुरू करनी भाई, हमें इसी डायग्राम में और आगे की रेस बनानी है। तो पहली मैंने आपको बना दी दिखा करके, है ना, ये रूल नंबर वन है।
ठीक है जी, ये है रूल नंबर वन, रे नंबर वन से रूल नंबर वन दिखा दिया। अब बनाता हूं रे नंबर टू, अलग रंग लेते हैं, ठीक है, रंग लेते हैं दूसरा। रूल नंबर टू क्या कहता है? रूल नंबर टू इसका बिल्कुल उल्टा है, इसका एकदम कन्वर्स है। कन्वर्स का मतलब होता है एकदम उल्टा। ये क्या कहता है? ये कहता है सीधी डालो तो फोकस से जाएगी, है ना। दूसरा पता क्या बोलेगा? दूसरा बोलेगा फोकस पर डालो तो सीधी हो जाएगी, फोकस पर डालो तो सीधी हो जाएगी। आओ फोकस पर डाल के दिखाता हूं। ये डाली फोकस पे, ठीक जी, ये डाली फोकस पे, है ना, टकराई मिरर पे, टकराई, टकरा के सीधी हो जाती है बिल्कुल ऐसी। ये है रूल नंबर दो, ये है रूल नंबर दो। पहला क्या था? सीधी तो फोकस से, दूसरा फोकस से तो सीधी, ये दो रूल है, ठीक है। रूल नंबर तीन, third rule, third rule, third rule, third rule, third rule कहता है कि मेरे बच्चे अगर तूने सेंटर ऑफ कर्वेचर का यूज किया, मतलब ऐसे ऐसे, ठीक है, और मिरर पर मारी, मिरर पर अगर आपने रे डाली तो आप असल में क्या कर रहे हो पता है? आप नॉर्मल पर ही डाल रहे हो। अब याद करो, अगर नॉर्मल पर ही हम रे डालते हैं, प्लेन मिरर याद है ना, पहली रे कैसे निकाली थी? सर से निकाली थी सीधी बिल्कुल, है ना, और वो टकरा के एकदम सीधी आ गई थी। इसके साथ भी ऐसा ही होगा, इसके साथ भी ऐसा ही होगा। अगर हम सी से डालते हैं तो हम मिरर के नॉर्मल पे ही डाल रहे होते हैं, और मिरर के नॉर्मल पर डाल रहे होते हैं तो भैया ये एकदम उल्टी हो जाएगी ऐसे, ये एकदम वापसी टर्न ले लेगी। इसे बोलते हैं बैक ट्रेस करना, ठीक है ना, इसे बोलते हैं बैक ट्रैकिंग करना, बैक ट्रेस या बैक ट्रैकिंग कुछ भी कह लो इसको। नंबर तीन है ये, ये नंबर तीन का रूल है, ठीक है। अभी साइड में लिख भी दूंगा, रिवाइज भी करवा दूंगा और आगे वाली स्लाइड भी दिखा दूंगा क्या क्या लिखा है उनके अंदर, ठीक है ना, चिंता वाली बात नहीं है। तो ये हो गया रूल नंबर तीन, जो सी पर गिरी है वो सी से ही वापस, जो सी पर गिरी है वो सी से ही वापस, जो सी पर गिरी है वो सी से ही वापस। रूल नंबर चार, रूल नंबर चार, रूल नंबर चार कहता है कि अगर आपने पोल पर डाली, अगर आपने पोल पर डाली, है ना, तो जितने एंगल पर डाली, हाँ जी सुन लो, जितने एंगल पर डाली उतने एंगल से वापस, है ना, जितने एंगल पर डाली उतने ही एंगल से वापस, ये होगा। ये है रूल नंबर चार, ये है रूल नंबर चार जो पोल के लिए बातें करता है, पोल की चर्चा करता है कि पोल पर जितने एंगल पर गिरी है ना उतने एंगल से उड़ जाएगी। वैसे आपको एक बात बताऊं मैं, यहां पर ना हर रे रिफ्लेक्शन का लॉ फॉलो कर रही है, आपको, लेकिन देखने में क्या आ रहा है कि पोल कर रहा है बस। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है बेटा। एंगल आई एंगल आर सब जगह बराबर है, केवल याद करने के लिए बताया जाता है कि बेटा जितने एंगल पे गिरी है उतने एंगल से उठेगी, ये याद कर ले बस, ये सिर्फ याद करने के लिए। यहां पर सब जगह पर रिफ्लेक्शन है, सब जगह पर रिफ्लेक्शन के लॉज फॉलो हो रहे हैं, ठीक है ना। क्योंकि यहां का मिरर ही टेढ़ा है ना, तो वो उसके हिसाब से होंगे। यहां का भी मिरर टेढ़ा है तो उसके हिसाब से होंगे। यहां का मिरर एक तरीके से सीधा आया, क्योंकि आप सोचो एक सर्कल जो होता है ना वो इनफाइनाइट स्ट्रेट लाइंस होती हैं। कोई भी सर्कल ना इनफाइनाइट स्ट्रेट लाइन से मिलके बना है, तो इसकी लाइन ही टेढ़ी है बेचारे की, इसकी लाइन सीधी है, इसकी लाइन ऐसी है, इसकी लाइन और टेढ़ी है, तो सबका अपना अपना नॉर्मल होता है। ये तो नॉर्मल पे गिरी है, ये भी नॉर्मल है, ये इसका नॉर्मल है, है ना। थोड़ी सी डिटेल मैंने बता दी, खैर आपको नीड नहीं है, आपको ये सीधा याद करना चाहिए और इसको अप्लाई करना चाहिए। याद करने से ज्यादा जरूरी तो इसको सीधा सीधा यूज करना है, और आप इतनी बार इसको यूज कर लोगे, अगर आप डायग्राम की प्रैक्टिस करते हो, आप इतनी बार इसको यूज कर लोगे कि आप भूलोगे ही नहीं, ठीक है ना। तो दिक्कत वाली बात नहीं है। प्रैक्टिस जैसे जैसे आगे बढ़ेगी, प्रैक्टिस को हम लोग जैसे जैसे आगे बढ़ाएंगे वैसे वैसे आपको ये रूल याद होते जाएंगे। रूल क्या थे जरा एक बार मैं फटाफट से रिवाइज कराता हूं आपको, ठीक है। रूल नंबर वन ये था कि अगर लाइट प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आई है, है ना, तो टकरा के फोकस से जाएगी। Rule number one. Rule number two क्या है? रूल नंबर टू क्या है? एकदम उल्टा रूल है। अगर, अगर फोकस से आई है तो टकरा के प्रिंसिपल एक्सिस से निकलेगी, है ना। देखो फोकस पे गिरी है, टकरा के प्रिंसिपल एक्सिस से निकलेगी। पहला क्या था? प्रिंसिपल एक्सिस पे गिरी है, टकरा के फोकस से जाएगी। दो रूल हो गए। तीसरा, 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 अगर सी पर गिरती है तो बैक ट्रेस करती है, तो बैक ट्रेस करती है। नंबर चार, अगर पोल पर गिरती है तो एंगल आई बराबर एंगल आर करती है। ये याद रखने का तरीका है, सब जगह पर एंगल आई एंगल आर हो रहा होता है बेटा, ये सिर्फ याद रखने के लिए बोल रहा हूं, ठीक है। क्या ये, क्या ये समझ में आया और ये रिवाइज भी हो गया तो मुझे बताओ, सीधा हम आगे बढ़ते हैं इमेज फॉर्मेशन की तरफ फटाफट से। और कैसे बताना है वो आपको पता है, ठीक है ना। क्या चारों रेज का ये जो मकड़ जाल है, ये जो जंजाल है, ये समझ में आया और रिवाइज भी हो गया तो एक बार बता दो फटाफट से कमेंट सेक्शन के अंदर, फिर हम सीधा इमेज फॉर्मेशन की तरफ बढ़ते हैं। जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो, जल्दी से। ठीक है, ठीक है, आगे बढ़ रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं।
एक बार फिर सुन लो, कुछ बच्चे लिख रहे हैं, एक बार फिर सुन लो। अगर रे को हमने सीधा डाला है टकरा के फोकस से, ये रूल नंबर वन है। इसका एकदम उल्टा रूल नंबर टू है, फोकस से डाली है टकरा के पैरेलल हो गई। रूल नंबर थ्री, जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से गई है वो टकरा के वापस सेंटर ऑफ कर्वेचर से निकल जाएगी। रूल नंबर चार, जो पोल पर गिरी है वो जितने एंगल पर गिरी है उतने ही एंगल से उड़ जाएगी। सिंपल चार रूल है, ठीक है ना। वहाँ लिख भी दिया लिस्ट बना करके, खुद से पढ़ोगे याद हो जाएँगे, हाथ से बना के देखोगे तो पक्का नहीं भूलोगे कभी भी। एक बार हाथ से बना के तो देखो, नहीं भूलोगे, ठीक है। आगे देख लो, ये रूल नंबर टू है, incident ray coming from focus after reflection becomes parallel to principal axis, आप जानते हो। रूल नंबर थ्री भी देख लो, incident ray coming through C retraces its path, अपने पाथ पर उल्टी वापस हो जाती है, रीट्रेस कर जाती है। रूल नंबर चार भी देख लो, incident ray striking at pole by certain angle is reflected through the same angle, उतना ही एंगल से वापसी हो जाएगी। तो ये सब सिंपल सिंपल रूल है, आई होप समझ में आ गए होंगे, ठीक है। इमेज फॉर्मेशन की तरफ चलने के लिए कॉन्वेक्स के भी सुन लो, इजी है कॉन्वेक्स के, कॉन्वेक्स के इजी है। ये कॉन्वेक्स मिरर है मेरे बच्चे, ठीक है। ये इसका गोला ऐसे घूमेगा पीछे, है ना, यहाँ कहीं आपको इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर मिलेगा इस जगह पर, है ना। यहाँ से ये लाइन सीधी जुड़ेगी तो ये पोल होगा, है ना, ये पोल होगा। ये बीच का मिड पॉइंट क्या होगा, ये प्रधान फोकस होगा, है ना। यही सब लोग हैं, है ना। तो इसके अंदर दो ही, दो ही रूल है बस, ठीक है, दो ही रूल काफी है, दो ही रूलों से काम बन जाता है, ठीक है। Rule number one, rule number one ये है कि अगर आपने पैरेलल डाला तो क्या होगा, अगर आपने लाइट को पैरेलल डाला तो क्या होगा। आपको याद होगा मैंने आपसे कहा था कि अगर हम पैरेलल डालते हैं यहाँ पर लाइट, है ना, तो ये फोकस से बातचीत करती है, है ना। फोकस से पूछती है मैं अंदर आ जाऊँ, फोकस पूछता है क्या तुम अंदर आ पाओगी, क्योंकि ओपेक है ना यार, दीवार खड़ी है ना, कैसे आ पाएगी बेचारी। वो कहता नहीं आ सकती तो चली जाओ तुम, बाय, भगा देता है उसको, <laughs> है ना। तो लाइट आती है, भगा देता है उसको, है ना। तो इस तरीके से रिफ्लेक्शन होती है। रूल नंबर वन है पहला, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है तो फोकस से बात करके निकल जाएगी, फोकस से बातचीत करके भाग जाएगी, ये रूल नंबर वन है। रूल नंबर टू, पोल पर गिरेगी, पोल पर गिरेगी तो जितने एंगल पर गिरी है उतने एंगल से उठेगी, वही सेम रूल, ठीक है ना। याद है ना ये तो, ये तो याद है ना भाई, जितने एंगल पे गिरेगी उतने एंगल से उठ जाएगी, एंगल आई बराबर एंगल आर होता है, है ना। ये पोल के लिए दूसरा रूल है, बस दो रूल है सिंपल सिंपल। वैसे सी के लिए भी रूल दे दिया जाता है, बता देता हूँ चलो आपको कि सी की तरफ फेंकी है अगर, है ना, अगर सी की तरफ रे को फेंका गया है तो वही रिट्रेस करके वापस आ जाएगी, वही सेम है बिल्कुल एकदम सेम, ठीक है जी, ये रूल नंबर तीन है। चाहो तो लिख लेना, नहीं तो काम चल जाता इसी से ही। काम दो से चल जाता है आपका, दो से इमेज बन जाती है, इमेज बनाना बड़ी बात नहीं है, ठीक है ना। तीसरे की जरूरत नहीं पड़ती, जो सी की तरफ फेंकी गई है वो ऐसे वापस आ जाएगी, ठीक है, बस ये बहुत है। पहला पढ़ लेते हैं, incident ray coming parallel to principal axis diverge but appears to pass through focus. बोल रहा है कि जो पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आती है, rule number one, parallel to principal axis आती है, वो ऐसा लगता है कि फोकस पे मिलेगी लेकिन डाइवर्ज कर जाती है। ऐसा लगता है कि फोकस पे मिलेगी लेकिन डाइवर्ज कर जाती है, है ना, ये था, ठीक है। Incident ray appears to be coming from C rebounds back, C पर जो पड़ती है वापसी हो जाती है, तीसरा रूल बताया था मैंने आपको, है ना। और ये वाला तो है ही नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है, आप समझ गए ना, लेकिन मैं साइड में लिख देता हूं, साइड में अपन इसको लिख देता है। नंबर एक, जो पैरेलल आई है प्रिंसिपल एक्सिस के वो फोकस से बातचीत करके निकल जाएगी। नंबर दो, जो पोल पर गिरी है वो एंगल आई बराबर एंगल आर करेगी, जो सी पर गिरी है वो रिट्रेस करेगी। बहुत सिंपल है, चलो आगे बढ़ते हैं, वेरी वेरी सिंपल है ना। रिवाइज, रिवाइज हो चुका है हम, हमको, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। इमेज फॉर्मेशन पर आते हैं, इमेज फॉर्मेशन पर आते हैं, ठीक है, ओके। इमेज, अच्छा इमेज फॉर्मेशन के बाद ब्रेक दे दूं क्या? इमेज फॉर्मेशन के बाद ब्रेक दूंगा, ठीक है। क्या टाइम हो गया? पांच पैंतीस, डेढ़ ही घंटे में ब्रेक चाहिए तुमको, है? पढ़ लो। ऑब्जेक्ट एट इंफिनिटी, देखो भाई एक ऑब्जेक्ट है जिसको इंफिनिटी पर रखा हुआ बहुत दूर, कहीं बहुत दूर रखा हुआ है इसको, ठीक है। ऑब्जेक्ट एट इंफिनिटी का मतलब यह नहीं होता कि वाकई नॉट डिफाइंड है, यह मैथ वाला इंफिनिटी नहीं है। physics में इनफाइनाइट वर्ड अगर कहीं लिखा हुआ है ना, इसका मतलब होता है औकात से बाहर <laughs> इसका मतलब होता है बहुत दूर, ठीक है ना। इनफाइनाइटली लार्ज मतलब बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है। Infinitely at an infinite distance का मतलब है कि बहुत दूर रखा गया है। मिरर आपका बहुत छोटा है, कंपेरेटिवली डिस्टेंस बहुत ज्यादा है। मिरर आपका छोटा है, कंपेरेटिवली डिस्टेंस बहुत ज्यादा है, कंपेरेटिव बात है ये। तो इंफिनिटी पर एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ठीक है, और उससे, उससे रेज को लाया जाएगा और इस, इस स्फेरिकल मिरर पर, क्या नाम है इस मिरर का? कॉन्केव मिरर पर, क्योंकि हम इमेज किसकी पढ़ रहे हैं? कॉन्केव मिरर की पढ़ रहे हैं, है ना। तो कॉन्केव मिरर पर लाइट डाली जाएगी। अभी डाल के दिखाते हैं, सब्र रखो थोड़ा, है ना। पहले हम कुछ मार्किंग कर लें, जैसे ये क्या है? ये पोल है, है ना। ये क्या है? ये सेंटर ऑफ कर्वेचर है क्या? नहीं, ये प्रिंसिपल फोकस है। ये क्या है? ये प्रिंसिपल एक्सिस है क्या? नहीं, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर है। और ये प्रिंसिपल एक्सिस होती है पूरी, है ना। सबके नाम ध्यान होने चाहिए आपको, ठीक है। तो सी, एफ और पी, ठीक है। अब देखो क्या होगा, लाइट को हम लेके आएंगे, ठीक है, लाइट को लेके आएंगे, पैरेलल आ गई, पैरेलल आ गई, दो बहुत है, अरे दो बतेरी है यार, ठीक है ना यार, दो बहुत हैं, दो बहुत हैं, है ना। रूल क्या यूज होगा बताओ? कमेंट सेक्शन का उपयोग करना हो तो सदुपयोग ही करना और मेरे कहने के बाद ही करना। तुम ब्रेक लिखते रहोगे फर्क नहीं पड़ता, स्पैम करोगे फर्क नहीं पड़ता, हैप्पी बर्थडे बोलोगे सेम टू यू, मेरा नहीं है तो तुम्हारा भी नहीं है वैसे भी, है ना। तभी यहाँ पे बैठ के मेरे को विश कर रहे हो, तुम्हारा होता तो तुम मना लेते, तुम मना लेते कहीं बर्थडे बैठ के, है ना। तो स्पैमिंग करोगे फायदा नहीं है, करने को कर सकते हो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मेरे को फर्क भी नहीं पड़ता ना, मेरे बच्चों को पड़ता है, वो फुल स्क्रीन करके वैसे भी देखते हैं, उन्हें पता है मैं कैसे पढ़ाता हूं, क्या इंस्ट्रक्शन होते हैं, है ना। तो कोई दिक्कत नहीं है। कमेंट सेक्शन का सदुपयोग करने वाले सदुपयोग ही करे और दुरुपयोग करने वाले लगे रहे, है ना। हाँ, तो अगर, अगर लाइट पैरेलल आई है, बच्चे यहां लिख रहे हैं कि वो फोकस से जाएगी, है ना, क्योंकि ये रूल नंबर वन है, पहला रूल है, है ना। तो जो पैरेलल आई है वो फोकस से निकलनी, फोकस से पास होनी जरूरी है। फोकस से पास हो गई और फोकस से पास हो गई तो यहीं पर आपको क्या दिखेगी, यहीं पर आपको इमेज दिखेगी, फोकस पर ही बनती हुई, है ना। अगर आपने यहां पर स्क्रीन टिकाई, अगर आपने यहां पर स्क्रीन रखी तो स्क्रीन पर छपेगी, क्योंकि ये रियल इमेज है, ये रियल दुनिया में बन रही है, ये वर्चुअल दुनिया में मेंटोस जिंदगी में नहीं बन रही, ये असली जिंदगी में बन रही है, है ना भाई। तो इसलिए आपको यहां पर स्क्रीन रखनी पड़ेगी और उस पर रियल और इन्वर्टेड इमेज दिखाई पड़ेगी। यह कोई दूर का पेड़ हो सकता है, यह कोई दूर का खंबा हो सकता है, यह बुर्ज खलीफा हो सकता है, है ना, यह इंडिया गेट हो सकता है, टीवी टावर हो सकता है, कोई भी दूर की बिल्डिंग हो सकती है, है ना, यह सन हो सकता है, यह मून हो सकता है, यह कोई भी दूर का ऑब्जेक्ट हो सकता है जो कि कई इनफाइनाइट डिस्टेंस यानी काफी ज्यादा डिस्टेंस पर है, ऐसा कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो अब जो इमेज यहां बनी है इसका नेचर हमने लिखना है, ठीक है, इसका नेचर हमने लिखना है। ओके, लिखते हैं। नंबर एक, नंबर एक, ये इमेज कहां बनी है, सबसे पहले पोजीशन बतानी है। वैसे नेचर और पोजीशन अलग अलग चीज होती है, लेकिन मैं नेचर के अंदर ही इसको याद करवा देता हूं, तो पोजीशन अलग से एक सेक्शन नहीं बनता दिमाग के अंदर कि भाई पोजीशन अलग होते हैं, नेचर अलग। अबे नेचर में ही सबको लिख दे, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। नंबर एक, कहां बन रही, फोकस पर बन रही, एट फोकस, है ना भाई, एट फोकस। सबसे पहले पोजीशन बताते हैं, उसके बाद साइज बताया जाता है, उसके बाद इमेज का साइज बताते हैं, है ना। और यहां पर जो साइज बन रहा है दैट इज इनफाइनाइटसिमली स्मॉल, इसे कहते हैं हाईली डिमिनिश्ड, ठीक है, क्या कहते हैं इसको, हाईली डिमिनिश्ड। डिमिनिश का मतलब होता है बहुत बहुत छोटी, बहुत बहुत छोटी, ठीक है ना। तो ऑब्जेक्ट तो है काफी बड़ा, लेकिन इमेज उसके मुकाबले क्या बनी है, बहुत बहुत छोटी। सबसे पहले आपने बताया कहां बनी, फिर बताया उसका साइज, फिर उसके आगे की बात करते हैं नेचर वेचर की कि भाई ये कैसी है, ये रियल है बेटा, क्योंकि रियल दुनिया में बन रही है, रियल रेस से मिलके बन रही है, स्क्रीन चाहिए इसको देखने के लिए, हवा में नहीं दिखेगी, स्क्रीन चाहिए इसको देखने के लिए। नंबर तीन है रियल, और नंबर चार है रियल के साथ इन्वर्टेड फ्री मिलता है।
याद रख लेना भाई इस बात को, रियल के साथ इन्वर्टेड फ्री, वर्चुअल के साथ इरेक्ट फ्री, ठीक है। तो ये चार नेचर आपने ध्यान में रखने हैं। चलते हैं चलते हैं बियॉन्ड सी पर ऑब्जेक्ट को रखते हैं और ये ऑब्जेक्ट को लाए, सी से बियॉन्ड रख दिया, है ना। अब भाई सी कहां है, सी कहां है भैया? ये सी है, ये एफ है और ये पी है, है ना। पहली रे हम सीधी निकालते हैं इसके सर से। याद करो, याद करो हमने जब भी कभी इमेज को बनाया है कम से कम दो रे ली हैं, हां या ना, हां या ना? कम से कम दो रेज से हमने इमेज बनाई है, कम से कम दो रे तो चाहिए, ठीक है। पहली रे सीधी निकालो, सर से निकालो, पहली रे सीधी निकालो, सर से निकालो, दूसरी रे टेढ़ी निकालो लेकिन सर से निकालो। पहली रे सीधी निकालो, सर से निकालो, दूसरी रे सर से ही निकालो लेकिन टेढ़ी निकालो, ठीक है। तो मैं दिखाता हूं आपको कैसे कैसे बनेगी। बियॉन्ड सी ऑब्जेक्ट रखा है, सर से हम लोगों ने पहली रे निकाली और टकरा के फोकस से पार हो गई। यह है रे नंबर वन, जो कि रूल नंबर वन यूज कर रही है, बढ़िया है ना, रूल नंबर वन यूज कर रही है, ये पहली रे है वो, है ना, सही बात है। अब लगाएंगे रूल नंबर टू। वैसे आप कोई भी रूल लगा सकते हो यहां पर जब चाहो, पोल पे भी डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, फोकस पे डाल सकते हो, मैं डालने वाला हूं, आप कर्वेचर पर भी डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, जैसे मर्जी बना लो इसको, ठीक है ना। तो मैं क्या करने वाला हूं, मैं यहां पर लगाता हूं रूल नंबर टू, ठीक है। रूल नंबर टू कहता है कि अगर आपने फोकस पर डाली तो टक्कर मार के पैरेलल हो जाएगी, हां सर, है ना। और आप ये देख सकते हो कि दोनों रेज एक्चुअली में मीट कर रही हैं, है ना, कहां पर, इस पॉइंट पर। अरे हां या ना तो बोल दो, अरे हां या ना तो बोल दो, कहां मीट कर रही, सी और एफ के बीच में मीट कर रही है, है ना, और रियल में मीट कर रही है, असली जिंदगी में, मेंटोस जिंदगी में नहीं, असली जिंदगी में मीट कर रही है। तो कैसी इमेज बनेगी, रियल इमेज बनेगी। आइए नेचर लिखते हैं। अच्छा पहले इमेज तो दिखा दूं आपको, ये देखो, ये इमेज का सर है और सर नीचे आएगा ऐसे, ठीक जी, उल्टी बनेगी इमेज, इन्वर्टेड बनेगी इमेज, है ना। नंबर एक, नंबर एक, इमेज बनी कहां है, सबसे पहले पोजीशन बताते हैं। अब बच्चा बच्चा बता रहा है यहां पर, बच्चा बच्चा बता रहा है यहां पर कि बिटवीन सी एंड एफ बनेगी, बहुत बढ़िया, between C and F. Number दो, साइज कैसा होगा, साइज, साइज बेटा size. Can we use third rule, dream catcher? Yes, you can catch all your dreams by using any rule, ठीक है।
हम्म सर इलेवेंथ का वीडियो बना दीजिए यूट्यूब पर। <laughs> अपने Foundation चैनल पर नहीं बनता बेटा, और इलेवेंथ के वैसे बने हुए हैं। पेस सीरीज चलती थी, हम जब नए नए एकदम से आए थे physicswallah के अंदर ना, तो पेस सीरीज चला करती थी वहां पे, है ना। पेस सीरीज के अंदर रोहित गुप्ता सर हैं हमारे गुरुजी, उन्होंने वहां पढ़ाया है, ठीक है। तो उनके लेक्चर देखो इलेवेंथ क्लास के, और बाकी अलग सर के लेक्चर तो कब से अवेलेबल है, है ना। तो अलग सर के चैनल पर जाकर के या तो पेस सीरीज के लेक्चर देखना गुरुजी के, रोहित गुप्ता सर के मतलब, ठीक है, या फिर आप अलग सर के, है ना, अलग सर के लेक्चर्स को देख सकते हो इलेवेंथ के, है ना। बाकी जेई में भी और मुझे लगता है कि कंपटीशन वाला चैनल पर भी कहीं ना कहीं होंगे इलेवेंथ के लेक्चर, ठीक है, ओके। हाँ तो डिमिनिश है, सही बात है, डिमिनिश है। इसको हाईली डिमिनिश मत बोलना भाई, इसको हाईली डिमिनिश मत बोलना, ठीक है, डिमिनिश्ड बोलना, ठीक है, डिमिनिश्ड बोलना, हाईली डिमिनिश मत बोलना, है ना, क्योंकि वो इनफाइनाइट वाले केसेस के लिए यूज होता है, ध्यान रखिएगा प्लीज। हाईली शब्द जो है वो इंफिनिटी वाले केसेस के लिए यूज होता है, हाईली शब्द का प्रयोग ना करें, नॉर्मल ही लिखना बस डिमिनिश्ड, ठीक है, ठीक है, बढ़िया। हाँ तीन, तीन, क्या ये रियल है? बिल्कुल रियल है, क्योंकि रियल रेस से मिलके बन रही है, है ना, और रियल के साथ आपको दिख रहा है इन्वर्टेड है, उल्टी बन रही है नीचे की तरफ, है ना, तो ये इन्वर्टेड भी है, रियल के साथ इन्वर्टेड भी होता है, ठीक है। तो बिटवीन सीएनएफ है, डिमिनिश है, रियल है और इन्वर्टेड है, दो केस हो गए। फटाफट से चलते हैं केस नंबर तीन पर, ऑब्जेक्ट एट सी। तो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, ये सी, ये एफ, ये पी, है ना। My dear pigeons and पिजनियाज, let us see whether we can put the object at C और नॉट। तो हमने सी के ऊपर ही रख दिया ऑब्जेक्ट को इस तरीके से, ऐसे, ठीक है। इसके सर से फिर भाई दो रे निकालनी है, निकाल लेते हैं, आओ आइए आइए दो रे निकालें। पहली रे सीधी निकालो, रूल कौन सा लगेगा यार? सीधी रे के, सीधी रे के लिए रूल कौन सा लगेगा? रूल नंबर वन, है ना, रूल नंबर वन जो कहता है कि टकराएगी तो फोकस से जाएगी, टकराएगी तो फोकस जाएगी, रूल नंबर वन है, है ना। अब रूल नंबर टू क्या कहता है? रूल नंबर टू कहता है भाई अगर फोकस से जाएगी, है ना जी, तो टकरा के सीधी हो जाएगी, है ना, तो ये सीधी हो जाती है ऐसे। अब ये तुमको एट सी दिख रही है क्या? नहीं दिख रही क्या? मैं अपने हाथ से बना लेता हूं, छोड़ो यार, हट हट हट। ये देखो, पहली रे सीधी निकली तो फोकस से गई, दूसरी फोकस से निकालो तो सीधी हो जाएगी, है ना। फो, फोकस से निकालें तो सीधी हो जाएगी, ठीक है। तो लगभग सी पे बनती है, बना के देखना, अच्छी बनती है, मस्त बनती है एकदम, सी पे बनती है, है ना, सही में, I promise, I promise, I promise. इसको अगर आप खुद बनाओगे सी पे बनेगी, ठीक है।
बहुत बढ़िया, क्या बनी है, मजा आ गया, मजा आ गया, है ना। मुझे तो मजा आ गया, तुमको भी आ गया होगा, बन गई ना भाई, है, माफ करना मुझे अगर इधर उधर हो जाएगा, इधर उधर हो गया तो माफ करना भाई, ठीक है। हाँ, लेकिन सी पर रखोगे, पहली रे सीधी फोकस से गई, दूसरी फोकस से सीधी हो गई। अगर एरो नहीं बनाए मार्क्स कट जाते हैं बेटा, एरो जरूर बनाना, है ना। आधा नंबर गवा बैठोगे, आधा नंबर गवा बैठोगे अगर तुमने एरो नहीं बनाए तो, है ना। फिर मुझे मत बोलना, मैं पहले बता रहा हूं तुमको, ठीक है। एरो जरूरी है, पीछे बना रखे है ना मैंने, हाँ मतलब ये तो एरो ही लिए थे, ठीक है, समझ जाओ, मतलब मेरी भावना है, समझ जाओ यार तुम, है ना, प्लीज। चलो नंबर एक, कहां बनी है? सी पे बनी है, पोजीशन होगी सी, साइज बोलोगे सेम साइज आएगा, सेम साइज है ना, हाइट सेम है ना, क्योंकि जितनी जितनी हाइट ऑब्जेक्ट की है उतनी हाइट इमेज की है, सेम साइज बनेगा, है ना। अच्छा, रियल दुनिया में बन रही है, रियल रेस से मिलके बन रही है, इमेज भी रियल होगी, है ना। और रियल के साथ इन्वर्टेड मुफ्त मिलता है, यानी रियल और इन्वर्टेड भी लिखना पड़ेगा, है ना। देख सकते हो आप, उल्टी है ये, है ना, ऑब्जेक्ट सीधा है, इमेज उल्टी है, ऑब्जेक्ट सीधा, इमेज उल्टी, ठीक है ना। Sir what is your name, नाम में क्या रखा है बेटा, पढ़ बेटा, पढ़ वस्तु, पढ़ती रहे, पढ़ती रहे बेटा, सौम्या बेटी पढ़ती रहे। ये पोल है, ये फोकस है, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर है, ठीक है। इस बार हमने ऑब्जेक्ट को सी और एफ के बीच में रखना, ये चौथा केस है, ये फोर्थ केस है। सी और एफ के बीच में रखेंगे हम किसको, किसको, ऑब्जेक्ट को, ठीक है, सी और एफ के बीच में ऐसे, ठीक है। अगेन वही काम, सर से निकालेंगे दो रे, है ना, इसके हेड से निकाली जाएंगी दो रेस। क्या बात है सर, सी पर नहीं बन रही मुझसे तो मुझसे बड़ी बन गई। बनेगी बेटा बनेगी, मेहनत करते रहो, है ना, एक दिन हम जरूर बना पाएंगे, मैं भी और तुम भी, ठीक है। सी पे, सी पे रख के सी पे बन जाएगी, है ना। सर इलेक्ट्रिसिटी आप पढ़ा दो, पढ़ा तो दिया, पढ़, मैंने तो पढ़ाया है इलेक्ट्रिसिटी, अरे शुरू ही मैंने किया था, गई थी तीसरी चौथी वीडियो इलेक्ट्रिसिटी तो गई थी मेरी, जनवरी में पढ़ाया था इलेक्ट्रिसिटी। मैग्नेटिज्म पढ़ा दो, मैग्नेटिज्म भी पढ़ा लिया भाई, मैग्नेटिज्म पढ़ा दिया गया आपको, मैग्नेटिज्म भी आप लोगों ने पढ़ लिया बेटा Warrior के अंदर, ठीक है ना। ये लास्ट लेक्चर है, ह्यूमन आई भी पढ़ चुके हो, चार चैप्टर थे, तीन हो चुके हैं, आज चौथा पढ़ रहे हैं, ठीक है। आओ देखो, चलो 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 स्पीड पकड़ते हैं थोड़ी सी, है ना। इसके सर से पहली रे निकाली, मिरर पे गिरी, टकरा के फोकस से गई। Rule number one, rule number one देखो कितना ओवर यूज हो गया है, कुछ ज्यादा यूज हो गया ना रूल नंबर वन, है ना। हर बार सीधे डालते हैं फोकस से निकल जाती है, <laughs> सीधे डालो फोकस से निकल जाती है, है ना, सही बात है ना। अच्छा, दूसरी रे हम लोग फोकस से निकालने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो ये मैंने फोकस पे डाली, ये फोकस पे डाली, है ना, और ये हो गई, ये हो गई पैरेलल। ऐसे ही होता ना, कन्वर्स रूल है ना भाई, कन्वर्स रूल है ना, है ना। दो रूल यूज कर लिए, पहला सीधा फोकस से, दूसरा फोकस से सीधा, ठीक है ना। मैं चाहता हूं कि मैं अगर इसमें टाइम लगा के बना रहा हूं, मैं भगा नहीं रहा, तो आप भी अपनी कॉपी पेन से इसको मेरे साथ साथ बनाओ, है ना भाई। रिवीजन कर रहे हैं मान लिया, लेकिन नोट्स लिखो, जरूरी है। जितनी बार लिखोगे उतनी बार याद होता जाएगा। पिक्चर नहीं देखने आए, है ना, फिल्म नहीं देखने आए। कितने बच्चे हैं जो नोट्स बना रहे हैं बताओ जरा, कितने बच्चे हैं जो नोट्स बना रहे हैं शुरू से, क्लास की स्टार्टिंग से? सर आपका नाम है सेवियर इन हिंदी। हाँ सेवियर, सही बात है, सेवियर ही है हम, physics के सेवियर। सर मैग्नेटिक इफेक्ट, अरे भाई पढ़ा दी, पढ़ चुके हो भाई, पढ़ चुके हो, नोट्स लिखो गाइस, लिख रहे हो ना नोट्स? हाँ, नहीं लिख रहे तो अब भी लिखो, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है, जरूरी है नोट्स लिखने, है ना। चाहे रिवीजन देखो, इतना इतना मीडियम पेस पर चल रहे हैं ना, भगा रहा हूं, है ना, ना बहुत धीरे पढ़ा रहा हूं, जैसे नॉर्मल आपको समझ में आए, जनता को समझ में आए, जनता मतलब ज्यादा से ज्यादा लोगों को समझ में आए, उस पेस पर मैं पढ़ा रहा हूं, है ना। भगा भी नहीं रहा चीजों को, आराम आराम चल रहे हैं, फन करते हुए मस्त एकदम, है ना। तो लिखो, तो लिखो, लिखो, आओ आओ, ठीक है। देखो तो देखो क्या हो रहा है, क्या हो रहा है कि ये यहां मीट करा सी से पीछे, है ना, सी से पीछे मीट करा, और यहां आपको क्या मिली, इमेज बनी, है ना, यहां आपको इमेज मिली, ठीक है। अच्छा, अगर आप इसको थोड़ा सा गौर से देखोगे तो ये इमेज बड़ी है ऑब्जेक्ट से, है ना, ऑब्जेक्ट के मुकाबले बड़ी ही बनती है। अगर आप सी और एफ के बीच में कभी ऑब्जेक्ट को रखोगे ना, इमेज बड़ी ही आएगी, ठीक है ना, इमेज बड़ी ही आएगी, इमेज एनलार्ज्ड आएगी, ठीक है। शब्द क्या है, एनलार्ज्ड। अभी हम नेचर लिख रहे हैं इसका, करते हैं बात। सबसे पहले ये बनी कहां है, ये बनती है बियॉन्ड सी, हमेशा ऐसा ही होता है, हमेशा ही ऐसा होता है। सी एफ के बीच में रखोगे ना, इमेज हमेशा सी से पीछे बनेगी, नंबर एक। नंबर दो, साइज में बनेगी बड़ी, साइज में बनेगी एनलार्ज्ड, हाईली एनलार्ज मत लिखना, हाईली है भी नहीं वो, एनलार्ज लिखना। नंबर तीन, क्या रियल रेस से मिलकर बन रही है क्या? बिल्कुल सही बात है, रियल रेस से मिलकर बन रही है तो रियल इमेज ही है, रियल इमेज ही है। और रियल के साथ नंबर चार क्या आता है भाई? इन्वर्टेड आता है, इसका सर नीचे है। रियल के साथ इन्वर्टेड आता है, इसका हेड नीचे है, है ना। इसके हेड से दो रे निकली और मीट कर रही है, तो इमेज का भी आपको हेड देखने को मिल रहा है, है ना। तो बियॉन्ड सी बनी, एनलार्ज बनी, रियल बनी और इन्वर्टेड बनी, ठीक है जी। तो ये नेचर था और चार केसेस हमने पूरे कर लिए। पांचवें केस पर चलते हैं, फिर एक बार आपसे मतलब इकट्ठा पूछ लूंगा कौन कौन सा केस समझ में नहीं आया उसको रिपीट कर देंगे, ठीक है, नहीं तो फिर आगे बढ़ चलेंगे, ठीक है। ऑब्जेक्ट एट एफ, देखो भैया, C centre of curvature, F focus, P pole, यहां भी लिख देता हूं, C centre of curvature, F focus, P pole. आपने ऑब्जेक्ट कहां रखा? आपने ऑब्जेक्ट रखा इस बार एफ पर ही, एफ पे ही टिका दिया ऑब्जेक्ट को, ठीक है, बहुत बढ़िया। और यहां आपने रखा एफ और पी के बीच में, मतलब यहां ये ये लास्ट केस है, सिक्स्थ, ठीक है ना, छह छठा केस है, लास्ट केस है, और सबसे इंपॉर्टेंट केस भी है और सबसे हट के केस जो है वो भी यही है, ठीक है ना, सबसे हट के केस जो है वही वाला है। अच्छा, एफ की बात करते हैं, एफ की बात करते हैं। देखो पहली रे को हम सीधा निकालेंगे बेटा, ये गिरेगी मिरर पर, है ना। रूल फॉलो होगा कि जो सीधी गई है वो फोकस से पास होगी, हो गई, है ना, फोकस से पास होगी और हो गई, है ना, बढ़िया है। ये था रूल नंबर वन, है ना। और अब मेरे पास चारा नहीं बचा <laughs> कि मैं इसको पोल पर ना डालूं तो मैं क्या करूं, है ना। तो मैं इसलिए, क्योंकि पोल एकदम नजदीक में सामने दिख रहा है मेरे को, मैं पोल पे अटैक करता हूं सीधा, है ना। अब मुझे बताओ पोल के लिए रूल क्या है? ये तो रूल नंबर वन ही है कि सीधी जाएगी तो फोकस जाएगी। पोल के लिए क्या रूल है? पोल के लिए रूल ये है कि जितनी पोल पर एंगल बनता है, जितना एंगल ऑफ इंसिडेंस पोल पर बनता है, उतना ही एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन पोल पर बनता है, ठीक है, कुछ इस तरीके से। तो भैया आपको क्या लगता है ये जो दो रेज हैं ये क्या कभी मिलने वाली है क्या? ये दोनों ही पैरेलल जा रही है, यानी ऐसा बोलेंगे इनफाइनाइट डिस्टेंस पर जा रही है। जब दोनों पैरेलल जाएंगी तो इंफिनिटी में मिलेंगी जाके, मतलब बहुत दूर जाके मिलेंगे, ऐसा बोलना चाहिए, है ना। बहुत दूर आपको क्या मिलेगी? इमेज मिलेगी। वहां पर भी स्क्रीन रखनी पड़ेगी आपको, तब वो इमेज बनेगी। नेचर लिखा जाए अगर, तो ये दो रेज चाहे मैं पीछे भी ले जाऊं ना इसको तो भी नहीं मिलने वाली, और आगे ले जाऊं तो भी नहीं मिलने वाली, क्योंकि दो पैरेलल लाइंस कभी नहीं मिलती, <laughs> है ना, दो पैरेलल लाइंस तो कभी नहीं मिलती। तो इसलिए nature of the image number one, nature of the image number one कि भाई इमेज बनेगी एट इंफिनिटी। आई होप आप कमेंट में बता रहे होगे आई होप आप कमेंट्स में आंसर कर रहे होगे। इंफिनिटी पर इमेज है, एक। दूसरा साइज कैसा होगा? तो भाई देखो हेड से निकली है, हेड से दो रेज निकली है और बहुत दूर गई, बहुत दूर गई, बहुत दूर गई, बहुत दूर गई, लेकिन पैर वहीं खड़े हैं उसके, है ना, यानी साइज बहुत बड़ा होगा। बोलते हैं हाईली एनलार्ज्ड। इनफाइनाइट वाले केस में मैंने आपसे कहा था ना, क्या कहते हैं? हाईली एनलार्ज्ड, ऐसा बोलेंगे इसको। नंबर तीन, क्या रियल इमेज है क्या? अरे हां भाई रियल ही है, रियल दुनिया में ही जा रही है इसकी रेज, है ना, और वहां पर स्क्रीन कहीं रखेंगे तो दिख जाएगी, तो रियल है, रियल है। और नंबर चार, इन्वर्टेड भी है, इसका सर नीचे जा रहा है, है ना, इसका सर आप देख सकते हो इन्वर्ट हो रहा है, नीचे की तरफ इन्वर्ट हो रहा है इसका सर, पैर यहीं होंगे, पैर यहीं होंगे, सर नीचे जा रहा होगा, पैर यहीं है, सर नीचे, पैर यहीं है, सर नीचे, ऐसा हो रहा है। ठीक है जी, तो यह था फिफ्थ केस। इतना मुश्किल नहीं है, है ना, आसान है, टेक्निकल, टेक्निकल है लेकिन आसान है, ठीक है, रियल इन्वर्टेड है। सिक्स्थ पर चलते हैं बेटा, सिक्स्थ इंपॉर्टेंट है, सिक्स्थ इंपॉर्टेंट है, है ना। इंपॉर्टेंस क्यों है पता है इसकी? क्योंकि बाकी सब ना सिमिलर से हैं, सब real inverted, real inverted, real inverted, real inverted, real inverted. ये अकेला है जो मेंटोस जिंदगी की बात करता है, यानी इमेज कहां बनाएगा? इमेज बनाएगा वर्चुअल दुनिया के अंदर, है ना। आओ देखते हैं कैसे बनती है वर्चुअल दुनिया में इमेज। देखो क्या किया जाएगा भैया, पहली रे को सीधा निकालेंगे, ठीक है, क्या होगा उसके साथ? सर फोकस से जाएगी, ठीक है, ले गए, ले गए, ठीक है। दूसरी रे कहां से निकालें? सर दूसरी पोल पे निकाल दो, ठीक है, तो पोल पे डाली। अब पोल पे जो रे डाली है इसका एंगल थोड़ा सा बड़ा है, है ना, तो ऐसे ही ये भी बड़े एंगल से जाएगी, है ना जी, ये भी बड़े एंगल से जाएगी, सही बात है। तो एक बात बताओ, एक बात बताओ, ये वाली रे और ये वाली रे कभी असली जिंदगी में मिलेंगी क्या? अरे बोलो, ये वाली रे और ये वाली रे कभी असली जिंदगी में मिलने वाली है क्या? ये दोनों ही रिफ्लेक्टेड रेज हैं, क्या ये रियल वर्ल्ड में मिल रही है क्या? नहीं मिलेंगी, ये रियल वर्ल्ड में नहीं मिलेंगी, ये मिलेंगी मेंटोस जिंदगी यानी वर्चुअल वर्ल्ड में। यानी क्या करेंगे हम, इसको पीछे एक्सटेंड करेंगे और इसको भी पीछे एक्सटेंड करेंगे। समझे क्या? समझे क्या बात को? इसको भी पीछे एक्सटेंड करेंगे, इसको भी पीछे एक्सटेंड करेंगे, और जहां भी एक्सटेंड होके मिलेंगी, जहां भी ये मिलेंगी, वही मेंटोस जिंदगी यानी मिरर के पीछे, जो कि असली दुनिया नहीं है, जो कि वर्चुअल दुनिया है, है ना, असली दुनिया नहीं है, वर्चुअल दुनिया है, वहीं पर इसकी इमेज आपको देखने को मिलेगी। ठीक है जी, तो एक बड़ी सी इमेज बनाएगा, देख सकते हो आप, सर इसका यहां कहीं मिल रहा है, है ना, इसका सर यहां कहीं मिल रहा है और ये एक बड़ी इमेज को बना रहा है। नेचर लिखा जाए, अगर इसका नेचर लिखा जाए तो नंबर वन, नंबर वन, अरे बताओ कहां बन रही है? बिहाइंड द मिरर बोलेंगे इसको, मिरर के पीछे, है ना। बच्चे यहां लिख भी रहे हैं, बहुत बढ़िया, बिहाइंड द मिरर बनेगी, क्या बात है, बिहाइंड द मिरर बनेगी, मिरर के पीछे बनेगी, मिरर के पीछे कहीं भी बन सकती है, बिहाइंड द मिरर आंसर इसका। नंबर दो, साइज में कैसी है? साइज में बड़ी है बेटा, ऑब्जेक्ट छोटा इमेज बड़ी है, एनलार्ज्ड बोला जाएगा, एनलार्ज्ड बोला जाएगा। नंबर तीन, नंबर तीन, क्या यह रियल इमेज है क्या? जी नहीं, मेंटोस जिंदगी वर्चुअल इमेज है, वर्चुअल इमेज है, है ना। और वर्चुअल के साथ क्या मिलता है मेरे बच्चे? इरेक्ट मिलता है या नहीं? और ये इरेक्ट ही है, आप देख सकते हो, है ना। जैसा ऑब्जेक्ट सीधा खड़ा है वैसे इमेज भी सीधी खड़ी है। जैसे ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ सर उठाए खड़ा है, इमेज भी ऊपर की तरफ सर उठाए खड़ी है, यानी इरेक्ट इमेज है ये। क्लियर बात? तो ये छह केस थे कॉन्केव के। अब दो केस आते हैं कॉन्वेक्स के, वो बहुत सिंपल है, थोड़े से हटके हैं लेकिन सिंपल है फिर भी, ठीक है ना। चलो कॉन्वेक्स मिरर वाले केस पर आते हैं। उसी के, उसके दो ही केस हैं, मतलब टोटल आठ डायग्राम है रिफ्लेक्शन के अंदर। नौवां अपना प्लेन मिरर हो गया, नौ डायग्राम है, नौ डायग्राम, और ऐसे ही नौ डायग्राम लेंस वाले यानी रिफ्रैक्शन में भी है। एक स्लैब है और बाकी आठ लेंसेस, लेंसेस के डायग्राम है ना। तो भाई कितने हो गए? नौ, नौ और नौ कितने? अठारह डायग्राम है जो आपको प्रैक्टिस करके जाने हैं विद नेचर, विद लेबलिंग, ठीक है, लाइट के। फिर ह्यूमन आई की बात अगर करें, चलो ह्यूमन आई की बात तुम्हारी हो रखी है, ठीक है, तो लंबी बातें निकल जाती हैं करते करते। ऑब्जेक्ट एट इंफिनिटी पर चलते हैं, ठीक है। देखो भाई, इंफिनिटी पर ऑब्जेक्ट रखा हुआ है कहीं बहुत दूर, है ना। ऑब्जेक्ट यहां पर कहीं फाइनाइट डिस्टेंस पर रखा हुआ है, यानी यहां, है ना। ऑब्जेक्ट हमेशा लेफ्ट पे ही रखा जाता है क्योंकि मिरर का मुंह ही ऐसा है। अरे मिरर का मुंह इस तरफ है ना, तो यहां डालेंगे लाइट, तो इसलिए ऑब्जेक्ट कहां रखेंगे? लेफ्ट साइड रखेंगे। तो यहां पर इंफिनिटी पर रखा हुआ है, बहुत दूर, है ना, और यहां पर एक फाइनाइट डिस्टेंस पर रखा हुआ है ऑब्जेक्ट को। बढ़िया बात है। आइए, इसे कहते हैं पी, इसे कहते हैं एफ और इसे कहते हैं सी। इसे कहते हैं पी, इसे कहते हैं एफ, इसे कहते हैं सी। ठीक है जी। लाइट निकलेगी, लाइट निकलेगी, इंफिनिटी से आ रही है तो पैरेलल रेज आएंगी भाई, दो ही दिखा दो बस, क्योंकि इमेज बनाने के लिए दो ही चाहिए, एक ऊपर डाल दो एक नीचे डाल दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अच्छा मुझे जरा याद करवाओ, मुझे जरा, मैं भूल गया हूं भाई, मुझे जरा याद करवाओ कि जब रे आकर के कॉन्वेक्स मिरर पर गिरती है तो क्या करती है? यहां से क्या करेगी? अंदर घुस जाएगी क्या फोकस के? क्या ये फोकस के अंदर घुस जाएगी क्या? कमेंट सेक्शन का सदुपयोग कीजिए।
हम्म हम्म अपीयर टू कन्वर्ज, बहुत बढ़िया, वैसे डाइवर्ज होगी, सही बात है, सही बात है, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही। इस फोकस का यूज करके फैल जाएगी, इस फोकस का इस्तेमाल करके फैल जाएगी, है ना। फोक, आएगी, फोकस से बात करेगी, घुस सकती नहीं, है ना। तो फोकस कहेगा भाई इसी लाइन को यूज करके तुम घर को निकलो अपने, है ना, और ये इस तरीके से फैल जाएगी। और ऐसा लगेगा कि कहां मिली, फोकस पर मिली। ऐसा लगेगा कहां मीट हुई, फोकस पर मीट हुई। नंबर एक, हम बोलेंगे कहां मीट हो रही है, फोकस पर ही मीट हो रही है, ऐसा लग रहा है ना। Appear to meet at focus, है ना, इमेज जो है वो फोकस पर आपको दिखेगी। एक। नंबर दो, साइज में कैसी होगी, साइज में होगी हाईली डिमिनिश्ड, क्योंकि इनफाइनाइट वाला केस है बेटा, है ना, इंफिनिटी वाला केस है, बोलेंगे highly diminished, highly diminished. Number तीन, क्या ये रियल है क्या? नहीं, मेंटोस जिंदगी है, रियल नहीं है, मेंटोस जिंदगी है, हाँ है ना, मिरर के पीछे बन रही है ना, तो क्या बोलेंगे, वर्चुअल, वर्चुअल। और वर्चुअल का क्या मिलता है, इरेक्ट मिलता है, सीधी खड़ी बनेगी ये, ठीक है जी, सीधी खड़ी, सर उठा के ऐसे खड़ी होगी ये इमेज, है ना, और ये मिरर के थ्रू ही दिखेगी, इसको स्क्रीन की आवश्यकता नहीं है क्योंकि एक वर्चुअल इमेज है, है ना। तो आपने एक बात नोट करी कि कॉन्वेक्स मिरर जो है वो वर्चुअल इमेज बना रहा है, और यहां पर भी आप देखना ये वर्चुअल इमेज ही बनाएगा, अभी बना के दिखा रहा हूं। और इससे कंक्लूड ये किया जाता है, इससे निष्कर्ष ये निकाला जाता है, निचोड़ ये निकाला जाता है कि कॉन्वेक्स मिरर हमेशा ही वर्चुअल, इरेक्ट और डिमिनिश्ड इमेज बनाता है, हमेशा वर्चुअल, इरेक्ट, डिमिनिश्ड इमेज बनाता है हमेशा, है ना। देख लो, वर्चुअल, इरेक्ट, डिमिनिश्ड। अभी यहां भी बना के दिखाऊंगा, वो भी यही आएगी, वर्चुअल, इरेक्ट, डिमिनिश। याद रखना इस बात को, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और न्यूमेरिकल में हिंट दिए रहते हैं ऐसे, ठीक है, इसलिए बोल रहा हूं, याद रखना इन बातों को। आओ, इसके सर से दो रे निकालते हैं भाई, है ना, यही करना है ना, फाइनल डिस्टेंस पर ऑब्जेक्ट रखा है, इसके सर से दो रे निकाली जाए। पहली रे सीधी, सीधी का क्या होगा भाई, सीधी का क्या होना है, फोकस से बात करेगी और फैल जाएगी, है ना। और दूसरी वाली पोल पर डालते हैं। पोल के लिए क्या रूल था, पोल के लिए क्या रूल था, जितने एंगल पर गिरी है उतने एंगल से उठेगी, यानी ऐसे, यही था ना, जितने एंगल पर आई है, एंगल आई उसके बराबर क्या होगा, एंगल आर, है ना। अच्छा एक बात बताओ, एक बात बताओ, ये एक रिफ्लेक्टेड रे है उधर जा रही है, ये दूसरी रिफ्लेक्टेड रे यहां जा रही है, ये दोनों फैल रही है ना तो इकट्ठी कहां होंगी? अरे ये दोनों फैल रही है ना तो इकट्ठी कहां होंगी? ये दोनों फैल रही है ना तो इकट्ठी कहां होंगी मेरे भाई? बताओ बताओ, ये दोनों फैल रही है ना तो इकट्ठी कहां होंगी?
हाँ, कहां इकट्ठी होंगी? पीछे। यस, कहां इकट्ठी होंगी? पीछे इकट्ठी होंगी। एक तो चली गई, दूसरी भी चली जाएगी ऐसे पीछे, है ना भाई। और यहां बनेगी, यहां बनेगी इमेज। ठीक है बेटा, ये आपकी इमेज होगी। और आप देख सकते हो कि इमेज कहां बनी है, पी और एफ के बीच में, और बाकी सब नेचर बिल्कुल सेम है, बाकी सब नेचर बिल्कुल सेम है। ये डिमिनिश है, ये भी डिमिनिश है, ये वर्चुअल है, हाँ ये वर्चुअल है, ये इरेक्ट है, हाँ भाई ये इरेक्ट है, है ना। लेकिन एक बात है कि ये बिटवीन पी एंड एफ बनती है हमेशा, और ये एफ पर बनती है हमेशा, यानी एफ से बियॉन्ड, एफ से बियॉन्ड कभी इमेज बनाता ही नहीं। कॉन्वेक्स मिरर एफ से बियॉन्ड कभी इमेज बनाता ही नहीं। एफ इसकी लिमिट है, एफ इसकी लिमिट है, एफ से पीछे इमेज को नहीं पुश करता, एफ से पीछे इमेज को नहीं पुश करता, एफ से पहले पहले निपटा देता है। तो एफ से पहले पहले निपटा दिया। नेचर लिखा जाए तो नंबर एक है कि between F and P. Number दो, साइज में कैसी है? अरे जो सेम टू सेम बिल्कुल डिमिनिश्ड है यार, छोटी है, है ना। अच्छा, और नेचर वेचर कैसा है इसका भैया? सब बढ़िया है, हम्म हम्म सब बढ़िया है। वर्चुअल है, वर्चुअल के साथ इरेक्ट आपको फ्री मिलेगा, सही है। तो ये थे आठ डायग्राम, एक बार फटाफट से देख लो। ऑब्जेक्ट एट इंफिनिटी कॉनकेव का इमेज बनी एफ पर, नेचर आपके सामने है। बियॉन्ड सी है, सी और एफ के बीच में बनती है, सी पर है तो सी पर ही बनती है, है ना, एट सी ही बनेगी, सेम साइज बनेगी। सी और एफ के बीच में है तो बियॉन्ड पीछे बनेगी। अगर आप और इमेज को आगे ले आए तो पीछे बननी शुरू हो जाएगी, है ना। और आगे ले आए तो भाई इंफिनिटी भाग जाएगी इमेज, इंफिनिटी चली गई, है ना। और अगर आप एफ और पी के बीच में लेके आए, सबसे ज्यादा मस्त सिक्स्थ केस, इंपॉर्टेंट केस के इमेज का बना देगा, मिरर के पीछे बना देगा। उसके बाद दो केस है कॉन्वेक्स के, एक फाइनाइट एक इनफाइनाइट, दोनों में लगभग सेम सा ही नेचर है, बस एक एट एफ है और एक एफ एन पी है, ठीक है, ये फर्क है। आपको अगर ये आठ के आठ केस सही से समझ में आए हैं तो आग लगाओ, और नहीं आए तो डाउट बोलो, जल्दी जल्दी फटाफट जल्दी से बता दो, समझ में आया तो आग, और नहीं तो कोई डाउट है तो बोलो जल्दी से।
नो डाउट। सिक्स को रिपीट करना है, देखो सिक्स को सुनो दोबारा। ऑब्जेक्ट आपने एफ एंड पी के बीच में रखा हुआ है, रूल्स फॉलो करो और आगे बढ़ो। रूल नंबर वन कहता है सीधी तो फोकस से, रूल नंबर फोर लास्ट वाला कहता है पोल पे डालोगे जितने एंगल पे डाले उतने एंगल से बाहर, है ना। तो ये कभी मिल नहीं सकते असली जिंदगी में, ये मिलेंगे मेंटोस जिंदगी में, यानी पीछे मिलेंगे, है ना। तो जहाँ ये पीछे मिलेंगे वर्चुअल दुनिया में, वहीं पर बनेगी वर्चुअल इमेज, और वो ऐसी बनेगी मिरर के पीछे बड़ी बड़ी दिख रही है भाई, बन रही है ना, और वर्चुअल और इरेक्ट ऐसी बनेगी, ठीक है ना। तो ये सारी बातें थी। और न्यूमेरिकल पर चलने से पहले एक बार सारे डायग्राम ऐसी स्लाइड पर देता ही हूँ हमेशा और देता रहूँगा आगे भी, है ना। तो आप एक ही झटके में सारे डायग्राम एक ही शीट पर देख सकते हो, है ना, और इसको साथ के साथ रिवाइज भी कर सकते हो। इसके अलावा मैं एक ऐसी टेबल भी देता हूँ, देता आया हूँ, आगे भी देता रहूँगा, है ना, कि ऑब्जेक्ट की पोजीशन कहाँ है, इमेज की पोजीशन कहाँ है, साइज कैसा है इमेज का और नेचर कैसा है इमेज का, ये सब कुछ एक ही टेबल में मेंशन है। मैं साइड हो रहा हूँ, स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो ले सकते हो, नहीं तो नोट्स जाके डाउनलोड आपको PW App से कर लेने चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है, उसमें सभी कुछ है, ठीक है। तो ये दो स्लाइड है, एक ये वाली चाहो स्क्रीनशॉट ले सकते हो और ये वाली चाहो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, यूजेस की तरफ चलते हैं, ठीक है। तो मिरर के बोले तो कॉन्केव मिरर के ये कुछ यूज लिखे हुए हैं चार, फटाफट से इसको डिस्कस करते हैं, ठीक है, फिर ब्रेक की तरफ चलेंगे। तो भाई ये टॉर्च के अंदर यूज होता है कॉन्केव मिरर। कहाँ होता है पता है? जब बल्ब लगा होता है। अब भाई ये कॉन्केव मिरर है, है ना, तो यहाँ से ऐसे बल्ब निकला होगा, ठीक है, और उसके ऊपर फिर शील्ड होती है प्लास्टिक की, है ना, उसके ऊपर फिर आगे से कवर होता है किसका, प्लास्टिक का, ताकि वो और थोड़ा सा फैला दे और थोड़ा सा डाइवर्ज कर दे, है ना। तो अंदर कॉन्केव मिरर क्या काम कर रहा होता है? कॉन्केव मिरर कुछ ऐसा काम कर रहा होता है, देखना कि भाई ये कॉन्केव मिरर है अगर, है ना, तो यहाँ पर वो बल्ब लगा रखा होगा फोकस के पास, मतलब ऐसी जगह पर बल्ब होता है कि भाई ये फोकस तक रोशनी करे, है ना, और फिर उस फोकस से क्या होगा, बात को समझना, अगर यहाँ पर लाइट का सोर्स है, फोकस पर लाइट का सोर्स है, तो ये लाइट की बीम को पैरेलल बना देता है। कॉन्केव मिरर क्या करेगा, लाइट की बीम को पैरेलल बना देगा, लाइट की बीम को पैरेलल बना देगा, ठीक है। एक फोकस पर रखा बल्ब लाइट की बीम को पैरेलल बना देगा, ये काम करता है टॉर्च में कॉन्केव मिरर। फिर आता है सोलर डिवाइसेस के अंदर, सोलर कुकर हो जाए, सोलर वाटर हीटर हो जाए या सोलर कॉन्सेंट्रेटर हो जाए, तीनों के अंदर ही कॉन्केव मिरर का इस्तेमाल होता है, ठीक है ना। ये तीनों डिवाइसेस सोर्सेज ऑफ एनर्जी नाम के चैप्टर में पढ़ाए जाते हैं, solar cooker, solar water heater और सोलर कंसंट्रेटर। इन तीनों में ही कॉन्केव मिरर लगा रहता है, जो कि सन से एनर्जी लेगा, सन से लाइट लेगा, सन से हीट लेगा और एक जगह पर आके फोकस कर देगा। बेसिकली कन्वर्जेंस की वजह से कॉन्केव मिरर को यूज किया जाता है, है ना, कन्वर्जेंस की वजह से कॉन्केव मिरर को यूज किया जाता है। तीसरा, शेविंग मिरर में, है ना, और डेंटिस्ट में और ब्यूटी मेकअप वाला जो मिरर होता है वो भी कॉन्केव होता है। रीजन क्या है? रीजन है छठा केस, रीजन है सिक्स्थ केस। आपने सिक्स्थ केस के बारे में खास बात शायद नोट करी हो या शायद ना करी हो, मैं आपको नोट करवा देता हूं। जो सिक्स्थ केस था ना, पोल और फोकस के बीच में जब ऑब्जेक्ट को रखा गया था, है ना, तो लाइट पहले सीधी निकली थी, फोकस से गई, फिर पोल पे डाली, फैल गई और ये कहीं पीछे जाके इकट्ठी हुई ऐसे, है ना। आप देख रहे हो कि जो इमेज बनी है ना वो बड़ी बनी है, बिना स्क्रीन के बनी है, है ना, इरेक्ट बनी है। तो डेंटिस्ट यही तो चाहेगा भाई कि अगर वो मिरर को यूज करे तो उसको दांत बड़ा दिखे, है ना, मैग्नीफाइड दिखे। तो मैग्नीफिकेशन में हेल्प करता है कॉन्केव मिरर, ठीक है ना। इसलिए शेव करते हुए कहीं कट ना लग जाए, कहीं छूट ना जाए कोई बाल, है ना, मेकअप करते हुए कोई जगह छूट ना जाए जहां वो लिपा पोती ना हो, है ना, ऐसी कोई जगह रहनी नहीं चाहिए ना भाई, लिपा पोती पूरे में होनी चाहिए। तो इसलिए कॉन्केव मिरर का यूज करते ताकि मुंह बड़ा बड़ा दिखे, नाक बड़ी बड़ी दिखे, आंखें बड़ी बड़ी दिखे, है ना। तो कॉन्केव मिरर ब्यूटी पार्लर में, शेविंग मिरर में और डेंटिस्ट में ये सिक्स्थ केस वाला काम कर रहा होता है। I hope मैं आपको यह समझा पाया कि सिक्स्थ केस किस तरीके से एक छोटे से ऑब्जेक्ट को एक बड़ी सी इमेज बना के पेश करता है आपके सामने, ठीक है। इसके अलावा कॉन्वेक्स मिरर का यूज तो वही है रियर व्यू मिरर, है ना, पीछे देखने के लिए और रेलवे स्टेशन पर देखने के लिए कि भाई दूर से कोई आ, ट्रेन आ तो नहीं रही कहीं, है ना, तो तभी हम प-, पटरी पार करके चले जाएं, ऐसा नहीं करना चाहिए, है ना, ये गलत बात है, पैसे पैदल पटरी पार नहीं करते, है ना, फुट ओवर ब्रिज का यूज करते हैं, है ना, और नहीं तो नहीं करते पार, ठीक है ना, जान का खतरा रहता है। तो it is used as a rear view mirror, पीछे देखने के लिए, पार्किंग लॉट्स के अंदर सिक्योरिटी मिरर, पूरी स्ट्रीट का व्यू देने के लिए ऐसे मिरर यूज होते हैं। कारण क्या है? रीजन यह है कि कॉन्वेक्स मिरर इसलिए यूज होता है क्योंकि इसका लार्ज फील्ड ऑफ व्यू होता है। समझ लेना बेटा, क्या होता है? लार्ज फील्ड ऑफ व्यू होता है। यह पूछा गया है बोर्ड में और पूछा जाएगा, नहीं तुम ब्रेक ब्रेक करते रह जाओगे और बोर्ड में भी ब्रेक ही जो हो जाएगी तुम्हारी, है ना, बोर्ड में भी ना माइंड ब्रेक ही हो जाएगा तुम्हारा। जो काम की बात हो रही है, काम की बात सुन लो, तुम्हारे भी काम की बात है, तभी तुम इस सेशन में बैठे हो, है ना। कोई फालतू स्पैमर तो हो नहीं कि स्पैम ही करने आए हो, पढ़ने ही आए हो ना, तो सब्र रखो, थोड़ा ब्रेक दे रहे हैं। अबे तुमसे ज्यादा मुझको चाहिए भाई ब्रेक, तुमसे ज्यादा मुझको चाहिए, तुमसे ज्यादा मैं बोल रहा हूं, तुम बैठ के सुन रहे हो सिर्फ। हम बोल रहे हैं, खड़े हैं, लाइट्स, ये इन, ये <laughs> इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स आंखों में जा रही हैं, स्क्रीन, स्किन पर लग रही है, पसीना बन रहा है, ठीक है ना। तो हाँ, तुमसे ज्यादा मैं थक रहा हूं, और तुमसे डबल उम्र का हूंगा मैं लगभग, है ना, तुम हो गए चौदह पंद्रह के, है ना, मैं अट्ठाईस तीस का हूं मैं, ठीक है, समझो बात को, है ना, मुझे भी तुम, तुम मुझे भी ब्रेक चाहिए बेटा, ठीक है, लेकिन जरूरी है जो चीजें वो बातें आपको सुननी चाहिए शांति के साथ, ठीक है। तो एक लार्ज फील्ड ऑफ व्यू मिलता है आपको किसका, कॉन्वेक्स मिरर का। तो कहीं कहीं की, कहीं कहीं की, कहीं कहीं की भी लाइट जो होगी ना वो भी आएगी, वो भी आएगी, वो भी आएगी, वो भी आएगी, कोने की भी आएगी, इस कोने की भी आएगी, इस कोने की भी आएगी, और वो क्या करेगी, वो क्या करेगी, वो दिखेगी, है ना, वो दिखाई पड़ेगी आपको, ठीक है। तो लार्ज फील्ड ऑफ व्यू क्या फायदा देता है कि ज्यादा लाइट को कैप्चर करेगा, इधर की भी लाइट को, इधर की भी लाइट को, कोने कोने की लाइट को भी क्या करेगा, कैप्चर करेगा। तो लार्ज फील्ड ऑफ व्यू से फायदा ये होता है ना। खैर तुम ये पढ़ने के लिए मैं यहां से मिटा देता हूं इसको, तुम इसको पढ़ भी सकते हो बाद में, ठीक है, बढ़िया, ओके। न्यूमेरिकल, तो न्यूमेरिकल स्टार्ट करने से पहले हम लोग एक टेन मिनट्स का छोटा ब्रेक कर लेते हैं, है ना। कुछ बच्चों को लगी है, कुछ बच्चों को वो लगी है, मतलब भूख लगी है, प्यास लगी है, और क्या लगी है, है ना। तो कराना तुमने जो जो करना है, ठीक है। टेन मिनट्स का अपन ब्रेक लेते हैं, उसके बाद हम लोग मिलते हैं, ठीक है जी। दस मिनट स्टार्ट होते हैं अब।
ओके, अब आ गई होगी आवाज। हाँ, तो मैं ये कह रहा था कि न्यूमेरिकल ही कराने आया हूं भैया, और बिना न्यूमेरिकल के physics नहीं हो सकती, तो न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस भी हम आज ही करेंगे, अभी करेंगे, इसी सेशन में करेंगे, ठीक है। तो न्यूमेरिकल अब रिफ्लेक्शन पर बेस्ड है, और न्यूमेरिकल करने के लिए आपको कम से कम दो चीजें चाहिए होती हैं। चीज नंबर एक, आपको चाहिए होता है हिम्मत, <laughs> नहीं नहीं, आपको चाहिए होती है साइन कन्वेंशन, और दूसरा आपको चाहिए होते हैं फॉर्मूले। साइन कन्वेंशन अगर आपको समझ में आती है और अगर आप फॉर्मूलों में उसको अप्लाई कर लेते हो तो न्यूमेरिकल करना बहुत आसान है। लाइट के, लाइट के कंपैरेटिवली इलेक्ट्रिसिटी के मुकाबले इजी क्वेश्चन है बहुत, ठीक है ना। अगर दोनों को कंपेयर करें तो लाइट के क्वेश्चन आसान आते हैं एज कंपेयर टू इलेक्ट्रिसिटी, है ना। उसमें ज्यादा फॉर्मूले है, पंद्रह सोलह फॉर्मूले कम से कम उसमें, इसमें फॉर्मूलों की संख्या भी कम है, है ना, और उतने मुश्किल कॉन्सेप्ट्स भी नहीं है। साइन कन्वेंशन को समझना आसान है, है ना। आओ कोशिश करते हैं समझने की, ठीक है। सबसे पहले चर्चा करते हैं हम लोग साइन कन्वेंशन की। ये साइन कन्वेंशन क्या होता है, तो देखो, अगर आपको एक कनकेव मिरर दिया गया है, ठीक है, ये उसका पोल है, ये फोकल, ये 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 फोकस है, है ना, और ये सेंटर ऑफ कर्वेचर है। आप जानते हो कि इस लेंथ को फोकल लेंथ कहते हैं और इस लेंथ को रेडियस ऑफ कर्वेचर कहते हैं, है ना। ये याद है, ये याद है ना, है ना। इस लेंथ को फोकल लेंथ, इस लेंथ को रेडियस ऑफ कर्वेचर कहते हैं। ये कौन सा, ये कौन सा मिरर है, ये कॉनकेव मिरर है, है ना, ये कॉनकेव मिरर है। अब कॉन्वेक्स की अगर मैं चर्चा करूं, कॉन्वेक्स की अगर मैं चर्चा करूं तो कॉन्वेक्स ऐसा होता है, ऐसा, यहां सेंटर ऑफ कर्वेचर, यहां फोकस और यहां पोल, है ना। और यहां पर, यहां पर अगर फोकल लेंथ की बात करी जाए तो ये वाली होगी फोकल लेंथ, है ना, और ये होगा रेडियस ऑफ कर्वेचर इसका सी तक, पी से एफ तक एफ होता है और पी से सी तक रेडियस ऑफ कर्वेचर होता है। ये बातें आप जानते हो। अब हम क्या करते हैं बताएं, हम अब ऑब्जेक्ट रखेंगे और इमेज डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस वगैरह को भी समझेंगे कैसे होता है, ठीक है, उसे कैसे देखा जाता है। अब मान लो भैया मैंने अपना ऑब्जेक्ट सी और एफ के बीच में रखा ये, ठीक है, मैंने अपना ऑब्जेक्ट सी और एफ के बीच में रखा यहां पर, ठीक है, यहां से लेकर के पी तक का जो डिस्टेंस होता है दैट इज यू, इसे बोलते हैं, इसे बोलते हैं ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, है ना, यू इज ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, है ना। और आप जानते हो इसकी इमेज जो है यहां कहीं पीछे बनती है, अभी अभी देखा था हमने, है ना, अगर बिटवीन सी एंड एफ रखा था तो बियॉन्ड सी इसकी इमेज बनी थी, है ना, तो बियॉन्ड सी बनेगी तो यहां से लेकर यहां तक इस लेंथ को कहते हैं V. V stands for image distance, ठीक है जी, वी का मतलब इमेज डिस्टेंस। ओके क्लियर। तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या हो गया? पी से लेकर के ऑब्जेक्ट तक का डिस्टेंस ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, पी से लेकर के इमेज तक का डिस्टेंस इमेज डिस्टेंस, है ना। अब साइन कन्वेंशन अगर आपको सीखनी है तो इसका वैसे नाम है न्यू साइन कन्वेंशन, हाँ कार्टेशियन साइन कन्वेंशन, ये सब नाम है इसके। कार्टेशियन साइन कन्वेंशन क्या कहती है? ये ये कहती है कि भाई जिस तरीके से कार्टेशियन प्लेन होता है, है ना, जिसमें ये ऊपर वाला पॉजिटिव वाई, नीचे वाला नेगेटिव वाई, ये वाला पॉजिटिव एक्स और ये वाला नेगेटिव एक्स होता है, है कि नहीं? यही है ना भाई, ये वाला पॉजिटिव एक्स, ये वाला नेगेटिव एक्स, ये वाला पॉजिटिव वाई और ये वाला नेगेटिव वाई, है ना, positive Y, negative Y, positive X और नेगेटिव एक्स, है ना, यही होता है। पोल से लेफ्ट में, पोल से लेफ्ट में जितने भी डिस्टेंस हैं, समझ लेना, पोल से लेफ्ट में जितने भी डिस्टेंस हैं वो सब के सब नेगेटिव में कैलकुलेट होंगे, और पोल से राइट में जितने भी डिस्टेंस हैं वो सब के सब पॉजिटिव में कैलकुलेट होते हैं। मुझे एक बात बताओ, और कमेंट सेक्शन का यूज करना पड़ेगा, तो मुझे बताना कि पोल से लेफ्ट में फोकल लेंथ है, क्या मैं इस फोकल लेंथ को प्लस में लूं या माइनस में लूं? पोल से ऑब्जेक्ट डिस्टेंस प्लस में लूं या माइनस में लूं? ये लेफ्ट में है या राइट में है? मैंने आपसे बोला कि कार्टेशियन प्लेन का जो ये ओरिजिन होता है जीरो कॉमा जीरो, ये आपके लिए पोल है। ये जीरो कॉमा जीरो क्या है? आपके लिए पोल है, सही बात है ना। तो इससे लेफ्ट में, इससे लेफ्ट में जो भी चीजें होंगी वो सब नेगेटिव में कैलकुलेट होंगी, सही बात है ना भाई, सही बात है ना। हाँ, तो किससे? ओरिजिन से, यानी पोल से, पोल ही आपका ओरिजिन है, उससे लेफ्ट में जो जो चीजें होंगी वो सब नेगेटिव में कैलकुलेट होने वाली है। यानी फोकल लेंथ भी किसमें आएगी? माइनस में। रेडियस ऑफ कर्वेचर भी किसमें आएगी? माइनस में। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस भी किसमें आएगा? माइनस में। इमेज डिस्टेंस भी किसमें आएगी? माइनस में। ध्यान रखना इन बातों का, ठीक है भाई। तो फोकल लेंथ भी माइनस, रेडियस ऑफ कर्वेचर भी माइनस, इमेज डिस्टेंस भी माइनस, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस भी क्या होगा? माइनस होगा, ठीक है। अच्छा, अगर मैं बात करूँ कॉन्वेक्स मिरर की, कॉन्वेक्स मिरर की, तो इसका फोकस राइट साइड पर है, यानी इसकी फोकल लेंथ राइट साइड पर है, इसका centre of curvature right side पर है, यानी इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर भी क्या है? राइट साइड पर है। तो मेरे भाई जैसे यहां पर बताया था आपने ही कमेंट सेक्शन में ही यहां पर बताया कि लेफ्ट साइड वाली चीजों को हमने माइनस में लिया है, तो यहां पर राइट साइड पर जो चीजें हैं जो नापी जा रही हैं वो सब किसमें ली जाएँगी? अरे बताओ, कमेंट सेक्शन में बताओ किसमें ली जाएँगी?
सही बात है, पॉजिटिव में ली जाएंगी, सही बात है, है ना। तो आपने जो ऑब्जेक्ट को लेफ्ट में रखा हुआ है, आपने जो ऑब्जेक्ट को लेफ्ट में रखा हुआ है, सिर्फ ऑब्जेक्ट को, ध्यान से सुनना, सिर्फ ऑब्जेक्ट को जो आपने लेफ्ट में रखा हुआ है, सिर्फ वही नेगेटिव में कैलकुलेट होगा, वही नेगेटिव में लिखा जाएगा, यानी ऑब्जेक्ट डिस्टेंस ही सिर्फ क्या रहेगा, माइनस रहेगा, नेगेटिव में रहेगा, है ना। इसका फोकल लेंथ पॉजिटिव में, रेडियस ऑफ कर्वेचर किसमें रहेगा, पॉजिटिव में रहेगा। अच्छा, क्या मैं इन बातों से, इन बातों से यह कंक्लूड कर सकता हूं क्या? क्या मैं इन बातों से यह निष्कर्ष निकाल सकता हूं क्या कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमेशा नेगेटिव में ही होता है? हां या ना बताओ, यस और नो बताइए, यस और नो बताइए। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमेशा माइनस में ही होता है, क्या ऐसा कहना सही है या नहीं? बढ़िया बढ़िया, यू ऑलवेज नेगेटिव, बिल्कुल ठीक है। जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है बेटा यह हमेशा ही नेगेटिव होगा, ठीक है, ऑलवेज नेगेटिव, ऑलवेज नेगेटिव। चाहे तो आपने कॉन्केव मिरर लिया हो, चाहे तो आपने कॉन्वेक्स मिरर लिया हो, आप ऑब्जेक्ट को हमेशा लेफ्ट ही साइड पर रखोगे, इसीलिए object distance is always negative. लेकिन इमेज डिस्टेंस पर डिपेंड करता है, इमेज डिस्टेंस डिपेंड करता है कि आपने ऑब्जेक्ट कहां रखा है, वो पॉजिटिव भी आ सकता है, नेगेटिव भी आ सकता है। तो इमेज डिस्टेंस का कोई भरोसा नहीं है भाई, इसका कोई भरोसा नहीं है। मैं भरोसे के साथ इमेज डिस्टेंस का साइन नहीं दे सकता आपको, लेकिन ऑब्जेक्ट डिस्टेंस का साइन मैं आपको दे सकता हूं। इट इज ऑलवेज नेगेटिव, ठीक है ना, object distance is always negative, ठीक है। अच्छा, मैं भरोसे के साथ आपको फोकल लेंथ का भी साइन दे सकता हूं, है ना, लेकिन आपको यह याद होना चाहिए कि फोकस कहां पर होता है। तो आप ही बताओ भाई, आप ही बताइए कि इसकी फोकल लेंथ लेफ्ट साइड पर है, है ना, इसकी फोकल लेंथ राइट साइड पर है, है ना। तो इसका फोकस लेफ्ट पर है ना, इसकी फोकल लेंथ किसमें निकाली जाएगी, माइनस में निकाली जाएगी, और इसकी फोकल लेंथ किसमें निकाली जाएगी, प्लस में निकाली जाएगी। यानी अगर हम फोकल लेंथ की बात करें तो कॉन्वेक्स मिरर के लिए पॉजिटिव होती है, और अगर हम कॉन्केव मिरर की बात करें तो फोकल लेंथ नेगेटिव होती है। यह भी पक्के से कह सकते हैं हम, ठीक है जी, यह भी हम पक्के से कह सकते हैं कि कॉन्केव मिरर की फोकल लेंथ माइनस में आएगी और कॉन्वेक्स मिरर की फोकल लेंथ पॉजिटिव में आएगी, है ना। और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या रहेगा, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस रहेगा हर बार माइनस में, ऑलवेज नेगेटिव, ठीक है। तो ये साइन कन्वेंशन की कुछ छोटी छोटी बातें थी। इसके अलावा साइन कन्वेंशन जो आपने पढ़नी है वो पढ़नी है ऑब्जेक्ट की। ये आपका ऑब्जेक्ट है, तो इसकी हाइट जो होती है इसे बोलते हैं हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, और ये इमेज है इसे बोलते हैं हाइट ऑफ इमेज, एच आई। यहां पर भी देख सकते हो आप, ये क्या है, ये हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट है। और मेरे भाई जब हम इस तरफ जा रहे हैं, एक्स एक्सिस के अबाउट जा रहे हैं, ऊपर नीचे नहीं, ऊपर नीचे नहीं, ऐसे और ऐसे चीजों को नाप रहे हैं, तो हम इसकी हेल्प लेते हैं ना, एक्स एक्सिस की हेल्प लेते हैं ना। और जब हम ऊपर या नीचे कुछ नापेंगे तो हम वाई एक्सिस की हेल्प लेंगे। समझने आई ये वाली बात? तो ध्यान से सुनना। देखो भाई, अभी तक हमने जो भी दूरियाँ नापी हैं, हमने जो भी डिस्टेंसेस को देखा है, वो सब ऐसे या ऐसे देखा है, है ना, इसके अबाउट देखा है। फोकल लेंथ यहां है, रेडियस ऑफ कर्वेचर यहां है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस यहां है, इमेज डिस्टेंस यहां है, सबके सब हमने इस एक्स एक्सिस के अबाउट देखे हैं। अब आप हाइट की चर्चा कर रहे हो तो हाइट कैसे नापोगे? ऊपर की तरफ नापोगे ना ऑब्जेक्ट की हाइट, और इमेज की हाइट कहां नापोगे? नीचे की तरफ नापोगे। तो ऊपर की तरफ नापोगे अगर, है ना, अगर ऊपर की तरफ नापोगे तो पॉजिटिव वाई बोलोगे, और नीचे की तरफ नापोगे तो नेगेटिव में वाई बोलोगे। यानी ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट की जो हाइट है वो पॉजिटिव में रहेगी और इमेज की जो हाइट है वो माइनस में रहेगी। इस बात का ध्यान रखना, ठीक है जी। ये कुछ साइन कन्वेंशन की छोटी छोटी बातें थी, एक बार फटाफट से रिवाइज करवा देता हूं, ध्यान से सुन लीजिएगा। U which is object distance, U यानी ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमेशा माइनस ही होता है, चाहे आप कनकेव के लेफ्ट में रखो चाहे आप कॉन्वेक्स के लेफ्ट में रखो, वो लेफ्ट में है इसलिए वो नेगेटिव है, ठीक है। दूसरी बात, फोकस, फोकस कॉनकेव का लेफ्ट साइड पर होता है, कॉन्वेक्स का राइट साइड पर होता है। लेफ्ट में होगा तो माइनस में फोकल लेंथ नापी जाएगी और रेडियस ऑफ कर्वेचर उसकी डबल है, वो भी माइनस में नापी जाएगी। यहां पर फोकल लेंथ पॉजिटिव साइड पर होती है इसलिए प्लस में नापी जाएगी, राइट साइड पर होती है, और रेडियस ऑफ कर्वेचर भी राइट साइड में। हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हमेशा ऊपर की तरफ ही रखा जाता है। आपने देखा हमने आठ केस पढ़े हैं, हर केस के अंदर हमने ऑब्जेक्ट को ऊपर की तरफ ही रखा है ऐसे, है ना। यानी आप ऑब्जेक्ट की हाइट को, है ना, HO means height of object, यह भी ऑलवेज पॉजिटिव है, ठीक है जी। निश्चिंत होकर आप इसको ऑलवेज पॉजिटिव कह सकते हो, ठीक है। लेकिन जो इमेज की हाइट है वो कुछ भी हो सकती है, है ना भाई। कभी तो इमेज उल्टी बनती है इन्वर्टेड, और कभी इरेक्ट भी बनती है तो ऊपर की तरफ भी बन सकती है। तो इमेज का कुछ नहीं कह सकते पक्के से, है ना भाई। इमेज का, हाइट ऑफ इमेज का पक्के से कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि कभी ऊपर भी बनती है, यहां बनती है, है ना भाई, और कभी यहां नीचे बनती है, तो कोई भरोसा नहीं है। हाइट ऑफ इमेज का भरोसा नहीं है, प्लस में भी हो सकती है, माइनस में भी हो सकती है, वो तो निकल के आएगा देखेंगे, है ना, वो तो निकल के आएगा तब बात करेंगे, ठीक है। तो ये थी साइन कन्वेंशन की बातें। अब हम करते हैं फॉर्मूलों की बातें।
देखो भैया, मिरर के केस में जो फॉर्मूले आपने पढ़ने हैं, फॉर्मूला फॉर रिफ्लेक्शन, ठीक है, रिफ्लेक्शन के जो फॉर्मूले आपने पढ़ने हैं उसमें सबसे पहला फॉर्मूला आपने पढ़ना है मिरर फॉर्मूला। सबसे पहला formula mirror formula. Mirror formula होता है one by F is equal to one by V plus one by U. याद रखना भैया, भूलना नहीं है। One by F is equal to one by V plus one by U. इसमें एफ क्या है? तो एफ पता है आपको फोकल लेंथ होती है, प्लस लेनी है माइनस लेनी है ये आपको देखना पड़ेगा। We image distance होता है, ये निकल के आता है मोस्टली, पूछा जाता है ये, है ना, तो इसके साइन की चिंता आपको करनी नहीं। अगर आपने अपने साइन ठीक लिए हैं तो ये भी ठीक आएगा, सही बात है कि नहीं? अगर आपने पहले से साइन ठीक ले रखे हैं तो इमेज डिस्टेंस की चिंता करने की जरूरत नहीं है, वो आ जाएगा। यू, यू होता है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, और ये हमेशा नेगेटिव होता है, ये आपको पता है ना, इट इज ऑलवेज नेगेटिव। इसको हमेशा आपने नेगेटिव में ही लिखना है, है ना, जब भी आप इसको पुट करोगे माइनस में ही करोगे, है ना। तो ये था पहला मिरर फॉर्मूला। नंबर दो, दूसरा फॉर्मूला है मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला। सर ये मैग्निफिकेशन क्या होता है? तो भाई ये सुन लो, ये रेशियो होता है हाइट ऑफ इमेज और हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट का, यानी इमेज की हाइट ऑब्जेक्ट की हाइट के कितने गुना है, बड़ी भी हो सकती है और कुछ गुना छोटी भी हो सकती है, सही बात है कि नहीं भाई? मैग्निफिकेशन दुगनी भी हो सकती है, मैग्निफिकेशन चार गुना भी हो सकती है, मैग्निफिकेशन तो हजार गुना भी हो सकती है, हाँ जी, और मैग्निफिकेशन आधी भी हो सकती है, मैग्निफिकेशन एक तिहाई भी हो सकती है, मैग्निफिकेशन वन फोर्थ भी हो सकती है, मैग्निफिकेशन वन टेंथ भी हो सकती है, है ना। तो ये मैग्निफिकेशन की वैल्यू कैसे निकलती है? ये निकलती है हाइट ऑफ इमेज ऊपर अपॉन में हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट नीचे, ठीक है। ये यूनिटलेस क्वांटिटी है क्योंकि ये भी सेंटीमीटर में होगा, ये भी सेंटीमीटर में होगा, सेंटीमीटर सेंटीमीटर कट जाएगा, ठीक है। तो ये कैसी है? ये यूनिटलेस है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जैसी है ये, ठीक है, ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जैसी है, यूनिटलेस मैग्निफिकेशन। एक फॉर्मूला और होता है मैग्निफिकेशन का जो डिराइव होके आता है, ये तो इसका डेफिनेशन से फॉर्मूला है, this formula is by the definition of magnification. लेकिन एक फॉर्मूला और भी है, वो है माइनस वी बाय यू, इसको आपको याद करना पड़ेगा। ये भी डिराइव होके आता है, ये भी डिराइव होके आता है, डेरिवेशन से आए फॉर्मूले ये, ठीक है जी, क्लियर बात। इसके अलावा कुछ टूल्स भी हैं जो मैं हमेशा देता हूं और आज भी दूँगा, ठीक है। ये टूल्स जो हैं ये आपको काम आएँगे नेचर पकड़ने में।
कि जो इमेज बन रही है ना उसका नेचर कैसा है, जो इमेज बन रही है उसका नेचर कैसा है, वो पकड़ने में जो रूल लगते हैं ना, वो रूल मैं यहाँ पर लिखने जा रहा हूँ, तो एक बार देख लेना उन रूल्स को, बहुत काम की चीज है, काम की चीज है वो, ठीक है। टूल्स हैं किसके? नेचर निकालने के। और मैं आपको बता दूँ कि नेचर निकालने में जो एम है ना, ये बड़ा सहायक है। कैसे सहायता करता है वो न्यूमेरिकल में देखेंगे, अभी जस्ट न्यूमेरिकल ही आ रहा है इसका, इसकी अगली स्लाइड जो है वो न्यूमेरिकल ही है, ठीक है। तो ये जो एम है ना, इस एम के ऊपर ही ये सारा टूल बेस्ड है। ये सारा टूल केस जो है, ये टूल किट जो है, ये एम पर ही बेस्ड है। अगर एम की वैल्यू वन से बड़ी होती है तो आपकी इमेज एनलार्ज्ड होती है, पक्की बात है ये, ठीक है। अगर एम की वैल्यू वन के बराबर होती है तो सेम साइज होती है आपकी इमेज। अगर एम की वैल्यू वन और जीरो के बीच में होती है, यानी 0.3, 0.8, 0.55, 0. पॉइंट कुछ कुछ है ना, ऐसी कुछ वैल्यू है अगर 0 7 के बीच में, तो इसका मतलब आपकी इमेज डिमिनिश्ड है, छोटी है ऑब्जेक्ट से, ठीक है जी, आपकी इमेज ऑब्जेक्ट से छोटी है, डिमिनिश का मतलब यह होता है, ओके। अच्छा, इसके अलावा एम का साइन भी बहुत उपयोगी है। अगर एम का साइन पॉजिटिव है तो इसका मतलब होता है वर्चुअल इमेज बन रही है, और वर्चुअल के साथ इरेक्ट फ्री मिलता है भाई। और अगर एम की वैल्यू माइनस में है, नेगेटिव में है, तो भाई रियल इमेज बन रही है, रियल प्लस इन्वर्टेड, पक्का ऐसा ही होगा, पक्का ऐसा ही होगा। एम की वैल्यू प्लस है तो वर्चुअल इरेक्ट पक्का आएगा, एम की वैल्यू माइनस है तो रियल इन्वर्टेड पक्का आएगा, और एम की वैल्यू ऐसी ऐसी है तो भाई ये साइजेस मेंशन है उसके, तो सारा नेचर ही तो हो गया ये। अरे और क्या हो गया, यहाँ से आप ऑब्जेक्ट का पोजीशन निकाल सकते हो, इमेज का पोजीशन निकाल सकते हो, और यहाँ से आप इमेज का नेचर निकाल सकते हो। सारी कहानी इमेज को लेकर के ही तो है, है ना। आप कहीं ऑब्जेक्ट रखते हो, कहीं इमेज बनती है, तो उसके लिए यह फॉर्मूला है कि कहाँ बनेगी और कैसी बनेगी, उसके लिए भाई ये बैठे हैं सारे। तो ये टूल आपको ध्यान रखने हैं, और टूल निकालने से पहले आपको एम पता होना चाहिए, है ना। तो हम जब न्यूमेरिकल करेंगे स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ेंगे, ठीक है। अच्छा, एक चर्चा लास्ट और है मेरी इसके ऊपर, नहीं तो ये टूल आप लगा नहीं पाओगे, ये टूल्स को आप यूज नहीं कर पाओगे अगर मैंने वो बात नहीं बताई तो। बात यह है कि भाई अगर आपसे यह कहा गया है कि इमेज का नेचर बताओ या इमेज की साइज बताओ, कुछ भी कहा गया है मान लो, ठीक है ना, तो आपने जब ये टूल यूज करने हैं ना, तो जब आप नंबर को देखोगे ना तो साइन को छुपा देना, और जब साइन को देखोगे तो नंबर को छुपा देना, उसके बेसिस पर जज करना कि क्या क्या है ये। ठीक है, एग्जांपल देता हूं मैं। मान लेते हैं आपका m निकल के आया माइनस थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है, तो अगर मेरी बात आपको समझ में आई कि साइन छुपा के नंबर देखो और नंबर छुपा के साइन देखो, तो मुझे बताओ ये किस नेचर की इमेज है, इस इमेज का साइज और नेचर क्या है। अगर m की वैल्यू माइनस थ्री पॉइंट फाइव है तो इस इमेज का साइज और नेचर क्या है, लिखो जरा कमेंट सेक्शन के अंदर। जब साइन देखोगे तो नंबर छुपा देना, जब नंबर देखोगे तो साइन छुपा देना। अब बताओ मुझे क्या आपका आंसर है। Real inverted enlarge, Tushar Sharma, Utkarsh Raghav, क्या बात है, सबसे तेज आंसर देता है उत्कर्ष राघव, फुल कंसंट्रेटेड वाला बच्चा, शुरू से देख रहा हूं सेशन के स्टार्टिंग से। देखो बेटा, आप सभी लोग सही जवाब दे रहे हो, कुछों ने कुछ और भी लिखा है तो कोई नहीं। देखो जरा, मैंने आपसे कहा था कि जब आप साइन देखो तो नंबर छुपा देना और नंबर देखो तो साइन छुपा देना, है ना। आओ करवाता हूं इस चीज को मैं। पहले मैं साइन छुपा लेता हूं, मैंने उंगली रखी, साइन छुपा लिया। मुझे बताओ ये जो साढ़े तीन वैल्यू है थ्री पॉइंट फाइव, ये यहां लाई कर रही है, यहां लाई कर रही है, यहां लाई कर रही है, तीनों में से कहां लाई कर रही है? नंबर एक, नंबर दो या नंबर तीन, है ना। डिमिनिश कहने वालों बताओ मुझे, m की वैल्यू अगर साढ़े तीन है, m की वैल्यू अगर थ्री पॉइंट फाइव है, m की वैल्यू अगर थ्री पॉइंट फाइव है तो ये कहां लाई कर रही है, वन, टू या थ्री? M की वैल्यू अगर थ्री पॉइंट फाइव है कहां लाई कर रही है, वन, टू या थ्री? बोलो बोलो, वन, टू या थ्री? वन पे लाई कर रही है भाई। साइन छुपा के देखोगे ना, वही तो बोल रहा हूं। एक तो म्यूट करके तुम लेक्चर सुनते हो, <laughs> फिर कहते हो सर जी सैवेज रिप्लाई ना दिया करो, दुखता है। म्यूट करके लेक्चर मत सुनो भाई, अनम्यूट कर लो, है ना। मेरी आवाज भी सुनो, खाली पिक्चर नहीं देखनी है, मेरी आवाज भी सुननी है कि मैं क्या कह रहा हूं, वो भी सुनो और दिमाग में बिठाओ उसको, तभी टूल यूज कर पाओगे, है ना। नहीं तो आप यही सोचते रह जाओगे यार एम की वैल्यू माइनस थ्री पॉइंट फाइव है तो यार ये वन से कम आ रहा है तो डिमिनिश मार्क कर देते हैं। तभी तो तुमने डिमिनिश लिखा यहां पे, तभी तो वो दस परसेंट बच्चे जो थे उन्होंने डिमिनिश लिखा यहां पर। ये थ्री में लाई नहीं कर रहा, ये वन में लाई कर रहा है। साइन छुपाना, साढ़े तीन वैल्यू है, वन से बड़ी है छोटी है, वन से बड़ी है, वन से बड़ी है, तो इसकी वैल्यू, इसका मैग्नीट्यूड कहता है इसका मैग्नीट्यूड कहता है, इसकी वैल्यू कहती है कि ये एनलार्ज्ड है, ये एनलार्ज्ड है। और इसका साइन क्या कहता है वो देख लो, वैल्यू छुपा दो, वैल्यू छुपा दो, एम की वैल्यू माइनस है ना, माइनस का मतलब होता है रियल इन्वर्टेड, ये रियल है और ये इन्वर्टेड है, तो रियल इन्वर्टेड एनलार्ज्ड, ठीक है ना। अब मुझे वो धुरंधर बच्चा चाहिए यहां पे जो ये बता दे कि रियल इन्वर्टेड एनलार्ज कौन से केस में बनता है। अभी केस देखे, आठ, आठ डायग्राम देखे हैं, धुरंधर बच्चा चाहिए वो, वो अटेंटिव बच्चा चाहिए, वो शार्प ब्रेन चाहिए जो ये बता दे रियल इन्वर्टेड एनलार्ज कौन से केस में बनता है। जल्दी, रियल इन्वर्टेड एनलार्ज कौन से केस में बनता है? कॉन्केव तो ठीक है, केस नंबर पूछ रहा था मैं, तुम्हें यह लिखना चाहिए कि ऑब्जेक्ट कहां है, बिटवीन ये के वो के सी के एफ के ये, ये लिखते हैं, ये लिखा जाता है। अशोक राय ने लिखा है बिटवीन सी एन एफ, और भी बहुत सारे बच्चे लिख रहे हैं बिटवीन सी एन एफ, सही है, ठीक है ना। तो यहां तक अपनी सोच को दौड़ाना है तुमने, यहां तक अपने ब्रेन को ट्रेन रखना है तुमने, ठीक है ना। खाली ये नहीं कि रटने को चीजें दी और रट ली, अरे आपस में कनेक्शन तो बिठाओ चीजों का जो पढ़ी है। तुमने रूल पढ़े, उन रूल को यूज करके तुमने इमेजेस बनाई, उनका नेचर समझा, अब तुम न्यूमेरिकल की तरफ बढ़ रहे हो, यानी एक स्टेप और मैच्योर हो रहे हो। तो पुरानी चीजें लिंक तो करो, इतना तो तुमको बैक प्रोसेस करना चाहिए माइंड में, या उसके लिए मैं थोड़ी हूं, आपको खुद करना है ये, ठीक है ना। तो रूल सिखा दिए, टूल सिखा दिए, लगाने कैसे हैं, कितने तरीके से हैं, कितने तरीके से सोचा जा सकता है, इसकी प्रैक्टिस होती है, ठीक है ना। ये काम प्रैक्टिस से होता है। चलो बढ़िया है, बढ़िया, अच्छा है। तो ये टूल्स थे भाई, है ना। और ध्यान रखना, साइन छुपा के नंबर देखो, नंबर छुपा के साइन देखो, तब आप इन टूल को लगा पाओगे और फिर सही नेचर निकाल पाओगे, नहीं तो फंस जाओगे डिमिनिश विमिनिश के चक्कर में। आइए चलते हैं सबसे पहले न्यूमेरिकल पर। आज का पहला numerical, if you stand in front of a plane mirror, concave mirror, convex mirror, how our image will appear. ये बड़ा मशहूर क्वेश्चन है, बोर्ड में आया हुआ है पास्ट में। कहता है कि अगर आप एक प्लेन मिरर के सामने खड़े हो, फिर आप एक कनकेव मिरर के आगे खड़े हो, फिर आप एक कॉन्वेक्स मिरर के आगे खड़े हो, तो आप कैसा दिखोगे, आप कैसा दिखोगे, है ना भाई। तो देखो मोस्टली, मोस्टली ऐसा होता है, मोस्टली ऐसा होता है कि अगर आप एक प्लेन मिरर के सामने खड़े हो तो आप सेम साइज दिखते हो। तो पहले का आंसर है सेम साइज।
ठीक है, अगर आप एक कॉन्केव मिरर के आगे खड़े हो, ठीक है ना, तो अब ये डिपेंड करेगा वैसे आप कौन से डिस्टेंस पर खड़े हो, इसमें कोई शक नहीं है, है ना, डिपेंड करेगा कौन से डिस्टेंस पर खड़े हो, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन हम वो छठे वाले स्पेशल केस को रहने देते हैं, छठे वाले स्पेशल केस की, क्योंकि वो स्पेशल केस है ना एक तरीके का, वो नहीं तो वो मेंशन करता है ना, तो छठे वाला स्पेशल केस की बात नहीं कर रहा, यानी हम ये बोल सकते हैं कि भाई यहां पर वो रियल और, रियल और इन्वर्टेड इमेज बनाएगा, है ना भाई। एक छठा ही तो केस था जो वर्चुअल इरेक्ट बनाता था, बाकी सब केस क्या बनाते थे, रियल इन्वर्टेड बनाते थे। तो यहां पर इमेज कैसी मिलेगी आपको, रियल इन्वर्टेड मिलेगी, पक्के से कह सकते हैं। बड़ी मिलेगी छोटी मिलेगी नहीं पता, बड़ी मिलेगी छोटी मिलेगी नहीं पता फिलहाल, है ना, लेकिन रियल इन्वर्टेड कह सकते हैं। और कॉन्वेक्स में पक्का छोटी मिलेगी, है ना, तो ये वर्चुअल इरेक्ट और डिमिनिश्ड ये तो पक्का है कि अगर आप कॉन्वेक्स मिरर के सामने खड़े हो तो वर्चुअल इमेज आनी है, इरेक्ट इमेज आनी है, डिमिनिश इमेज आनी है, ठीक है। तो ऐसा ही कह रहा है ये। तो आप जब प्लेन के सामने खड़े होगे सेम साइज मिलेगा, वर्चुअल इरेक्ट, रियल इन्वर्टेड मिलेगा आपको कॉन्केव में, और कॉन्वेक्स के अंदर वर्चुअल इरेक्ट और डिमिनिश्ड मिलेगा, ठीक है। ये काम हम पक्के से कह सकते हैं। होप बात समझ में आ गई होगी, अगर अभी तक आप क्लास के अंदर बने हुए हो तो आगे चला जाए। ओके, अगेन ये क्वेश्चन भी बोर्ड का है, वन मार्कर ऐसे क्वेश्चन आते हैं और बहुत इजी क्वेश्चन है। Find the focal length of convex mirror. Convex mirror बेटा पॉजिटिव में होता है फोकस, याद है ना। अगर मैं इसको ऐसे घुमाऊं तो इस साइड पर फोकस आता है इसका, है ना, पॉजिटिव साइड पर इसकी फोकल लेंथ आती है, फोकल लेंथ इज पॉजिटिव, ठीक है। बोल रहा है कि फोकल लेंथ निकालनी है अगर रेडियस ऑफ कर्वेचर 16 सेंटीमीटर है तो। हां बताओ भाई, 8 बिल्कुल सही है, प्लस का 8 बोलना, प्लस का 8 बोलना भाई, है ना, केवल 8 नहीं बोलना। 16/2 यानी 8 सेंटीमीटर आएगी, है ना, सही है, क्लियर है। आगे बढ़ा जाए, इजी इजी सवाल, इजी सवाल। ये एक अच्छा सवाल है, मैं करवाता हूं, आप बस देखो, है ना। और अगर आप कर सको बहुत अच्छी बात है, अगर आप खुद से कर सको बहुत अच्छी बात है। ऐसे क्वेश्चनों को ठीक लेवल का माना जाता है, एक मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन है ये जो ऊपर लिखा हुआ है ना। इसको बच्चा 50-60% ही पकड़ पाता है, 40% नहीं पकड़ता। 40% पेन रख देगा ऐसे इसको देख के कि भाई ये नहीं हो पाएगा, है ना। और जबकि थोड़ा सा, थोड़ा सा क्रिटिकल थिंकिंग आपने इसके अंदर लगाना पड़ेगा, थोड़ा सा बैक ट्रेस करना पड़ेगा, डॉट्स को कनेक्ट करना पड़ेगा, पुराने जो जो आप चीजें सीखे हो वो यहां पर यूज होंगी। कहता है कि कॉन्केव मिरर है वो 3 गुना टाइम्स मैग्नीफाइड रियल इमेज बनाता है, 3 टाइम्स मैग्नीफाइड रियल इमेज बनाता है।
मुझे कौन केस बताएगा इसका? वो धुरंधर बच्चा जो केस बताएगा। आंसर नहीं चाहिए, केस चाहिए। आंसर सब निकाल लो, केस बताओ, केस बताओ, केस कौन सा केस है? बियॉन्ड सी है, गलत बेटा। हर्षित जांगीड़, वेरी गुड। हर्षित जांगीड़ ने सबसे पहले बताया बिटवीन सी एन एफ ए, गुड गुड, सी एन एफ है। देख रियल होगी तो इन्वर्टेड हंड्रेड परसेंट होगी, बोलो हां, बोलो हां, है ना। रियल होगी तो इन्वर्टेड पक्का होगी, तो रियल है, इन्वर्टेड है, एनलार्ज्ड है। केस है बिटवीन सी एन एफ, केस है बिटवीन सी एन एफ। अब सब बच्चे बोल रहे हैं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है। थ्री टाइम्स मैग्नीफाइड रियल इमेज है, रियल के साथ इन्वर्टेड भी आएगा, है ना भाई। भाई मेरी क्लास में आओगे दिमाग तो दौड़ेगा और दिमाग गर्म भी हो जाता है, फिर ब्रेक ब्रेक करते हैं। <laughs> Three times magnified real, real के साथ इन्वर्टेड तो आता ही आता है ना। अब मैं आपसे पूछूं अगर कि इसका एम, इसका एम मैं क्या लिखूं? एम बराबर क्या, एम इक्वल्स टू क्या? देखो तीन गुना मैग्निफिकेशन यहां पर लिखी हुई है, यानी एम थ्री तो है, पर प्लस का थ्री लगाऊं या माइनस का थ्री लगाऊं? बोलो, आपका सारा आंसर बिगड़, बिगड़ जाएगा इस बात से, या बदल जाएगा या संवर जाएगा, कुछ तो, कुछ तो होगा, है ना, या तो बिगड़ेगा या संवर जाएगा। माइनस थ्री के प्लस थ्री, क्या लगाना चाहिए मुझे यहां पे? टूल याद करो, टूल याद करो। रियल इन्वर्टेड के लिए भाई माइनस था, रियल इन्वर्टेड के लिए माइनस था, रियल इन्वर्टेड दिया है, हिंट है, हिंट, ओ हिंट है, दिमाग चलाओ पीछे, दिमाग को दौड़ाओ पीछे की दिशा में, क्योंकि पढ़ के आ चुके हो पहले से, तो आपको पीछे दौड़ाना पड़ेगा। घोड़े आगे भी दौड़ते हैं, घोड़े पीछे भी दौड़ते हैं, पीछे दौड़ाओ घोड़े को, ठीक है। तो माइनस का थ्री आएगा ये, ठीक है, M, M will be minus three, ठीक है। एक गिवन लिख लिया हमने। ऑब्जेक्ट प्लेस है टेन सेंटीमीटर, यानी यू को आपने माइनस दस सेंटीमीटर लेना पड़ेगा। यू इज ऑलवेज नेगेटिव, अब तो बच्चा बच्चा जानता है, अब तो इस बात को बच्चा बच्चा जानता है यार कि यू को तो हमेशा माइनस ही लेना है, इसमें गलती तो नहीं होनी चाहिए भाई, गलती मानी ही नहीं जाएगी, मतलब अपराध होगा वो, <laughs> ठीक है। यू माइनस टेन होना चाहिए, एम माइनस थ्री है, वो निकल गया, ठीक है। गलती हो सकती थी यहां पर, यहां नहीं होनी चाहिए कोई गलती। इमेज कहां लोकेटेड है, यानी वी बताना है आपने। फॉर्मूला कौन सा लगेगा, फॉर्मूला कौन सा लगेगा? एम बराबर माइनस वी बाई यू, है ना। इन तीनों को मिला के तो यही फॉर्मूला बनता है, इन तीनों को मिला के यही फॉर्मूला बनता है। एम है minus three is equal to minus V और माइनस का टेन, ऐसे ही लेंगे ना, माइनस से माइनस कट गया, दस जाएगा ती, तीन के साथ, तो वी आ गया माइनस थर्टी सेंटीमीटर। आप सभी बच्चे शुरू से सही आंसर दे रहे थे, बहुत सारे बच्चे मतलब शुरू से ही आंसर दे रहे थे, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप दिमाग दसों दिशा में दौड़ा तो पाओ।
बस इसीलिए इतना टाइम लगाया मैंने इसके ऊपर, नहीं तो आपका आंसर तो पहले ही ठीक आ रहा था बहुतों का, ठीक है ना। लेकिन जिनका जिनका भी गलत था या जो भी और दिशाओं में और डायमेंशंस में नहीं सोच पा रहे थे, उनके लिए मैंने थोड़ा सा टाइम इसके अंदर आपका लिया। आगे बढ़ते हैं। ओके, तो भाई जो जो इस क्वेश्चन के अंदर गिवन है एक एक करके लिखते जाते हैं हम, ठीक है, एक एक करके लिखते जाते हैं। एक ऑब्जेक्ट है साढ़े तीन सेंटीमीटर का, मैं चाहता हूं आप सब अपनी कॉपियां उठाएं और दर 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 शुरू कर दो करना, है ना, और कमेंट बाद में कर लेना, कोई बात नहीं, कमेंट बाद में कर लेना, लेकिन पहले अपनी कॉपी में जरूर उतारो, ठीक है, अपनी कॉपी में जरूर उसको सॉल्व करो, ठीक है। एक ऑब्जेक्ट है 3.5 centimetre in length, away from converging mirror at a distance of 20 centimeter of focal length 18 centimeter. At what distance from the mirror should the screen be placed in order to obtain sharp image? Also find, सब कुछ पूछ लिया भैया, जमीन जायदाद किडनी सब कुछ मांग लिया इस क्वेश्चन में। <laughs> सब कुछ मांग रहा है क्वेश्चन आपसे, है ना, सब कुछ दे के और सब कुछ मांग लिया। क्या क्या? ऑब्जेक्ट की हाइट साढ़े तीन सेंटीमीटर, आप जानते हो इसको प्लस में लेना ही पड़ता है, है ना। मैं मानता हूं इसके लिए कोई डिबेट नहीं है, इसके लिए तो कोई लड़ाई नहीं है, है ना, ये तो प्लस में ही रहेगा, ठीक है, ये तो प्लस में ही है, ठीक है। कन्वर्जिंग मिरर से 27 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा है ऑब्जेक्ट को, ठीक है ना, 27 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा है, यानी यू जो लेंगे वो 27 सेंटीमीटर लेंगे, है ना, प्लस लेंगे या माइनस लेंगे? I hope कोई डिबेट नहीं है, माइनस ही लेंगे। और फोकल लेंथ 18 सेंटीमीटर आपको गिवन है, ये लिखी फोकल लेंथ 18 सेंटीमीटर, 3.5 सेंटीमीटर लेंथ में ऑब्जेक्ट है, यानी वो ऑब्जेक्ट की हाइट है, ऐसे खड़ा हो जाएगा भैया, लेंथ है ना, ऐसे खड़ा हो गया तो इसकी हाइट हो गई है, ऐसे लेटा तो लेंथ हो गई, बात एक ही है, है ना। अच्छा, ये 27 सेंटीमीटर क्या है? ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, है ना। अच्छा, आप मुझे बताइए इसकी फोकल लेंथ को प्लस लेना चाहिए या माइनस लेना चाहिए? ये मिरर कौन सा है? ये मिरर कौन सा है? ये मिरर कौन सा है? ये एक कन्वर्जिंग मिरर है, और कन्वर्जिंग मिरर तो कॉन्केव मिरर होता है। हां सर, कॉन्केव मिरर होता है, और कॉन्केव मिरर का फोकस लेफ्ट साइड पर होता है, इसलिए फोकल लेंथ को माइनस लेना पड़ेगा। हां यार, सही बात है यार, माइनस लेना पड़ेगा, है ना। और फिर आपसे पूछ क्या क्या लिया, बोला ना मैंने सब कुछ ही मांग लिया, जमीन जायदाद किडनी आईफोन सब मांग लिया, ठीक है, जो जो तुम्हारे पास है सब निकाल के रख दो। क्या क्या निकालना है? कह रहा कितने डिस्टेंस पर स्क्रीन रखनी चाहिए। स्क्रीन रखने का मतलब होता है कि नेचर की कोई चिंता ही नहीं है भाई, रियल इन्वर्टेड ही होगा। अरे बोलो, अरे बोलो, वैसे ऐसे लिख मत देना, मैं खाली एक दिशा में घोड़ा दौड़ाने की बात कर रहा था, एक दिशा में दिमाग दौड़ाने की बात कर रहा था। अगर स्क्रीन रखी गई है तो पक्का <laughs> रियल रियल इन्वर्टेड ही बनेगी ना भाई, तो एक सोच वहां जा सकती है आपकी चाहे तो, है ना। बढ़िया बढ़िया, बहुत बढ़िया, जा रही है नहीं जा रही सोच तुम्हारी कहीं? <laughs> यहां देखो वी कितना है, वो निकालना है, है ना। और उसके बाद साइज और नेचर निकालना, यानी एम चाहिए और एच आई चाहिए, सब कुछ चाहिए भाई इसको। बोला था ना मैंने, जमीन ज्यादा सब कुछ मांग ली। हम्म, आया देख, आया देखो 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 देखो, वी निकालना है, यूएफ दिया हुआ है, one by F is equal to one by V plus one by U. Mirror formula लगाएंगे और इमेज डिस्टेंस पाएंगे। तो फिर लगाएंगे या नहीं लगाएंगे? लगाएंगे, अभी लगाएंगे। माइनस अठारह रख के वी निकालेंगे और ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, माइनस सत्ताईस आ गया यहां। ये भाई साहब उठ के यहां आएंगे तो प्लस सत्ताईस हो जाएगा। अरे भाई कैलकुलेशन देख लेना अपनी अपनी, है ना, मेरी मत देखना, अपनी देखो, अपनी संभालो कैलकुलेशन। हाँ जी, एलसीएम क्या होगा इसका, है एलसीएम क्या होगा? चौवन ले लें, फिफ्टी फोर, अठारह तीन चौवन और सत्ताईस सात दूनी, दूनी है ना, दूनी सही है, ठीक है ना भाई, दूनी पे आएगा, सही बात है, है ना। और वन बाय वी, दो में से तीन गया, माइनस वन बटा चौवन is equal to one by V. तो भाई साहब, ओ भाई साहब, वी क्या आया? माइनस चौवन सेंटीमीटर। बच्चा निकाले बैठा है, कमेंट करे जा रहा है, कमेंट भरे जा रहा है, बहुत बढ़िया, बहुत मजा आ रहा है, सही है, तालियां हो जाएं चौवन वालों के लिए, तालियां हो जाएं माइनस चौवन वालों के लिए, प्लस चौवन वालों के लिए नहीं, माइनस चौवन वालों के लिए तालियां हो जाएं। तो वी आ गया आपका माइनस चौवन, है ना, बहुत बढ़िया। एम निकाला जाए, एम निकाला जाए, एम होता है, एम क्या होता है? एम होता है वी बाई यू, अजी नहीं, माइनस वी बाई यू, तो माइनस तो पहले से ही है, और वी क्या है? वी माइनस चौवन है, और यू क्या है? यू माइनस सत्ताईस है, माइनस सत्ताईस है, माइनस से माइनस कट गया, सत्ताईस दूनी चौवन, एम आ गया माइनस टू। ओ भाई, हाँ भाई, my dear pigeons and पिजनियास, can you tell me the nature using this minus two वाला हिसाब किताब? यूज करेंगे टूल। हाँ भाई साहब, कोई टूल शूल लगा लो जानी, कोई टूल शूल लगा रहे लगा रहे, लगाओ लगाओ टूल लगाओ। कुशवाहा जी पूछ रहे हैं मैराथन कब होगा? पेपर से पहले ही होता है बेटा वो, अभी आईसीएसई वाले आ रहे हैं, ठीक है, अभी आईसीएसई वालों के लिए मैराथन आएगी, उसके बाद CBSE वालों के लिए आएगी, ठीक है ना। यस यस, लगाओ लगाओ लगाओ।
बहुत बढ़िया। देखो, ये साइन छुपा साइन छुपा के नंबर देखा, साइन छुपा के नंबर देखा तो ये नंबर कहता, ये ये नंबर कहता है, ये नंबर कहता है कि m1 से बड़ा है, और m1 से बड़ा है तो एनलार्ज्ड तो होगा ही, है ना। और माइनस का साइन कहता है कि रियल और इन्वर्टेड तो होगा ही, वो तो मैंने स्क्रीन देख के ही बोल दिया था, ठीक है ना। बोला ना घोड़ा दौड़ाना पड़ेगा, सब दिशाओं में दौड़ाओ घोड़ा, अच्छी बात है, ठीक है। M1 से बड़ा एनलार्ज्ड होगा, सही बात है ना, टूल लग गया। अच्छा, अभी हाइट ऑफ इमेज भी निकालने की बारी बाकी है, अभी इधर निकाल लेते हैं, जगह नहीं है भाई वहां। तो तीसरा फॉर्मूला लगाते हैं एच आई बटा एच ओ, सब कुछ ही पूछ लिया भाई, सारे ही फॉर्मूला लगा लिए तूने तो। एम कितना है भाई, एम है माइनस टू, रख दो। हाइट ऑफ इमेज नहीं पता, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट साढ़े तीन, और ये साढ़े तीन जाएगा, दो से गुणा होगा तो हाइट ऑफ इमेज आ जाएगी सात सेंटीमीटर, वो भी माइनस में। भाई साहब, ओ भाई साहब, माइनस सेवन का क्या मतलब है? माइनस सेवन सेंटीमीटर का क्या मतलब है? कमेंट सेक्शन के अंदर उत्तर चाहिए। माइनस सेवन सेंटीमीटर का क्या मतलब है? ए सेवन सेंटीमीटर लिखने वालों, माइनस सेवन सेंटीमीटर का क्या मतलब है? घोड़ा, घोड़ा दौड़ाओ, <laughs> आज तुम्हारे सारे घोड़े दौड़ेंगे। बोलो माइनस सेवन का क्या मतलब है? इन्वर्टेड है, yes, image is inverted, image नीचे है, ऑब्जेक्ट ऐसे है, इमेज ऐसे है। केस कौन सा है? केस कौन सा है? फटाफट बता, फटाफट बता। ये सब वैल्यूज को एनालाइज करके बता केस कौन सा। केस तू पढ़ चुका है और एक बार नहीं पढ़ा, अप्रैल से पढ़ रहा है, स्कूल में तो पढ़ ही रहा होगा, <laughs> कहीं तो पढ़ ही रहा है। बता केस, बता केस का नाम बोल, केस का नाम बोल, केस का नाम बोल। बिलो प्रिंसिपल एक्सिस लिखा है भोसले साहब ने। भोसले साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हो आप, फर्स्ट नेम नहीं पढ़ पाया मैं, साहिबा भी हो सकती है लेकिन भोसले था सरनेम। हाँ जी, हाँ जी, लव यू टू बेटा, ये बाद में लिखियो लेकिन लव यू शव यू बाद में करेंगे सेशन के एंड में। केस बताओ, केस बताओ। बिटवीन सी एन एफ, बढ़िया बढ़िया, real inverted and large C N F है, ठीक है ना, बिटवीन सी एन एफ है, बढ़िया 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 बढ़िया, ठीक है ना। तो भाई सब चीजों को आपस में लिंक करते हुए चलिए, ठीक है। अभी कोई बच्चा पूछ रहा था यहां पर, वो भी स्पैम मार के, कि focal length of plane mirror क्या होती है। मैंने जवाब नहीं दिया क्योंकि जवाब आप खुद देंगे। Write the magnification and focal length of a plane mirror. एक प्लेन मिरर की मैग्निफिकेशन क्या होती है और फोकल लेंथ क्या होती है, उत्तर दीजिए। उत्तर देगा उत्तर प्रदेश या फिर बिहार या फिर मध्य प्रदेश या फिर महाराष्ट्र या फिर गुजरात या फिर दिल्ली या फिर Punjab. Very good, very good, very good, सही है, सही है, सही है। हमारा सा-, पूरा देश देगा भाई, मैं उत्तर था तो उत्तर प्रदेश बोल दिया मैंने ऐसी, वैसे सब लोग देंगे जवाब। वेरी गुड, एम होगा बेटा प्लस वन, ठीक है, प्लस वन, माइनस वन नहीं होगा, प्लस वन होगा। कभी इन्वर्टेड इमेज बनाता देखा है क्या प्लेन मिरर, कि तुम जाके सामने मिरर के खड़े हो गए और तुम्हारा मुंह नीचे है और टांगे ऊपर है, ऐसा कभी दिखा है क्या तुमको? प्लस वन, ठीक है, मैग्निफिकेशन होगी प्लस वन, क्योंकि मैग्निफिकेशन क्या होती है बेटा, समझो समझो समझो, बात को समझो, भावनाओं में नहीं बहते। Height of image upon height of object, यही होती है ना। तो यार तुमको ये तो पता ही है ना कि सेम साइज की इमेज बनाता है ये भाई, ये जो पीछे खड़ा है, है ना, जो पीछे खड़ा है ये सेम साइज की इमेज बनाता है, यानी जितने हाइट का ऑब्जेक्ट है उतने हाइट की इमेज है, कट जाएगा ऊपर नीचे वन वन, तो एम आ गया वन, वो भी प्लस का ही आएगा, वो माइनस का नहीं आ सकता, क्योंकि आपका ऑब्जेक्ट ऐसे सीधा रखा है तो इमेज भी ऐसे सीधी ही रखी जाती है, दोनों ऊपर की तरफ ही है, पॉजिटिव वाई दिशा में, तो एम पॉजिटिव वन आएगा, ठीक है ना। फोकल लेंथ आएगी इंफिनिटी, फोकल लेंथ आएगी इंफिनिटी, इंफिनिटी है ना, इंफिनिटी, ठीक है। इंफिनिटी क्यों, इंफिनिटी क्यों? देखो फोकल लेंथ क्या होती है पता है? फोकल लेंथ मैन्युफैक्चरर डिसाइड करता है, सच्ची बताऊं तो, है ना। जो भी मैन्युफैक्चरर मैन्युफैक्चर कर रहा है किसको, मिरर को, प्लेन की बात नहीं कर रहा मैं, स्फेरिकल की भी कर रहा हूं, है ना। अब देखो जैसे मान लो ये एक मिरर है, ठीक है, ये इसका गोला जो है यहीं पूरा हो गया, है ना, तो इसकी फोकल लेंथ यहीं पे खत्म हो गई, है ना, ये छोटी सी फोकल लेंथ है इसकी, छोटी सी फोकल लेंथ है, है ना। अच्छा अगर मैंने इसको थोड़ा सा बड़ा ले लिया तो, इसको थोड़ा सा फैला लिया तो, तो भाई ये ऐसे गोला कंप्लीट होगा इसका, है ना, तो सेंटर यहां आएगा, तो फोकस यहां आएगा, तो फोकल लेंथ इसकी और बढ़ गई, फोकल लेंथ इसकी और बढ़ गई, है ना। और थोड़ा सा और सीधा कर्व कर दूं तो, समझ पा रहे हो मैं क्या कर रहा हूं, अपर्चर बढ़ा रहा हूं इसका। एक तरीके से सोचो तो ये है, फिर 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 ये, इसको सीधा करता जा रहा हूं मैं, इस मिरर को सीधा करता जा रहा हूं। तो अब क्या होगा देखना जरा, इसका गोला ऐसे पूरा होगा, ये गोला ऐसे घूमेगा, सेंटर यहां कहीं होगा, फोकस यहां कहीं होगा, ये और बड़ा फोकस है, और बड़ा फोकस है। अच्छा ऐसे करते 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 अगर मैंने सीधा हाथ खोल दिया तो ये कहां मिलेगा, ये कहां मिलेगा? अरे बताओ, ये भी इंफिनिटी जा रहा है, ये भी इंफिनिटी, दोनों इंफिनिटी निकल रहे हैं, तो फोकस भी कहां होगा, इंफिनिटी। समझ पाए? अरे भाई इतना छोटा सा अगर, इतना ज्यादा कर्व्ड अगर मिरर होगा तो पास ही में फोकस होगा, है ना। थोड़ा सा फैला दिया तो फोकस थोड़ा सा दूर हो गया, और बड़ा कर दिया फोकस और दूर हो गया, और फैला दिया फोकस और दूर हो गया, और फैला दिया फोकस और दूर हो गया, सीधा कर दिया फोकस इंफिनिटी भाग जाएगा। समझे बात को, समझे? एक सीधी लाइन है, सीधी लाइन है तो कहां मिलेगी, इंफिनिटी जाके मिलेगी, है ना। तो उसका गोला, उसका सेंटर, उसका फोकल लेंथ कहां मिलेगा, सब इंफिनिटी मिलेगा। ये कहानी है, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा होपफुली आपको, ठीक है ना, होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ा जाए, Name the mirror in the headlight of a car and solar furnace. हाँ जी भाई, कार की हेडलाइट में भी तो टॉर्च ही है, टॉर्च जैसा ही सिस्टम है, है ना भाई। कार की हेडलाइट में भी तो टॉर्च जैसा ही सिस्टम है, तो क्या दिक्कत है भाई, है ना। ऐसा ही होता है। कॉन्केव मिरर, यहां बल्ब लगा होता है, बस उससे बीम निकल के सीधी सीधी जाती है, ऐसे ऐसे ऐसे, है ना। तो कार की हेडलाइट में भी क्या लगा होता है, कॉन्केव मिरर ही लगा होता है, कॉन्केव मिरर ही लगा होता है। और सोलर के अंदर मैंने आपको बताया वहां भी कॉन्केव ही लगा होता है। क्यों? क्योंकि उसको सन से लाइट चाहिए ना, और उस लाइट को उसने इकट्ठा करना है। सन से लाइट चाहिए, पैरेलल लाइट चाहिए, और पैरेलल लाइट उसने इकट्ठी करनी है। यहां इकट्ठी करेगा, यहां करेगा, यहां करेगा, यहां करेगा, यहां करेगा, एक पॉइंट पे इकट्ठी करेगा सारी, है ना। तो इकट्ठी करने के लिए कन्वर्जिंग नेचर चाहिए, तो इसलिए कॉन्केव ही यहां पर रोल प्ले करता है। ठीक है जी। हमने दो तरह की रिफ्लेक्शन की बात करी थी स्टार्टिंग में। एक थी स्पेक्यूलर रिफ्लेक्शन, जो कि प्रॉपर रिफ्लेक्शन होती है। कब होगी? जब सरफेस स्मूथ होगा, जब सरफेस पॉलिश्ड होगा, है ना। और जब सरफेस उबड़ खाबड़ होगा तो क्या होगा, है ना, सरफेस ऐसे खुरदुरा सा होगा तो, भुरा हुआ सा सरफेस होगा तो क्या होगा, तो इस तरीके की रिफ्लेक्शन होती है। मतलब किसी भी दिशा में लाइट जा सकती है, क्योंकि सरफेस ही ऐसा है ना, टेढ़ा मेढ़ा टेढ़ा मेढ़ा सरफेस है, तो जैसी पड़ेगी वो उस हिसाब से जाएगी। तो एक बीम प्रॉपर बन नहीं पाती, एक प्रॉपर बीम बन नहीं पाती, किसमें, डिस्टॉर्ट हो जाती है इसमें, ठीक है ना। अब जैसे चलता हुआ पानी है तो इसके अंदर जो इमेज है वो धुंधली दिख रही है आपको, है ना, लेकिन ये रुका हुआ पानी है, तो ये क्या दिखा रहा है, ये एक स्पेक्यूलर रिफ्लेक्शन दिखा रहा है कि जैसा ऊपर पहाड़ है उतना ही सेम साइज, ये वो सब कुछ, और इमेज भी ब्लर नहीं है, इमेज भी डिस्टॉर्टेड नहीं है, है ना। और यहां पर इमेज आपको दिख रही है डिस्टॉर्टेड है। समझ में आई बात? तो ये कहानी है। तो जब प्लेन मिरर होता है ना, दर्पण जिसमें आप अपना मुंह देखते हो, वहां पर डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन नहीं होती, वहां पर स्पेक्यूलर रिफ्लेक्शन होती है, इसलिए आपको आपका फेस साफ साफ दिखता है, ठीक है ना। इसके अलावा आप कहीं और देखना चाहोगे, जैसे मान लो आप बर्तनों में देख रहे हो, बर्तन भी घिस चुके हैं, रफ हो चुके हैं सरफेस वो भी, है ना, तो वो डिफ्यूज करता है, ठीक है ना। अच्छा, शीशा भी पुराना हो गया मान लो, गंद वंद लगा हुआ शीशे पे, गंदे हाथ वाथ लगे हुए हैं, तो वो भी कैसे दिखाएगा, वो भी डिफ्यूज ही दिखाएगा, प्रॉपर रिफ्लेक्शन नहीं दिखाएगा। प्रॉपर रिफ्लेक्शन के लिए साफ सुथरा स्मूथ शीशा चाहिए, है ना, जैसे यहां पर रुके, रुका हुआ पानी ये काम कर रहा है, ठीक है जी। तो ये बीम बन जाती है, या बीम प्रॉपर बन नहीं पाती, लाइट आती तो बीम के फॉर्म में है लेकिन फट जाती है, डिस्टॉर्ट हो जाती है, ठीक है, ये कहानी है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, हम लोग चलते हैं इस चैप्टर के लेटर पार्ट पर, which is refraction of light, ठीक है। रिफ्रैक्शन शब्द का जो अर्थ है वो है बेंडिंग से, पाथ के डेविएशन से। होता क्या है कि जब लाइट, लाइट की रे एक ट्रांसपेरेंट मीडियम से दूसरे ट्रांसपेरेंट मीडियम में घुसती है तो बहुत सारी चीजें उसके साथ चेंज होती हैं, ठीक है। वैसे तो देखो लाइट की जो स्पीड होती है वैक्यूम के अंदर वो होती है इतनी, ये कहां है, ये वैक्यूम में है और एयर में भी लगभग इतनी है, ठीक है ना। वैक्यूम में है या एयर में भी इतनी है, थ्री इंटू टेन की पावर एट। फोटॉन जो भाग रहा है ना या वेव जो चल रही है ना वो इतनी स्पीड से चल रही है, थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकंड से, ठीक है। लेकिन अगर यही रे किसी मीडियम में घुस जाए, कौन से मीडियम में, किसी डेंसर मीडियम में घुस जाए। सर ये डेंसर मीडियम क्या होता है? तो बेटा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के आधार पर ना, अभी आगे जाके पढ़ेंगे, देख भी लेंगे, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के आधार पर ना बहुत सारे मीडियम हैं जो कि अलग-अलग डेंसिटी शो करते हैं। तो जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होता है ना वो रेरर कहलाता है, और जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा होता है ना वो डेंसर कहलाता है, ठीक है। तो ये कैसे पता चलता है कौन रेरर है कौन डेंसर है? उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को देख के। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है आगे जाके चर्चा लंबी करेंगे, चिंता वाली बात नहीं है। अभी सिर्फ इंट्रोड्यूस कर रहा हूं टर्म्स के साथ, ताकि आप जब टर्म आए तो बहुत ज्यादा हैवी ना लगे आपको कुछ भी। सरल भाषा के अंदर सरल शब्दों में समझाने का प्रयास कर रहा हूं कि वैक्यूम में या एयर में इतनी स्पीड होती है लाइट की, ठीक है। लेकिन जैसे ही ये किसी डेंसर मीडियम में घुसेगी, सर डेंसर मतलब अभी बताया जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इनसे ज्यादा है, है ना। सर इनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना होता है बता देता हूं, इनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन होता है, इनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन होता है। वैक्यूम का भी वन है, एयर का भी वन है, है ना। और यह चर्चा ह्यूमन आई में भी कंटिन्यू होती है, याद है एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन, याद है सर ने कराया भी है, आलोक सर ने, है ना। तो एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन अगर आपने पढ़ी हो, ढंग से सुनी हो, तो एटमॉस्फेयर की रिफ्रैक्शन कैसे होती है? जब वैक्यूम से लाइट आ रही होती है तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन होता है, लेकिन जैसे ही एयर की डिफरेंट लेयर्स में घुसती है ना, थोड़ा थोड़ा इंक्रीमेंट आता है, ज्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा इंक्रीमेंट आता है, ठीक है। अदरवाइज इसको ओवरऑल वन ही लिया जाता है, एयर को भी और वैक्यूम को भी। कैलकुलेशन में दिक्कत नहीं आती, कैलकुलेशन के लिए इसको वन ही लेते हैं, ठीक है। अब लाइट अगर किसी रेरर मीडियम से किसी डेंसर मीडियम में घुस गई है ना, तो उसके साथ बहुत सारे बदलाव आते हैं। बदलाव नंबर एक, उसकी स्पीड कम हो जाती है, चेंज हो जाती है। उसकी वेवलेंथ, वेवलेंथ कम हो जाती है, चेंज हो जाती है। उसका पाथ चेंज हो जाता है, पास आ जाती है नॉर्मल के। अभी सब डायग्राम से दिखाऊँगा, ठीक है ना। इस प्रोसेस को रिफ्रैक्शन कहते हैं। स्पीड का घट जाना, वेवलेंथ का घट जाना और उसकी वजह से पाथ में डेविएशन आ जाना, पाथ में बेंडिंग आ जाना, इसी का नाम रिफ्रैक्शन है। रिफ्रैक्शन के चलते मैं और मुझ जैसे लाखों लोग, करोड़ों लोग चश्मा लगा करके देख पाते हैं। आप इस टाइम पर मुझे देख पा रहे हैं लेंसेज की हेल्प से, सामने कैमरा का लेंस है, है ना, जो कि मुझे रिकॉर्ड कर रहा है, अच्छे से फोकस कर रहा है पूरी स्क्रीन के ऊपर, लाइट लेके अपने अंदर खींच करके और प्रोसेस करके आपको दिखा रहा है इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स की फॉर्म में, और फिर वहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है आपकी स्क्रीन पर। तो उसमें रिफ्रैक्शन का रोल है बेटा, ठीक है ना। हमारी आँख से जो हम देख पाते हैं ना, जो हमारी आँख के अंदर का लेंस है ना, वो भी इसी सिद्धांत पर काम करता है, रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट पर, ठीक है। और बड़ी छोटी छोटी सी बातें हैं, वो तो बचपन से देखते आए हो आप कि एक ग्लास लिया कांच का, है ना, उसमें पानी भरा, उसमें पेंसिल डाल दिया आपने, तो पेंसिल आपको टूटी हुई सी अपीयर होती है, वो पूरी एक, एक बॉडी अपीयर ही नहीं होती है ना, ऐसा लगता है कि टूट के साइड हो गई है वो। रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट की वजह से ऐसा होता है, है ना। आपने देखा होगा वो जो नींबू, नींबू पानी पिलाने वाले होते हैं, वो दो रुपए का जो ग्लास लेकर खड़े होते हैं, दो, टू रुपीज पर ग्लास, ठंडा ठंडा पानी, ठंडा ठंडा मशीन का पानी, टू रुपीज पर ग्लास, है ना, और वो दस रुपए का नींबू पानी बना के देते हैं। तो उनका जो नींबू होता है ना, वो पानी के ग्लास में जब रखा होता है वो इतना बड़ा दिखता है, इतना बड़ा नींबू, और नींबू इतना सा होता है, बाहर निकालो तो, लेकिन पानी पड़ा होगा तो इतना बड़ा होगा। आपके घर में नींबू है, घर में नींबू होगा ना, वो नींबू को लेना, कांच के ग्लास में डालना और पानी भर देना, इतना मोटा नींबू दिखेगा। होता कि नहीं होता? होता कि नहीं होता, है ना। तो लाइट की बेंडिंग होती है जब वो किसी एक मीडियम से, किसी एक ट्रांसपेरेंट मीडियम से किसी दूसरे ट्रांसपेरेंट मीडियम में जाती है तो, ठीक है। सर ट्रांसपेरेंट मीडियम तो बहुत सारे हैं। हाँ बेटा बहुत सारे हैं। कौन कौन से हैं बेटा? वाटर है, एयर है, वैक्यूम है, वैक्यूम वैक्यूम है ना, वैक्यूम है, एयर है, वाटर है, केरोसिन है, डायमंड है, बेंजीन है, केमिकल कंपाउंड है ना, और ऐसी बहुत सारी चीजें हैं, है ना, जो कि ट्रांसपेरेंट हैं। तो ऐसे ट्रांसपेरेंट मीडियम बहुत सारे हैं जिसमें लाइट एक से दूसरे माध्यम में जाती है और बेंड कर जाती है। आइए डिटेल्स पढ़ते हैं, टेक्निकल बातें करते हैं कि रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट क्या है। Whenever light moves in one same medium it follows straight path. कह रहा जब तक लाइन एक, जब तक लाइट एक मीडियम में रहेगी सीधी लाइन में चलेगी भाई, जब तक लाइट एक मीडियम में रहेगी सीधी लाइन में चलेगी, लेकिन जैसे ही मीडियम बदला लाइन बदल जाएगी, जैसे ही मीडियम चेंज हुआ पाथ बदल जाएगा। But when it travels from one medium to another path doesn't remain in a straight line, ठीक है ना।
ठीक है ना, doesn't remain in a straight line. तो देखो जरा, ये लाइट आ रही थी, ये लाइट आ रही है, बाहर एयर होगी, है ना, यहां कांच होगा, ग्लास होगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये इस पाथ पर आगे नहीं बढ़ी, ये इस पाथ पर आगे बढ़ सकती थी ना, नहीं बढ़ी, अंदर मुड़ गई, अंदर मुड़ गई, है ना। और फिर यहां से बाहर निकली तो यहां बढ़ सकती थी आगे, यहां भी नहीं बढ़ी, फिर सीधी हो गई। देख रहे हो, वो देख रहे हो, वो देख रहे हो, है कि नहीं, है ना। पहले एक बार मुड़ी, फिर दो बार मुड़ी। जब जब मीडियम चेंज होगा तब तब मुड़ेगी। कांच से फिर एयर में जाएगी, फिर मुड़ेगी, यहां मुड़ गई, देखो यहां जा सकती थी ना भाई, चल ठीक है तू एक बार मुड़ गई, कोई नहीं, यहां से निकल जा, नहीं यहां से नहीं निकलूंगी, वापस आ गई, वापस उसी के पैरेलल आ गई, है कि नहीं? अरे है कि नहीं, समझ में आ गया ना? हम्म, ठीक है। रूल वूल की चर्चा कर लेते हैं थोड़ी बहुत, है ना। तो भाई मीडियम क्या होता है, रेयरर मीडियम क्या होता है, डेंसर मीडियम क्या होता है, वो सारी चर्चा यहां पर फटाफट से एक मिनट के अंदर कर लेते हैं। Medium refers to any substance और material from which the light can pass, जिसमें से लाइट पास हो सकती है उसी का नाम मीडियम है, ट्रांसपेरेंट मीडियम है। रेयरर मीडियम क्या होता है, which has less density and speed of light is more in it. ये ध्यान रखना, ये ध्यान रखना, जिसमें डेंसिटी कम है ना, जिसमें डेंसिटी कम है ना, उसमें लाइट तेज चलती है। और जो डेंसर मीडियम है ना, यानी जिसमें डेंसिटी ज्यादा है ना, तो वहां स्पीड कम होती है और वेवलेंथ भी कम होती है, यहां वेवलेंथ भी बढ़ती है, ठीक है। एक चीज है जो चेंज नहीं करती, उसका नाम है फ्रीक्वेंसी। शायद आप लोगों ने नाइन्थ क्लास के अंदर साउंड ना पढ़ा हो, लेकिन पढ़ा होता तो बहुत अच्छा होता। एक फॉर्मूला आता है साउंड चैप्टर के अंदर, क्लास नाइन्थ का चैप्टर है साउंड, उसके अंदर एक बड़ा मस्त फॉर्मूला आता है, वो है V equals lambda nu. V का मतलब स्पीड, लैम्डा का मतलब वेवलेंथ और न्यू का मतलब फ्रीक्वेंसी। तो यहां पर फ्रीक्वेंसी हमेशा कांस्टेंट बनी रहती है, मीडियम पे डिपेंड नहीं करती, ठीक है ना। फ्रीक्वेंसी सोर्स डिपेंडेंट प्रॉपर्टी होती है। सोर्स का मतलब सन सोर्स है, बल्ब सोर्स है, हम कहां से लाइट आ रही है ना, कहां से लाइट आ रही है ना, उस पर डिपेंड करेगा फ्रीक्वेंसी क्या होगी, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट है, क्यों? क्योंकि सोर्स डिपेंडेंट है, ये सोर्स डिपेंडेंट है ये, ठीक है। लेकिन ये दोनों बदलते हैं, मतलब अगर लैम्डा घटेगा तो वेलोसिटी घटेगी और अगर वेवलेंथ बढ़ेगी तो वेलोसिटी बढ़ेगी, समझ गए ना। इस सिंबल को लैम्डा कहते हैं ना, वेवलेंथ कहते हैं ना। अगर वेवलेंथ बढ़ती है तो वेलोसिटी भी बढ़ती है और वेवलेंथ घटती है तो वेलोसिटी भी घटती है। एक तरीके से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कह सकते हो, जब तक फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट बनी हुई है तब तक, है ना, जब तक फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट बनी हुई है तब तक ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं, ठीक है। तो यहां जो मैंने बातें लिखी हैं यहां जो बातें लिखी हैं कि डेंसिटी कम होगी तो स्पीड ज्यादा, वेवलेंथ भी ज्यादा, डेंसिटी ज्यादा होगी तो स्पीड कम, वेवलेंथ भी कम। इनको थोड़ा सा ध्यान रखना आपने, ठीक है, कि जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है एन से डिनोट होता है, डेंसिटी है ना, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन से डिनोट होता है, ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है वेलोसिटी के, और इनवर्सली ही होता है वेवलेंथ के भी। इनवर्सली समझते हो ना, ये बढ़ेगा तो ये घटेगी, ये बढ़ेगा तो ये भी घटेगा, ठीक है। वेवलेंथ कैसे बदलते हैं, आपको नहीं बदलना बेटा, मीडियम बदलता है, ठीक है ना, मीडियम में जाने से बदलती है वेवलेंथ, ठीक है। तो ये सब नाइन्थ के कॉन्सेप्ट है कि वेवलेंथ क्या होता है, फ्रीक्वेंसी क्या होती है। आज वो क्लास नहीं लगी बेटा हमारी, है ना। अगर आप जानना चाहते हो what is wavelength, what is frequency, तो आप जाके साउंड पढ़ सकते हो, चैनल के ऊपर फ्री में अपलोडेड है, है ना। Sound in one shot type करना, मेरा ही वीडियो मिलेगा आपको, ठीक है। साउंड इन one shot, बस ये लिख देना, साउंड इन one shot, ठीक है ना। तो जाके आप वहां पर wavelength, frequency, amplitude, time period, wave velocity सब कुछ पढ़ सकते हो। साउंड के अंदर ये सब चीजें पढ़ाई जाती हैं, ठीक है। वो मैं मानता हूं आपके सिलेबस में नहीं था, कोविड था, बहुत सारे, सारे बहाने होते हैं, सब, सब चीजें हैं, सब चीजें हैं, मैं मानता हूं, है ना। लेकिन किसने रोका आपको पढ़ने से? आपको पढ़ने से रोका किसने? जाओ पढ़ो। मैं तो आपको मोटिवेट ही कर रहा हूं, मैं तो आपके दिमाग में क्यूरियोसिटी ही बढ़ा रहा हूं कि भाई जाओ पढ़ो, न्यू क्या है, जाओ पढ़ो, वेवलेंथ क्या है, जाओ पढ़ो, वेलोसिटी क्या है वेव की, है ना। तो ये वेव की वेलोसिटी है, ये वेव की वेवलेंथ है और ये वेव की फ्रीक्वेंसी है, है ना। जाइए साउंड चैप्टर पढ़िए, डिटेल में सब कुछ दिया हुआ है, ठीक है। तो ये वो क्लास नहीं है कि भाई मैं यहां पर आधा घंटा और लगा करके आपको वेवलेंथ बताऊं, फ्रीक्वेंसी बताऊं, टाइम पीरियड बताऊं, एम्पलीट्यूड बताऊं, ये नहीं हो सकता, ठीक है। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यानी जो एन है, जो कि डेंसिटी को रिप्रेजेंट करता है, वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है वेलोसिटी के और इनवर्सली ही प्रोपोर्शनल होता है वेवलेंथ के, ठीक है। आपके मन में इच्छा जागती है इसको पढ़ने की तो साउंड इन one shot जाके पढ़ सकते हो, और कोशिश करो तो सीधा उस टाइम स्टैम्प पे भी जाके देख सकते हो आप जहां पर ये बातें बताई गई है। लेकिन उस चैप्टर को आपको पूरा ही पढ़ना पड़ेगा, ऐसे समझ नहीं आएगा। मैं नहीं मानता कि ऐसे वेवलेंथ समझ में आ जाएगी बिना जाने के वेव क्या होता है। <laughs> आपको फ्रीक्वेंसी समझ में आ जाएगा बिना ये जाने के वेव क्या होता है। आपको एम्पलीट्यूड समझ में आ जाएगा बिना ये जाने के वेव क्या होता है, ऐसा नहीं हो सकता। आपको वो चैप्टर पूरा ही देखना पड़ेगा। बाकी आपकी इच्छा। मेरे हिसाब से टाइम आपके पास कम है, अभी कुछ और पढ़ने का, कुछ एक्स्ट्रा पढ़ने का टाइम आपके पास कम है, है ना। तो अभी तो बस आप इन्हीं बातों पर फोकस करो जो मैं आपको बता रहा हूं। अभी इन्हें घोट के पी जाओ, है ना, बाद में उगल के देखना कि क्या क्या पी गए थे हम। बाद में जब समय मिले आपको, जब समय मिले बाद में बोर्ड बोर्ड हो जाए, उसके बाद आपको समय मिले तो जो पी गए थे वो निकाल के देखना क्या पी गए थे हम, है ना। अभी के लिए इसको पी सकते हो आप, ठीक है, कोई कोई मुश्किल बात नहीं है ये, है ना। डेंसिटी बढ़ती है तो वेलोसिटी घटती है लाइट की और वेवलेंथ भी घटती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हाँ, तो ये कुछ एग्जाम्पल मस्त मस्त आपको दिख रहे हैं, इसमें पेंसिल डाली हुई है, टूटी दिख रही है, ये भी देखो टूटी हुई दिख रही है ना। तो bending of light ray when it passes from one medium to another is called refraction, ठीक है ना।
डेफिनेशन है, हंस क्या रहे हो बे, डेफिनेशन है। Bending of light ray when it passes from one medium to another is called refraction. Light की रिफ्रैक्शन का यही मतलब होता है, ठीक है। एक बच्चा पूछ रहा है कि what is the real reason behind the bending of light. बेटा वेवलेंथ का चेंज होना <laughs> इज द रियल रीजन। उसकी वजह से ना वेलोसिटी चेंज होती है, उसकी वजह से पाथ चेंज होता है। It is the real reason. अब तू मेरे से सौ बार भी पूछेगा ना तो भी यही जवाब ही आएगा बेटा, <laughs> ठीक है, क्योंकि यही रीजन है <laughs> है ना। जो मैं तब से बोल रहा हूं वही सही रीजन है भाई, मैं मन में क्यों छुपा के रखूंगा कुछ, जितना पता है उतना बता दूंगा। और मैं तो हमेशा ऐसे चाहता हूं कि जितना मुझे आता है उतना तुमको पढ़ा दूं और उसके बाद तुम और मैं बराबर हो जाएं, है ना। नॉलेज के मामले में हम बराबर हो जाएं, एकेडमिक नॉलेज के मामले में तो बराबर हो ही जाएंगे, है ना। बाकी एक्सपीरियंस तो आ ही जाएगा टाइम के साथ, है ना। मैं तो हमेशा से मानता हूं कि जिस दिन, जिस दिन आप मेरे जितना सीख गए, जितना मुझे आता है मैंने उतना आपको दे दिया, तो उसके बाद आपको मेरी जरूरत ही नहीं है, है ना। फिर आप और अच्छे टीचर्स के पास और अच्छे गुरुओं के पास जाना, इलेवेंथ में ट्वेल्थ में, है ना, वहां पढ़ना जाकर के, ठीक है। तो मेरी तो ये ब्लेसिंग्स भी आपके लिए और विशेस भी हैं, ठीक है। ओके, तो देखो ये डायग्राम मैं अभी हाथ से खुद बनाऊंगा, अभी केवल इसकी शक्ल देख लो क्या है, है ना। अभी इसकी केवल शक्ल देख लो। ये इंसिडेंट रे है जो आ रही है, ठीक है। अभी सिर्फ शक्ल देख लो, मैं बनाऊंगा इसको खुद, ठीक है। ये अभी इंसिडेंट रे है जो आ रही है, है ना। ये एक इंटरफेस पर गिरी, है ना, ये एक इंटरफेस पर गिरी। इंटरफेस का मतलब होता है बाउंड्री, जिसके ऊपर ये देखो बाउंड्री लिखा भी हुआ है ना <laughs> इसको इंटरफेस लिख लेते हैं हम, इसे इंटरफेस भी कहते हैं, ठीक है। इंटरफेस का मतलब दो फेसेस के बीच का हिस्सा है ना, एक फेस सब्सटेंस वन ऊपर है, सब्सटेंस वन नीचे है। हो सकता है ये एयर हो, हो सकता है ये कांच हो, ग्लास हो, क्योंकि एयर एक रेरर मीडियम है और कांच एक डेंसर मीडियम है, तो उसके बीच का कंपैरिजन स्टडी कर रहे हैं, नथिंग एल्स, इससे ज्यादा कुछ नहीं है, है ना, इससे ज्यादा कुछ नहीं है, सिर्फ कंपैरिजन को स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। तो लाइट आती है, नाम है इंसिडेंट रे, नॉर्मल बनाया जाता है उस पॉइंट पर जिस पॉइंट पर वो रे आके गिरी है, ठीक है। उसके बाद आपको दिख रहा है कि ये वाला जो एंगल है, जैसे बेंड होके गई है, ये वाला जो एंगल है इससे छोटा है, है ना। भैया जाने को ऐसे भी जा सकती थी ना, जाने को ऐसे सीधी चली जाती, नहीं गई, मुड़ गई, मुड़ गई, तो एंगल आर एंगल आई से छोटा है, दिख रहा है आपको साफ साफ, है ना। एंगल आर एंगल आई से छोटा है, ये रिफ्रैक्टेड रे है, इंसिडेंट रे, रिफ्रैक्टेड रे, और ये है नॉर्मल, ठीक है। तो ये कहानी है। आगे बढ़ते हैं, अपने हाथ से बनाऊंगा, चिंता ना करो, ठीक है। इंसिडेंट रे कौन सी होती है भाई? जो सरफेस पे गिरती है आकर के, अभी देखा आपने, है ना। पॉइंट ऑफ इंसिडेंस क्या होता है? वो पॉइंट जहां पर गिर रही है और नॉर्मल भी वहीं पर बनता है, है ना। पॉइंट ऑफ इंसिडेंस से ही नॉर्मल बनाया जाता है। ये देखो, ये देखो, ये पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है, इसी से ये नॉर्मल बनाया जाता है नब्बे डिग्री पर, सरफेस से नब्बे डिग्री पर, है ना।
रिफ्रैक्टेड रे, ये जो बेंड हो गई, ये जो बेंड हो गई वो रिफ्रैक्टेड रे है। अच्छा, नॉर्मल रे नहीं होती, नॉर्मल ये रहा, ये नॉर्मल है, ठीक है। एंगल ऑफ इंसिडेंस भाई ये वाला एंगल है, नॉर्मल और उसके बीच का एंगल ये है ना, और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन ये एंगल आर बोलते हैं इसको, इसको एंगल आई बोलते हैं। सिंपल सिंपल बातें हैं, आपको पता भी है, आगे चलते हैं, ठीक है। हाँ भाई, अब आते हैं रिफ्रैक्शन के लॉज। ये जो रिफ्रैक्शन है ना, ये जो बेंडिंग है ना, इसका एक लॉ बिल्कुल सेम है रिफ्लेक्शन जैसा। कौन सा वाला? ये वाला, इंसिडेंट रे, नॉर्मल और refracted ray lie on the same plane. वही वाला, वो याद है वर्टिकल प्लेन है ना, यहां भी वैसा ही है, यहां भी वैसा ही है। ये देखो, ये देखो, ये एक वर्टिकल प्लेन ही है, है ना भाई, ये एक वर्टिकल, आप इसको इमेजिन कर सकते हो ना, है ना, इमेजिनेशन की दुनिया में जाइए, इमेजिनेशन का दायरा खोलिए और देखिए भाई एक वर्टिकल प्लेन ही है। इस वर्टिकल प्लेन में ये आ रही इंसिडेंट रे, ये आ रहा नॉर्मल और ये आ रही रिफ्रैक्टेड रे, ये एक ही तो प्लेन में लाई कर रहे हैं भाई, ये एक ही तो टू डी प्लेन है, है ना, जिसमें ये लाई कर रहे हैं, पड़े हुए हैं, ऐसा बोलना चाहिए, है ना, सिंपल बात है। तो ये पहला लॉ होपफुली आपको समझ में आ गया होगा, इसमें कुछ ज्यादा है भी नहीं, है ना। Incident ray, refracted ray, normal same plane में लाई करते हैं। दूसरा लॉ जो है ये खतरनाक है। खतरनाक कैसे है कि समझ नहीं आता है ना, और यहां पर बच्चे पूछ भी रहे थे कुछ कि सर स्नेल्स लॉ क्या होता है, है ना, तो यही है भाई स्नेल्स लॉ। बच्चे कहते हैं sir please define Snell's law, this is the definition of Snell's law, ठीक है। अब स्नेल्स लॉ को समझना है तो भाई सीरियस होना पड़ेगा और सीरियसली बात को सुनना समझना पड़ेगा, नहीं तो ये बहुत डराएगा, है ना। मैं ये नहीं कह रहा कि ये न्यूमेरिकल में आके डराएगा, है ना, लेकिन कभी भी आप इसको डिटेल में पढ़ना चाहोगे ना तो समझ नहीं आएगा, तो इसलिए समझ लेना कि आज ही मौका है इसको समझने का। हाँ, तो अपनी सारी कंसंट्रेशन, अपने आंख नाक कान जितने भी सेंसेस हैं वो सारे इसको समझने में लगा देने हैं आपने अभी, ठीक है। और देखो जैसे जैसे मैं बात कर रहा हूं कमेंट सेक्शन धीरे होता जा रहा है। हाँ, समझते हो तुम बात को? हाँ देखो, ratio of sine of angle of incidence to the sine of angle of refraction is always constant for a given pair of media and for a particular wavelength, ठीक है। जैसे मुझे याद है वैसे तुमको भी याद होना चाहिए, ठीक है। मैं फिर से बोलता हूं, the ratio of sine of angle of incidence to the sine of angle of refraction is always constant for a given pair of media and for a particular wavelength. क्या कहता है स्नेल्स लॉ, आइए सुनिए। यह कहता है सिंपल सी एक बात कि आई का अगर आपने साइन लिया हुआ है, साइन कॉस टेन से आप अब अ-, अनभिज्ञ तो नहीं हो, जानते हो कि साइन आई का क्या मतलब होता है, साइन थीटा वही है ये, है ना। तो साइन आई को साइन आर से अगर मैं डिवाइड कर दूँ, यानी मैं रेशियो ले लूँ किसका, यानी मैं रेशियो ले लूँ किसका, sine of angle of incidence और sine of angle of refraction का, क्या ले लूँ, रेशियो ले लूँ, तो यह हमेशा एक कांस्टेंट के बराबर होता है। यह कौन कांस्टेंट है, कौन है ये कांस्टेंट? ये कांस्टेंट नहीं, ये कांस्टेंट है। ये कांस्टेंट कौन है, ये कांस्टेंट कौन है, हु इज दिस कांस्टेंट, बताइए जरा, बताओ बताओ बताओ, कौन है ये कांस्टेंट, कौन है कांस्टेंट? बहुत बढ़िया, गर्वित, हर्षित, आर्यन चौबे, अब तो बहुत सारे बच्चे बताने लगे, मोहम्मद सिराज, गौरव पाटिल, सौरभ, सौरभ जोशी व्लॉग्स, बढ़िया बढ़िया। ये जो कांस्टेंट है मेरे बच्चे, ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ही है, एन। यस, ये जो कांस्टेंट है ना, ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ही है। अभी आगे जाकर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पर और बातें करेंगे, लेकिन फिलहाल के लिए मैं आपको समझाता हूँ कि ये sine i by sine R जो है ना, ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ही है, और ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कांस्टेंट रहता है, लेकिन कब तक रहता है कांस्टेंट, सवाल ये है। ये होता रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बराबर ही है, लेकिन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कब तक कांस्टेंट रहता है किसी भी चीज का, जब तक हम पेयर ऑफ मीडिया को ना बदलें या फिर हम लाइट की वेवलेंथ को ना बदले। वेवलेंथ लाइट की जो होती है वो उसका कलर ही होता है बेटा, मतलब कलर एग्जैक्टली नहीं होता, कलर को रिप्रेजेंट करता है कोई ना कोई वेवलेंथ, वो जब हमारी आँख में जाता है तब, ठीक है ना। लाइट एक वेव है और बहुत सारी वेवलेंथ से मिलकर बनी हुई है, बात को समझ लेना। लाइट एक वेव है, बहुत सारी वेवलेंथ से मिलकर के बनी हुई है। हर वेवलेंथ एक अलग कलर को कॉरेस्पॉन्ड करती है, हर वेवलेंथ एक अलग कलर को कॉरेस्पॉन्ड करती है। कब? जब हमारी आँख में जाएगी, फिर वो ब्रेन में जाएगा, फिर ब्रेन को पता चलेगा अच्छा ये लाल रंग है, ये पीला है, ये ऑरेंज है, ये नारंगी है, वो बात की बात है, वो बात की बात है। लेकिन आप समझ के लिए, समझ बनाने के लिए वेवलेंथ को कलर ही मान सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, वेवलेंथ को कलर ही मान सकते हो। तो अब बात को ध्यान से सुनना, स्नेल भाई साहब ने कहा था कि sine i upon sine R एक कांस्टेंट के बराबर होता है।
Sine i by sine r constant यानी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बराबर होता है। कब? अगर आपने पेयर ऑफ मीडिया को सेम रखा तब और वेवलेंथ को सेम रखा तब। पेयर ऑफ मीडिया को सेम रखने का क्या मतलब होता है? जैसे आप एयर से लाइट डाल रहे हो और कांच में डल रही है, है ना, एयर से लाइट लाए और ग्लास में डाल दी, तो हर बार आपने यही करना है, एयर से लाओ ग्लास में डालो, एयर से लाओ कांच में डालो, एयर से लाओ कांच में डालो। जब तक आपने पेयर को सेम रखा हुआ है ना, तब तक ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कांस्टेंट बना रहेगा, यानी sine i by sine r का रेशियो सेम बना रहेगा। लेकिन अगर आप एक बार एयर से लाए और वाटर में डाल दी तो फिर ये चेंज हो जाएगा, और ये चेंज होते ही ये भी चेंज हो जाएगा। यानी आई आप मान लो सेम भी रखते हो ना, आई अगर आपने सेम भी रखा हुआ है कि भाई मैं तीस ही डिग्री पर डालूँगा, मैं कांच पे भी तीस पर डालूँगा और वाटर पे भी तीस ही पर डालूँगा, तो ये आर अलग अलग आएगा दोनों केस में। समझते हो ना भाई? अरे एक चीज सेम रखी, ये बदला हुआ है तो ये भी तो बदलेगा। अरे ये सेम रखा है, ये बदल गया तो ये भी तो बदलेगा, तो आर क्या हो जाता है ऐसे में? चेंज हो जाएगा। यानी रिफ्रैक्टिव एंगल जो है ना, खेल सारा उसका है, खेल सारा बेंडिंग का है, बेंडिंग अलग हो जाएगी अगर आपने पेयर ऑफ मीडिया बदल दिया। कंक्लूड कर रहा हूँ लॉ को, तो ध्यान से सुनना अगर अभी भी समझ में नहीं आया तो। पेयर ऑफ मीडिया को अगर बदल दिया, यानी पहले एयर से ग्लास में, एयर से ग्लास में, एयर से ग्लास में, अब की बार एयर से वाटर में, तो पेयर ऑफ मीडिया बदल दिया ना, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी कांस्टेंट नहीं रहेगा और आर भी चेंज हो जाएगा, आर भी चेंज हो जाएगा, यानी अलग एंगल पर बेंडिंग होगी इस बार। अगर पिछली बार तीस डिग्री पर रख करके बीस डिग्री पर बेंडिंग हो रही थी, तो इस बार तीस डिग्री पर रख करके पंद्रह डिग्री पर बेंडिंग होगी। क्यों? क्योंकि आपने मीडियम ही बदल दिया, पेयर ऑफ मीडिया ही चेंज कर दिया। पहले एयर से लाके कांच में डालते थे, अब एयर से लाके पानी में डाला है, तो मीडियम बदला कि नहीं बदला? कांच की जगह पानी ले आए नहीं ले आए? ले आए। तो पेयर ऑफ मीडिया बदला या नहीं बदला? बदला। तो ये कांस्टेंट रहेगा क्या? नहीं रहेगा। तो ये आर कांस्टेंट रहेगा क्या? नहीं रहेगा। तो बेंडिंग बदलेगी नहीं बदलेगी? बदलेगी। अगर ये बात समझ में आई तो वेवलेंथ वाली बात भी समझ में आ जाएगी। मान लेते हैं कि पहले मैंने नीली लाइट डाली, पेयर ऑफ मीडिया भी सेम ही रखते हैं, चलो ठीक है ना। पहले मैंने नीली लाइट डाली, किसमें? एयर से डाली, कांच में गई, एयर से डाली कांच में गई, नीली ही डाली, एयर से डाली कांच में गई, नीली ही डाली, एयर से डाली कांच में गई, नीली ही डाली, एयर से डाली कांच में गई, नीली ही डाली, एयर से डाली कांच में गई। लेकिन इस बार मैंने क्या किया, लाल लाइट डाल दी।
रेड लाइट डाल दी, एयर पे डाली ग्लास में गई, एयर से डाली ग्लास में गई, लेकिन इस बार लाल डाल दी, लाल डाल दी, यानी वेवलेंथ बदल दी। वेवलेंथ बदलेगी तो ये कांस्टेंट नहीं रहेगा, और ये कांस्टेंट नहीं रहेगा तो आर चेंज हो जाएगा, बेंडिंग अलग हो जाएगी। खेल सारा बेंडिंग का है। बेंडिंग अगर अलग अलग चाहते हो तो इसको बदलते रहो, या इसको बदलते रहो, या दोनों को बदलते रहो, तो उससे ये बदलता रहेगा तो ये भी बदलता रहेगा। लेकिन आप चाहते हो कि मैं जब जब 30 डिग्री पर डालूं तब तब 20 ही डिग्री पर निकले, जब जब 30 डिग्री पर डालूं तब तब 20 ही डिग्री पर निकले, जब जब 30 डिग्री पर डालूं तब तब 20 ही डिग्री पर निकले, तो भाई इसको कांस्टेंट रखना पड़ेगा, क्योंकि आप चाहते हो ये कांस्टेंट रहे तो इसको भी कांस्टेंट रखना पड़ेगा। इसको कांस्टेंट रखने के लिए आपको पेयर ऑफ मीडिया से छेड़छाड़ नहीं करनी, आपको लाइट के रंग के साथ छेड़छाड़ नहीं करनी, रंग भी उतना ही रखा रखना है और पेयर ऑफ मीडिया भी उतना ही रखे रखना है, सेम रखे रखना है। अगर ये पूरा कॉन्सेप्ट अब जाके माइंड में बैठना शुरू हुआ है ना तो आग लगाओ। अगर ये कॉन्सेप्ट अब माइंड में बैठना शुरू हुआ है ना तो आग लगाओ, आग लगा के बताओ कि बात समझ में आई या नहीं आई। ये स्नेल्स लॉ है। बात बेंडिंग की कर रहा है, बात रिफ्रैक्शन की कर रहा है। क्या है वो? यही रहा है कि आर चेंज चाहता है तो एन चेंज कर दे, और एन कैसे चेंज होगा? इन दोनों को चेंज करके। यानी या तो आप मीडियम ही चेंज कर दो, <laughs> पहले कांच में डाल रहे थे, कांच हटाओ पानी ले आओ, पानी में डालो, आग लग गई, आग लग गई, ठीक है ना। तो ये कॉन्सेप्ट जब आप खुद से सोचोगे ना बैठ करके कि क्या कहता है, तो इतना मुश्किल भी नहीं है। मीठा मीठा है एकदम, एकदम मिठाई जैसा हलवा, एकदम हलवा टाइप है ये, गुलाब जामुन है एकदम ये कॉन्सेप्ट, और मस्त कॉन्सेप्ट है बहुत, क्योंकि इसमें maths लगती है। physics तो ऊपर ऊपर से ही है, अंदर जाओ तो maths ही है सारी, ठीक है। तो ये स्नेल्स लॉ कहता है बेटा, ठीक है। एक बार फिर, ठीक है ना, बोलता ही हूं मैं हर बार, एक बार फिर रिपीट कर रहा हूं, सुनना। आपने किसी इंसिडेंट एंगल को फिक्स कर लिया कि भाई मैं 30 डिग्री पर डालूँगा, देखता हूं मेरा आर क्या आता है, है ना। तो आपने एयर और ग्लास लिया, मतलब ऊपर एयर लिया, नीचे कांच लिया, ग्लास लिया। तो आपने 30 डिग्री पर लाइट को डाला, नॉर्मल से लिया ना, 30 पर लाइट को डाला और ये 20 पर निकली, ठीक है भाई, ये 20 पर निकली। आप चाहते हो मैं जब जब 30 पर डालूं ये तब तब 20 पर निकले, आप चाहते हो मैं जब जब 30 डिग्री पर डालूं ये तब तब 20 डिग्री पे निकले। तो स्नेल ने बोला शर्त है। बोले क्या शर्त है? बोले शर्त यह है कि तू ग्लास ही रखियो यहां हमेशा और कुछ मत रख दियो। अच्छा, यानी अगर यहां पानी रख दिया तो क्या होगा? तो भाई ये 20 डिग्री रहेगा, फिर ये कुछ कम हो जाएगा या ज्यादा भी हो सकता है, मतलब डिपेंड करता है उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पर कि क्या उसकी डेंसिटी है, है ना भाई। तो पेयर ऑफ मीडिया से छेड़छाड़ नहीं करनी। पेयर ऑफ मीडिया को जब तक आप कांस्टेंट बनाए रखोगे, है ना। और शर्त नंबर दो स्नेल ने यह बोली कि भाई रंग को भी सेम रखना है। गुलाब जामुन खा गए <laughs> है ना, हलवा, हाँ सही में हलवा ही है, है ना। और अगर आप रंग को चेंज कर गए, यानी आपने वेवलेंथ को हिला दिया, वेवलेंथ चेंज कर दी, तो भी ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बदलेगा, तो ये आर बदलेगा, यानी तब भी ये 20 डिग्री पर नहीं निकलेगी, हो सकता है 15 पर निकले, हो सकता है 10 पर निकले। ये कहता है स्नेल्स लॉ, ठीक है ना। बोलता अगर भाई तुम चाहते हो हर बार 30 पे डाल के हर बार 20 पे निकालूं, हर बार 30 पे डाल के हर बार 20 पे निकालूं, तो कांच ही रखे रखना और लाइट का रंग भी चेंज मत करना, यानी ना तो वेवलेंथ के साथ कोई छेड़छाड़ और ना ही मीडियम के साथ कोई छेड़छाड़ करना, तो सब कुछ ठीक रहेगा। तो यह कहता है स्नेल्स लॉ, ठीक है। खैर इतनी लंबी डिटेल पर चर्चा स्नेल्स लॉ पर नहीं होती, इतने एग्जाम्पल्स के साथ नहीं बताया जाता कहीं पर भी, तो उसके लिए समय लगता है, है ना। और मुझे लगता है कि टाइम देने से अगर चीज समझ में आ रही है तो ये टाइम की वेस्टेज नहीं है, टाइम की प्रॉपर यूटिलाइजेशन है, है ना। तो मैंने, मैंने हमेशा से बोला है कि this session is all about, PW is all about quality over quantity. हमेशा हम घंटे नहीं गिनते खड़े होके कि हम यहां 6 घंटे खड़े हैं या हम 7 घंटे खड़े हैं, हम यहां 8 घंटे खड़े हैं कि 11 घंटे खड़े हैं, हमें नहीं फर्क पड़ता उस बात से। हमें इस बात से फर्क पड़ता है, हमें इस बात से गर्व होता है कि जब हम अपनी सारी बात बच्चे के दिल तक उतार देते हैं, दिल और दिमाग तक जब तक नहीं उतरेगा, उसका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा, तब तक बच्चा सेटिस्फाई नहीं होगा, और बच्चा सेटिस्फाई नहीं होगा तो हमको भी नींद नहीं आएगी, ठीक है ना। तो हम कभी भी क्वांटिटी पर फोकस करते ही नहीं, कितने भी घंटे लग जाएं फर्क नहीं पड़ता, थकेंगे तो क्या हो गया, अरे थकने के लिए ही आए हैं भैया, शरीर होता किस लिए, थकाने के लिए होता है, है ना। शरीर होता ही इसीलिए भाई, इससे काम लो, जितना हो सके उतना काम लो। दिमाग क्या करता है, दिमाग से जितना हो सके उतना काम लो, शरीर से जितना हो सके उतना काम लो। थकना क्या होता है, ये छुट्टी क्या होती है, ब्रेक क्या होता है, ये किस चीज से छूट के भागना है। ये तो प्यार है हमारा, ये तो वैलेंटाइन है हमारा, है ना, इससे बच के कहां जाएंगे, <laughs> ठीक है ना। तो आपके लिए भी आपकी पढ़ाई वैलेंटाइन होनी चाहिए, है ना। चलो लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन की हो गई चर्चा, आगे बढ़ते हैं। तो रिफ्रैक्शन जब लाइट पास करे, refraction, thank you sir, proud of you. अरे मुझ पे प्राउड नहीं भाई, तुम खुद पे प्राउड करो जो तुम बैठे हो यहाँ, है ना, और सुन रहे हो मेरी बातें, है ना। आप अपने, अपनी पीठ थपथपाइए थोड़ा, है ना। जो बच्चे यहाँ पर पढ़ रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, है ना, और चार बजे से मेहनत कर रहे हैं, सात चालीस हो गए हैं। अब कहोगे सर आप घंटे गिन रहे हो, तुम्हारे लिए गिन रहा हूं, मेरे लिए नहीं गिन रहा, <laughs> ठीक है ना। तुम गिनते हो घंटे, तो तुम घंटे गिनते हो, सर हम चार घंटे हो गए सर जी, ब्रेक दे दो, ब्रेक चाहिए, नहीं देंगे तुमको ब्रेक। Refraction when light passes from rarer to denser medium. आओ जी देखो, अगर एक रेरर मीडियम है, रूल समझ लो भाई, बहुत काम का रूल है, उससे लाइट अगर डेंसर मीडियम में घुस रही है, बोल ले तो कांच में घुस रही या पानी में, कुछ भी मान लेते हैं, और ये है एयर, ठीक है, तो एयर से लाइट आ रही, एयर से लाइट आ रही, तो मैंने कहा था अपने हाथ से डायग्राम नहीं बनाऊंगा, नींद नहीं आएगी। <laughs> तो तुम, तुम सेटिस्फाई नहीं होगे तो नींद कहां से आएगी, है ना। तो ये, ये जो रे है ये इंसिडेंट रे है, ठीक बेटा, love you too, proud of you too, ठीक है, and we are all proud पीयूएंस, है ना, हम सब pw वाले प्राउड ही रहते हैं, गर्व से ही सीना चौड़ा करके घूमते हैं हम तो, है ना भाई। चलो आओ देखो, मेहनत कर तो, करते रहो बस, ठीक है ना, परिश्रम से ही सफलता मिलेगी, है ना, परिश्रम ही सफलता की चाबी है। आओ देखो, आईआर डाला, इंसिडेंट रे डाली, इस पॉइंट पर गिरी, ये पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है बस ये, और ये बाउंड्री है, है ना, इस बाउंड्री के ही, इस बाउंड्री के ही परपेंडिकुलर आपने नॉर्मल डाला, ये वाला एंगल होगा एंगल आई, है ना भाई, इसी को कहते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस, ठीक है। और रूल ये कहता है कि जब जब लाइट रेरर से डेंसर मीडियम में जाएगी, देखो कहां से कहां जा रही है, सुनना जरा बात को, रेरर टू डेंसर, जब भी कभी लाइट रेरर से डेंसर जाएगी, it will always bend towards normal, ये इस रास्ते को आगे नहीं चलेगी, ये नॉर्मल की तरफ बेंड कर जाएगी, ये नॉर्मल की तरफ बेंड कर जाएगी। This is refracted ray and this is angle of refraction. इसे कहते हैं रिफ्रैक्टेड रे और इसे कहते हैं एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। तो इस रास्ते को इसने आगे ट्रेस नहीं किया, मुड़ गई। हमेशा ऐसा होता है, जब जब रेरर से डेंसर जाएगी यही कहानी होगी। आगे बढ़ते हैं, जब जब डेंसर से रेरर जाएगी तो क्या होगा, वो भी सुन लो, वो भी सुन लो भाई। तो ये बाउंड्री, ये बाउंड्री है, है ना, कहां से कहां जा रही है, डेंसर से रेरर जा रही है, ठीक है। तो ये ऊपर डेंसर है, इस बार डेंसर कौन ले लें, वाटर ले लेते हैं, वाटर ले लेते हैं। और रेरर कौन ले लें, वैक्यूम ले लेते हैं, वैक्यूम उसके मुकाबले रेरर ही है, ठीक है, तो लाइट आई कहां से? डेंसर से। ये लो, ये लो, क्या नाम है? इंसिडेंट रे नाम है भाई मेरा। अच्छा, कहां गिरी हो? पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पे गिरी हूं। अच्छा, तो क्या करें? तो नॉर्मल बनाओ। ठीक है, नॉर्मल बना दिया। ये एंगल कौन सा? एंगल ऑफ इंसिडेंस, बढ़िया है। तो अब चर्चा उल्टी है, अवे फ्रॉम नॉर्मल, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, चर्चा उल्टी है। डेंसर से जब रेरर जाएगा, है ना, डेंसर से जब रेरर जाएगा तो it will bend away from normal, यानी इस बार ये इस रास्ते पर आगे तो डेफिनेटली नहीं चलेगा, लेकिन ये नॉर्मल के पास भी नहीं आएगा, ये नॉर्मल से दूर भागेगा, ऐसे ऐसे। ठीक है, कहां भागेगा? ये दूर भागेगा नॉर्मल से उस तरफ, और ये एंगल जो बनाएगा, this angle will be angle R, और ये होगा रिफ्रैक्टेड रे। ठीक है जी, तो जब जब डेंसर से रेरर जाएगी, अवे फ्रॉम नॉर्मल बेंड करेगी, बेंड्स अवे फ्रॉम नॉर्मल। और पीछे वाले में क्या था? रेरर टू डेंसर जाएगी तो बेंड्स टूवर्ड्स नॉर्मल, है ना। बच्चा बच्चा याद रखता है, लेकिन भाई रिवाइज करवाना है तो सब कुछ करवाना है। ठीक है, चलिए स्लैब पर चलते हैं। बहुत इजी सा टॉपिक है स्लैब, है ना, और ये वो नीले डिब्बे वाली एक्टिविटी भी है। अब मैं बता देता हूं, पहले मैं बताता नहीं था ना, पढ़ा देता था, फिर साल कहने बच्चे कहते सर एक्टिविटी नहीं कराई आपने एक भी। अरे भाई सारी कराई है, कौन सी नहीं कराई वो बता। ओम्स लॉ बता दिया, वेरिफिकेशन उसका, है ना। ये प्रिज्म मोनोक्रोमैटिक बोल के नहीं कराते, करा सब देते हैं लेकिन, है ना। अब, अब से बोला करूंगा लेकिन <laughs> तो तुम मानते नहीं हो। रिफ्रैक्शन थ्रू ग्लास है बेटा, वो नीले डब्बे वाली एक्टिविटी है, ठीक है। हाँ आओ आगे बढ़ते हैं। तो रिफ्रैक्शन थ्रू ग्लास स्लैब ये कहता है कि भाई ये स्लैब है हमारा कांच का, ये स्लैब हमारा कांच का है ना। अरे कहां चला गया, ठीक है, है ना, मस्त है ना, बढ़िया लग रहा ना। तो ये स्लैब है हमारा, ठीक है। तो, तो, तो ये कांच का है भाई, सही बात है, कांच का है, ग्लास है, ग्लास। और ग्लास एक डेंसर मीडियम होता है, हाँ यार, किसके मुकाबले? एयर के मुकाबले। तो बाहर क्या है? बाहर एयर है, जो कि रेरर होती है, किसके मुकाबले? ग्लास के मुकाबले। और यहां भी एयर है जो रेरर होती है, किसके मुकाबले? ग्लास के मुकाबले। भाई ये मुकाबले की बातें हैं ना, इसलिए मुकाबला मुकाबला कर रहा हूं मैं, है ना। मुझे वो गाने का शौक नहीं है, मुकाला मुकाबला, वो, वो गाना नहीं गा रहा मैं, मैं इन दोनों का कंपैरिजन में बात कर रहा हूं। ये कंपैरेटिव टर्म्स है ना, रेरर डेंसर, आपको दिख रहा होगा ना, कंपैरेटिव डिग्री है ये वर्ब की, थोड़े थोड़ा ग्रामर जानते हैं, है ना। तो डेंसर है, रेरर से ज्यादा डेंस है, इसलिए इसका नाम डेंसर है। और ये एयर से, और ये एयर जो है इससे कम डेंसर है, इसलिए वो रेरर है। कहानी आप समझते हो, ठीक है। अच्छा, अब क्या हो रहा है, अब क्या कहानी है भाई? अब ये है कि हमने लाइट डाली, हमने लाइट डाली, हमने लाइट इंसिडेंट कराई, है ना, किस पर? स्लैब पर, है ना, स्लैब पर इंसिडेंट कराई, ठीक है। तो, तो ये नॉर्मल बनेगा, नॉर्मल बना दिया, है ना। आओ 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 भाई इधर आओ, अरे नहीं नहीं क्यों नहीं, हेलो हेलो, अच्छा मैम भी आए हैं, हाँ
नहीं मैम नहीं है। तो आप कर लो क्लास, आप खा लो, फिर अलग से मिलते रहेंगे आप।
खाया वैसे भी कुछ नहीं है।
हाँ खा लो, खा लो।
हेलो भाई, भाई आसिम सर की शादी का लड्डू, अरे आ जाओ यार, अभी देखो क्या होगा, अभी देखो तो सही क्या होगा यहाँ। आसिम सर की शादी का लड्डू, <laughs> आसिम सर भी हैं, अरे आ जाओ यार, अरे आ जाओ आ जाओ, कोई बात नहीं, कुछ नहीं होता, दो मिनट के लिए आ जाओ।
डब्बा भी है, डब्बा।
वो सर
<laughs> अरे तो आप खाओ ना सर, मुझे खिलाओगे क्या?
हाँ बिल्कुल, आप ही ने तो खाया शादी का लड्डू, <laughs> मैंने थोड़ी खाया। आ जाओ मैम, <laughs> मैम भी हैं, अब मैम को बुलाएँगे। आसिम सर ओपी
नहीं, नहीं, आप, आप सर पढ़ा लो।
फेस रिवील,
<laughs> नहीं नहीं सर, आप ये खा लो,
मैं खा, ये खा लूँगा सर, मैं ये खा लूँगा।
हाँ, पढ़ाइए आप, मिलते हैं।
शादी मुबारक इसरा मैम ओपी, आ जाओ सर मैम, <laughs> नहीं आएँगे।
नहीं, आप कर लो सर, व्यूअर बढ़ गए एक बार के लिए। <laughs>
<laughs> चिप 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 हो गया हाथ।
चलिए सर, मिलते हैं फिर आप।
हम्म। तो भाई मैंने तो लड्डू खा लिया, तुम अपनी देख लेना कैसे मिलेगा तुमको लड्डू, ठीक है। हम तो खा के सेट हैं। रुक जाओ भाई, चले गए चले गए दोनों चले गए भाई, सबको खिलाने हैं लड्डू वो, है ना। हम पढ़ लेते हैं लेकिन, हाँ हाँ मजा आ गया। और खाऊँगा अभी लड्डू, एक ही खाया अभी तो, एक से क्या होता है मेरा, चार पाँच तो मिलने चाहिए कम से कम यार, है ना। बोलता हूँ आसिम सर को अभी चार पाँच रखेंगे मेरे लिए। हाँ तो क्या सिस्टम है भाई, कहाँ हो क्या वैलेंटाइन डे आसिम सर, क्या पढ़ लो, आ जाओ भाई, पेपर है तुम्हारे, बोर्ड है, पढ़ लो पढ़ लो बेटा, आ जाओ। देखो ये एंगल, एंगल ऑफ इंसिडेंस है, ये जो खींचा था ये नॉर्मल खींचा था एन, है ना, ये जो खींचा था ये नॉर्मल खींचा था एन, है ना। अच्छा अब मुझे एक बात बताओ, अगर रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में लाइट जाएगी, अगर <laughs> अभी लड्डू है ना मुंह में यार, कहीं कहीं है ना, <laughs> ललचाओ मत, मजा आ रहा है। तुम्हें भी लड्डू मिलेगा बेटा, तुम्हें मिलेगा। शादी का नहीं, शादी का नहीं, पढ़ाई के बाद जब तुम अच्छा स्कोर करोगे तब लड्डू मिलेगा तुमको, ठीक है ना। मुझे भी लाके खिलाना वो लड्डू, है ना, लाओगे ना, देखा जैसे आसिम सर लेके आए मेरे लिए, ठीक है। तुम मेहनत करो, है ना, अच्छे अच्छे नंबर लेके आओ, अपने अपने स्टेट के टॉपर बनो, डिस्ट्रिक्ट के टॉपर बनो, क्लास 10th बोर्ड के, है ना। ये क्लास टॉपर, स्कूल टॉपर क्या होता है, छोटी मोटी चीजें हैं। डिस्ट्रिक्ट टॉपर, स्टेट टॉपर pw से होगा। इतना बच्चा पढ़ता pw के अंदर यार, कैसे नहीं होगा बताओ। स्टेट का टॉपर भी यहीं से, डिस्ट्रिक्ट का टॉपर भी यहीं से, है ना, और एक दिन इंडिया का टॉपर भी यहीं से, है ना। चलो वेरी गुड, है ना। फिर मुझे लड्डू लाके खिलाना, ठीक है। आ, चार पांच खाऊंगा लेकिन पहले बता रहा हूं, हाँ, पाव पाव लड्डू लाने पड़ेंगे कम से कम मेरे लिए। चलो आओ, ठीक है। तो इंसिडेंट रे आई, एंगल आई आया, है ना। आप जानते हो मैं कब खिलाऊंगा, मैं क्यों खिलाऊं? अच्छा शादी का, अबे यार खिला दूंगा यार शादी का यार। आओ आओ, देखो देखो देखो, रेरर से डेंसर जाएगा, बेंड टुवर्ड्स नॉर्मल, बहुत बढ़िया है ना। बेंड होगा नॉर्मल की तरफ, ठीक है ना, नॉर्मल की तरफ बेंड होगा, सही बात है, है ना। और ये वाला जो एंगल कहलाएगा ये कहलाएगा एंगल आर, ये रे कहलाएगी रिफ्रैक्टेड रे आर आर, है ना। अब देखो क्या हो रहा है, अब दूसरी बार फिर रिफ्रैक्शन होगी। सर दूसरी बार क्यों होगी? अरे फिर से मीडियम बदला है ना, समझो, फिर से मीडियम बदला है ना, फिर से डेंसर से निकल के रेरर में जा रही है ना चीज, तो फिर हो गई, है ना। तो इसलिए यहां पर दोबारा से एक नॉर्मल आपको खींचना पड़ेगा, है ना, दोबारा से एक नॉर्मल खींचना पड़ेगा, है ना। और इस बार, और इस बार ये जो लाइट है ये डेंसर से रेरर में जाते हुए, हां जी बताओ, डेंसर से रेरर में जाते हुए इस बार क्या होगा? डेंसर से रेरर में जाते हुए इस बार क्या होगा? इस बार अवे फ्रॉम नॉर्मल बेंड होगी, बोलो हां, है ना, है ना, ये अवे फ्रॉम नॉर्मल बेंड होगी, यानी इस तरीके से निकल जाएगी ऐसे, ठीक बात है ना। अच्छा मैं अगर इसको आगे एक्सटेंड करूं, किसको? इंसिडेंट रे को, है ना, इंसिडेंट रे ही को अगर मैं आगे एक्सटेंड कर दूं ऐसे ऐसे, तो आप देख सकते हो, आप देख सकते हो कि ये दोनों लाइनें पैरेलल हैं, यानी इंसिडेंट रे और इमरजेंट रे, इसका नाम है इमरजेंट रे, दोनों पैरेलल हैं। और ये वाला जो एंगल होगा ये होगा एंगल ई, है ना, ये होगा एंगल ई, सही बात है कि नहीं? ठीक है। और लेटरल डिस्प्लेसमेंट जो होती है वो यही होता है, यहां से लेके यहां तक का distance, this is D. D stands for lateral displacement. अभी अभी पूरी लिस्ट बना दूंगा साइड में, जितना कुछ भी है वो सब कुछ साइड में लिखना पड़ेगा लेबलिंग के लिए, है ना, वो लेबल की लिस्ट बगल में आएगी, ठीक है। तो ये इमरजेंट रे है, ये एंगल ऑफ इमरजेंस है, रिफ्रैक्टेड रे, रिफ्रैक्शन का एंगल, इंसिडेंट रे, इंसिडेंट का एंगल, और दो नॉर्मल हैं, एक नॉर्मल का नाम N1 रख देते हैं, दूसरे का नाम N2 रख देते हैं, ठीक है। और इसका नाम जो ये डिस्टेंस मिल रहा है आपको, इसको बोलते हैं लेटरल डिस्प्लेसमेंट या लेटरल शिफ्ट या ऑप्टिकल शिफ्ट, ये सब इसी के नाम है, ठीक है। साइड में लिस्ट बना रहा हूं। आईआर आप जानते हो क्या है, आरआर आप जानते हो क्या है, ईआर आपने आज सुना, अभी अभी सुना, तो इसको पूरा लिख देता हूं मैं, इमरजेंट रे, ठीक है। फिर एंगल आई आपको पता क्या होता है, एंगल आर आपको पता है क्या होता है, एंगल ई आपने अभी अभी सुना, एंगल ऑफ इमरजेंस, बाकी खुद भर लेना भाई, fill up the blank, angle of emergence है ना। फिर N1 है, फिर N2 है, ये दोनों कौन है, नॉर्मल है दोनों, बड़े नॉर्मल से लोग हैं। और ये डी कौन है, ये लेटरल डिस्प्लेसमेंट है या ऑप्टिकल शिफ्ट भी कहते हैं इसको, ठीक है। रिफ्रैक्शन थ्रू ग्लास स्लैब का सीधा सा मतलब ये हो गया, ठीक है। डायग्राम ध्यान रखना है, लेबलिंग ध्यान रखनी है, कुछ भी छोड़ना नहीं है इसमें लेबलिंग में, ठीक है ना भाई, नंबर कट जाएंगे, गड़बड़ हो जाएगी अगर स्लैब बनाना आ गया तो, ठीक है। इसमें लेटरल डिस्प्लेसमेंट की डेफिनेशन ही काफी है, इसके ऊपर न्यूमेरिकल नहीं आता, इसका कोई ऐसा फॉर्मूले की जरूरत नहीं है, ट्वेल्थ में करवाया जाता है इसका फॉर्मूला, अभी जरूरत नहीं है, ट्वेल्थ में भी याद नहीं करते बच्चे इसका फॉर्मूला, मतलब इतनी फुद्दू चीज है। It is a perpendicular shift in the path of the incident ray when it travels through certain media and then returns to the original media. मतलब सिंपली बोलूं तो जिस मीडियम में गया है और फिर जब ओरिजिनल में वापस जाएगा, उन दोनों पाथ्स के <coughs> बीच में जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस बनता है, है ना, परपेंडिकुलर समझते हो ना, परपेंडिकुलर शिफ्ट का मतलब क्या है? परपेंडिकुलर शिफ्ट का मतलब है कि भाई ये भी 90 डिग्री है, ये भी 90 डिग्री है ना, पैरेलल ना दोनों, तभी तो यहां से यहां शिफ्ट हुआ, पैरेलल शिफ्ट हुआ ना ये, ठीक है। तो इसीलिए ऐसी डेफिनेशन इसको दी गई है, ओके। तो ये है लेटरल डिस्प्लेसमेंट। और अब आगे चले तो एक छोटा सा टॉपिक आता है, क्या हो गया, हंसी को आ रही है, एक छोटा सा टॉपिक आता है reversibility of path of light, ठीक है। समझाता हूं इसको क्या है। मान लो ये सोर्स है, सन है, बल्ब है, जो मर्जी मान लो, कोई दिक्कत नहीं। इसमें से लाइट निकलती है, इसमें से लाइट निकलती है, ठीक है। और यहां पर एक मिरर लगा दिया जाता है, एक मिरर टिका देते हैं यहां पर हम, ठीक है। यहां से रिफ्लेक्ट होके लाइट ऐसे जाएगी, है ना। मान लो यहां भी एक मिरर लगा रखा है, ठीक है, तो ये लाइट ऐसे जाएगी। फिर मान लो यहां भी मिरर लगा रखा है, लेकिन ये मिरर ना एकदम परपेंडिकुलर पर लगा दिया, बोले तो नॉर्मल पे ही लगा दिया। अच्छा, नॉर्मल पे लगा दिया तो एंगल आई हो गया जीरो, तो मेरे बच्चे एंगल आर भी होगा जीरो। हाँ सर सही बात है। तो एंगल आर जैसे ही जीरो होगा ना, ये लाइट इसी पाथ को रिट्रेस करती हुई वापस सोर्स के पास पहुंच जाएगी। मतलब, मतलब ये कि लाइट जैसे रास्ते आई थी ना उसके उल्टे रास्ते निकल जाएगी ऐसे। इसको बोलते हैं प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी, कि लाइट आई इस रास्ते, आई इस रास्ते, है ना, और जैसे ही इसको 90 डिग्री वाला एक मिरर दिखा, ये रास्ता वापस नाप गई, जहां से आई थी, जहां से आई थी वैसे निकल गई है। इसे बोलते हैं principle of reversibility of light. चाहे ये मिरर हो चाहे ये लेंस हो, दोनों में देखने को मिलता है ये। हाँ, लेंसेज के थ्रू भी अगर ऐसा ऐसा होता ना, और एंड में आपने एक मिरर लगा दिया होता ऐसा सीधा, तो वापस निकल जाती है। ठीक है, इसके साथ एक छोटा टॉपिक और जुड़ा हुआ है, छोटे छोटे टॉपिक डिस्कस कर रहा हूं आपसे। हाँ, ये, ये भी देख लो एक कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ रिफ्रैक्शन, मतलब रिफ्रैक्शन से क्या होता है। तो ऐसे पेंसिलें टूटी हुई दिखती हैं जिंदगी में। <laughs> Stick immersed in water appears to be bent, ठीक है, मुड़ी हुई दिखती है, है ना। और एक वाटर लेवल जो है वो राइज हुआ हुआ दिखता है, मतलब आपने अगर उसके अंदर पा-, पांच रुपए का सिक्का डाला हुआ है पानी में, है ना, आपने एक मग्गा लिया, पानी भर रखा है, उसमें पांच का सिक्का डालो, उसको साइड से देखो तो आपको हल्का सा उठा हुआ दिखता है वो, ठीक है ना। और एकदम ऊपर से देखोगे ना तब नहीं लगेगा, क्योंकि तब तो सीधी लाइट आ रही होगी ना, आप साइड से देखोगे ना थोड़ा सा तो हल्का सा ऊपर उठा हुआ लगता है वो, ऐसा होता है, है ना। आपको पता है जो फिशरमैन होते हैं ना, मछुआरे, वो अगर हाथ से पकड़ने की कोशिश करते हैं मछली को तो उनको आइडिया होता है कि जहां भी हम हाथ मारेंगे ना मछली वहां नहीं होगी, मछली और नीचे होगी। क्यों? क्योंकि वो उसकी इमेज बनती दिख रही है सिर्फ, एक्चुअली ऑब्जेक्ट जो है वो और नीचे होता है, तो इमेज उसकी थोड़ी सी ना रेज्ड दिखती है, उठी हुई दिखती है, तो ऐसा लगता है वो मछली है, लेकिन जैसे ही उसको पकड़ेंगे वो भाई और नीचे होती है थोड़ी। तो फिशरमैन को आइडिया होता है वाला, आपको मुझको नहीं होगा क्योंकि हम मछुआरे नहीं है, हमें मछली पकड़नी नहीं आती <laughs> है ना। ये भी एक कला है लेकिन, कि जो मछली दिख रही है वहां नहीं है और नीचे है, तो कभी पकड़ने की कोशिश करना, वहां उसकी इमेज सिर्फ दिख रही है, ऑब्जेक्ट वहां नहीं, ऑब्जेक्ट और नीचे होता है, है ना। It is all due to refraction. ठीक है, अच्छा सवाल ये उठता है न्यूमेरिकल पर चलने से पहले सवाल ये उठता है कि कब रिफ्रैक्शन नहीं होती, यह जानना बहुत जरूरी है आपके लिए, ठीक है ना। When does refraction not occur, कब नहीं होगी? आप बता सकते हो कि कब नहीं होगी? बेटा एंगल ऑफ डेविएशन यहां नहीं आता, प्रिज्म में आता है, ठीक है ना, स्लैब में नहीं आता वो, ठीक है। Human eye and the colourful world में पढ़ना पड़ता है उसको, ठीक है, वो यहां नहीं है। हाँ, बताओ जी। बढ़िया, दोनों केस आपने बताए। देखो ऐसे दो केस हैं, ऐसे दो केस हैं कि जब रिफ्रैक्शन नहीं होगी। पहला केस, पहला केस अगर if both the media, media medium का प्लूरल होता है, मीडियम्स नहीं बोलते, मीडियम का प्लूरल होता है मीडिया, ठीक है, सोशल मीडिया है ना, तो मतलब बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स है ना सोशल मीडिया का मतलब, उसका मतलब खाली एक ही थोड़ी ना है, इंस्टाग्राम ही थोड़ी ना है, यूट्यूब ही थोड़ी ना है, फेसबुक ही थोड़ी ना है, कई सारे हैं ना, तो पूरा मीडिया बोलते हैं उसको, सोशल मीडिया। प्रिंट मीडिया यानी जो जो छापता है, है ना, अखबार भी छापता है, खबरें, मैगजीन भी छापता है, न्यूज़ लेटर भी आते हैं वगैरह वगैरह, बहुत सारी चीजें आती है, ठीक है ना, समझ गए तुम। तो if both the media have same refractive index यानी डेंसिटी, है ना, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मतलब डेंसिटी ही है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मतलब डेंसिटी ही है। तो अगर दो मीडियम की सेम ऑप्टिकल डेंसिटी होती है ना, रिफ्रैक्शन नहीं होती। Case number two, case number two है जब लाइट नॉर्मल पे ही गिरती है, when light falls on normal, ठीक है, जब लाइट किस पे गिरे, नॉर्मल पर ही गिरे, ठीक है, तो जब लाइट नॉर्मल पर गिरेगी तब भी रिफ्रैक्शन नहीं होगी, और जब लाइट ऐसे दो मीडियम के साथ डील कर रही होगी जिनकी डेंसिटी सेम होगी, जिनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सेम होगा, तब भी बेंडिंग यानी रिफ्रैक्शन नहीं होती, ठीक है ना। मैं एक डायग्राम सा बना के दिखाता हूं आपको फटाफट से, ठीक है। तो एक मीडियम है भैया ऊपर वाला, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मान लो 1.2 है, और नीचे भी है उसका भी 1.2 है, अलग अलग मीडियम होंगे पता नहीं लेकिन, है ना, उनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सेम ही है, मान लेते हैं ऐसा, ठीक है। तो लाइट आई ना तो ऐसा निकल जाएगी सीधी, कुछ नहीं होगा उसको, कुछ नहीं होगा उसको, उसकी बेंडिंग ही नहीं होगी, ऐसे निकल जाएगी सीधी, ठीक है। लेकिन, लेकिन अगर लाइट नॉर्मल पर ही फॉल कर गई ऐसे, ठीक है ना, नॉर्मल पर ही फॉल कर गई, यानी नॉर्मल कहां होगा, नॉर्मल इसके ऊपर ही होगा ये, है ना, यही नॉर्मल है, तो क्या होगा भैया, ये सीधी निकल जाएगी, ये सीधी ही निकल जाएगी, कोई बेंडिंग नहीं होगी, ठीक है ना, कोई बेंडिंग नहीं होगी। अगर नॉर्मल के अलोंग गिरती है, मतलब ये सेम मीडियम नहीं कह रहा मैं, अलग अलग मीडियम की बात कर रहा हूं, हाँ कहीं मत समझ लेना सेम मीडियम ही है, सेम मीडियम तो यहां भी थे, तो टेढ़ी क्यों गिराई मैंने फिर, है ना। तो दो अलग अलग केसों की बात कर रहा हूं, यहां एयर भी हो अगर, यहां ग्लास भी हो अगर, यानी डेंसिटियां अलग अलग भी हो, आपने अगर नॉर्मल पर गिराई है ना, सीधी निकल जाती है वो, ठीक है, बेंडिंग नहीं होगी उसकी, रिफ्रैक्शन नहीं होती, ठीक है। तो एंगल आई, एंगल आई अगर जीरो होगा तो एंगल आर भी जीरो होगा, क्योंकि एंगल आई जीरो होता ही साइन जीरो जीरो होता है, साइन जीरो डिग्री जीरो है ना, तो जब साइन जीरो जीरो हो गया तो साइन आर भी जीरो हो जाएगा, ठीक है। maths है maths, ठीक है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पर बढ़ते हैं, ठीक है। ब्रेक चाहिए क्या? दस मिनट का दे रहा हूं बस, ठीक है। पंद्रह का दे दूं, खाना खा लेना। पंद्रह का देता हूं, खाना खा लेना, उसके बाद कोई ब्रेक नहीं होगा, ये लास्ट ब्रेक है, ठीक है। पंद्रह, पंद्रह मिनट का दे रहा हूं, खाना खा लेना, फिर खाना खाना मत चिल्लाना बाद में, ठीक है, पक्का। मैं आसिम सर से मिल लेता हूं ना, भाभी भी है साथ में, इसरा भाभी भी है, उनसे मिल लेता हूं, है ना। तो पंद्रह मिनट में, ठीक है, खाना खा लो भाई। चौदह मिनट और फिफ्टी सेकंड्स दे दूं तुमको, चलो ठीक है, पंद्रह ले लो, कोई नहीं, ठीक है। फिर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पढ़ेंगे। बाय बाय, मिलते हैं ब्रेक के बाद, मिलते हैं ब्रोज डिनर ब्रेक के बाद, ब्रोज एंड गर्ल्स ब्रेक के बाद।
Hello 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 hello, चलो आगे बढ़ा जाए। खाना वाना खा लिया? I got 98.9 percentage in pre boards. क्या घर पे बनाया था क्या प्री बोर्ड? इतने ज्यादा थोड़ी आते हैं प्री बोर्ड में। प्री बोर्ड में आने चाहिए 70%, तब तुम्हारे बोर्ड में आएंगे 95%। ठीक है, हाँ खा लिए लड्डू बेटा, सारे खा गया, एक बचा बस। ये खाऊंगा भी थोड़ी देर बाद, फिर भूख लगेगी जब, है ना। इट हैज सिंपल शुगर्स ना, तो बार बार भूख लगेगी। ये रहा, ये एक बचा हुआ है, ये दो निपटा दिए, एक पहले खा लिया था। ठीक है, समझे रहे हो, समझ रहे हो ना। भूखा आदमी क्या करे यार, है भूखा आदमी क्या करे, लड्डू खाएगा, जो मिल जाए वो खा लेता है, है ना। चलो <clears throat> चलो चलो चलो, ठीक है ठीक है, love you too, love you too. हाँ आओ बढ़ते आगे। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, देखो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के ऊपर जो चर्चा है वो इतनी सी है कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मतलब होता है ऑप्टिकल डेंसिटी। किसी मीडियम की कितनी ऑप्टिकल डेंसिटी है ये उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से पता चलती है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इस बात की सूचना देता है, <clears throat> रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इस बात की सूचना देता है, वो इस चीज का सूचक होता है कि कोई लाइट उस मीडियम में जाके किस फैक्टर से डिवाइड होगी, यह साफ सीधी बात है। जैसे मान लेते हैं कि किसी मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 1.5, ठीक है, तो इसका मतलब यह होता है कि जब लाइट वैक्यूम से आएगी ना या एयर से आएगी ना, तो वो सी होती है। सी, सी से डिनोट करते हैं, C means 3 times ten to the power 8 metre per second, ठीक है। लाइट की स्पीड इतनी होती है एयर या वैक्यूम में, है ना। लेकिन जैसे ही वो इस मीडियम में घुसेगी ना, जैसे ही वो इस मीडियम में घुसेगी ना, तो लाइट की स्पीड डिवाइड हो जाएगी डेढ़ से। यह कहानी है। अगर लाइट की स्पीड सी थी ना एयर में, सी थी ना एयर में, तो मीडियम में घुस के डेढ़ से डिवाइड हो जाएगी, मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ही से वो क्या हो जाती है, डिवाइड हो जाती है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ही से डिवाइड हो जाएगी। ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मेन काम है, बताना कि लाइट कितने फैक्टर से डिवाइड होगी। हाँ देखा, इतनी आसान भाषा मैंने आपको बता दिया कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का क्या मतलब है, है ना। अच्छा अब मैं क्वेश्चन देता हूं, यहीं पे करके बताना, कमेंट सेक्शन में आंसर लिखना, ठीक है। देखो अगर लाइट की स्पीड एयर में थ्री इंटू टेन की पावर एट है, यानी सी है, ठीक है, सी है, और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एक्स है, तो लाइट की स्पीड यहां क्या होगी? लाइट की स्पीड एयर में सी है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एक्स वाले मीडियम में क्या होगी? फटाफट जल्दी बताओ, फटाफट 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 जल्दी बताओ। बढ़िया है, बढ़िया है, बढ़िया है, very very good, very very good. C बटा एक्स होगी, एकदम सही, ठीक है ना। जितनी भी होगी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से डिवाइड कर देनी है, बात खत्म, ठीक है ना। जितनी भी होगी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से डिवाइड कर देनी है, बात खत्म, इतनी सी बात है बस। ये होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, है ना। अच्छा, जो बात वेलोसिटी के लिए लागू हो रही है वही सेम बात वेवलेंथ के लिए भी लागू होती है।
जो बात वेलोसिटी के लिए लागू हो रही है वही सेम बात वेवलेंथ के लिए भी लागू होती है। अगर वेवलेंथ एयर में, अगर वेवलेंथ एयर में लैम्डा ए है, मान लेते वेवलेंथ एयर में कितनी है, लैम्डा ए है, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाले मीडियम में घुसने के बाद, यानी डेंसर मीडियम में घुसने के बाद, वो इसी से डिवाइड हो जाएगी, ठीक है ना। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स समझ रहे हो क्या है? वो एक फैक्टर है जिससे वेलोसिटी का घटना भी लिखा है और वेवलेंथ का घटना भी लिखा है। यानी वेवलेंथ अगर वहाँ लैम्डा ए थी ना, तो यहाँ लैम्डा ए बटा डेढ़ होगी। सेम सीन यहाँ पर भी है। अगर मैं बोलूं कि यहाँ लैम्डा लैम्डा है तो यहाँ लैम्डा डिवाइड बाय एक्स हो जाएगा। फील के साथ समझ रहे होगे इस बात को, है ना? फील के साथ समझ रहे होगे इस बात को कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। जितना भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है उसी से डिवाइड हो जाएगा वेवलेंथ भी और वेलोसिटी भी, ठीक है। अब थोड़ी सी फिजिकल फील की बात करते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की। ये तो चलो ठीक है, मैथमेटिकल बातें थी कि क्या हो जाता है, कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं, है ना। हम थोड़ी सी फील की बात करते हैं, फिर हम सीधा डेफिनेशन पर आएँगे। ये जो सब कुछ लिखा हुआ है, रेशियो ऑफ ये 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 टू द ये ये ये, वो सब बातें करेंगे बाद में, है ना। लेकिन अब एक, एक फील वाली बात करते हैं, ठीक है। फील वाली बात ये है कि भाई मान लो एक मीडियम है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.2 है, एक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है मीडियम का 1.5, कोई और मीडियम है, ये एन ए मीडियम हो सकता है, ये एन बी मीडियम हो सकता है और ये एन सी मीडियम हो सकता है। ये है 1.8, ठीक है। सवाल मेरा ये है आपसे कि भाई अगर लाइट तीनों में ही 30-30 डिग्री पर गिराने की कोशिश करी गई है, 30-30 डिग्री पर गिराने की कोशिश करी गई है, 30-30 डिग्री पर ही गिराने की कोशिश करी गई है, तो आप क्या मानते हो जब लाइट निकलेगी, वैसे अलग-अलग एंगल हो गए दिखने में, कोई बात नहीं, ऊपर 30 ही लिखा हुआ है, ठीक है ना, सेम एंगल है तीनों के अंदर, ठीक है। आप क्या मानते हो सबसे ज्यादा बेंडिंग किसमें होगी? सबसे ज्यादा बेंडिंग किसमें होगी? देखो सबसे ज्यादा बेंडिंग जानने के लिए आपको यह समझना पड़ेगा कि सबसे ज्यादा डेंसर मीडियम कौन सा है। यस, वेरी गुड, सी, बिल्कुल ठीक है, सी है ना। सबसे डेंसर मीडियम कौन सा है सर? सबसे डेंसर मीडियम ये है, है ना, ये सबसे डेंसर मीडियम है सी, ठीक है, क्योंकि इसका सबसे हाईएस्ट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। ध्यान से सुनना, एक बात कंक्लूड कर रहा हूँ, एक बात जोड़ रहा हूँ कि जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा वो डेंसिटी में ज्यादा। इतनी बात ओके है? मैंने अभी तक कुछ भी नहीं समझाया, मैंने अभी तक कुछ नहीं समझाया, मैं आपके सामने सिर्फ तीन एग्जांपल लेके आया हूँ। 30 30 30 डिग्री पर तीनों को डाला है, ठीक है। मैं आपसे सिर्फ इतना पूछ रहा हूँ कि 1.2, 1.5, 1.8 में सबसे ज्यादा डेंसर कौन है? तो आपका आंसर आया कि जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे ज्यादा है वो डेंसर है। मैंने यहाँ लिख दिया, ठीक है। अब बेटा जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जितना ज्यादा होगा वो लाइट को उतने ही बड़े फैक्टर से डिवाइड करेगा। हां या ना बोलो। अरे मतलब अगर लाइट यहां सी है तो यहां होगी सी डिवाइड बाय 1.2, अगर यहां सी है तो यहां होगी सी डिवाइड बाय 1.5, और यहां सी है तो यहां होगी सी डिवाइड बाय 1.8। यह बताओ सबसे स्लो किसने किया लाइट को? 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 सी ने, सी ने। यानी मैं ये कह सकता हूं, यानी मैं तुम्हारी ही बात, तुम्हारे ही इनपुट्स है, उन्हीं से मैं कंक्लूड कर रहा हूं, मैं कोई नई बात नहीं पढ़ा रहा तुमको, ठीक है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा का मतलब डेंसिटी ज्यादा, और डेंसिटी ज्यादा होते ही आप देख रहे हो कि वेलोसिटी उसी फैक्टर से कम हो गई है, सही बात है ना। अच्छा, वेवलेंथ भी उसी फैक्टर से कम होती है। हां, अगर यहां वेवलेंथ लैम्डा ए है तो यहां लैम्डा ए डिवाइड बाय 1.2, अगर यहां लैम्डा ए है तो यहां लैम्डा ए डिवाइड बाय 1.5, अगर यहां लैम्डा ए है तो यहां लैम्डा ए डिवाइड बाय 1.8 होगा, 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 होगा। सबसे ज्यादा वेवलेंथ को कमजोर किसने किया? सबसे ज्यादा वेवलेंथ को कम किसने किया? सी ने। यानी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा होता है तो मीडियम डेंसर ज्यादा होता है, तो वेलोसिटी कम होती है, तो वेवलेंथ कम होती है। ठीक है, ठीक है ना। स्नेल्स लॉ कहता है, सुनना ध्यान से बात को, ध्यान से, एकदम ध्यान से सुनना बात को, ध्यान से सुनना, ध्यान से, ध्यान से। Sine I divide by sine R बराबर होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के, यही कहता है ना स्नेल्स लॉ। अब एक बात बताओ, अगर आई हमने तीनों केस में सेम रखा है, एग्जांपल से समझा रहा हूं, कोशिश करो समझने की। आई यहां भी 30 है, आई यहां भी 30 है, आई यहां भी 30 है, यानी ये साइन आई हो गया मेरे बेटे कांस्टेंट, तीनों केस में कांस्टेंट हो गया। हां सर सही बात है, साइन आई तो चेंज हो नहीं रहा, साइन आई तो चेंज हो नहीं रहा है ना। लेकिन एक बात बताओ, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सी का सबसे ज्यादा है या नहीं है? मेरे साथ बने हुए हो ना, मेरे साथ बने रहना। साइन आई कांस्टेंट हो गया है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा किसका है? सी का ज्यादा है, और जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा होगा, maths कहती है कि उसका साइन आर उतना ही कम होगा, इनवर्सली, इनवर्सली, ओ भाई इनवर्सली, डायरेक्टली इनवर्सली, लेकिन ये तो कांस्टेंट हो गया, तो एन के बढ़ने से साइन आर घटेगा, यानी आर भी कम होगा, यानी बेंडिंग सबसे खतरनाक जो होगी, बेंडिंग सबसे खतरनाक जो होगी वो सी में होगी। मानते हो कि नहीं मानते इस बात को? मैंने कुछ नहीं कहा भाई, पुरानी बातों को लिंक किया बस। जो बातें अब तक हुई हैं आपके माइंड में कहीं ना कहीं हैं, उन डॉट्स को कनेक्ट करने का काम किया मैंने, बस इतना ही किया।
किया या नहीं किया? आग लगा रहे हो ऑलरेडी। बात समझ में आ गई क्या? बात समझ में आ गई क्या? यह पूरी बात समझ में आई क्या जो ऊपर लाइन लिखी है? हैं? इसमें मैंने कोई गलती तो नहीं करी? इस लाइन को लिखने में मैंने कोई गलती तो नहीं करी? इस लाइन को समझने में आपने कोई गलती तो नहीं करी? अरे बोलो, अरे बोलो, अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा होगा तो मीडियम डेंसर ज्यादा होगा, और डेंसर ज्यादा होगा तो उतना ही स्पीड को कम रखेगा और उतनी ही वेलोसिटी भी कम रहेगी। और भैया रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा तो साइन आर कमजोर, साइन आर कमजोर तो बेंडिंग उतनी ही ज्यादा। यानी अगर मैं ये कहूँ कुछ भी अंदाजे से कि भाई यहाँ पर एंगल आर जो आता है वो 25 डिग्री आता है, यहाँ पर एंगल आर जो आएगा हो सकता है वो 20 डिग्री आएगा, और यहाँ खतरनाक वाली रिफ्रैक्शन होके हो सकता है ये 15 डिग्री आए। कुछ भी वैल्यू ले ली मैंने, आग आपने ऑलरेडी लगा दी है। आई होप बात सारी लिंक हो पा रही है जो पिछला सुनते आए हो, है ना। और मैं इस पूरी चीज को एक्सप्रेशन के फॉर्म में लिखूं, माने फॉर्मूला के फॉर्म में लिखूं। आग रहे, आग ठीक है मैं समझ रहा हूं, तो अंदर वाली आग है तुम्हारी जो निकल रही है, मेरे बिना बोले ही आग लगा रहे हो, मैं समझ गया हूँ। लेकिन सुनो सुनो सुनो, अब बात, बात पूरी करने दो, फिर लगा लेना, कोई बात नहीं, बात पूरी करने दो, है ना। तो sine i by sine r refractive index के बराबर होता है। हाँ हाँ, स्नेल साहब ने कहा था sine i upon sine r बराबर एक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के होता है, है ना, है ना। और आप जानते हो इस बात को कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जितना ज्यादा होगा उतनी ही कम स्पीड होगी, उतनी ही कम वेलोसिटी होगी। यानी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इनवर्सली प्रोपोर्शनल है वेलोसिटी के, और इनवर्सली ही प्रोपोर्शनल है किसके? वेवलेंथ के। मानते हो कि नहीं मानते इस बात को? मानते हो कि नहीं मानते इस बात को? यानी, यानी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जितना ज्यादा वेलोसिटी उतनी कम, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जितना ज्यादा वेवलेंथ भी उतनी कम। यही सारी पुरानी बातें थी, है ना। अब मैं सबको एक ही धागे में पिरो दूँगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की डेफिनेशन बता के, फिर आप आराम से आग लगाना, अभी रुक जाओ, ठीक है। मैं एक ही डेफिनेशन दूँगा और यह सारी बात आपस में पिरो जाएगी। कैसे? सुनो, यह रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की डेफिनेशन से आया हुआ फॉर्मूला है। क्या कहता है यह फॉर्मूला? यह कहता है कि जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसी भी मीडियम का होता है ना, किसी भी मीडियम का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है ना, वो इसके बराबर होता है, इसके बराबर होता है। यह क्या लिखा हुआ है? यह लिखा हुआ है speed of light in vacuum. Speed of light in vacuum वो क्या होती है? वो होती है सी है ना, थ्री इंटू टेन की पावर एट वही होती है। और डिवाइड किससे करना है? Speed of light in given medium यानी वी। और ये किसके बराबर है? ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बराबर है। एक बात बताओ, एक बात बताओ, ये वी क्या है? ये speed of light in medium है, यानी नीचे वाली है। मेरे साथ बने रहना, नहीं तो बात क्लियर नहीं होगी पूरे तरीके से। मेरी, मेरे साथ बने रहना प्लीज। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है? एयर की, एयर वाली या वैक्यूम वाली वेलोसिटी ऊपर और मीडियम वाली नीचे। यार मैं यहां से मीडियम वाली ही तो वेलोसिटी निकाल रहा था। कैसे निकाल रहा था? वी को ऊपर लेके जाता हूं, है ना, और एन को नीचे ले जाता हूं, ये हो जाएगा सी बाय एन। भाई मैं यही तो कर रहा हूं तब से। ये देखो c by x, c by डेढ़, ये देख, ये देख c by one point two, c by one point five, c by one point eight. मैंने कोई नया काम नहीं किया, मैं पहले से ही लिख चुका हूं। ये, ये डेफिनेशन जो मुझे दे रहा है ना ये साइंटिस्ट लोग मिलके, ये पहले ही लिख चुका हूं कि अगर एयर में सी होगा तो यहां सी बाय रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा, अगर यहां पर सी होगा तो यहां पर सी बाय रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ही होगा। और यही तो है, यही तो है, अगर सी होगा तो मीडियम के अंदर सी बाय एन होगा, है ना, सी बाय रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा। और वही है ये, ये जो फॉर्मूला, ये जो फॉर्मूला ऊपर लिखा हुआ है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का, वो सी बाय वी ऐसे ही तो आया है। वी को ऊपर ले गया, एन को नीचे ले गया, ठीक है ना। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है? ऊपर रखना है एयर या वैक्यूम वाली स्पीड को और नीचे रखना है मीडियम वाली स्पीड को, दोनों का रेशियो ही रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, दोनों का रेशियो ही रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, ठीक है। अब एक स्टेप आगे और बढ़ते हैं, एक स्टेप आगे और बढ़ते हैं। देखो अभी अभी हमने क्या देखा कि n जो है, n जो है वो c बाय we है, है ना, n जो है वो c बाय we है। मेरे साथ बने रहना, ठीक है ना, थोड़ा सा टाइम लगता है लेकिन बात समझ में आती है। N is equal to c by v है, है ना। ये देखो जरा, n is equal to c by v है, है ना, और ये एयर की चर्चा है, ये मीडियम की चर्चा है, है क्या नहीं? ये भी एयर की चर्चा है, इंसिडेंट एंगल तो एयर वाला होता है, ऊपर वाला, और ये आर कौन सा होता है? मीडियम वाला। और ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसका है? मीडियम का है। ये ध्यान रखना, नीचे वाले का होता है ये, हमेशा हमेशा ध्यान रखना, ये नीचे वाले का होता है, ऊपर वाला तो एयर है, ऊपर वाला तो एयर है। ये हमेशा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसका लिया जाता है? मीडियम का लिया जाता है हमेशा। एयर का तो वन होता है, है ना, एयर का तो वन है, ये मीडियम का लिया जा रहा है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक है। अच्छा, इसको आगे बढ़ाएं अगर हम, तो ये आता है lambda A upon lambda M. इसको भी वीएम लिख लेता हूं क्योंकि मीडियम की चर्चा है। ये भी किसका है? एयर का, और ये किसका है? मीडियम का। मैं इसको डब्बा बंद कर रहा हूं, आप मुझे बताओ कि ये वाला एक्सप्रेशन आपके पल्ले बैठा या नहीं बैठा।
एक बात और सुन लो, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ता है तो आप जानते हो मीडियम की, मीडियम में लाइट की स्पीड घटती है, मीडियम में वेवलेंथ भी घटती है और आर भी घटता है। यही बात यहां लिखी हुई है। एन बढ़ता है, डेंसिटी बढ़ती है, वेलोसिटी घटती है, वेवलेंथ घटती है, आर घटता है, बेंडिंग बढ़ती है। ये सब वही बातें हैं, बस इसको maths में लिख दिया है, इसको मैथमेटिकली लिख दिया है। बातें वही हैं, बातें वही हैं। समझ में आया तो आगे लगाओ फटाफट, समझ में आया तो आगे लगाओ, समझ में आया तो आगे लगाओ फटाफट। हाँ मैं रिपीट कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, मैं रिपीट कर दूंगा, कोई टेंशन नहीं है। अच्छा ये लैम्डा में कैसे आया, नहीं आया समझ में? ठीक है ठीक है ठीक है। अच्छा इधर तक तो आ गया, यहां तक तो आ गई ना बात। ये बताओ, ये बताओ। अरे आ, ठीक है, आग ही आग दिख रही है मुझको। जो जिनको नहीं आया उनको बत, उनसे, उनसे पूछ रहा हूं, यहां तक तो आ गया भाई, वेलोसिटी तक तो आ गया ना, वेलोसिटी तक आ गया, भून दो, वेलोसिटी तक तो आ गया समझ में ना, वेलोसिटी तक तो आ गया, वेलोसिटी तक आ गया, आगे लैम्डा भी बता रहा हूं, वेलोसिटी तक आ गया, ठीक है, यस यस आ गया, आ गया, सारा आ गया, ठीक है ठीक है ठीक है, बढ़िया है। देखो sine i by sine r refractive index के बराबर होता है। यह बात किसने बोली? स्नेल ने। यह स्नेल की चर्चा थी, है ना। एन बराबर सी बाई वी होता है, यह रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का डेफिनेशन है, ये अभी अभी देखा हमने, है ना। तो यहां तक तो बात समझ में आ गई, लेकिन ये लैम्डे में कैसे गया ये समझ नहीं आया होगा, है ना। ये वेलोसिटी वेवलेंथ में कैसे चली गई ये समझ नहीं आया होगा। अब सुनो जरा, ये, ये चर्चा क्लास नाइन्थ की है, क्लास नाइन्थ साउंड चैप्टर की, ठीक है, क्योंकि v is equal to wavelength times frequency होता है, ठीक है, वेलोसिटी बराबर वेवलेंथ टाइम्स फ्रीक्वेंसी होता है, इसलिए इस वेलोसिटी को, ये लाइट की स्पीड है ना, स्पीड ही तो है, इसको मैं क्या लिख सकता हूं, लैम्डा v लिख सकता हूं। मतलब मैं इसको ऐसे लिखता हूं, रुक जाओ देखना जरा, मैं c की जगह पर क्या लिख सकता हूं, यानी वेलोसिटी को क्या लिख सकता हूं, लैम्डा टाइम्स न्यू, है ना। तो wavelength of air times the frequency ऐसे लिख सकता हूं, अपॉन में मीडियम में जाएगा तो मीडियम का वेवलेंथ टाइम्स फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी से फ्रीक्वेंसी कट गया। अरे फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट रहती है, बताया तो था, फ्रीक्वेंसी इज सोर्स डिपेंडेंट, ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, क्यों? क्योंकि सोर्स पे डिपेंड करती है ये, ठीक है ना। तो फिर मैं इस सी को सीधा वेवलेंथ लिख सकता हूं, इस वेव, इस वेलोसिटी को भी क्या लिख सकता हूं? वेवलेंथ लिख सकता हूं, क्योंकि फ्रीक्वेंसी से फ्रीक्वेंसी कट गया, फ्रीक्वेंसी से फ्रीक्वेंसी कट गया, फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट होता है, जो कांस्टेंट होगा वो कट जाएगा, ठीक है ना भाई। अब हजम करनी पड़ेगी ये बात आपको, क्योंकि नाइन्थ क्लास का यहां तो साउंड पढ़ो, ठीक है ना, वहां पे डिराइव करते हैं इसको, वहां पे इसकी डेरिवेशन है, तो वेवलेंथ भी पढ़ाते हैं, फ्रीक्वेंसी भी पढ़ाते हैं, सब कुछ पढ़ाते हैं वहां, है ना। तो ये बात है, ठीक है। अब लाइट भी एक वेव है भाई, जैसे साउंड एक वेव है वैसे लाइट भी वेव है, तो वेव की प्रॉपर्टीज तो लेके आएगी, वेवलेंथ भी लाएगी, फ्रीक्वेंसी भी लाएगी, है ना। तो आपने नहीं पढ़ा तो पढ़ना चाहिए भाई, साउंड पढ़ाया गया है, है ना, तो मन करे तो पढ़ लेना, नहीं तो घोट लो, अभी पी जाओ, यही बोल सकता हूं, अभी पी जाओ, बाद में निकाल के देखना क्या पिया था, ठीक है। तो ये आपका फॉर्मूला है भाई, साइन आई बटा साइन आर बराबर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है, ये स्नेल भाई साहब ने कहा है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वेलोसिटीज का रेशियो होता है, ये उसकी अपनी डेफिनेशन है, और वेलोसिटीज खुद वेवलेंथ के प्रोपोर्शनल होती है, ये नाइन्थ क्लास का कॉन्सेप्ट है वेलोसिटी का, वेव वेलोसिटी का, ठीक है ना। तो ये वो वाला फॉर्मूला है नाइन्थ क्लास का, ठीक है, वहां से आया ये। ओके, तो ये सारी बातें जब जोड़ बना लेंगी तो आपको बात समझ में आएगी कि ये जो मैं लिख रहा था आप ही के इनपुट से, तो जब आपको ये बात समझ में आती है तो ये मैथ समझ में क्यों नहीं आती? मेरे को तो समझ में नहीं आ रहा। अरे भाई भाषा अलग है, ये अंग्रेजी है, ये मैथ है, ये अंग्रेजी है, ये maths है, ये अंग्रेजी है, ये maths है। अंग्रेजी समझ में आ गई तो maths भी समझ लो भाई। physics को पढ़ने की कई भाषाएं हैं, उसमें से एक भाषा maths है। physics को पढ़ने की बहुत सारी भाषाएं हैं ना, physics तो बहुत सारी भाषाओं में पढ़ाई जाती है, तो उसमें से एक भाषा maths है, तो ये maths में पढ़ाई गई है, ठीक है। ये एक ही बात लिखी है, जो ये लिखा है वो ये भी लिखा है, ठीक है ना। तो कोशिश करो, पीने की कोशिश करो, समझने की कोशिश करो इस बात को, ठीक है। ये कोई नई बातें नहीं है, I hope आप ये बातें पढ़ रहे हो पहले से, ठीक है। एक लास्ट टॉपिक रह गया जो कि है टाइप्स ऑफ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे। देखो एक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, और एक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है रिलेटिव, रिश्तेदार, रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक है। दो प्रकार का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है, ठीक है ना। एक होता है एब्सोल्यूट और दूसरा होता है रिलेटिव, ठीक है। एब्सोल्यूट क्या कहता है जरा सुनना। एब्सोल्यूट यह कहता है प्यारे बच्चों कि ऊपर लिया गया है एयर, नीचे कुछ भी ले ले, जो मन करे वो ले ले, उसी का refractive index absolute refractive index कहलाया करेगा, ठीक है। शर्त सिर्फ इतनी है कि पहला मीडियम एयर या वैक्यूम होना चाहिए।
बस इसको कहते हैं एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। एक बार फिर से, एक बार फिर से, अगर पहला मीडियम यानी इनकमिंग लाइट का जो मीडियम है, इनकमिंग लाइट कहां से आएगी भाई? यहां से आएगी ना, ये इनकमिंग लाइट का मीडियम है, है ना। इनकमिंग मीडियम अगर एयर वैक्यूम हो, इनकमिंग मीडियम अगर एयर वैक्यूम हो तो जिस मीडियम में घुसी है उसका एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाला जाता है, उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहते हैं। ठीक है सर, फिर रिलेटिव क्या होता है? रिलेटिव में यही है जो इसमें नहीं है, रिलेटिव में वही है जो इसमें नहीं है। इसमें क्या है? इसमें यही है कि भाई पहला मीडियम एयर और वैक्यूम होना चाहिए, इसमें नहीं होना चाहिए, यही फर्क है। इसमें पहला मीडियम एयर वैक्यूम चाहिए, इसमें नहीं चाहिए। तो सर क्या चाहिए? कुछ और चाहिए, कोई भी और चलेगा, कुछ भी खिचड़ी पकाओ कोई दिक्कत नहीं, कुछ भी खिचड़ी पकाओ कोई दिक्कत नहीं। इसको ले लो मीडियम वन, इसको ले लो मीडियम टू, शर्त है कि ये एयर या वैक्यूम नहीं होना चाहिए। एक्चुअली पता है क्या, यही असली रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, ये तो एक स्पेशल केस है, कह सकते हैं कि नहीं? असली रिफ्रैक्टिव इंडेक्स तो यही है, ये तो एक स्पेशल केस है कि बस मीडियम वन को एयर या वैक्यूम ले लिया तो एब्सोल्यूट कहलाने लगेगा। किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स? नीचे वाले का, है ना। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमेशा नीचे वाले का निकलता है, चर्चा हमेशा नीचे वाले की होती है, चर्चा हमेशा मीडियम की होती है, लाइट हमेशा इसमें कम होती है, वेवलेंथ हमेशा इसमें कम होती है, बेंडिंग इसमें होती है, एंगल इसमें घटता है, एंगल इसमें बढ़ता है, हमेशा नीचे वाले मीडियम की चर्चा होती है बेटा, ठीक है ना। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो निकालेगा वो मीडियम टू का निकालेगा, ठीक है ना। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो यहां निकलेगा एक्स का निकलेगा, ऊपर तो एयर है, ऊपर तो वैक्यूम है, समझ में आया? तो ये कहानी है। एब्सोल्यूट का मतलब क्या हुआ कि एयर वैक्यूम से आ रही एक्स में जा रही, एयर वैक्यूम से आ रही एक्स में जा रही, यहां किसी मीडियम वन से आ रही मीडियम टू में जा रही, कोई दिक्कत नहीं, कहीं से कहीं भी जा सकती है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन फॉर्मूला कैसे लिखा जाएगा, ठीक है ना, फॉर्मूला कैसे लिखा जाएगा समझ लो। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला क्या आता है, पहले रिलेटिव बता देता हूं, ठीक है, कि भाई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसका निकलता है, टू का निकलता है हमेशा, नीचे वाले का निकलेगा, ठीक है। और रिलेटिव के केस में ना हम इसको ऐसे लिखते हैं, refractive index of two with respect to one is equal to ऊपर वाली वेलोसिटी ऊपर, नीचे वाली वेलोसिटी नीचे, यानी ऊपर वाला जो मीडियम है उसकी, उसके अंदर मान लो वेलोसिटी we one है और नीचे वाले मीडियम में वेलोसिटी मान लो we to है, तो बस यहां पर we one लिखना, यहां पर we to लिखना, खत्म हो गया, हो गया। यह फॉर्मूला है रिलेटिव का, ऊपर वाली स्पीड ऊपर, नीचे वाली स्पीड नीचे, मीडियम वन की स्पीड ऊपर, मीडियम वन, मीडियम टू की स्पीड नीचे, ठीक है। और मीडियम टू का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकलेगा वन के रिस्पेक्ट में। बिल्कुल सेम तरीके से अगर यहां पर भी लिखे तो क्या होगा, हम यहां लिखेंगे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसका, एक्स का, क्योंकि नीचे वाले का निकलता है हमेशा, है ना। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसका, एक्स का, इज इक्वल टू क्या लिखेंगे, सी बाय वी एक्स, है ना। जो अब तक आपने पढ़ा है, जो अब तक आपने पढ़ा है वो एब्सोल्यूट ही पढ़ा है। मैंने हर बार ये बोला ना कि पहला मीडियम एयर या वैक्यूम है, ऊपर से एयर वैक्यूम से लाइट आ रही है तो refractive index C by V लिखा जाएगा। लेकिन अगर पहला मीडियम एयर ना हुआ तो, पहला मीडियम वैक्यूम ना हुआ तो, तो, तो रिलेटिव की चर्चा होगी फिर। समझ गए? यही फर्क है दोनों के अंदर, ठीक है। एब्सोल्यूट में पहला मीडियम एयर, देखो A for absolute, A for air, याद रख लो, याद रख लो भाई, A for absolute, A for air. और पहला एयर है तो नीचे कुछ भी हो ये एब्सोल्यूट ही निकलेगा, यानी सी बाई वी करके निकल जाएगा, ठीक है ना। लेकिन अगर पहला मीडियम एयर ना हुआ, वैक्यूम ना हुआ, तो भैया ये कहानी चलेगी, है ना। ऊपर मीडियम कुछ, नीचे मीडियम कुछ, उसकी वेलोसिटी ऊपर, उसकी वेलोसिटी नीचे, तो वी वन बटा वी टू, है ना। और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कैसे लिखेंगे, two with respect to one, ठीक है। ये चर्चा है। एक बार फाइनल रिपीट कर रहा हूं, ठीक है, फिर आप लोग आग लगा सकते हो, अभी रुक जाओ, थम जाओ, फिर आग लगा लेना, ठीक है। एब्सोल्यूट ए से स्टार्ट होता है, मतलब एयर पहला मीडियम लेना है। रिलेटिव में कुछ भी ले सकते हो, ऊपर नीचे, बस पहला मीडियम एयर नहीं लेना। पहला एयर ले लिया, पहला वैक्यूम ले लिया, तो फिर तो वो एब्सोल्यूट बन गया ना, तो वो नहीं लेना यहां पे रिलेटिव के अंदर, ठीक है ना। तो कोई भी दो मीडियम हो सकते हैं और दोनों की वेलोसिटियां ऊपर लिख लो, ऊपर नीचे लिख लो, है ना, पहले वाले की पहले, बाद वाले की बाद में। यहां पे भी ऐसा ही, ऊपर वाले के ऊपर, नीचे वाले के नीचे। ऊपर वाला कौन है, सी, नीचे वाला कौन है, वी, सी बाय वी। ऊपर वाला कौन है, वन, नीचे वाला कौन है, two, V one by V two. और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमेशा नीचे वाले का निकलता है, यहां भी नीचे वाले का निकल रहा है, यहां भी नीचे वाले का निकल रहा है। यहां टू कॉमा वन लिख लिया, टू विद रिस्पेक्ट टू वन ऐसे, और यहां पर एक्स लिख लिया, ठीक है जी। समझ में आए तो आगे लगाओ। इसी के साथ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पर लेक्चर होता है पूरा, लेकिन हम लोग अब न्यूमेरिकल करने वाले हैं जो कि बहुत जरूरी है, ठीक है ना। न्यूमेरिकल करने वाले हैं जो कि बहुत जरूरी है, और न्यूमेरिकलों से ही सीखोगे, ठीक है जी। जो कुछ सीखोगे न्यूमेरिकल से ही सीखोगे भाई। भाई फ्रीक्वेंसी वेवलेंथ की चर्चा ना करो, नहीं है टाइम, आपको अपने लिए टाइम निकालना पड़ेगा, है ना, और साउंड जाके पढ़ना पड़ेगा। यहां चर्चा नहीं हो सकती कि वेवलेंथ क्या है, फ्रीक्वेंसी क्या है, है ना। हाँ, एक बच्चे ने यहां पूछा, बच्ची ने पूछा यहां कि रिलेटिव में नीचे एयर हो तो, तो वो रिलेटिव ही है बेटा। मैंने आपसे बस इतना बोला ना कि पहला मीडियम एयर या वैक्यूम नहीं होना चाहिए, दूसरे मीडियम की तो मैंने बात ही नहीं करी। तो जब पहला मीडियम एयर या वैक्यूम होगा तो तो एब्सोल्यूट है, रिलेटिव में नीचे हो सकता है एयर या वैक्यूम, ठीक है ना, ओके।
बढ़िया बढ़िया, बहुत बढ़िया, सही समझ में आ रहा है बच्चों को। आइए आइए हम लोग चलते हैं और न्यूमेरिकल पर चर्चा करते हैं, ठीक है। Refractive index of a material is 1.5, ठीक है। If velocity of light in vacuum is इतना, find the velocity of light in material. ऐसे क्वेश्चन आते हैं सिंपल सिंपल, एकदम टुच्चे क्वेश्चन, ठीक है। क्या कह रहा है एक बार जरा सुनते हैं, ठीक है। आंसर नहीं देना, आ, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, आंसर नहीं देना, आंसर नहीं देना, क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन करते हैं, मैं कर रहा हूं, मैं कर रहा हूं क्वेश्चन, ठीक है। देखो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसी मटेरियल का 1.5 है, यानी हम उस मटेरियल को x मान लेते हैं, ठीक है ना। वो nx जो है वो 1.5 है, ठीक है। बोल रहा है कि वैक्यूम के अंदर जो स्पीड होती है वो हमको पता ही है पहले से, हमें मत बता, थ्री इंटू टेन की पावर एट होती है मीटर पर सेकंड, है ना। तो बोल रहा है वेलोसिटी ऑफ लाइट मटेरियल में कितनी होगी, यानी vx बताना है आपको। आप सबसे पहले मुझे यह बताओ, आंसर नहीं चाहिए, आंसर नहीं चाहिए, आंसर नहीं चाहिए, आप मुझे सिर्फ इतना बताओ यह क्वेश्चन एब्सोल्यूट का है या यह क्वेश्चन रिलेटिव का है, तभी हम फॉर्मूला लगा पाएंगे ना। इतना बताओ बस आप, यह क्वेश्चन एब्सोल्यूट का है या यह क्वेश्चन रिलेटिव का है, बताओ। हाँ इजी ही आते हैं भाई क्वेश्चन, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में मुश्किल ये भी नहीं होते बच्चों से बात ये, ये भी नहीं कर पाते हैं। बताओ ये रिलेटिव है कि एब्सोल्यूट है? है कुछ 10% अभी भी जो बोल रहे हैं रिलेटिव है। मुझे बताओ रिलेटिव कैसे है, रिलेटिव कैसे है बेटा? वैक्यूम नहीं लिखा दिख रहा तेरे को, है? एयर या वैक्यूम नहीं दिख रहा तेरे को लिखा हुआ? एयर से लाइट आ रही है ना और मीडियम में जा रही है, तो एब्सोल्यूट बोलेगा, रिलेटिव कैसे है, है ना। लेकिन हाँ 90% से ज्यादा बच्चे यहां पर एब्सोल्यूट ही बोल रहे हैं, और एब्सोल्यूट के लिए जो फॉर्मूला होता है वो होता है n is equal to C by V, simple formula. अबे है तो उसका भी वैसा ही है, तो उसका भी वैसा ही, V one by V two ही तो है उसका, क्या दिक्कत है, यहाँ टू कॉमा वन है बस, है ना। जिसकी, जिसका, जिसका वेलोसिटी नीचे रखते हैं उसी को निकाल रहे होते हैं हम, है ना। है तो फॉर्मूला उसका भी सेम, ऊपर वाली स्पीड ऊपर, नीचे वाली स्पीड नीचे, कोई बात नहीं। आओ एन रखते हैं यहां पर 1.5, सी है थ्री इंटू टेन की पावर एट, और नीचे वेलोसिटी है मीडियम की, वेलोसिटी ऊपर ले जाओ, डेढ़ नीचे ले आओ। क्या क्रॉस मल्टीप्लाई करने में कोई दिक्कत होती है क्या? क्रॉस मल्टीप्लाई करने में क्या दिक्कत होती है भाई? डेढ़ दूनी तीन आएगा, टू इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड, ठीक है जी। ये आपकी वेलोसिटी आ गई किसमें, एक्स में, वीएक्स है, वीएक्स है ना। अगर ये एनएक्स है तो ये वीएक्स है। बोला ना, जिस भी मीडियम की निकाल रहे हैं वेलोसिटी उसकी नीचे रहेगी। आओ एक और क्वेश्चन देखते हैं।
आप मुझे बताइए, refractive index of water is इतना और refractive index of glass is इतना, ये एब्सोल्यूट दिए हैं या रिलेटिव दिए हैं, क्या मानते हो? पहले पूरा क्वेश्चन पढ़ लेना, पहले पूरा क्वेश्चन पढ़ लेना फिर बताना, पहले पूरा क्वेश्चन पढ़ लो फिर बताओ। ये क्वेश्चन हाई लेवल है, हाई लेवल मतलब पचास परसेंट बच्चे ही कर पाते हैं क्वेश्चन को, फिफ्टी परसेंट नहीं कर पाते, दस में से पांच ही बच्चा कर पाएगा, पांच पेन नहीं उठाएगा इसको देख के। बताइए, refractive index of water is डेढ़ और refractive index of glass is one point eight, ये रिलेटिव है या एब्सोल्यूट है? पचास परसेंट से ज्यादा बच्चे गलत आंसर दे रहे हैं, मतलब मेरे एस्टिमेशन से ज्यादा बच्चा नहीं कर पाएगा इसको, मतलब या गलत करेगा। रिलेटिव नहीं है आंसर, आंसर एब्सोल्यूट है, क्योंकि आपने पूरा क्वेश्चन पढ़ा ही नहीं। पता क्यों नहीं पढ़ा? क्योंकि मेरी पूरी बात सुनी ही नहीं। मैंने कहा था पूरा क्वेश्चन पढ़ के फिर आंसर करना। आओ मैं पढ़ाता हूं क्वेश्चन, मेरे साथ पढ़ो आओ। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाटर का दिया हुआ इतना, मुझे नहीं पता ये एब्सोल्यूट है क्या है क्या नहीं है ना। ग्लास का इतना दिया है, मुझे नहीं पता एब्सोल्यूट है या क्या है, अभी हम, अभी मैं कंफ्यूज हूं, है ना। रिलेटिव बोलने वालों अभी तुम कंफ्यूज हो, ये पता नहीं क्या है, है ना। Find the refractive index of water with respect to glass, ये शब्द दिखा रहा तुमको, with respect to, V W R T, with respect to, इसका मतलब है कि रिलेटिव तुमको निकालना है, रिलेटिव दिया नहीं हुआ, रिलेटिव निकालना है। बोला था क्वेश्चन पूरा पढ़ या निकालना है इसको। बोल रहा है फाइंड कर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पानी का ग्लास के हिसाब से। विद रिस्पेक्ट टू का मतलब होता है हिसाब से, पानी का कांच के हिसाब से और फिर कांच का पानी के हिसाब से निकालना है। दिया नहीं हुआ, गिवन नहीं है वो। अब सुनो मेरी बात ध्यान से, जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा जिसमें विद रिस्पेक्ट टू लिखा है तो वो रिलेटिव होता है, और जिसमें विद रिस्पेक्ट टू नहीं लिखा होता ना वो एब्सोल्यूट होता है। नोट कर इस बात को, कॉपी में नोट कर, कॉपी में इस बात को नोट कर। आंसर नहीं चाहिए तेरा, आंसर नहीं चाहिए भाई, सॉरी भी नहीं चाहिए, आंसर भी नहीं चाहिए, हाथ भी मत जोड़। नोट कर पहले इस बात को। विद रिस्पेक्ट टू लिखा हो, दो मीडियम के बीच में विद रिस्पेक्ट टू लिखा हो तो वो रिलेटिव होता है, और अगर कुछ नहीं लिखा हुआ तो एब्सोल्यूट होता है। लिखो, नोट का पॉइंट बना और लिख, नोट का पॉइंट बना और लिख जल्दी।
नोट करो, लिखो नोटेड, नोटेड लिखो, फिर आगे बढ़ूँगा। जब तक नोट का पॉइंट नहीं बनाएगा। विद रिस्पेक्ट टू लिखा है तो रिलेटिव है, और कुछ नहीं लिखा तो एब्सोल्यूट है। नोट कर लिया? अब ये क्वेश्चन करते हैं, आओ। ये कह रहा है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पानी का दिया हुआ डेढ़, ये एब्सोल्यूट है या रिलेटिव है? आपको कहीं इसके बाद वाटर के बाद कहीं दिख रहा है विद रिस्पेक्ट टू लिखा हुआ क्या? नहीं ना, सीधा लिखा कि वाटर का डेढ़ होता है, वाटर का डेढ़ होता है, सीधा लिखा हुआ है, तो ये एब्सोल्यूट ही है। जो सीधे सीधे लिखे हैं वो एब्सोल्यूट ही है। और कह रहा है कि कांच का इतना होता है, तो ये भी एब्सोल्यूट ही है। यानी यहाँ पर पानी का, वाटर का डेढ़ दिया हुआ है, ये एब्सोल्यूट है, और यहाँ पर कांच का, ग्लास का 1.8 दिया हुआ है, ये एब्सोल्यूट है। ठीक है, आपको इन दोनों की हेल्प, हेल्प लेते हुए क्या निकालना है वो सुनो। आपको फाइंड करना refractive index water with respect to glass, ये रिलेटिव है। जहाँ विद रिस्पेक्ट टू शब्द दिख जाए, डब्ल्यू आर टी दिख जाए, वो रिलेटिव है। ठीक है, तो आपने refractive index water with respect to glass निकालना है, डब्ल्यू कॉमा जी है ना, मीडियम वन कॉमा टू, ये निकालना है। ठीक है, और फिर आपने glass with respect to water भी निकालना है, यानी ये भी निकालना है। ठीक है ना, उड़ जाते हैं बेटा अच्छे अच्छों के तोते, इतनी इंफॉर्मेशन को क्लासिफाई करने में ही तोते निक-, तोते उड़ जाते हैं आधों के। तो तभी मैंने बोला था पचास परसेंट बच्चा गलत करता है या पेन ही नहीं उठाएगा, तो बाकी आंसर दे ही रहे हैं यहाँ पर, और वो सही दे रहे हैं होपफुली। बाकी मैं करके दिखाता हूँ आपको। ठीक है, तो अब बात को समझना कैसे सॉल्व करेंगे इनको। ठीक है, सबसे पहले आप ये बताओ, ये दोनों एब्सोल्यूट है ना यार। एब्सोल्यूट का फॉर्मूला क्या होता है? एब्सोल्यूट का फॉर्मूला क्या होता है? एब्सोल्यूट का फॉर्मूला होता है सी बाय वी, सही बात है। तो एन डब्ल्यू खोलूँगा तो सी बाय वी डब्ल्यू आएगा, ऐसी एन जी खोलूँगा तो क्या आएगा बताओ, बताओ। एन डब्ल्यू खोला तो सी बाय वी डब्ल्यू आया, एन जी खोलूँगा तो क्या आएगा? एन जी खोलूँगा तो क्या आएगा? बढ़िया, C by V G, C by V G, ठीक है, ये आएगा। बढ़िया बढ़िया, सी बाय वी जी आएगा, सही है सही है, ठीक है। अच्छा, अब मैं आपसे पूछता हूँ कि अगर मैं एब्सोल्यूट वाले खोलूँगा तो इसका फॉर्मूला कैसे लिखूंगा? एप्स, मैंने एब्सोल्यूट वालों का फॉर्मूला लिख लिया, मैं रिलेटिव वाले खोलूंगा। ये रिलेटिव वाले हैं ना, ये ये दोनों रिलेटिव वाले हैं ना, इनका फॉर्मूला कैसे खुलेगा जरा ध्यान से सुनना। इसका फॉर्मूला ऐसे खुलता है कि सर जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाल रहे होते हैं ना, उसकी वेलोसिटी को हमेशा नीचे रखते हैं। ये बात याद है कि नहीं? यहां पर W निकाल रहे हैं, वेलोसिटी नीचे रखी है। यहां पे ग्लास निकाल रहे हैं, वेलोसिटी नीचे रखी है। यहां वाटर का निकाल रहे हैं, वेलोसिटी नीचे रखी है। यहां ग्लास का निकाल रहे हैं, वेलोसिटी नीचे रखेंगे और बचे हुए के ऊपर रखेंगे। यहां कौन बचा हुआ है? यहां ग्लास बचा हुआ है तो वी ग्लास ऊपर आएगा। यहां वाटर बचा हुआ है तो यहां वी वाटर ऊपर आएगा। इस तरीके से फॉर्मूले खोलने सीखने पड़ेंगे पहले आपको। स्टेप वन, यहां पे आंसर लिखना नहीं है। स्टेप वन, पैनिक करना नहीं है। स्टेप वन, हार मानना नहीं है। स्टेप मैन स्टेप वन, बौखला जाना नहीं है। क्वेश्चन को देख के, क्वेश्चन को देख के जो हाथ पांव फूल जाते हैं ना, वो स्टेप वन नहीं होता क्वेश्चन को करने का। स्टेप वन ये है कि आपको कम से कम गिवन लिखना आए और उसके बाद फॉर्मूले खोलने आए। तो गिवन लिखना मैंने सिखा दिया आपको ऑलरेडी, पैनिक करने की बात नहीं है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है ही कुछ ऐसा, <laughs> है ना, टफेस्ट टॉपिक मानता हूं मैं इसको, पढ़ाने में भी और सीखने में भी, लेकिन कैलकुलेशन के मामले में कुछ भी नहीं है। कैलकुलेशन के मामले में कुछ भी नहीं है कहानी, लेकिन बहुत लंबी चौड़ी है, ठीक है। तो बात ये चल रही थी कि भाई जो एब्सोल्यूट है वो सी बाय वी करके खुलते हैं, जो एब्सोल्यूट है वो सी बाय वी करके खुलते हैं, और जो रिलेटिव है वो जिसका खोलना है उसको नीचे रखना है। ग्लास खोला, ग्लास नीचे रख दिया, वाटर खोला, वाटर नीचे रख दिया, ठीक है। मुझे एक बात बताओ, आपको फाइंड क्या करना है? ये और ये फाइंड करने हैं ना, ये दोनों फाइंड करने हैं ना आपको। तो आपको ये फाइंड करने के लिए क्या चाहिए? आपको ये फाइंड करने के लिए क्या चाहिए? आपको ये फाइंड करने के लिए एक तो वीजी चाहिए और एक वीडब्ल्यू चाहिए, ये दो ही आइटम चाहिए ना आपको। एक वीजी चाहिए, एक वीडब्ल्यू चाहिए। यहां भी देखो वीडब्ल्यू वीजी यही तो है। तो यहां आपको वीजी और वीडब्ल्यू कहां से मिलेंगे? वीजी वीडब्ल्यू कहां से लाओगे? अरे जो गिवन है वहां से लाएंगे, है ना। तो गिवन कहां है? ये देखो, ये रहा वीडब्ल्यू और ये रहा वीजी। निकालो यहां से वीडब्ल्यू, निकालो यहां से वीजी। सर कैसे निकालें? आओ देखो, एनडब्ल्यू कितना है? एनडब्ल्यू डेढ़ है। सी की वैल्यू कितनी होती है? सी की वैल्यू होती है थ्री इंटू टेन की पावर एट, और अपॉन में क्या लेंगे? वीडब्ल्यू लेंगे, है ना। और यहां भी देख, यहां भी देख, एनजी कितना है? वन पॉइंट एट है। सी की वैल्यू कितनी है? थ्री इंटू टेन की पावर एट है, और डिवाइड में क्या लेंगे? वीजी लेंगे। यहां से वीडब्ल्यू निकाल लिया भाई आपने, वीडब्ल्यू निकाला यहां पुट कर दिया, वीजी निकाला यहां पुट कर दिया, आंसर आ जाएगा। करो, करिए, खुद करिए भाई, खुद करो, इतना तो आना चाहिए तुमको करना भाई। इतने कैसे तुम्हारे हौसले ठंडे हैं? वैसे तुम आग लगाते रहते हो यार, इतने हौसले कैसे ठंडे हैं? वीडब्ल्यू ऊपर जाएगा, डेढ़ नीचे आएगा, तो थ्री इंटू टेन की पावर एट डिवाइड बाय डेढ़, थ्री इंटू टेन की power eight divide by one point eight, ठीक है। ये वीडब्ल्यू आ गया, ये वीजी आ गया। और सॉल्व करना है कर लो, मैं तो नहीं करता, उठा के सीधा रख दो यहां, ठीक है ना, उठा के सीधा रख दो यहां पर। वीजी की वैल्यू कितनी है, वीजी की वैल्यू कितनी है, थ्री इंटू टेन की power eight divide by one point eight whole divide by three into ten की पावर एट डिवाइड बाय डेढ़, ठीक है जी। ये देखो, ये देखो, क्या ही था ये, क्या ही कैलकुलेशन है भाई, कुछ भी नहीं है। ये डिनोमिनेटर बन गया, ये ऊपर जाके न्यूमरेटर बन गया। 1.5 डिवाइड बाय 1.8, पॉइंट से पॉइंट भी कट गया, पांच तीन से काट दो इसको, तीन पंजे पंद्रह, तीन छिके अठारह, पांच बटा छह इज द आंसर। और यहां पर कुछ नहीं, इसका बिल्कुल उल्टा है ये, ये रेसिप्रोकल ही तो है, और ये रेसिप्रोकल ही तो है, ये क्या होगा, ये होगा छह बटा पांच। आंसर, आंसर। जितना तुम पैनिक कर रहे हो ना, उतना डरावना है भी नहीं है क्वेश्चन। आपको बस स्टेप बाय स्टेप सीखना है कि क्या करना है, और फिर करनी है प्रैक्टिस। जब मैं कर सकता हूं, यहां पर 50% ज्यादा लोग कर सकते हैं, तो बाकी क्यों नहीं कर सकते? बाकी 40% लोग क्यों नहीं कर पाते इस क्वेश्चन को? इसलिए क्योंकि धैर्य नहीं है, धीरज नहीं रखते, पेशेंस नहीं रखते, हाथ पांव फुला लेते हैं, पैनिक कर जाते हैं। डरने वाली क्या बात है, सीख के ही तो होगा, सीखना पड़ेगा, गलती करनी पड़ेगी, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी भाई, आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। अब मेरे कहने पर ना, मेरे कहने पर आप इस क्वेश्चन को कम से कम 3 बार और करेंगे, ठीक है, जिनसे भी ये क्वेश्चन नहीं हुआ, ठीक है ना, मेरे कहने पर ये question same question same values के साथ 3 बार करना है आपने, ठीक है, 3 बार करना है, और तीनों बार सॉल्यूशन आपके सामने होना चाहिए, फिर तो नहीं घबराओगे, फिर तो नहीं डर लगेगा, सॉल्यूशन आपके सामने होना चाहिए, ठीक है ना। इतना कर लो, इतना कर लो। चौथी बार ये क्वेश्चन बोर्ड में भी आ गया ना अगर, आपको डर नहीं लगेगा, क्योंकि कोई भी चीज टफ तो होती नहीं ना, नहीं होती है, <laughs> है ना भाई, नया होता है, टफ तो होता ही नहीं, तो टफ नहीं है ये, ये बस नया है, तुमको नया लग रहा है क्योंकि तुमने किया नहीं, है ना। उड़ान वाले बच्चों से पूछो, उन्होंने सब कुछ किया हुआ है, ये तो बाप लेवल है, दादा लेवल भी किया हुआ उन्होंने तो इसका, है ना, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। इसको 3 बार करना है ना, 3 बार, और सॉल्यूशन को सामने रख के करना, फिर बताना मुझे कि हुआ या नहीं हुआ, कॉन्फिडेंस आया कि नहीं आया? करके ही आएगा, ठीक है। चलो एक बार फिर से, एक बार फिर रिपीट कर रहा हूं, ठीक है। देखो जब कुछ भी ना दिया होता तो एब्सोल्यूट ही होता है। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर अगर डेढ़ लिखा है तो वो एब्सोल्यूट ही लिखा हुआ है, ग्लास अगर लिखा है तो एब्सोल्यूट ही लिखा है, और अगर विद रिस्पेक्ट टू करके लिखा होता है तो वो रिलेटिव होता है, ठीक है। विद रिस्पेक्ट टू करके लिखा है तो रिलेटिव है। तो मैंने क्या किया, मैंने सब कुछ गिवन लिख लिया, एब्सोल्यूट वाले भी लिख लिए और रिलेटिव वाले भी लिख लिए, है ना। फिर मैंने उनका फॉर्मूला खोलना सीखा कि फॉर्मूला कैसे खोलते हैं। तो एब्सोल्यूट का फॉर्मूला खुलता है सी बाय वी से, तो सी बाय वी लिख लिया, यहां भी सी बाय वी लिख लिया। और रिलेटिव का कैसे खुलता है भाई, जिसका खोलना है उसको नीचे रखना है, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाल रहे हो वो डिनोमिनेटर में, बचा हुआ न्यूमरेटर में, जिसको निकालना है वो डिनोमिनेटर में, बचा हुआ न्यूमरेटर में, ठीक है। अब सवाल उठता भाई मुझे निकालना क्या है, मुझे ढूंढने ये दोनों, और ये दोनों ढूंढने के लिए मुझे ये दोनों ढूंढने पड़ेंगे। तो ये दोनों कहां से मिलेंगे भाई, गिवन से मिलेंगे। गिवन से पूछो क्या तेरे पास वीजी है, ओ भाई क्या तेरे पास वीजी है, हाँ है, तो निकाल, निकाल लिया। वीडब्ल्यू, क्या तेरे पास वीडब्ल्यू है, हाँ वीडब्ल्यू है, कहां है, निकाल लिया और रख दिया और काट दिया, आंसर आ गया। तीन बार करना है सॉल्यूशन देख के, और चौथी बार बताना मुझे कि हुआ या नहीं हुआ, पक्का हो जाएगा, ठीक है। घबराने वाली बात नहीं होती, घबराने से कुछ नहीं होगा, ठीक है। जैसे मुझे आता है, जैसे इन सबको आता है, वैसे तुमको भी आएगा, ठीक है। घबराने वाली बात नहीं है, ठीक है ना, हूं मैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलो आगे बढ़ा जाए, स्फेरिकल लेंसेज पर चलते हैं, ठीक है। लास्ट लेग है इस चैप्टर की, उसके बाद पावर का छोटा टॉपिक है, वो हम 10-15 मिनट के अंदर निपटा लेंगे। मेन टॉपिक यही है लेंसेज, और इस पर न्यूमेरिकल जो आते हैं, ठीक है। तो देखो भैया दो प्रकार के लेंस होते हैं, एक होता है कॉन्वेक्स, ऐसे उभरा हुआ दोनों तरफ से, और एक होता है कॉन्केव, दोनों तरफ से दबा हुआ होता है। डायग्राम में बनाया जाए तो ऐसे बनाया जाता है कॉन्वेक्स को, और ऐसे बनाया जाता है कॉन्केव को। अब देखो केव यहां पर आपके, आपके सामने आत्म साक्षात्कार कर रही है। <laughs> कौन? केव। केव बोले तो, केव बोले तो गुफा, दोनों तरफ गुफाएं हैं, है ना, दोनों तरफ से दबा हुआ है। तो याद रखना केव जो होगा वो दबा हुआ होगा और वहीं लाइट पड़ रही होगी, है ना। तो इसके दबा हुए हिस्से पे ही क्या पड़ेगी, लाइट पड़ेगी। और कॉन्वेक्स कैसा है, उभरा हुआ है ना, बल्ज्ड बाहर है, बल्ज होकर के बाहर आया हुआ है, है ना, बल्ज होकर के बाहर आया हुआ है, ठीक है। एक बच्चा पूछ रहा है कि डायरेक्ट लगा सकते हैं क्या शॉर्टकट? भाई सब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा तो कोई शॉर्टकट नहीं लगाना, जिस तरीके से मैंने किया उसी तरीके से करना है। शॉर्टकट उनके लिए होता है जिनको लॉन्ग कट पता हो। बिना लॉन्ग कट के जो शॉर्टकट लगाते हैं ना, वो भटक भी सकते हैं, ठीक है। तो पहले लंबा रास्ता सीखो, शॉर्टकट उसके बाद आता है, ठीक है। पहले कॉन्सेप्ट सीखो, पहले प्रैक्टिस करो, पहले मेहनत करो, शॉर्टकट मत ढूंढो।
ठीक है, मैं समझ रहा हूं कि शॉर्टकट क्यों लगाने हैं तुमको, लेकिन अगर तुम मेहनत से बच के शॉर्टकट लगा रहे हो ना तो वो ठीक नहीं है। मेहनत से बच के शॉर्टकट नहीं लगते कभी भी, है ना, फिर वो शॉर्ट सर्किट हो जाते हैं, शॉर्टकट नहीं शॉर्ट सर्किट। इसलिए शॉर्टकट मत सोचो, पहले लॉन्ग कट पर फोकस करो, लॉन्ग कट को करना सीखो, उसके बाद शॉर्टकट भी सीखेंगे। लेंस ये जो आपके सामने बना है ये कॉन्वेक्स है, लेंस ये जो आपके सामने बना है ये कॉन्केव है। कॉन्केव लेंस डाइवर्जिंग होता है नेचर में, यानी फैलाने वाला होता है। यहां पर नेचर उल्टा है बेटा, कुछ ध्यान से सुन लेना मेरी बात को, यहां नेचर उल्टा है। वहां पर कॉन्केव मिरर में कॉन्केव कन्वर्जिंग था, यहां कॉन्वेक्स कन्वर्जिंग होगा। वहां पर कॉन्वेक्स डाइवर्जिंग था, यहां कॉन्केव डाइवर्जिंग है। ठीक है, कॉन्केव यहां डाइवर्जिंग है और कॉन्वेक्स यहां कन्वर्जिंग है। ये कन्वर्जिंग लेंस है, ठीक है, और ये डाइवर्जिंग लेंस है। अच्छा जी, अब इनको स्फेरिकल क्यों कहा जा रहा है? अगेन स्फेरिकल इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि ये वाला कर्वेचर जो है ये एक बड़ा गोला, क्या खुल गया भाई, हाँ, ये एक बड़ा गोला घूमेगा, है ना, इधर भी घूमेगा, दोनों साइड घूमेगा, है ना, इधर भी घूमेगा, इधर भी घूमेगा, यहां भी घूमेगा, क्योंकि ये वाला कर्वेचर है वो इस स्फेयर का पार्ट है और ये वाला जो कर्वेचर है ये इस स्फेयर का पार्ट है, समझे ना, है ना। तो जब ये एक गोला घूमा तो इसका भी सेंटर मिलेगा, और जब ये गोला घूमा तो इसका भी सेंटर मिलेगा, है ना। इस सेंटर को सी नहीं कहते, इस सेंटर को 2F कहते हैं। इस सेंटर को भी 2F कहते हैं। 2F का मतलब होता है ट्वाइस ऑफ फोकस, यानी इसका और ऑप्टिकल सेंटर का, इसको बोलते हैं ऑप्टिकल सेंटर। जो एकदम लेंस का मिड पॉइंट होता है उसको ऑप्टिकल सेंटर बोलते हैं। तो ऑप्टिकल सेंटर और 2F के बीच का जो ये मिड पॉइंट है ये है F। ऑप्टिकल सेंटर और 2F के बीच का जो मिड पॉइंट है वो है F। ये सिस्टम है, ठीक है। और यहां से लेकर के यहां तक का डिस्टेंस रेडियस ऑफ कर्वेचर है, है ना, और यहां से लेकर यहां तक का डिस्टेंस जो है वो फोकल लेंथ है। वो तो आप समझते ही हो, है ना। ओ से लेकर के डिस्टेंसेस नापे जाएंगे, यहां ओ से डिस्टेंस नापे जाएंगे, ओ से यहां नापेगा फोकल लेंथ, ओ से यहां नापेगा रेडियस ऑफ कर्वेचर, ऐसा वाला सिस्टम है, ठीक है। अच्छा, अब ये ऑप्टिकल सेंटर है भाई, बीच वाला, है ना, इसका गोला घुमाया, इसका गोला घुमाया, इस कर्वेचर में लिया इसको, तो ये सेंटर आएगा, इसको भी 2F कहते हैं। ये भी गोला वहां घूमेगा तो इसका सेंटर यहां आएगा, इसको भी 2F कहते हैं। इसका इसका मिड पॉइंट F होता है, इसका इसका मिड पॉइंट भी F होता है, ठीक है। कंफ्यूजन ना हो, कंफ्यूजन ना हो इसलिए लेफ्ट हैंड वाले को 1 1 कहते हैं और राइट वाले को 2 2 कहते हैं। लेफ्ट वाले को 1 1 कहते हैं, राइट वाले को 2 2 कहते हैं।
ठीक है ना। अब, अब बारी आती है लाइट फेंक के मारने की, है ना। अब हम इसके ऊपर लाइट फेंक के मारते हैं, ये मारी, ये मारी, ये फेंक के मारी और ये फेंक के मारी, ठीक है। तो क्या होगा पता है, ये लेंस ना कन्वर्जिंग नेचर का है, ये लेंस इकट्ठा करने वाले नेचर का है। तो ये क्या करेगा पता है, ये सबको लाके फोकस पर इकट्ठा कर देगा, ये सबको लाके फोकस पर इकट्ठा कर देगा, ये सबको लाके फोकस पर इकट्ठा कर देगा, ये सबको लाके फोकस पर इकट्ठा कर देगा। और अगर इसके ऊपर डालेंगे पैरेलल लाइट, इस पर डालेंगे तो ये क्या करेगा वो भी देख लो, एक दो ही दिखाता हूं, ठीक है, ये तो कंफ्यूज हो जाओगे। हाँ, तो अगर इसके ऊपर पैरेलल लाइट गिरेगी तो क्या होगा पता है, ये डाइवर्ज करता है यानी फैलाता है, तो ये अपनी मर्जी से थोड़ी फैला देगा। अगर इस पर लाइट गिरी है तो ये अपनी मनमर्जी थोड़ी चलाएगा यार, ये फैलाएगा तो सही, लेकिन इस फोकस से बात करके फैलाता है, ऐसे इस फोकस से बात करके फैलाता है, ऐसे, ठीक है। डाइवर्ज तो करेगा लेकिन इस वाले फोकस से बात करेगा, ये भी कन्वर्ज तो करेगा और इस फोकस पर लाके कन्वर्ज करेगा, यानी इसके राइट वाला फोकस जो है ना वो एक्टिव फोकस है, उसे बोलते हैं रियल फोकस। और इसका जो ये वाला फोकस है ना इसको बोलते हैं वर्चुअल फोकस, ये यहां पर एक्टिव फोकस का काम करता है, है ना। मतलब इसके इस वाले फोकस का महत्व नहीं है, इसके राइट वाले फोकस का महत्व नहीं है, है ना। और इसी के बेसिस पर हम फोकल लेंथ का साइन डिसाइड करेंगे, वो बाद की बात है, न्यूमेरिकल जब देखेंगे तब, ठीक है। इतना समझ लेना कि ये इकट्ठा करता है और ये फैलाता है, ठीक है। और सारे पॉइंट्स ध्यान रखना, F one to F one O, F two to F two, O, F one to F one, two F two, F two to F two, ठीक है, ये सब ध्यान रखना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कुछ टर्मिनोलॉजी लिखी हुई है भाई, सुन लो। ऑप्टिकल सेंटर क्या होता है? लेंस का सेंटर। प्रिंसिपल एक्सिस क्या होती है? Line passing straight through the optical centre, जो सीधी लाइन पास हुई है ये वाली, ये वाली, इसको प्रिंसिपल एक्सिस ही कहते हैं, ठीक है। फोकस क्या होता है? Point where refracted rays meet और अपीयर टू मीट, जहां एक्चुअली मीट करे या फिर लगे के मीट करे, है क्या नहीं? यहां तो एक्चुअली मीट करती ही है और यहां लगता है कि मीट कर रही है, लेकिन एक्चुअली में तो भाग गई ना, एक्चुअली में तो भाग गई ना, यहां लगता है कि मीट करती है, सही बात है ना। Focal length, distance between focus and optical centre, O और एफ के बीच के डिस्टेंस को फोकल लेंथ कहते हैं। और टू एफ क्या हो गया? ट्वाइस ऑफ फोकल लेंथ। और आर क्या हो गया? रेडियस ऑफ कर्वेचर हो गया। वो सारी वैसी की वैसी बातें हैं जो आप पढ़ चुके हो ऑलरेडी, ठीक है ना। नेचर की बात हम कर चुके हैं, नेचर की बात हम कर चुके हैं कि लाइट को इकट्ठी करता है और ये लाइट को फैलाता है, है ना, ये लाइट को फैलाता है, इस फोकस से यूज करता हुआ, इस फोकस से यूज करता हुआ फैलाता है, ठीक है ना, ये सारी बातें हैं, है ना, ऑलरेडी पढ़ चुके हैं हम, ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ठीक है। आइए इमेज फॉर्मेशन करने के लिए रूल्स जान लें कि क्या-क्या रूल्स हैं इमेज को ऑब्टेन करने के लेंसेज के अंदर, ठीक है। शुरू करते हैं फटाफट से। तो देखो भाई, ये ऑप्टिकल सेंटर होता है, ये F1 होता है, ये 2F1 होता है, ये F2 होता है और ये 2F2 होता है, है ना। रूल नंबर, सारे रूल एक ही में सिखा दूं ना, टाइम क्या लगाना है ना, सीख तो जाओगे रूल, कोई दिक्कत नहीं है, एक ही में सिखा देता हूं, है ना। तो देखो, पहली रे सीधी, पहली रे सीधी, ठीक है ना, जो कि कहां से जाएगी, जो कि कहां से जाएगी, हाँ जी, कहां से जाएगी, पहली रे सीधी कहां से जाएगी, बढ़िया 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 बढ़िया, बहुत बढ़िया, कन्वर्ज होके F2 से जाएगी, यही रूल नंबर वन है। अच्छी बात है भाई, तुमको याद है तो, यही रूल नंबर वन है। Rule number two, rule number two, अगर आपने F1 पर डाली तो बेटा इसका कन्वर्स होता है, इसका उल्टा हो जाएगा, सीधी डाली है तो F2 से जाएगी और F1 पे गिरी है तो सीधी हो जाएगी, F1 पे गिरी है तो सीधी हो जाएगी, ठीक है। मैं लिख रहा हूं साइड में रूल भी, नंबर वन है, अगर आपने पैरेलल डाली, पैरेलल टू पी एक्सिस डाली तो F2 से जाएगी। नंबर दो, अगर आपने F1 से डाली, अगर आपने F1 से डाली तो पैरेलल टू पी एक्सिस हो जाएगी। ये दो रूल हैं। रूल नंबर तीन, अगर आपने ऑप्टिकल सेंटर से डाली तो बेटा ये सीधी निकल जाएगी, कुछ नहीं होगा इसको, अनडेविएटेड, क्योंकि नॉर्मल पे गिरती है ये। हाँ मैं आपको बता दूं, ये नॉर्मल पे गिरती है इसलिए ऐसा है, इसका नॉर्मल यही होता है लेंस का, ये लेंस के इस वाले सरफेस का नॉर्मल यही है, इस वाले सरफेस का भी नॉर्मल यही है, तो सीधी निकल जाती है, अनडेविएटेड निकल जाती है, ठीक है। तो यह है तीसरा रूल, यह तीसरा रूल कि अगर सी पर, सी नहीं सॉरी ओ पर डाली तो अनडेविएटेड निकल जाएगी, ठीक है जी। इन तीन रूल से ही हम लोग सारी इमेज बना लेंगे कॉन्वेक्स की, कोई दिक्कत नहीं, आराम से बन जाएंगे, इन तीनों रूलों से आराम से बन जाएंगे। पहला सुन लो, incident ray coming parallel to principal passes through focus, बहुत बढ़िया, thank you. Incident ray coming from focus after refraction became parallel to principal axis, okay धन्यवाद, मतलब फोकस जाएगी तो पैरेलल हो जाएगी, बहुत बढ़िया बताने के लिए। तीसरा है incident ray coming from O go straight, O से जाएगी बिल्कुल सीधी निकल जाएगी, जो ओ से जाएगी वो बिल्कुल सीधी निकल जाएगी ऐसे, है ना।
कॉनकेव के भी देख लो फटाफट, एक दो ही है इसके भी, एक दो देख लो फटाफट कि भाई अगर सीधी है, अगर सीधी है तो इससे पूछ के फैलेगी, है ना, याद है ना, फोकस से पूछ के फैल जाएगी। ये रूल नंबर वन है। और रूल नंबर टू ऑप्टिकल सेंटर के लिए सीधा वाला ये है ना, ओ के लिए, ठीक है। साइड में लिख रहा हूं। नंबर एक, जो पैरेलल है प्रिंसिपल एक्सिस के, वो क्या करेगी, वो क्या करेगी भाई, इस F1 से पूछ के फैलेगी, है ना, F1 पर अपीयर होती हुई, मतलब वहां से खिंचती हुई जाएगी। नंबर दो, ओ पे अनडेविएटेड, ओ पे अनडेविएटेड, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं फटाफट, आओ आओ इमेज फॉर्मेशन करते हैं। फिर ब्रेक चाहिए, क्यों, क्यों भैया, वाई वाई भाई वाई, क्या जरूरत है ब्रेक की, अब तो खत्म ही करेंगे सीधा भाई, अब कोई ब्रेक ब्रेक नहीं। आओ जी, सबसे पहले ऑब्जेक्ट को रखते हैं इन्फिनिटी पर, ठीक है, सबसे पहले ऑब्जेक्ट आएगा इन्फिनिटी, फटाफट से करते हैं सबको, कोई ब्रेक ब्रूक नहीं भाई, सीधा छुट्टी। O F one, two F one, F two, two F two, O F one, two F one, F two, two F two. Nature बताने के लिए तैयार हो जाओ भाई, नेचर बताने को रेडी रहिए आप। छुट्टी चाहिए तेरे को, ब्रेक चाहिए तेरे को, हैं, पढ़ ले। देखो भाई, दो लाइटें दिखाई पैरेलल, हाँ कोई ब्रेक नहीं भाई, दो लाइट दिखाई पैरेलल, क्या होगा, रूल नंबर वन होगा। रूल नंबर वन क्या है, एफ टू पे मिलेंगी, मिल गई। नेचर बताओ फटाफट जल्दी से, नेचर बता हीरो हीरा लाल, नेचर बता, नेचर बता, नेचर बता, नेचर बता। सबसे पहले पोजीशन, पोजीशन आएगी एट एफ टू, हमेशा वैसा ही देते हैं भाई, सबसे पहले पोजीशन, फिर उसके बाद इसका साइज, साइज होगा हाईली डिमिनिश्ड, है ना, हाईली डिमिनिश्ड, ठीक है। उसके बाद बताओ, उसके बाद बताओ रियल, हाँ रियल है, बिल्कुल रियल है, बिल्कुल रियल है भाई। यहां पर रियल रेज ही मीट हो रही है, ध्यान से देखो, स्क्रीन रखनी पड़ेगी तभी दिखेगी ये, हवा में नहीं बनती दिखेगी, स्क्रीन रखनी पड़ेगी, चाहे आप यहां पर रेटिना रख दो ऐसे तो दिख जाएगी, ठीक है। तो तीन क्या है भाई, रियल है, और चार क्या है, इन्वर्टेड है। रियल के साथ तो इन्वर्टेड फ्री मिलता ही है, अब तो याद हो गया होगा, है ना। तो ये पहला है, बहुत बढ़िया। सेकंड पर चलते हैं, सेकंड पर चला जाए, बियॉन्ड टू एफ वन, बियॉन्ड टू एफ वन रखा, ठीक है। तो पहली रे कैसे निकालू भैया? पहली रे सर से निकालता हूं, सीधी सीधी निकाली, कहां से जाएगी? एफ टू से जाएगी, रूल नंबर वन है, है ना भाई। नेचर बताने की तैयारी करो तुम, आप लोग नेचर बताइए जरा। सीधी जो गई है वो एफ टू से जाएगी और ओ से जो जाएगी वो अनडेविएटेड जाएगी, हाँ कि ना? ओ से जो जाएगी वो अनडेविएटेड जाएगी और इसी के साथ हमारी इमेज जो है वो नीचे बनी है, नीचे, सर नीचे उसका, है ना यार, है ना मेरे भाई, सर नीचे है ना, हेड नीचे है ना इसका। नेचर बताओ भाई, नंबर एक कहां बनी? बिटवीन, वेरी गुड, बहुत बढ़िया बच्चों, बच्चों मजा आ गया बच्चों, between F two and two F two. Number दो, क्या बात है, रियल इन्वर्टेड डिमिनिश, सही है भाई, सही है, डिमिनिश है, डिमिनिश है, बहुत बढ़िया। अच्छा रियल भी है क्या? रियल क्यों है? क्योंकि रियल रेस से मिलकर बन रही है भाई, एक्चुअल वाली रेस ही है, स्क्रीन रखनी पड़ेगी इसको देखने के लिए। नंबर तीन रियल है और चार आपको दिख भी रहा है, इन्वर्टेड है, उल्टी बनती है, है ना, रियल इन्वर्टेड। आइए, ऑब्जेक्ट है two F one, O F one, two F one, F two, two F two. भाई नोट्स बनाते रहना, थक गए क्या? जरूरी है, साथ के साथ प्रैक्टिस हो रही है, साथ के साथ रिवीजन हो रहा है, क्या दिक्कत है? बनाते रहो नोट्स, थकना नहीं है। ऑब्जेक्ट है टू एफ वन, ये रहा आपका ऑब्जेक्ट। सबसे पहले सर से निकालो सीधी रे, हाँ जी, कहां से जाएगी, कहां से जाएगी सर? एफ टू से जाएगी, चली गई। दूसरी कहां से निकाले? ओ से निकालो, अनडेविएटेड जाएगी, और अनडेविएटेड जाके कहां मिली? टू एफ टू पे मिली, उल्टी मिली लेकिन, है ना, सर नीचे मिला। नेचर लिखने की तैयारी करो भाई, नेचर लिखने की तैयारी करो। बोलो भाई नेचर क्या है? नंबर एक, क्या बात है भाई, एट टू एफ टू, बहुत बढ़िया, एट टू एफ टू। नंबर दो, सेम साइज, देवान शुक्ला, क्या बात है। अजय चांद, इंदु कुमारी, आयुष्मान भट्टाचार्य, क्या बात है। नंबर तीन रियल है, क्योंकि रियल रेस से मिलकर मीट कर रही है, स्क्रीन रखना पड़ेगा तभी दिखेगी, रियल के साथ इन्वर्टेड भी आएगा यार, है ना, सर नीचे है ना इसका, इन्वर्टेड।
है ना? बढ़िया बढ़िया। आओ, बिटवीन F one and two F one यहां रखा जाए ऑब्जेक्ट को। फिर से सर से निकालते हैं दो रे, पहली सीधी, जो सीधी है वो एफ टू से जाएगी और दूसरी ओ से निकाल लेते हैं, ये थोड़ा सा और आगे मीट करेगी, मिलवा दें इसको आगे थोड़ा, जाओ बेटा थोड़ा और आगे जाओ, तुम भी जाओ, मना कर रही है यहां कहीं, ये क्या खुल गया भाई, समझ गए ना तुम भाई, है ना? मतलब बड़ी बनेगी ऐसे पीछे बनेगी यहां कहीं, है ना? बड़ी बनेगी अच्छी खासी, पीछे बनेगी। नेचर लिखने की तैयारी करो, nature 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 beyond two F two, बढ़िया। तुम्हारा देख के मैं लिख देता हूं यहां, कॉपी कॉपी करके तुम्हारा बियॉन्ड टू एफ टू। दूसरा बताओ, क्या बात है, एनलार्ज्ड। तीसरा, तीसरा बताओ, ऋषिका उपाध्याय रियल, अजय छाबड़ा, क्या बात है छाबड़ा साहब, नंबर चार इन्वर्टेड, बढ़िया भाई बढ़िया, ठीक है, चार हो गए, चार केस हो गए। फिफ्थ पर चलते हैं, फिफ्थ, पांचवा है optical centre F one two F one F two two F two, object at F one, F one पर रखा। अब तुम सीधा नेचर बताने लगोगे क्या यार, डायग्राम वायग्राम भी बना रहे हो कि नहीं बना रहे? पहली रे सीधी जाएगी कहां से, एफ टू से, दूसरी ओ से, पैरेलल, है ना यार, है ना यार, पैरेलल हो जाएगी ना, पैरेलल वाला हिसाब है। कहां बनेगी, इंफिनिटी बनेगी, इंफिनिटी पे मीट करेगी, ये भी इंफिनिटी जा रही, ये भी इंफिनिटी जा रही, सही बात है, ठीक है ना। Nature of the image number एक, बोलो जल्दी से, इंफिनिटी सही है, एट इंफिनिटी। नंबर दो बोलो, नंबर दो बोलो, रियल इन्वर्टेड बाद में, पहले साइज बोलो, very good, Riya Poddar, highly ली एनलार्ज्ड। नंबर तीन, हाँ हाईली एनलार्ज हो गया, आगे बोलो, आगे बोलो, एट इंफिनिटी भी हो गया, आगे बोलो, आगे बोलो। सरफराज रियल और इन्वर्टेड है, सही है, सही है, यही है, यही है, सही है। छठा, छठा अगेन एक स्पेशल केस है भाई, इंपॉर्टेंट केस है, हटके केस है, बाकी पांचों जैसा नहीं है, समझ रहे हो? हटके, थोड़ा सा हटके, बाकी पांचों की तरह नहीं है ये।
O optical centre F one two F one F two two F two. अच्छा जी, तो ऑब्जेक्ट रखा between F one and O, पीला नहीं हमारा तो दूसरा रंग का था, हाँ पिंक कलर का था, ये रहा पिंक कलर है। कौन सा कलर है ये अब पता नहीं भाई, लड़कियों को पता होते हैं कलर तो, हमारे लिए तो विबग्योर ही कलर है, violet indigo blue green yellow orange red, इसके अलावा कोई कलर पता ही नहीं हमको तो, है ना। लड़कियां बताती रहती हैं ये वो वाला पिंक है, ये वाला पिंक है, कैसे chemistry बताती है ना, क्रिम्सन रेड, बेबी पिंक। <laughs> आओ देखो इसके सर से निकालते हैं भाई, कितनी रे, कितनी रे, दो रे। कहां कहां से निकालें? आईसीएसई के लिए बेटा आ रही है मैराथन, सोलह तारीख से आ रही है, सोलह से। वायलेट है ये? नहीं यार। पर्पल है ये? नहीं यार, कुछ और ही है। ठीक है जो तुम कह रहे हो वही है यार, मान जाते तुम्हारी। ठीक है यार। तो ये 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 पहली सीधी निकाली रे, है ना, पहली रे सीधी निकाली, F2 से जाएगी, F2, ये क्या है, F2 से जाएगी, चली गई, है ना। दूसरी वाली O से जाएगी, दूसरी वाली O से जाएगी। अब आप ध्यान से देखना जरा, ये पैरेलल नहीं है, धीरे धीरे फैलेंगी ये, ये फैलेगी फैलेगी फैलेगी, लेकिन पीछे इकट्ठी होगी। ये फैल रही है फैल रही है फैल रही है, लेकिन पीछे इकट्ठी होगी। तो पीछे इकट्ठी कर देते हैं भाई इसको। अगर पीछे इकट्ठी होना ही चाहती है तो हम कैसे रोक सकते हैं इसको, है ना। तो यहां कहीं मीट किया, तो जहां भी मीट किया वहीं पे ही आप इमेज बना डालेंगे। तो ये इमेज देख लो कैसे हटके बन रही है, देख पा रहे हो, ऑब्जेक्ट रखा है आगे, इमेज बनी है पीछे, मैग्नीफाइड इमेज है, एनलार्ज्ड इमेज है, है ना, और पीछे बनी है। नेचर लिखा जाए बेटा, नेचर लिखा जाए। नंबर एक जल्दी से बता दो, in front of the lens, बहुत बढ़िया, नाम नहीं पढ़ पाया यार। बियॉन्ड नहीं बोलेंगे लाल सिंह बेटा, बियॉन्ड नहीं बोलेंगे लाल सिंह चड्डा, नहीं बेटा, बियॉन्ड टू एफ वन नहीं बोलेंगे इसको हर्षित बेटा, बिहाइंड द लेंस बोलेंगे। क्रिश काजल, बिहाइंड द लेंस, इसको बिहाइंड द लेंस ही कहते हैं। नंबर दो, साइज में कैसी है? बढ़िया ललित चौधरी, चौधरी साहब एनलार्ज है, सही बात है। नंबर तीन, वर्चुअल है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। देखो ये तो फैल रही थी ना, खींच के मिलाया ना, जबरदस्ती भेजा ना पीछे, हाँ तो इसलिए कैसी है ये, वर्चुअल है। अपने अपने हाथ से बनाना खुद इसको, तभी समझ में आएगी ये वर्चुअल। और चौथा वर्चुअल क्या आता है, वर्चुअल क्या आता है, हैं क्या आता है, जल्दी बोलो, कोई नहीं बोल रहा तुम में से, जल्दी बोलो।
वर्चुअल क्या आता है? हाँ Ajay Kumar Kashyap, virtual and erect, जिसका कमेंट दिख जाता है मैं वो पढ़ देता हूं, ठीक है ना। तो ये हो गए छह केस किसके? कॉन्वेक्स लेंस के। कॉन्वेक्स लेंस के छह केस थे। अब बारी आती है कॉन्केव लेंस के बचे हुए दो केस की। आओ जी, आइए आइए चर्चा करें, आइए चर्चा करें। ये है ऑप्टिकल सेंटर, ये है एफ वन, ये है टू एफ वन, ये है एफ टू, ये है टू एफ टू, ये है ऑप्टिकल सेंटर, ये है एफ वन, ये है टू एफ वन, ये है एफ टू और ये है टू एफ टू, ठीक है। इसके दो ही केस है बस, प्यारे प्यारे भोले भाले। एक है इंफिनिटी पर रखा और एक है कहीं भी रख दिया। अरे जहां मन करे वहां रख दो यार, कहां रखूं बताओ, तुम बताओ कहां रखूं। मैं वैसे अपनी मर्जी से रखता हूं, यहां अच्छी इमेज बनती है, है ना, आइडिया है मतलब थोड़ा थोड़ा एफ वन टू एफ वन के बीच में रखो तो ठीक ठाक बनती है, है ना। लेकिन आप ऐसे कहीं भी रख सकते हो। फाइनाइट डिस्टेंस का मतलब है जहां मन करे वहां रखो। आप बेशक से यहां रख दो, यहां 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 जहां मर्जी रख दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। हाँ, पांच घंटे सर पानी पी लो, सही याद दिलाया यार, पी लेता हूं। तुम भी पी लो, तुम भी पी लो। दस सेकंड ब्रेक, दस सेकंड ब्रेक, दस सेकंड ब्रेक गाइस, टेन सेकंड्स का ब्रेक। पी डाला, बोतल खत्म। चलो अब पढ़ाएंगे तुमको बोतल पी के, बोतल पी के पढ़ा रहे हैं आज तुमको। पानी की है यार, पानी की है, और वो भी आधी पी है मैंने, अभी लड्डू भी पड़ा आसिम सर वाला। हाँ तो, तो हम कह रहे थे, क्या कह रहे थे? लेट ओपी। अबे इसमें क्या लेट ओपी यार, दस सेकंड से ज्यादा लग गए क्या? <laughs> चलो देखो, ऑब्जेक्ट एट इंफिनिटी, सीधी सीधी दो रे निकाल दो, है ना। अब तुम क्या कहोगे, तुम यही कहोगे कि भैया हमको फैलना है, तो फैलना है तो ऐसे कैसे फैलोगे? फोकस से पूछ के फैलो। तो फोकस से पूछा, फोकस ने बोला ओके फैल जा। फोकस से पूछा ओके फैल जा, है ना। तो ये कहां दिख रही आपको? कन्वर्ज होती हुई फोकस वन पे कन्वर्ज होती दिख रही, इसलिए जल्दी से भाई, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, सर इज वेरी नॉटी। <laughs> ओ भाई ऐसा क्या कह दिया मैंने? <laughs> हम्म, एट एफ वन, नंबर दो, नंबर दो, साइज बोलो, size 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 size, highly diminished, yes, नाम नहीं पढ़ पाया यार, Maurya, highly, very good very good, highly diminished, हाईली डिमिनिश्ड। नंबर तीन, क्या ये रियल है क्या? नहीं, रियल रे तो भाग गई, रियल रे तो घर छोड़ के भाग गई, ये तो जबरदस्ती खींच के बनाई गई है, वर्चुअल है ये, वर्चुअल है ये। और उसके साथ क्या फ्री मिलता है भाई? इरेक्ट फ्री मिलता है। एक खास बात बताऊं, एक खास बात बताऊं, जैसे कॉन्वेक्स मिरर के अंदर, जैसे कॉन्वेक्स मिरर के अंदर डिमिनिश्ड वर्चुअल इरेक्ट इमेज बना करती थी ना, वैसे ही, वैसे ही इसमें डिमिनिश्ड वर्चुअल इरेक्ट ही बनती है दोनों केस में। कॉन्केव के अंदर, कॉन्केव के अंदर डिमिनिश्ड वर्चुअल इरेक्ट ही बनती है। यहां भी दिखाता हूं, आओ देखो, आइए देखिए जरा। पहली रे सीधी, पहली रे सीधी, इसको ध्यान से देखना जरा, ये फंस जाता है, है ना, ये फंस जाएगा मेरे बच्चे, ध्यान से देखियो इसको, है ना, ये गड़बड़ कर जाता है बच्चा इसके अंदर, ध्यान से देखना। पहली रे सीधी है तो कहां से जाएगी भाई साहब? फोकस से पूछ के भागेगी, है ना, घर छोड़ के भागेगी तो सही, लेकिन फोकस से पूछ के भागी है, चली गई, है ना। और दूसरी रे ऑप्टिकल सेंटर से निकालो, ऑप्टिकल सेंटर से निकालो, ये वाली, ये मीट कहां करती दिख रही है आपको? ये ओ और F1 के बीच में मीट कर रही है यहां पर, हमेशा यही करेगी, हमेशा यही करेगी, ओ F1 के बीच में ही बनती है ये वाली image, always between F1 and O। बाकी तुम बताओ, दो तीन चार तुम बताओ, दो तीन चार तुम बताओ। डिमिनिश है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और बताओ, और बताओ क्या हाल चाल है? रियल इन्वर्टेड नहीं है बेटा, हाईली डिमिनिश भी नहीं है बेटा। और बताओ, और बताओ क्या हाल चाल है? शाद खान वर्चुअल इरेक्ट बता चुका है, तो शाद खान को दे दिया जाए अवार्ड इस बार, ठीक है लो वर्चुअल शाद खान, इस बार तो भाई बाजी मार गया तुम, वर्चुअल और इरेक्ट, ठीक है, बढ़िया बढ़िया बढ़िया। तो ये भाई आठ केस हैं, मस्त मस्त, एक बार जरा देख लो, एक बार नजर मार लो। ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पर रखा, F2 पर बनी, बियॉन्ड टू F1 रखा, F2 to F2 के बीच में बनी, छोटी बनी। F1 पर रखा तो एग्जैक्ट टू F2 पर बनी, सेम साइज बनी, सेम साइज सेम डिस्टेंस, है ना। टू F1 F1 के बीच में रखा तो भाई बियॉन्ड चली गई, बहुत बड़ी बनी, आई भी नहीं हमारे फ्रेम में। F1 पर रखा तो भाई इंफिनिटी भाग गई, वो तो ना मुझे दिखी ना तुम्हें दिखी ना इसको दिखी, भाग गई। और ओ F1 के बीच में रखा तो एक अजीब सा केस, छठा वाला केस, इंपॉर्टेंट वाला केस, पीछे बनी virtual erect enlarged, virtual erect enlarged, बड़ी, ठीक है, बड़ी बनी। उसके बाद दो केस थे कॉन्केव के, एक इनफाइनाइट वाला जिसमें डिमिनिश वर्चुअल इरेक्ट होता ही होता है, फाइनाइट वाला जिसमें डिमिनिश वर्चुअल इरेक्ट होता ही होता है। मुझे बताइए, मुझे बताइए कि आपको इन आठों केसों में कोई दिक्कत है? अगर नहीं है तो आगे लगाओ, सीधा चलते हैं न्यूमेरिकल पर।
सीधा चलते हैं न्यूमेरिकल पर। इनमें कहीं कोई दिक्कत है तो बताइए। सारे केस आपके आंखों के सामने, चाहो मन स्क्रीनशॉट ले लो, आग लगा रहे हो पहले से ही, फटाफट लगा दो सब लोग। हाँ सेम एज कॉनकेव मिरर, बिल्कुल ठीक कह रहा भाई, ठीक है, ले सकते हो आप स्क्रीनशॉट चाहें तो। ये वो है अपनी टेबल छह केसों वाली कॉन्वेक्स लेंस के, है ना, चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, सारी वही है, ठीक है, सब कुछ लिखा हुआ है इसके अंदर, इमेज, साइज, नेचर, ठीक है ना, आप चाहो तो इसको देख सकते हो। वैसे मैं इसको कोई बहुत अच्छी चीज मानता नहीं स्क्रीनशॉट लेके रखने को, लेकिन जब तक आप हाथों से करके नहीं देखोगे ना तब तक वो माइंड में बैठेगा नहीं, है ना। कैसे रट लोगे टेबल, ठीक है, एक जिस देख सकते हो, रिवीजन के लिए चीजें रख सकते हो, है ना, लेकिन इसको आप परमानेंट सोर्स ऑफ नॉलेज या परमानेंट सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन मत बना लेना। आपका सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन आपके नोट्स होने चाहिए जो आपने मेहनत से लिखे हैं, चाहे वो आप ड्यूरिंग द क्लास लिखते हो या आप क्लास के स्टार्टिंग में लिखते हो। मतलब जब टेंथ क्लास शुरू हुई थी, जब आपने पहली पहली बार चैप्टर पढ़ा था, है ना, तो अच्छे खासे सुंदर सुंदर नोट्स बनाए होंगे, बनाए ही होंगे होपफुली, है ना, और नहीं बनाए तो सेशंस के दौरान आपको बनाने चाहिए, ठीक है। चलिए चलिए रिफ्रैक्शन के न्यूमेरिकल पर आते हैं हम लोग। अगेन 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 न्यूमेरिकल करने के लिए दो चीजें चाहिए, क्या साइन कन्वेंशन आनी चाहिए और फॉर्मूले पता होने चाहिए। दो चीजें, साइन कन्वेंशन, फॉर्मूले। आओ चलते हैं, साइन कन्वेंशन और फॉर्मूला <laughs> इसी की चर्चा है, ठीक है। तो देखो यार, देखो यार, अगर मैं बात करूं कॉन्वेक्स लेंस की, ऑप्टिकल सेंटर इसको कहते हैं, F1 इसको कहते हैं, 2F1 इसको कहते हैं, F2 इसे और 2F2 इसे कहते हैं। बात करूं कॉनकेव लेंस की तो भाई ऑप्टिकल सेंटर इसे कहते हैं, F1 इसे कहते हैं, 2F1 इसे कहते हैं, F2 इसे कहते हैं और 2F2 इसे कहते हैं, ठीक है। अगर मेरे बच्चों, अगर मेरे बच्चों, बस बस आग रुक जाओ, आग रुक जाओ, आगे चलते हैं फटाफट जल्दी से, ठीक है। अगर मैंने ऑब्जेक्ट को इस तरफ रखा है, लेफ्ट साइड पर रखा है, ठीक है, तो आप जानते हो कि इसका एक्टिव फोकस ये रहता है, है ना, क्योंकि इसका नेचर कैसा है, इसका नेचर है कन्वर्ज करने का, है ना बेटा, इसका नेचर है कन्वर्ज करने का। और कन्वर्ज कहां करेगा, F2 पर करेगा, ऐसे लाएगा लाइट को और F2 से पास करवाएगा, है ना। तो ये कन्वर्जिंग है, यानी इसका ये वाला फोकस जो है वो एक्टिव है। ऑब्जेक्ट को रखना पड़ता है लेफ्ट पर, ऑब्जेक्ट रहता है लेफ्ट पर। इधर आओ जरा, इधर आओ जरा, अगर मैंने यहां ऑब्जेक्ट रखा है, रे जाती है सीधी, ये इस वाले फोकस को यूज करके फैलाती है अपने आप को, हाँ कि ना। तो यहां पर ये वाला फोकस जो है वो एक्टिव रहता है। सही बात है सर, सही बात है सर। तो या मैं ये कह सकता हूं कि नहीं, बताओ यार, क्या मैं ये कह सकता हूं कि नहीं कि इसका फोकल लेंथ हमेशा प्लस ही लेना, और इसकी फोकल लेंथ हमेशा माइनस ही लेना, ठीक है। और u is always negative, ये आप जानते हो। ऑब्जेक्ट अभी भी यही है, u अभी भी यही है और u यहां भी यही है, है ना। तो u ऑलवेज नेगेटिव है ना, ऑलवेज नेगेटिव ऑब्जेक्ट। ये क्या है? ये हमेशा पॉजिटिव है, है ना, ये हमेशा पॉजिटिव है। फोकल लेंथ कॉन्वेक्स की पॉजिटिव है, कॉन्केव की नेगेटिव है, ठीक है ना। इमेज के बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता, इमेज कहीं भी बनती है, इधर बनती है, इधर बनती है, ऊपर बनती है, नीचे बनती है। इमेज के बारे में कोई बात नहीं कर सकते, हम यू के बारे में कर सकते हैं, हमेशा नेगेटिव है। एफ के बारे में कर सकते हैं जिसमें लड़ाई पड़ती है, यू के लिए तो लड़ाई नहीं है भाई, यू तो हमेशा नेगेटिव है, एफ के लिए लड़ाई होती है। आपको दिमाग से सोचना पड़ता है भाई लेंस कौन सा है, कॉन्वेक्स है क्या, अच्छा राइट साइड फोकस होता है, ओ अच्छा पॉजिटिव लेनी है, कॉन्केव है क्या, उसका भी लेफ्ट साइड होता है, अच्छा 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 नेगेटिव लेनी है क्या, हाँ ऐसा होता है। तो वहां लड़ाई पड़ती है दिमाग की, है ना, तो लड़ाई लड़नी पड़ेगी आपको। ओके, ध्यान रखना बस। रे, ये रेडियस ऑफ कर्वेचर का भी यही सीन है, इसका पॉजिटिव होगा और इसका नेगेटिव होगा, है ना। बढ़िया बढ़िया भाई बढ़िया। अब हम करते हैं फॉर्मूलों की चर्चा फटाफट से। फॉर्मूला, सबसे पहला formula lens formula. Lens formula, lens formula कहता है कि भाई one by F is equal to one by V. वहां प्लस था ना मिरर में, यहां माइनस है। वहां प्लस था ना, यहां माइनस है। ये लेंस है, ये लेंस है बेटा, है ना, ये लेंस फॉर्मूला है। अच्छा, मैग्निफिकेशन, मैग्निफिकेशन का क्या क्या चर्चा भाई इसकी? तो फॉर्मूला सेम है, हाँ फॉर्मूला बिल्कुल सेम है। कौन सा वाला? डेफिनेशन वाला, H I by H O, कि भाई हाइट कितने टाइम्स होगी ऑब्जेक्ट के, है ना, वो सेम है, वो एकदम सेम है, है ना। और दूसरा फॉर्मूला वो अलग है, वो अलग है। उसका वाला था माइनस वी बाई यू, ये वाला है वी बाई यू, ठीक है जी, भूलना नहीं। ये वाला डेरिवेशन से आता है, ये भी डिराइव होके आता है, ये बाय डेफिनेशन आता है। ये तो कॉन्सेप्ट है, ये तो कॉन्सेप्ट से आया है, इसको डिराइव किया जाता है, इसको भी डिराइव किया जाता है। आपको याद करना पड़ेगा, आपको याद करना पड़ेगा। आपके लिए तो, आपके लिए तो डेरिवेशन है नहीं ना, तो आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये भी याद करना, ये भी याद करना, ये बाय डेफिनेशन हो जाएगा, ठीक है। ओके, टूल्स की बात कर लेते हैं। टूल्स, टूल्स बिल्कुल सेम है भाई। टूल किस चीज के थे याद है? टूल किस चीज के थे भाई याद है क्या? हाँ, टूल किस चीज के थे याद है क्या?
टूल किस चीज के थे याद है क्या? जल्दी बताओ कमेंट सेक्शन में फटाफट बताओ, टूल याद है क्या किस चीज के थे, क्या निकालने के टूल थे? हाँ एम के, बहुत बढ़िया भाई, मुझे पता है कोई कोई लैग भी नहीं है और वॉइस भी ठीक है बेटा, है ना, पढ़ लो, पढ़ लो, ठीक है, पढ़ा रहा हूं, पढ़ लो प्यार से। हाँ मैग्निफिकेशन के थे, बढ़िया बढ़िया बढ़िया, टूल्स थे मैग्निफिकेशन के, नेचर लिखने के, है ना, क्योंकि मैग्निफिकेशन से ही नेचर निकलेगा, तो इसलिए जो एम है, है ना, अगर वो वन से बड़ा हुआ तो एनलार्ज्ड है, अगर एम वन के बराबर हुआ तो सेम साइज है, बिल्कुल सेम टूल्स है सारे, लेकिन मैं दो बार क्यों लिख रहा हूं? ताकि तुम भी दो बार लिखो, ठीक है। मैं इसलिए ज्यादा बार लिखता हूं, हर चीज को बार बार लिखता हूं ताकि तुम भी उतनी बार लिखो कि कम से कम सर तो इतने सालों से पढ़ा रहे हैं, साल में भी इतनी साल बार पढ़ा लेते हैं, साल में भी इतनी बार पढ़ा लेते हैं, तब भी सब कुछ लिखते हैं। क्यों? क्या कारण है? क्या चीज, क्या जरूरी, क्यों जरूरी है उस चीज को बार बार करना, क्यों जरूरी है उस चीज को बार बार लिखना? पता है ब्रूस ली की एक लाइन है और बड़ी अच्छी लाइन है, आपने सुनी होगी जरूर। ब्रूस ली कहते थे, ब्रूस ली पता है ना, कुंगफू जूडो कराटे वाले, है ना, बाद में वो एक्टर एक्टर भी थे, है ना, तो कुंगफू क्या नाम है उनका, ब्रूस ली साहब, वो ये कह करते थे कि भाई I fear the man who has practised one kick one thousand times and not that man who has practised one thousand kicks once. अंग्रेजी हो गई ना, हिंदी सुनो। वो कहते हैं कि मैं उस आदमी से डरता हूं जिसने एक किक को, एक किक की प्रैक्टिस हजार बार कर रखी है, ना कि उस व्यक्ति से जिसने एक हजार किक की प्रैक्टिस एक बार कर रखी है, है ना। और यही बात मैं भी अलग स्टाइल में बोलता था, आज ही बोलता हूं कि सौ किताबों को पढ़ने से अच्छा है कि एक किताब को सौ बार पढ़ो, है ना भाई। सौ किताबों को एक एक बार पढ़ने से अच्छा है कि एक किताब को सौ बार पढ़ो। इसलिए मैं प्रैक्टिस में यकीन रखता हूं और practice needs discipline as well as consistency plus repetition. इसीलिए मैं बार बार चीजों को करता हूं, बार बार चीजों को बोलता हूं, बार बार चीजों को लिखता हूं, सेम तरीके से, सेम स्क्रिप्ट से, सेम भाषा में बार बार आपको सेम बात समझाने की कोशिश करता हूं कि रिपीटिशन इज द की। आप जितनी बार रिपीट करते हो ना, अपने माइंड को और ज्यादा उस पाथ पर चलाने के लिए वायबल बना लेते हो, ठीक है ना। जब ब्रूस ली साहब ये बात कह सकते हैं, जिनका जीवन इतना संघर्षमय रहा है ना, तो उनकी बातों का हम कुछ तो सीख ही सकते हैं, है ना। I fear the man who has practised one thousand kicks, I fear not the man who has kicked, who has practised one thousand kicks once, but I fear the man who has practised one kick one thousand times.
है ना। तो इसीलिए मैं बार बार करता हूं उस चीज को, और मैं चाहता हूं कि आप भी करें बार बार, तो कोई नहीं भुला सकता, कभी नहीं भूलोगे और कभी डरोगे भी नहीं, कॉन्फिडेंस बनता है उससे। एम बड़ा है वन से एनलार्ज्ड, एम बराबर है वन के तो सेम साइज है ना, और एम वन और जीरो के बीच में तो डिमिनिश्ड, ठीक है जी। हाँ, अगर एम की वैल्यू पॉजिटिव में है तो वर्चुअल और इरेक्ट है, अगर एम की वैल्यू माइनस में है, है ना, तो वो रियल है और इन्वर्टेड है, ठीक है ना। आइए न्यूमेरिकल पर चलते हैं सीधा, और आपके सामने न्यूमेरिकल आया, करूंगा मैं, ठीक है, करूंगा मैं। आओ देखो, A convex lens produces a real and inverted image of 2.5 times magnified at a distance of 25 centimeter from the lens. Calculate the focal length and power of the lens. कह रहा है कॉन्वेक्स लेंस है जो कि प्रोड्यूस करता है एक रियल इन्वर्टेड इमेज को ढाई गुना बड़ी 25 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर। मैं आपसे यह पूछना चाहता हूं कि 25 सेंटीमीटर क्या दिया, क्या दिया हुआ है, ये 25 सेंटीमीटर क्या है बताइए। कौन कह रहा भाई यू है, हैं? पगला गए हो क्या? अंग्रेजी तो पढ़ लो ढंग से, यू कहने वालों अंग्रेजी तो पढ़ लो भाई। एक कॉन्वेक्स लेंस प्रोड्यूस करता है रियल इन्वर्टेड इमेज ढाई गुना बड़ी 25 सेंटीमीटर से लेंस के। तो इमेज की बात कर रहा है कि ऑब्जेक्ट की बात कर रहा है यार? क्या करते तुम? ये वी है बेटा, ये वी है, 25 सेंटीमीटर का वी है। अब मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि वी को प्लस 25 लेना चाहिए कि माइनस 25 लेना चाहिए, और क्यों? कमेंट में आंसर दो जल्दी से भाई। एक एक न्यूमेरिकल पर जब धागा खोल चर्चा नहीं होगी ना, तब तक दिमाग के घोड़े एक ही दिशा में दौड़ेंगे, और वो मैं नहीं चाहता। हां बताइए, धागा खोल चर्चा करते हैं जरा इसकी। V बराबर 25 सेंटीमीटर का मतलब क्या? पॉजिटिव लें या नेगेटिव लें, और क्यों? क्यों बताना पड़ेगा भाई ना, नॉट आंसर एक्सेप्टेड ही नहीं है।
आंसर एक्सेप्टेड ही नहीं है भैया, क्यों भी बताना है सवाल में, क्यों भी था। आयुष पंत, बहुत बढ़िया पंत साहब, वेरी गुड। आयुष पंत ने सबसे पहले आंसर दिया, कनिष्क रोहिल्ला ने भी दे दिया, टॉक्सिक शुगर ने भी दे दिया, टॉक्सिक शुगर, सुशांत राज ने भी दिया है। प्लस आंसर है बेटा इसका, प्लस पच्चीस ही लेंगे इसको, प्लस पच्चीस सेंटीमीटर लेंगे। पता है क्यों? क्योंकि ये रियल और इन्वर्टेड इमेज बना रहा है, एनलार्ज्ड भी बना रहा है। रियल इन्वर्टेड इमेज, अब अभी अभी तुमने केस देखे आठ, आठ केस तुम्हारी आँखों के आगे मैंने बनाए हैं। अगर तुमने अपने हाथ से बनाए होते ना मेरे साथ साथ, तो इसका आंसर बिल्कुल ठीक देते। है कुछ दस परसेंट बच्चे, उन्हीं से बात कर रहा हूँ, बाकियों से नहीं, बाकियों ने सही दिया है, बस जिन्होंने पहले दिया बस मैंने उनका नाम ले दिया यहाँ पे। अगर आपने अपने हाथ से बनाए होते ना मेरे साथ साथ, आप इसका जवाब कुछ और ना देते, पॉजिटिव पच्चीस ही देते। आप एक बात बताओ, कॉन्वेक्स लेंस में ही रियल इन्वर्टेड इमेज बनती है ना, कॉन्केव में तो बनती नहीं। आ तेरे को शक्ल दिखाऊं, आजा देख, आजा देख, कॉन्केव में तो बनती नहीं, वहाँ तो वर्चुअली बनती है, यहाँ रियल और इन्वर्टेड बन रही है। अब मुझे एक बात बता, रियल इन्वर्टेड हमेशा राइट साइड ही तो बनती है, कभी लेफ्ट साइड देखी है क्या बनती हुई? देखियो, real inverted right side plus में लेंगे V, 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 virtual erect left side negative में लेंगे V, virtual erect left side negative में लेंगे V, virtual erect left side negative में लेंगे वी। समझ जाओ बात को भाई, दिशाओं में घोड़े दौड़ाने पड़ेंगे सारे। आओ कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, सीखेंगे तो ऐसे ही सीखेंगे भाई। वी को प्लस पच्चीस लेना पड़ेगा, ठीक है ना। एम, एम क्या लिखूं एम को बताओ जल्दी से, आंसर नहीं चाहिए भाई, घोड़े दौड़ाने वाले बंदे चाहिए, आंसर नहीं चाहिए। एम बताओ क्या लेंगे, प्लस ढाई या माइनस ढाई बताओ। एम को क्या लेंगे, प्लस ढाई के माइनस ढाई? बढ़िया, माइनस ढाई लेंगे भाई, है ना। और माइनस क्यों ले रहे हैं आप समझ पा रहे हो, रियल इन्वर्टेड इमेज है, रियल इन्वर्टेड के अंदर एम माइनस ही होता है ना। अच्छा जी, फाइंड क्या करना है आप, फोकल लेंथ फाइंड करनी है, एफ फाइंड करना है।
है ना। और फिर पावर फाइंड करनी है, पावर भी बता ही दूंगा अभी, फॉर्मूला बता देता हूं, पावर का कोई दिक्कत नहीं है, है ना। आप बताओ वीएम से एफ कैसे निकालें? बहुत आसान है, बहुत आसान है भाई, बहुत आसान है। एम की वैल्यू होती है, एम का फॉर्मूला होता है वी बटा यू, एम को रखो माइनस ढाई, वी को रखो प्लस पच्चीस, और यू निकल जाएगा, यू ऊपर माइनस ढाई नीचे, u is equal to plus पच्चीस अपॉन में माइनस ढाई, है ना। पॉइंट हटाया, टेन ऊपर आया, पच्चीस से पच्चीस कट गया और यू आ गया माइनस दस। क्या ये यू माइनस में होना चाहिए क्या? बिल्कुल होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। यू का तो फर्ज बनता है कि वो माइनस में ही आएगा, है कि नहीं? अगर यू कभी प्लस में आ रहा हो ना भाई तुम्हारा कैलकुलेट होके, तो एक बार जरा थोड़ा ना सिर पे हथौड़ा मारना, हथौड़ी मारना छोटी सी, कि भाई हमने क्या गलती कर दी, हमने क्या पाप कर दिया कि you plus में आ गया। You plus में आना ही नहीं चाहिए, ये तो पाप है, यू माइनस में निकलना चाहिए हमेशा, समझ गए ना। तो सोचना फिर क्या गलती करी है, प्लस माइनस क्या गलती लिया हमने कि हमारा you plus में आ गया, नहीं आ सकता, माइनस में ही आना है, माइनस में ही आएगा हमेशा। तो यू आ गया माइनस टेन। अब फोकल लेंथ निकाली जाए तो फोकल लेंथ होती है one by F is equal to one by V, lens है तो माइनस लेंगे यहां पे बीच में, है ना। तो वन बाई एफ आपको नहीं पता, वी कितना है भैया, ओ भाई वी कितना है, पच्चीस है, और माइनस यू कितना है, माइनस दस है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, है ना। अब पचास एलसीएम ले लो, चलो पच्चीस दूनी पचास और दस पंजे पचास, सात बटा पचास हो गया। और ये फोकल लेंथ प्लस में ही आती दिख रही है, आनी भी चाहिए। फिफ्टी अपॉन सेवन सेंटीमीटर काट पीट लेना, वो तुम्हारी हेडेक है, कर लेना इस चीज को, है ना। और पावर का फॉर्मूला होता है हंड्रेड बटा एफ इन सेंटीमीटर्स, ठीक है ना, हंड्रेड बाय एफ इन सेंटीमीटर। तो ये चौदह डायप्टर आएगा क्या, चौदह डायप्टर आएगा क्या? हाँ चौदह डायप्टर आएगा बिल्कुल। Power is equal to hundred divide by पचास बटा सात, पचास दूनी पे कट जाएगा सौ का, है ना, और सात ऊपर जाएगा दो से मल्टीप्लाई, पावर आ गई प्लस चौदह डायप्टर, क्योंकि फोकल लेंथ भी प्लस में है तो पावर भी प्लस में होनी ही चाहिए, फोकल लेंथ प्लस में है तो पावर प्लस में होनी ही चाहिए, ठीक है। कोई दिक्कत हो तो देख लो एक बार, कोई दिक्कत हो तो एक बार देख लो। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल पर। लो जी, लो जी, ये तो इजी क्वेश्चन है यार, इसको तो मेरे साथ साथ करना आप, मतलब मैं तो कर ही रहा हूं, आप भी करिए, आप भी करिए। बेशक से स्क्रीन पे देखने की जरूरत नहीं है, कॉपी पे देखो, नोट करो बस और करते जाओ, ठीक है, कॉपी पे लिखते जाओ। सर एम नेगेटिव में क्यों लिया? अशोक पारेख, बहुत पिटाई होगी तेरी, बहुत ज्यादा पिटेगा। ये देख रियल इन्वर्टेड दिया है ना हिंट में क्वेश्चन के, तो एम माइनस में है कि नहीं, ठीक है ना अशोक पारेख।
एक ऑब्जेक्ट है जिसको रखा गया 10 सेंटीमीटर पर फ्रॉम कॉन्वेक्स लेंस, यू हमेशा माइनस ही होता है। Convex lens of focal length 15 centimetre है ना, कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ प्लस ही होती है, है ना, कॉन्वेक्स लेंस की focal length. Sir class twelfth में यू पॉजिटिव, भाई वो कन्वेंशन कुछ और दे रखी होगी, राइट साइड पर रखा होगा ऑब्जेक्ट। चलो यू माइनस टेन लेंगे, ठीक है, एफ लेंगे प्लस पंद्रह। Find the position and the nature of the image, V निकालना है और एम निकालना है, बस नेचर और पोजीशन आ जाएगी। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसको जल्दी जल्दी करते हैं, आप सभी बच्चे कर चुके होंगे इसको I hope. One by V minus one by U, F को पंद्रह प्लस का रखना, वी कुछ ना रखना और यू को माइनस दस रखना, माइनस माइनस प्लस हो जाना, तो ये एक बटा पंद्रह is equal to one by V plus one by ten हो जाना, ये वन बाय टेन को उधर लेके जाना तो वन बाय पंद्रह माइनस वन बाय टेन हो जाना, और ये वन बाय वी, इसको हम तीस ले लेंगे एलसीएम, तो पंद्रह दूनी तीस है और दस तीए तीस है, और ये वन बाय वी है, ये एक आ जाएगा माइनस का, ठीक है ना यार। वी माइनस तीस है क्या, है ना, है ना, वी माइनस तीस है, बहुत बढ़िया। Find position and nature, position आ गई है, नेचर निकाल लेते हैं। नेचर निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा भाई, एम, एम लिखो, एम होता है v by U, v minus तीस है और यू माइनस का दस है, माइनस से माइनस, जीरो से जीरो, तीन आ गया भाई। M is equal to plus three है। क्या कहते हो इसके नेचर के बारे में, क्या कहते हो इसके नेचर के बारे में, क्या कहते हो इसके नेचर के बारे में? सर लड्डू तो खा लो। वरुण सिंह कितना ध्यान रखता है मेरा, वरुण सिंह कितना ध्यान रखता है, कह रहा लड्डू तो खा लो, मन तो कर रहा है, कोई नहीं, लेकिन यार तुमको पढ़ा के ही खाएंगे अब सीधा। बहुत बढ़िया। प्लस का साइन तो यही कहता है कि भाई वर्चुअल और इरेक्ट होगी, और तीन बताता है कि एनलार्ज्ड होगी। बहुत बहुत बढ़िया भाई, जो भी बालक उत्तर दे रहे हैं और सही उत्तर दे रहे हैं, बढ़िया बढ़िया, बहुत बढ़िया। एक और क्वेश्चन पकड़ो भाई, न्यूमेरिकल की कमी नहीं है, करते जाओ, न्यूमेरिकल करते जाओ, खुद से करो, खुद करो कॉपी पे।
अरे काजू कतली नहीं लाए आसिम सर यार, लड्डू लाए हैं, खा लूंगा मैं, कोई नहीं खा लूंगा। क्वेश्चन करो। An object 5 centimeter in length is held 25 centimeter away from converging lens of focal length 10 centimeter. Find position, size, nature, kidney, liver, सब कुछ मांग लिया। An object 5 centimeter length, height of object दे रखी है 5 सेंटीमीटर और उसको 25 सेंटीमीटर पर रखा गया है, यानी ऑब्जेक्ट डिस्टेंस माइनस लेंगे। और कन्वर्जिंग लेंस है, यानी कौन सा लेंस होता है ये? ये कॉन्वेक्स लेंस होता है भाई, इकट्ठा करने वाला है ना भाई, कॉन्वेक्स होता है ना, कन्वर्जिंग इकट्ठा करने वाला। फोकल लेंथ क्या लेंगे? प्लस वाली लेंगे क्योंकि उसकी राइट साइड में फोकस होता है, तो प्लस में टेन लेंगे भाई इसको, ठीक है। यू है, एफ है, वी निकाल लेंगे, उसके बाद एम निकाल लेंगे, उसके बाद एच आई निकाल लेंगे, ठीक है। मैं फटाफट से कर रहा हूं, देखते जाइए। वन बाय एफ बराबर one by V minus one by U, one by ten is equal to one by V minus का माइनस पच्चीस, minus minus plus, one by ten is equal to one by V plus one by पच्चीस, वन बाय पच्चीस यहां जाएगा तो एक बटा दस में से माइनस हो जाएगा। पच्चीस दस का एलसीएम हम सौ ले लें क्या? नहीं, पचास ले लेते हैं। दस पंजे पचास, पच्चीस दूनी पचास, वन बाय वी, पांच में से दो गए, तीन आ गया, तीन बटा पचास is equal to one by V, V निकल के आ गया प्लस का पचास बटा तीन सेंटीमीटर। उसके बाद हम एम निकालेंगे। अरे मैं कर रहा हूं अपनी स्पीड में, तुम भी कर रहे हो ना, ठीक है ना। M is equal to V by U, V है पचास बटा तीन और यू, यू है माइनस पच्चीस, एम आ गया माइनस टू बाई थ्री। क्या कहते हो इस एम के बारे में? क्या कहना है आपका इस एम के बारे में सर? सर प्लीज सर बताइए, sir and my dear ma'am please बताइए, sir and ma'am please tell me, sir and ma'am please tell me what is this minus two by three? What do you mean by this minus two by three? Very educated people around, uh, here on the Physics Wallah Foundation channel today. Very, very educated people talking in English. Yes, please tell me. What do you mean by minus 2 by 3? Okay, very good. Minus means real inverted. Yes. What about 2 by 3? What is 2 by 3? Diminish. Shubhlal Agarwal, क्या बात है भाई। दिव्यांशी चौहान, बहुत बढ़िया है, क्या बात है। बंटी कुमार, छा गया भाई। मनमोहन त्यागी, मजा आ गया भाई। माइनस, माइनस कहता है कि भाई तू रियल है और तू इन्वर्टेड है, तू सच्चा है लेकिन तू उल्टा है। और टू बाय थ्री क्या कहता है? टू बाय थ्री कहता है कि तू वन से छोटा है, टू बाय थ्री वन से छोटा है ना, तो ये क्या बना? ये बना डिमिनिश्ड।
ये बना डिमिनिश्ड, ठीक है जी। और एंड में क्या करना था? एंड में आपको एच आई और निकालना है ना। देखो साइज पूछा है ना इमेज का, इमेज का साइज मींस एच आई निकालना है। नेचर का मतलब एम और पोजीशन का मतलब वी, सब कुछ निकाल लिया। एम इज इक्वल टू ही बटा हो, तो एम है माइनस टू बाई थ्री और ही, ही तो निकालना है, हो दिया हुआ है, हो कितना दिया भाई? हो दिया हुआ पांच, पांच जाएगा ऊपर, दूनी दस बटा तीन is equal to H I, है ना। डेसिमलों में निकालना आपका काम है, हम तो ऐसे ही छोड़ देते हैं। सेंटीमीटर भाई आधा नंबर कट जाएगा मेरा, तो तुम काट लोगे मेरा आधा नंबर, है ना, और तुम्हारे भी कट जाएगा। Sir please take my name, everything about education, ये कोई नाम है क्या? एवरीथिंग अबाउट, नाम लिख अपना, एवरीथिंग अबाउट एजुकेशन। देसी छोरा, देसी छोरे का आंसर तो ठीक आ रहा भाई, देसी छोरे आंसर तो भाई बढ़िया निकाल रहा है। आओ आगे चलें, ठीक है ठीक है ठीक है। एक और, एक और, क्वेश्चनों की कमी नहीं है, करो करो भाई, करो करो, प्रैक्टिस करो। Power of accommodation human eye में आता है वो। यश गर्ग थम जा, थम जा, थोड़ा थम जा यार। एक तो तुम ना नाम ढंग के रख के आओ यार, फिर मैं नाम ले पाऊंगा भाई। ऐसे ऐसे तुम्हारे नाम है, एक्स आ रहा है तुम्हारे नाम में, कैसे प्रोनाउंस करूं उसको? तुम्हारे नाम में एक्स, एक्स को कैसे प्रोनाउंस करते हैं हिंदी में? अबे नाम तो मैं ले लूं, नाम, नाम तो ढंग के रखो। आओ देखो, concave lens of focal length पंद्रह centimetre from image at at a distance of 10 centimeter from lens, how far is the object placed from the lens, what is the magnification nature. करो इसको क्वेश्चन को, करो बाबू। वरुण बेटा ह्यूमन आई का लेक्चर आ चुका है, पहले ही पढ़ा दिया है, ये लास्ट लेक्चर है physics का, लाइट का, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी सबसे पहले आया, फिर ह्यूमन आई आया, फिर मैग्नेटिक इफेक्ट्स आया, है ना, अब लाइट आया। कर रहे हैं, कर रहे हैं, आंसर कर रहे हैं बच्चे, बहुत बढ़िया। A concave, a concave lens of focal length 15 centimetre. हाँ जी, कॉन्केव लेंस की फोकल लेंथ माइनस होगी क्या प्लस होगी? माइनस होगी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, माइनस पंद्रह सेंटीमीटर होगी, वेरी गुड। पहले से बता रहे बच्चे, बच्चों को पता है सर जी पूछेंगे, घोड़े खोल, घोड़े, घोड़े तो खोलेंगे खोलेंगे, धागा तो खोलेंगे खोलेंगे, पहले ही बता रहे हैं पंद्रह <laughs> माइनस में लेंगे, ठीक है। Forms image at a distance of 10 centimetre from the lens. मैं आपसे पूछना ये चाहता हूं कि कॉन्केव लेंस इमेज बना रहा है 10 सेंटीमीटर की, प्लस में लेगा या माइनस में लेगा?
इमेज डिस्टेंस प्लस में लोगे माइनस में लोगे? बताओ बताओ बताओ, प्लस में लोगे माइनस में लोगे? वेरी गुड बेटा, वेरी गुड, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। माइनस में लेंगे क्योंकि कॉन्केव लेंस हमेशा इमेज इधर बनाता है, लेफ्ट साइड में इमेज बनाता है। शक्ल दिखाऊं, देख ले, आराम से देख ले, कोई कोई जल्दी नहीं है, आराम से देख, आराम से, ये देख, ये देख, ये देख, कहां इमेज है, यहां, कहां इमेज है, यहां, है ना, लेफ्ट पे ही इमेज बना रखी है उसने। तो तु, तुझे आना चाहिए, है ना, तुझको ये करना आना चाहिए, तुझे ये पीछे पीछे चीजें लिंक करवानी आनी चाहिए, है ना, बैक में जाके चीजें लिंक करवानी आपको आनी चाहिए। Okay, how far is the object place from the lens, यानी यू निकालना है आपको, मैग्निफिकेशन बतानी है तो नेचर अपने आप पता चल जाएगा। मैं कर रहा हूं फटाफट से इसको, देखते जाइए। One by F is equal to one by V minus one by U. One by F क्या लेंगे यार, एक बटा माइनस पंद्रह, वी को लेंगे माइनस दस और ये होगा माइनस यू। ये माइनस वन बाई यू को यहां ले आओ, इस भाई को वहां ले जाओ, तो one by U is equal to हो जाएगा एक बटा पंद्रह माइनस एक बटा दस, एल सी एम तीस दूनी तीए। यू माइनस में ना आए तो संकट है गहरा, है ना, यहां तो आ रहा तो फिर कोई दिक्कत नहीं। तो यू आ रहा है क्या, माइनस थर्टी सेंटीमीटर, जो कि ठीक ठाक लग रहा है मुझको, ठीक ठाक लग रहा है, आप लोगों का भी सही है। फिर मैग्निफिकेशन की बात कर रहा है, एम, एम होता है वी बाई यू, वी दिया हुआ है माइनस दस, यू दिया हुआ है माइनस तीस, माइनस से माइनस जीरो से जीरो कट गया, एम आ गया one by three. One by three के बारे में क्या कहना है आपका? वन बाय थ्री के बारे में क्या कहना है आपका? बढ़िया, डिमिनिश है, यस। और, और वन बाय थ्री तो यही कह रहा डिमिनिश है, प्लस भी तो है छुपा हुआ, एक छुपा हुआ प्लस भी तो है यहां पर। वो प्लस क्या कह रहा है? वो प्लस कह रहा है कि वर्चुअल और इरेक्ट है, है ना, और ये वन बाय थ्री वाली वैल्यू कह रही है कि डिमिनिश है। सही बात है, सही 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 बात है, है ना। बस और तो कुछ नहीं निकालना था, नेचर था, मैग्निफिकेशन था, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस था, यही था, है ना। चलिए लास्ट टॉपिक पर चलते हैं अपने इस चैप्टर के, जो कि है पावर ऑफ द लेंस पर, ठीक है ना। अच्छा मुझे एक बात बताओ, आप क्या मानते हो किसी चीज की ताकत क्या होती है? फटाफट से चर्चा करते हैं, आप कोई ब्रेक नहीं, पंद्रह मिनट का टॉपिक है, करा के इसको नक्की करते हैं, चैप्टर पूरा खत्म करते हैं, ठीक है। हाँ बताओ यार, किसी चीज की पावर से आप क्या समझते हो? यानी जो भी उसका नेचर है वो उसको अच्छे प्रकार से निभाए, है ना, यही तो होता है भाई। जो भी जिस चीज का नेचर है उसकी पावर बढ़ाने का मतलब क्या कि उसके नेचर को और एनहेंस कर दिया। मान लो भाई ये ये पेन है, इसका काम क्या है? इसका काम है लिखना, इसका काम है लिखना। इसकी पावर को बढ़ाने का मतलब क्या है भाई, ये और अच्छा लिखे, है ना। मैं एक टीचर हूं, है ना, मेरी क्वालिटी क्या है कि मैं पढ़ाता हूं, अगर मैं और अच्छा पढ़ाऊं तो, तो मेरी पावर और बढ़ गई एक तरीके से, है ना। अच्छा आप स्टूडेंट हो तो आपकी पावर बढ़ने का क्या मतलब है? आपके, आप पे पावर होने का क्या मतलब है कि भाई हां हम में डिसिप्लिन हो, सबसे जरूरी है, हमें कंसिस्टेंसी हो, हारना नहीं है, थकना नहीं है, हौसला बनाए रखना है, है ना। और पढ़ते तो रहेंगे ही, पढ़ना तो कंटिन्यू रहेगा, लर्निंग तो एक लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है, वो तो चलता ही रहेगा, है ना। लेकिन स्टूडेंट लाइफ का मतलब हौसला बनाए रखना है, ठीक है ना, उम्मीद बनाए रखना है, होप जगाए रखना है अपने अंदर, और फाइट मारते रहना है हमेशा, है ना। मोटिवेशन जो एंड में देनी थी वो मैंने अभी दे दी, आगे चलते हैं और पढ़ते हैं सीधा, ठीक है। तो लेंस की पावर का क्या मतलब होता है? लेंस की पावर का मतलब होता है कि भाई जो भी लेंस का काम है वो उचित प्रकार से करे, उचित ढंग से करे उसको, है ना। अगर वो इकट्ठा कर सकता लाइट को तो और बढ़िया तरीके से इकट्ठा करे, है ना, और अगर फैला सकता लाइट को तो और बढ़िया तरीके से फैलाए, है ना भाई, यही होगा ना पावर। आइए डेफिनेशन देखते हैं पावर की क्या है। Power of the lens, ability of lens to converge और डाइवर्ज रेज, यानी लाइट को इकट्ठा करने की कैपेबिलिटी और अच्छी होनी चाहिए, या लाइट को फैलाने की कैपेबिलिटी और अच्छी होनी चाहिए, तो बोलेंगे पावर बहुत ज्यादा भाई लेंस की, है ना। तो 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 पावर का फॉर्मूला जो होता है वो होता है one by F, focal length का इनवर्स। लेकिन इसको फील दिलाने के लिए मेरी बात को आपको सुनना पड़ेगा, ठीक है। तो फील दिलाने पर चलते हैं हम, ठीक है। देखो भाई, ये एक पतला लेंस है, ये एक मोटा लेंस है। पतले लेंस की खासियत पता क्या होती है? जो लेंस पतला है ना, जिसका कर्वेचर कम है ना, जिसका कर्वेचर कम है ना, उसकी खासियत ये होती है कि वो दूर का गोला बनाता है, और जो दूर का गोला बनाएगा उसका सेंटर दूर होगा, यानी उसका टू एफ दूर होगा। बोलो हां, अरे बोलो हां, और उसका एफ भी ऑप्टिकल सेंटर से अच्छी खासी दूरी पर होगा।
सही बात है सर, यानी उसकी फोकल लेंथ क्या होगी, ज्यादा होगी। लेकिन अगर लेंस मोटा है तो, अगर लेंस मोटू है तो, मोटा है तो क्या होगा? अगर लेंस मोटा है ना तो इसका गोला छोटा होगा, और इसका गोला छोटा होगा ना तो इसका टू एफ इस ऑप्टिकल सेंटर के पास में ही होगा, और इसका एफ तो यार और पास होगा। फील के साथ समझना इस बात को, इसका एफ तो यार और पास होगा, यानी इसका एफ कम होगा। मोटे लेंसों का एफ कम होता है, पतले लेंसों का एफ ज्यादा होता है। पतला लेंस है, पतला लेंस है, कर्वेचर पतला है तो दूर का गोला बनेगा, दूर का गोला बनेगा तो फोकल लेंथ क्या होगी भैया, ज्यादा होगी। बहुत बढ़िया। मोटा लेंस है तो, मोटा लेंस है तो, तो भाई फोकल लेंथ नजदीक में होगी, पास में होगी। अच्छा अच्छा ठीक है, इससे क्या होगा फिर? कर्वेचर को मोटा पतला करने से क्या होता है, क्या फायदा है पतला लेंस बनाने का, क्या फायदा है मोटा लेंस बनाने का? अब समझ में आएगी वाली बात। देखो मान लो मैंने इस पतले लेंस पर पैरेलल लाइट डाली, ध्यान से सुनना, इस पतले लेंस पर पैरेलल में लाइट डाली तो ये जरा एंगल देखना मोड़ने का, जरा एंगल देखना मोड़ने का, ये कम एंगल से मुड़ेगा, यानी दूर मोड़ेगा, दूर मोड़ रहा है, दूर मोड़ रहा है, है ना। और अगर मैंने इसके ऊपर पैरेलल लाइट डाली तो, अगर मैंने इसके ऊपर पैरेलल लाइट डाली तो बेटा देख मुड़ने का एंगल देखियो, ये देख, ये देख, ये देख, ये देख, मुझे बताओ किसने ज्यादा बड़े एंगल से मोड़ा, किसके मुड़ने की ताकत ज्यादा है, किस किस लेंस के लाइट को मोड़ने की ताकत ज्यादा है, मोटे लेंस की के पतले लेंस की? किसने लाइट को ज्यादा मोड़ा, मोटा लेंस के पतला लेंस? बताओ किसने लाइट को ज्यादा मोड़ा, मोटे लेंस ने के पतले लेंस ने? बोलो जल्दी, किसने लाइट को ज्यादा मोड़ा? मोटे ने। उत्कर्ष राघव, यस, मोटे ने ज्यादा मोड़ा है, थिक ने। अबे एंगल देख भाई, एंगल देख, ये देख सीधी लाइट जा रही थी लेकिन कितने बड़े एंगल से मुड़ गई, कितने बड़े एंगल से डाइवर्ज हो गई। और ये देख ये सीधी जा रही थी, ये छोटे एंगल से डाइवर्ज हुई। एंगल का फर्क तो देख, अरे एंगल का फर्क तो देखो, इसने लाइट को ज्यादा मोड़ दिया ना, ये अच्छे तरीके से नेचर निभा रहा है, यानी मोटा लेंस पावर ज्यादा होगी क्योंकि इसने ज्यादा कन्वर्ज कर दिया, पास ही में कन्वर्ज कर दिया। मोटा है ना, ज्यादा ताकत लगा के क्या कर दिया, पास ही में कन्वर्ज कर दिया, क्योंकि फोकस पे इसको कन्वर्ज करना ही था, फोकस पे कन्वर्ज होता ही है। तो मोटा लेंस जिसकी फोकल लेंथ कम है उसकी पावर ज्यादा होती है, पतला लेंस जिसकी फोकल लेंथ ज्यादा है वो कम मोड़ता है, यानी पावर कम होती है। सेम खेल यहां का है, कॉन्केव का भी सेम खेल है, करके दिखाऊं, ये देख पतला लेंस है ना, कहीं दूर कर्वेचर होगा, मतलब कहीं पतला कर्वेचर दूर फोकस आएगा, ये फोकल लेंथ होगी, है ना, और इसकी फोकल लेंथ पास ही में होगी, है ना, ये फोकल लेंथ इसकी बड़ी, इसकी छोटी, optical centre, optical centre, light फेंक के मारते हैं इसको, ये लाइट फेंक के मारी, यहां से फैलेगी और ये लाइट आई तो यहां से फैली, इसका एंगल चेक कर लो और इसका एंगल चेक कर लो, इसका एंगल होगा कुछ 30 डिग्री, ये 60 डिग्री लग रहा आराम से, इसने ज्यादा मोड़ा लाइट को, साफ दिखेगा आपको, फर्क साफ है, फर्क साफ है, ठीक है ना। तो मोटा लेंस फोकल लेंथ नजदीक होगी, पावर ज्यादा, पतला लेंस फोकल लेंथ दूर होगी, बड़ी होगी, पावर कम। इसीलिए मेरे बच्चों, इसीलिए मेरे प्यारे भाइयों बहनों, पावर वन बाय एफ होती है। Power is the reciprocal of focal length, ठीक है ना, power is the reciprocal of focal length. और एक बात और बताऊं, इस फोकल लेंथ को अगर मीटर में लेते हैं ना, तब पावर डायप्टर में आती है, लेकिन मैंने इसका एक तोड़ निकाल रखा है, वो तोड़ मैंने अभी न्यूमेरिकल में भी यूज किया और एक बच्चा यहां पर लिखता रॉन्ग, कोई नहीं, गलत मैं नहीं था, लेकिन अब उसको अपनी गलती का एहसास हो जाएगा शायद, है ना, अगर वो टिका हुआ है तो। तो अगर पावर आपको डायप्टर में चाहिए ना, तो फोकल लेंथ आपको यहां पर मीटर में रखनी पड़ेगी, है ना। लेकिन हमने जनरली क्या देखा है, न्यूमेरिकलों में क्या देखा है, अरे सेंटीमीटर में होती है यार वो तो। तो इस फॉर्मूले को ना थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया। हाँ बच्चे यहां पर लिख भी रहे हैं, ये अपने बच्चे अपने बालक हैं, है ना, तो इसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया, है ना। तो आप दोनों फॉर्मूले याद रखो बेटा, मैं तो ये कहूंगा, क्योंकि ज्यादातर फोकल लेंथ सेंटीमीटर में होती है, है ना, तो इसलिए आप डायरेक्ट ये फॉर्मूला लगा सकते हो, P is equal to hundred बटा एफ सेंटीमीटर में। ये ऑलरेडी कन्वर्टेड फॉर्मूला है, है ना, इसका कन्वर्जन ऑलरेडी है, ठीक है। और ये तो आपको याद कर ही लेना चाहिए कि भाई इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, पावर ज्यादा तो फोकल लेंथ कम, और फोकल लेंथ ज्यादा तो पावर कम, तो P is inversely proportional to F, या फिर ऐसा बोले कि P is equal to ही F, कब, मीटर में, है ना। अगर ये मोटे पतले वाली बातें समझ में आई तो आग लगाओ, पहली आग लगा दी, अरे अरे समझ में आई तो आग लगाओ जल्दी से। पावर इतना ही कॉन्सेप्ट था पावर का, ठीक है, समझ में आई तो आग लगाओ।
बताओ। उर्मिला मिश्रा, उत्कर्ष राघव, माही, सुनील मलिक, चेष्टा सिंह, कृष्णा, कनिष्क रोहिला, सुनील मलिक, प्रदीप रजाक, इंदु कुमारी, सुशांत राज, अनीता राठौर, आरंभ, Muskan Sinha, mister technology, Prateek, Ashutosh Mishra, sharp shooter, Divjot Kaur, Sajid Sheikh, Chanvi, iron, Shivam Saini, Montex, Pranshu, Tarana Khatoon, Akshay Lal, Lakshya Bhadauria. क्या बात है, बहुत बढ़िया, धन्यवाद धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ तो यार यूनिट डायप्टर होती है, शॉर्ट में डी लिखते हैं, है ना, दोनों फॉर्मूला याद रखना, ठीक है ना, दोनों फॉर्मूला याद रखना प्लीज, ठीक है। अच्छा एक बात बोल दूं, कन्वर्जिंग लेंस यानी कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ प्लस में होती है ना, तो पावर भी प्लस में होती है, क्योंकि फोकल लेंथ पे डिपेंड कर रही है पावर, तो फोकल लेंथ प्लस में होगी तो पावर भी प्लस में होगी, फोकल लेंथ माइनस में होगी तो पावर भी माइनस में होगी। यानी कॉनकेव लेंस जो है ना, माने डाइवर्जिंग वाला, वो माइनस में आपको फोकल लेंथ भी देता है और पावर भी देता है। प्लीज ध्यान रखिएगा इस बात को, गलतियां कर बैठते हैं बच्चे, है छोटी सी बात लेकिन गड़बड़े हो जाती हैं, है ना। तो अब कभी भी, अब कभी भी अगर क्वेश्चन आएगा प्लस 5.6 डायप्टर दिया हुआ है, तो मतलब कौन सा लेंस है, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। प्लस 5.6 डायप्टर पावर दिया हुआ है, कौन सा लेंस है? प्लस 5.6 डायप्टर पावर दिया हुआ है, कौन सा लेंस है? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया कृष्णा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्या बात है, क्या बात है। अमन सिंह, बहुत बढ़िया, अमन सिंह बहुत देर से कह रहा नाम ले लो, मैं सोचा यार तू सही आंसर बता तो मैं नाम ले लूंगा, इस बार सही बताया इसने, ठीक है। चलो बहुत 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 सारे लोग हो आप यार, सबका नाम नहीं लिया जा सकता, आप भी समझते हो, है ना, पॉसिबल नहीं है। आइए न्यूमेरिकल पर चलते हैं, इसके भी न्यूमेरिकल आते हैं बेटा, है ना। आओ देखो, एक आई स्पेशलिस्ट है, है ना, प्रिस्क्राइब करता है plus 4.5 dioptre to a person for his glasses. जैसा क्वेश्चन पूछा था सिमिलर सा क्वेश्चन है, मुझे याद नहीं था, मैं तो ऐसे ही पूछा आपसे। चलो ठीक है, नेचर क्या होगा इस लेंस का? तो मेरे बच्चों नेचर में नाम नहीं बताना, तुमने चलो यहां पर कॉन्वेक्स लिख दिया क्योंकि मैंने तुमसे नाम पूछा था, है ना, यहां पर नेचर पूछा है, नेचर पूछा है, कॉन्वेक्स ना बोलियो, या फिर कॉन्वेक्स लिख के ना, या फिर ब्रैकेट में कॉन्वेक्स लिख दियो, लेकिन नेचर क्या होगा? हाँ कन्वर्जिंग, बहुत बढ़िया, नाम ऊपर निकल गया यार, हर्षित जांगीड़ दिख रहा है लेकिन मुझको, हाँ कन्वर्जिंग कृष्णा ने भी दिया है, बहुत तेज चैट चलती है यार, ठीक है। नेचर क्या है? नेचर है कन्वर्जिंग, नेचर है कन्वर्जिंग, और इसके ब्रैकेट में लिख दे अगर तेरे बहुत मन हो रहा है लिखने का लेंस का नाम तो कन्वेक्स लिख दे, लेंस भी लिख दियो भाई, ठीक है, है ना। तो नेचर ऑफ लेंस क्या है? कन्वर्जिंग है। What is the focal length? और फोकल लेंथ अभी निकाल लेंगे, निकाल लेंगे ना भाई। P is equal to 100 बटा एफ, क्योंकि हमको सेंटीमीटर में डायरेक्ट चाहिए। मजा आएगा, मजा आ जाएगा। सीधी सेंटीमीटर में निकालते हैं ना, एफ ऊपर पी नीचे, 100 बाय पी, 100 बाय साढ़े चार। इसे वो मुझे काटना आता नहीं, तुम काट लेना है, सेंटीमीटर में आंसर आ जाएगा, बहुत बढ़िया आंसर आएगा, क्या दिक्कत है। ठीक है, हाँ टू हंड्रेड अपॉन नाइन, ठीक है, सही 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 सही। चलो <clears throat> नहीं बेटा बीमार नहीं हूं मैं, स्वस्थ हूं बिल्कुल, लेकिन अब हो जाऊंगा, है? <laughs> इतना गला पका के हो ही जाता है। हाँ, power of the lens of a myopic person is minus three point seven five dioptre, calculate the focal length. इस क्वेश्चन का ह्यूमन आई वाले से कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ फोकल लेंथ आपको निकालनी है, आप ये खुद भी कर सकते हो। मैं सोचता हूं कि मैं आपको इसका होमवर्क दे दूं, है ना, और मुझे आप नेचर बता दो जरा, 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 नेचर बता दो जरा बेटा, नेचर बता दो, नाम नहीं। हाँ ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, बहुत बढ़िया। माइनस में तो सही बात है, कॉन्केव होता है, नेचर पूछा मैंने आपसे तो डाइवर्जिंग बोलो, है ना, ब्रैकेट में लिख दो कॉन्केव, मजाल नंबर काट जाए। लेंस लेंस लेंस, 100 स्लाइड हो चुकी है, स्लाइड नंबर 101, 101 का शगुन लगा रहे हैं आज हम, 101 का शगुन लगा दिया गया है, वो देखो 101 स्लाइड हो गई है। Two thin lens of power 2.5 dioptre 1, इसको मैं करवाता हूं, ठीक है ना, ये कॉम्बिनेशन पर है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। देखो कभी भी आपको लेंसेज का कॉम्बिनेशन पावर निकालना हो, क्या होता है सर कॉम्बिनेशन? ये होता है बेटा कि मान ले एक कॉन्वेक्स लेंस है, उसके बगल में चिपका चिपका कॉन्केव लेंस है, उसके बगल में चिपका चिपका एक और कॉन्वेक्स लेंस है, उसके बगल में चिपका चिपका मान लो चलो एक और कॉन्वेक्स लेंस है, ठीक है। इसकी पावर होगी प्लस में 3 डायप्टर, इसकी पावर होगी माइनस में 12 डायप्टर, इसकी पावर होगी प्लस में 2 डायप्टर, इसकी पावर होगी प्लस में, हम्म, हम्म, 3 डायप्टर, ठीक है। तो आपको इस कॉम्बिनेशन की नेट पावर अगर निकालनी हो तो आप इसको P1 late कर लो, इसको P2 late कर लो, इसको P3, इसको P4, कुछ नहीं करना, कुछ नहीं करना, एरिथमेटिकली ऐड कर देना है टोटल पावर को। बोले तो P1 plus P2 plus P3 plus P4, P1 plus का 3 है, P2 minus का 12 है, P3 plus का 2 है, P4 plus का 3 है। 3 3 6 और 2 8 और माइनस 12 तो माइनस हो जाएगा, यानी आएगा माइनस 4 अडेप्टर। कर लोगे क्या? ये नेट पावर आ गई।
मेरे हिसाब से लिख भी दिया होगा पीछे। मस्त मस्त मस्त, बहुत बढ़िया, है ना। अच्छा एक बात बताओ, एक बात बताओ, अगर अब पूछ ले, अगर अब पूछ ले कि इस पूरे कॉम्बिनेशन की फोकल लेंथ निकाल, तो नेट पावर आई हुई है ना, नेट पावर को यूज करके नेट फोकल लेंथ भी निकाली जा सकती है सेम फॉर्मूले से। सेम फॉर्मूला यूज करना है, पी नेट बराबर हंड्रेड बटा एफ इन सेंटीमीटर लगाओ। पी नेट कितना है, माइनस चार इज इक्वल टू हंड्रेड बटा एफ इन सेंटीमीटर, चार नीचे एफ ऊपर, तो हंड्रेड बटा माइनस चार, काटो पीटो, ये तो मुझसे कट जाता है। <laughs> मजा आ गया, फोकल लेंथ आ गई माइनस पच्चीस सेंटीमीटर, ठीक है ना। इस प्रकार का आप काम कर सकते हो, ठीक है। अच्छा इसका आंसर दे रहे हो क्या? बड़े तेज हो यार। Two thin lens of power इतना और इतना are placed in contact, calculate power and focal length of their combination, ठीक है ना। सेम यही काम करना है आपको, तो कर बैठोगे मुझे लगता है, है ना। मैंने तो चार लेंस ले लिए तो दो ही दे रखे थे, तो P one plus P two ढाई माइनस डेढ़, तो एक अडेप्टर आ गया। एक अडेप्टर का conversion P is equal to hundred by F, F is equal to hundred by one आ गया सौ सेंटीमीटर या वन मीटर, है ना। कोई दिक्कत नहीं होती लिखने में, अच्छा ही लगता है, ठीक है, बहुत बढ़िया। एक सौ एक का शगुन लग गया था, अब एक सौ दो का भी लगा देते हैं। ये लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, इसके बाद सेशन पूरा करेंगे। एक कॉन्वेक्स लेंस है जिसकी फोकल लेंथ चालीस सेंटीमीटर है and a concave lens of focal length fifty centimetre are placed in contact with each other. Calculate the power of their combination and focal length of the combination. देखो कैसे करेंगे इसको। तुम एक बात बताओ, तुमको पी नेट का फॉर्मूला पता है ना, क्या होता है? सीधा सीधा ऐड, सीधा सीधा ऐड, है ना। तो इससे नेट फोकल लेंथ का भी फॉर्मूला निकल जाएगा। कैसे भाई? पी क्या होता है? वन बाय एफ ना। अब चाहे हंड्रेड बाय एफ हो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, तो इसको हम वन बाय एफ नेट ले लेते हैं, सेंटीमीटर में रहेगा, है ना। अब खुद सोचो ना, अगर मैं इसको हंड्रेड बाय एफ ले लूं नेट, इसको हंड्रेड बाय एफ वन ले लूं, इसको हंड्रेड बाय एफ टू ले लूं एंड सो ऑन, तो ये हंड्रेड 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 सब जगह से कट गया, नहीं कट गया? तो क्या आ गया? One by F net is equal to one by F one plus one by F two, है ना। This formula is both for, this formula is both for metre और सेंटीमीटर, कुछ भी दिया हो यूज कर लेना इसको तुम, ठीक है। तो अब यहां पर क्या दिया हुआ है? यहां पर एक फोकल लेंथ दी हुई है चालीस सेंटीमीटर, एक फोकल लेंथ दी हुई है पचास सेंटीमीटर, लेकिन एक कॉन्केव लेंस की है, प्लीज ध्यान रखिएगा, एक कॉन्वेक्स लेंस की है, ध्यान रखने वाली बात है। यानी फोकल लेंथ वन जो होगी, कॉन्वेक्स लेंस का फोकस राइट साइड पर होता है, सही बात है, है ना। तो इसको प्लस में लेंगे चालीस, और कॉन्केव लेंस का होता है माइनस में, माइनस लेंगे पचास, ठीक है। सीधा सीधा ऐड नहीं कर सकते बेटा दोनों को। एक बच्चा यहां पर सीधा सीधा ऐड करके लिख रहा है, गलत हो जाएगा।
गलत हो जाएगा, सीधा सीधा ऐड नहीं करना, इस फॉर्मूले में रख के ऐड कर, ठीक है ना। तो इस फॉर्मूले में रख के ऐड करते हैं, क्योंकि ये फॉर्मूला डिराइव आपके सामने डिराइव किया है मैंने, अनुज सिंह, ये फॉर्मूला आपके सामने डिराइव किया बेटा मैंने, है ना। तो one by F net is equal to one by F one plus one by F two, ये लगाना आपको। एफ वन क्या है चालीस, एफ टू क्या है पचास, दो सौ चालीस पंजे पचास दूनी नहीं चौका, है ना, तो एक बटा दो सौ आ गया। तो एफ नेट क्या आ गया दो सौ, है ना, सेंटीमीटर, है ना, टू हंड्रेड सेंटीमीटर आंसर आया, यही आया क्या, देख रहे हो दो सौ सेंटीमीटर आंसर है बेटा, ध्यान से करना है, ये नहीं फोकल लेंथ नहीं सीधी सीधी ऐड होती भैया, पावर सीधी सीधी ऐड होती है, फोकल लेंथ तो अपने हिसाब से ऐड होगी ना, है ना। और इससे फिर आप नेट पावर भी निकाल सकते हो, क्योंकि पी नेट होता है hundred by F in centimetre, और यह सेंटीमीटर में ही है महाशय, तो सौ बटा दो सौ कर दिया, काटा तो वन बाय टू, यानी आधा डायप्टर आंसर होगा, आधा डायप्टर आंसर होगा। इसी के साथ हम लोग आ चुके हैं <laughs> थैंक यू वाली स्लाइड पर, <laughs> ठीक है, एक सौ थर्डवीं स्लाइड, वन हंड्रेड थर्ड स्लाइड, और आज का ये सेशन होता है पूरा, है ना। और आई होप काफी ज्यादा, काफी ज्यादा क्या बोलते हैं उसको, मेहनत करवाने वाला सेशन ये होगा, हुआ होगा आपके लिए, मेरे लिए तो है ही, टांगे <laughs> खड़े खड़े समझते हो तुम, है ना, मेरे लिए तो है ही, लेकिन तुम्हारे लिए भी हो सकता है ये काफी ज्यादा टायरिंग रहा हो। तो आराम से अब बंद करके, है ना, अभी कुछ रिवाइज वाइज मत करना, अभी बंद करके और सोने की कोशिश करना, है ना। वैसे साढ़े दस ही हुए हैं अभी, तो तुम पता नहीं टीवी देखने बैठ जाओगे क्या पता, है ना, तो कोई बात नहीं, थोड़ा सा अब रेस्ट लेना, है ना, और आंखों को आराम देना। कब से पढ़ रहे हैं हम? चार बजे से पढ़ रहे हैं और दस बज चुके हैं, लगभग साढ़े छह घंटे हो चुके हैं पढ़ते हुए हमको, है ना। <laughs> रिकॉर्ड तोड़ दो क्या, मुझे नहीं पता क्या रिकॉर्ड है भाई किसी का, मुझे नहीं पता समृद्धि मैम का क्या रिकॉर्ड है। <laughs> ऐसा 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 कुछ नहीं है भाई, तोड़ने वोड़ने का कोई इरादा नहीं है, है ना, रहने दो यार, वुमेन फर्स्ट, है ना, गर्ल्स फर्स्ट, कोई बात नहीं, जीतने दो मैडम को, कोई बात नहीं, है ना। तो हम तो चलते ही रहते हैं, हार जीत तो चलती रहती है, ठीक है। और बस इसी के साथ हम लोग आज लेते हैं आपसे विदा। प्रैक्टिस पेपर के जैसा पेपर आने की कितनी प्रोबेबिलिटी है मैं बता दूं आपको, ट्वेंटी थर्टी परसेंट ही वैसा पेपर आपको देखने को मिलेगा, ट्वेंटी परसेंट, बाकी सारा पेपर पहले जैसा ही होगा, यानी ऑब्वियसली मॉडरेट लेवल तक का ही पेपर आएगा, मुश्किल नहीं आएगा, चिंता ना करो, ठीक है।
ओके, बस तो आज के लिए हम लोग आपसे लेते हैं विदा। मोटिवेशन लाइन हमने पहली मार दी है, ठीक है, तो वो जाके ढूंढ लेना तुम, है ना। मोटिवेशन वैसे अपने अंदर ढूंढा करो, पता है बाहर से जो मोटिवेशन आती है ना, मोटिवेशन नहीं होता, वो स्टिमुलस होता है। स्टिमुलस, स्टिमुलस समझते हो? कीड़ा, हाँ वो कीड़ा है बस, वो आता है काट जाता हूँ, वो ये वाला सीन है, है ना। तो बाहर से मोटिवेशन नहीं लेनी होती, मोटिवेशन के लिए आपको अपनी किक ढूंढनी पड़ती है कि आप क्यों इंटरेस्टेड हो इस काम को करने में, आपको क्यों चाहिए ये चीज, ठीक है ना। एक बार वो फाइंड कर लोगे ना, अपना क्यों फाइंड कर लोगे ना कि मुझे क्यों चाहिए ये चीज, फिर तुमको किसी से मोटिवेशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। मैं नहीं देखता किसी मोटिवेशनल स्पीकर को, आज तक नहीं देखा, आज तक नहीं देखा किसी मोटिवेशनल स्पीकर को, ठीक है ना, जरूरत ही नहीं पड़ती, ठीक है। तो जब, और हां, अगर, अगर वाकई तुमको मोटिवेशन चाहिए ना, तो एक बार अपने फादर की तरफ और एक बार अपने मदर की तरफ जरूर देखा करो। और सिर्फ देखना नहीं है, गुस्से से देखा ऐसे नहीं, हाँ देखना है ये सोच करके कि वो सेल्फलेसली तुम्हारे लिए क्या कुछ नहीं करते, है ना, और तुमको भी वो पे बैक करना है उनको, बस इससे बड़ी मोटिवेशन तो मेरे पास भी नहीं है, ठीक है, तुमको देने के लिए। ओके, तो बस लास्ट सेशन सर आपका, अरे मैराथन में मिलेंगे भाई, क्या दिक्कत है, मैराथन में मिलेंगे फिर से एक बार, मजा आएगा, ठीक है। मैराथन होने वाले हैं, पहले बता दिया मैंने, और आईसीएसई वालों के आ रहे हैं बस। चलो बस आपको भी हैप्पी होली। बहुत प्रेशर है तो प्रेशर निकाल के आते हैं। हम्म, वो बच्चा कह रहा है बहुत प्रेशर है, मुझे नहीं, बच्चे, बच्चा कह रहा है बहुत प्रेशर है सर, तो बेटा करके आओ, प्रेशर है तो ठीक है। चलो बोर्ड बूस्टर में एमआईपी कब आएगा बेटा? साथ ही साथ चल रहा है एमआईपी, साथ ही साथ चल रहा था। जैसे मैंने मान लो लेक्चर कराया तो आलोक सर ने शीट डिस्कस की है, है ना, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स ही है सारी उसके अंदर, ठीक है। चलो ठीक है, ठीक है, चलो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे हम लोग अगली बार मैराथन्स के अंदर, तब तक के लिए take care, tata, bye bye. Laddu खा लेता हूं मैं।